तो मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ इस Android development के सीरीज़ में। तो मैं एक एंड्रॉयड डेवलपर हूँ और मैं आपको इस ट्यूटोरियल में Android development के हर पॉइंट को सिखाने वाला हूँ। तो जैसा कि आप ये वीडियो देख रहे होंगे, क्योंकि आपको Android development सीखना है और Android development सीखने के लिए आपने हमारे वीडियो को सिलेक्ट किया है। तो Android development सीखने के लिए हमें कुछ चीज़ों की जानकारी होनी चाहिए कि एंड्रॉयड स्टूडियो क्या होता है, किसमें हम अपना कोड करेंगे, कौन सा हमारा लैंग्वेज होने वाला है। तो ये सब कुछ हम अपने वीडियो में डिस्कस करेंगे और इस कोर्स में हम क्या-क्या सीखेंगे। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि एंड्रॉयड है क्या। एंड्रॉयड गूगल द्वारा डेवलप किया गया एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि हम अपने फ़ोन में यूज़ करते हैं और हमारा फ़ोन जो एंड्रॉयड के जितने भी फ़ोन आते हैं उन सभी फ़ोन में एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम ही डला हुआ आता है। तो उसके लिए हमें एप्लीकेशंस भी चाहिए होता है। एंड्रॉयड से तो हमारा काम तो चलेगा नहीं, हम उसके लिए बनाते हैं एप्लीकेशंस जैसे कि WhatsApp, Facebook, V L C, M X player, music player. तो ये सब क्या है, हमारे एंड्रॉयड के एप्लीकेशंस हैं और जिस प्लेटफॉर्म पे ये रन हो रहा है उसको कहते हैं हम एंड्रॉयड। तो एंड्रॉयड एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसपे हम डिफरेंट टाइप के एप्लीकेशंस को रन करते हैं। और एंड्रॉयड आजकल, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि आजकल एंड्रॉयड के टीवी भी आते हैं, टैबलेट्स भी आते हैं, यहाँ तक कि कंप्यूटर्स भी आते हैं। तो इन सभी के लिए हमें बनाना पड़ता है एप्लीकेशंस। तो उनके लिए सॉफ्टवेयर बनाएगा कौन? तो वो बनाते हैं डेवलपर। और एंड्रॉयड एक ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म है, तो इसके लिए सॉफ्टवेयर कोई भी बना सकता है, आप, मैं या फिर कोई हमारा पड़ोसी भी बना सकता है जिसको Android development आती है। और जिसको नहीं आती है वो तो सीख के कर ही लेता है या अपने लिए एप्लीकेशन बना ही लेता है। कोई ऐसा एप्लीकेशन जो कहीं पे अवेलेबल नहीं है तो हम अपने लिए भी उसको बना सकते हैं। तो बनाने के लिए हमें कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है जो कि हम इस एंड्रॉयड के ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे। और ये ट्यूटोरियल होने वाला है बिल्कुल नॉर्मल लैंग्वेज में और ये पूरा ट्यूटोरियल होने वाला है हिंदी में, तो हम आराम से इसको समझ भी पाएंगे कि कौन सी चीज़ें कहाँ पे वर्क कर रही है, कैसे ये एप्लीकेशन बन रहा है, कैसे हम चीज़ों को यूज़ करेंगे। तो इस ट्यूटोरियल में आप एक सिस्टमेटिक तरीके से Android development की दुनिया में एक कदम रखेंगे। तो ये ट्यूटोरियल होने वाला है बिगनर्स के लिए, प्लस ये होने वाला है इंटरमीडिएट के लिए, प्लस ये होने वाला है एडवांस लोगों के लिए भी, क्योंकि हो सकता है कुछ उनसे मिस हुआ हो तो वो भी ये चीज़ें देख सकते हैं जिनसे उनको आगे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और ये ट्यूटोरियल होने वाला है बिल्कुल फ्रेश, बिल्कुल लेटेस्ट टेक्नोलॉजी पे, जो नया अपडेटेड है अभी आज के डेट में उस हिसाब से। तो आपको इसमें कुछ भी डेप्रिकेटेड चीज़ यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। डेप्रिकेटेड से मेरा मतलब ये है कि जो चीज़ें पहले एंड्रॉयड में यूज़ होती थी और अब वो यूज़ नहीं होती, तो उस चीज़ की आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आज से अगर आप ये ट्यूटोरियल देखते हैं तो आप जो आगे आने में फ्यूचर में जो भी चीज़ यूज़ होगा वो चीज़ आपको ऑलरेडी यहाँ पे मिलेगा, क्योंकि ये बिल्कुल लेटेस्ट टेक्नोलॉजी पे होने वाली है ये पूरी वीडियो। और कहीं अगर आप कुछ पुराना चीज़ यूज़ करते थे पहले तो आपको उसका नया यूज़ भी पता चल जाएगा कि पहले ये यूज़ होता था और अब इसकी जगह ये चीज़ें यूज़ हो रही है। और इस वीडियो में यूज़ होने वाले प्रोजेक्ट्स या जो प्रोजेक्ट हम क्रिएट करेंगे और जो भी हम मटेरियल यूज़ करेंगे वो सभी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन को भी ज़रूर चेक कर लेना, जिससे कि कोई चीज़ें आपसे मिस ना हो। प्लस तो इस ट्यूटोरियल में हम क्या-क्या सीखने वाले हैं, तो इसमें हम क्या-क्या कवर करेंगे। सबसे पहले हम करेंगे एंड्रॉयड स्टूडियो का सेटअप। इसमें हम देखेंगे कि कैसे एंड्रॉयड स्टूडियो सेटअप होता है, कैसे हम इसको इंस्टॉल करते हैं, क्या क्या चीज़ें इसमें होती है, फिर और भी बहुत कुछ देखेंगे जो कि हम आगे वीडियो में देखने वाले हैं। और मैं आपको बता देता हूँ, इसमें हम बेसिक कॉन्सेप्ट सीखेंगे XML का, और XML कैसे वर्क करता है, और XML के बेसिक का एट्रीब्यूट्स को भी हम पूरे देखने वाले हैं इसमें। प्लस इसमें एडवांस भी देखेंगे हम, ऐसा नहीं है कि बेसिक बेसिक पे रुक जाएंगे। जिस चीज़ों की हमें ज़रूरत होगी शुरू से लेके Android development बनने तक, वो हम हर चीज़ इसमें कवर करने वाले हैं। हम देखने वाले हैं इसमें इंटेंट्स और एक्टिविटी, मल्टीपल स्क्रीन कैसे बनाएंगे, सिंगल स्क्रीन कैसे बनाएंगे, एक स्क्रीन से दूसरी स्क्रीन में हम कैसे जाएंगे, एक स्क्रीन में डेटा कैसे भेजेंगे, हम अपने फ़ोन में स्टोरेज को कैसे यूज़ करेंगे, अपने जो डेटा है उसको अपने स्टोरेज में कैसे सेव करवाएंगे, अगर अपने पहले से अगर कोई गैलरी में कुछ चीज़ें पड़ी है उसको हम अपने एप्लीकेशन में कैसे लेके आएंगे, नेटवर्किंग के बारे में देखेंगे कि इंटरनेट कैसे यूज़ करना है हमें इसमें, अपने वेब एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में कैसे चलाना है, बैकग्राउंड प्रोसेस को देखने वाले हैं हम इसमें कि अपना एप्लीकेशन बैकग्राउंड में कैसे वर्क करता है, नोटिफिकेशंस देखने वाले हैं कि कैसे नोटिफिकेशन सेंड्स होते हैं, कैसे रिसीव होता है, जैसे और भी हम इसमें देखने वाले हैं। इसमें फायरबेस हम देखने वाले हैं, फायरबेस का ऑथेंटिकेशन कैसे होता है, और भी बहुत कुछ है इसमें। प्लस इसमें हम ये भी देखेंगे कि अपने एप्लीकेशन को बिल्ड कैसे करेंगे, एप्लीकेशन एपीके बनाने के बाद हम अपने फ्रेंड के साथ कैसे उसको शेयर कर सकते हैं, प्लस हम उस एप्लीकेशन को देखेंगे कि पब्लिश भी कैसे करना है। तो बात करते हैं आपको इस वीडियो को देखने के लिए प्री रिक्विजिट की क्या ज़रूरत है। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपको लगभग कुछ भी प्री रिक्विजिट की ज़रूरत नहीं है, बस आपको थोड़ा बहुत प्रोग्रामिंग का नॉलेज होना चाहिए, या कि आपको थोड़ा सा पता चले कि कौन सी इफ एल्स कंडीशन कैसे काम करती है, या फिर अगर आपको थोड़ा सा कुछ देखना है तो आप हमारे यूट्यूब के चैनल पर जाके एक Kotlin की सीरीज़ है, 25 वीडियो है लगभग, सिर्फ आपको उसको देखना है और उसके बाद आप रेडी टू गो है। बट ऐसा नहीं है कि आप उसको देखने के बाद ही ये कर सकते हैं, आप ना बिना देखे भी आप यहाँ से कर सकते हैं, क्योंकि मैं ऑलमोस्ट हर चीज़ें इसमें कवर करने वाला हूँ कि कैसे हर चीज़ काम करती है, बिना प्रोग्रामिंग नॉलेज के भी आप ये चीज़ देख सकते हैं, तो आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो एक बार मैं आपको प्लेलिस्ट दिखा देता हूँ कि कौन सी प्लेलिस्ट अगर आपको देखनी है तो देखना चाहिए। तो आप यूट्यूब पे जाना, यूट्यूब पे जाने के बाद यहाँ पे सर्च करना Neat Roots.
आपको फर्स्ट नंबर पे हमारा चैनल दिख जाएगा। तो आप चैनल पे जाने के बाद आपको प्लेलिस्ट पे जाना है और प्लेलिस्ट पे जाने के बाद आपको हल्का सा नीचे आएंगे तो आपको मिल जाएगा यहाँ पे Kotlin फॉर बिगनर्स हिंदी, और ये भी हमारे पास हिंदी में और इसमें सिर्फ पंद्रह वीडियोज़ है। तो आपको इस पंद्रह वीडियो को देखना है जो कि है दस दस पंद्रह पंद्रह बीस पंद्रह पंद्रह मिनट की ऑलमोस्ट मान के चलिए। तो आप उस हिसाब से हिसाब लगा लेना कितना, एक दिन से भी आधे दिन का भी काम है, तो इतने में आप कर लेंगे। आप इसमें ऑलमोस्ट वो हर चीज़ें कवर हो जाएगी जो आपको एक एंड्रॉयड डेवलपर बनने के लिए चीज़ें चाहिए। तो चलिए बिना समय बर्बाद किए Android development के सफ़र को शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हमें जाना है अपने क्रोम पे या फिर आपके पास जो ब्राउज़र है आप उस पर चल जाना। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है। एक चीज़ मैं आपको पहले बता देता हूँ, आप इसका डेट देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको डेट दिखा देता हूँ। तो जैसे कि आपको दिख रहा होगा कि ट्यूसडे और थ्री अगस्त 2023 है। तो आज के हिसाब से ही ये चीज़ें अपडेटेड है। तो इससे पहले वाले चीज़ें जो थी एंड्रॉयड स्टूडियो में बहुत कुछ चेंज हुआ है, तो वो आपको नहीं मिलने वाला है इसमें। बिल्कुल लेटेस्ट टेक्नोलॉजी पे हम काम करेंगे, जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ वीडियो में। तो अगर आप इसके बाद जो चीज़ें देख रहे हैं तो आने वाली चीज़ें जो होगी उसके अकॉर्डिंग हम काम करेंगे। तो चलिए इसको करते हैं क्लोज और करते हैं अपने एक न्यू टैब ऑन, और यहाँ से करते हैं हम अपने एंड्रॉयड स्टूडियो का इंस्टॉलेशन के प्रोसेस पे। तो सबसे फर्स्ट स्टेप हमारे पास क्या है कि हमें जाना है अपने क्रोम पे। क्रोम पे जाने के बाद या फिर कोई से भी ब्राउज़र पे जाने के बाद आपको यहाँ पे लिखना है एंड्रॉयड स्टूडियो और करना है सर्च। और सबसे पहले आपको मिल जाएगा एक स्पॉन्सर वाला लिंक। आप इस पे भी जा सकते हैं, लेकिन मैं प्रेफर करता हूँ कि हम ऑफिशियल लिंक पे जाए। तो ऑफिशियल लिंक पे आपको मिल जाएगा डाउनलोड एंड्रॉयड स्टूडियोज़। तो इस पे जाना है के बाद आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको ले जाएगा ये एक ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहाँ पे आपको एंड्रॉयड डाउनलोड का आइकन दिख जाएगा। अगर आप मैक में हैं तो आप मैक का इंस्टॉलेशन देख लीजिएगा, या फिर अगर आपको कोई भी परेशानी आती है अगर इंस्टॉलेशन से रिलेटेड तो आप हमारे फेसबुक कम्युनिटी को भी ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पे भी आप क्वेश्चन को आस्क कर सकते हैं। या फिर अगर आपसे वो भी ना हो तो आप नॉर्मली सिंपल सा क्या करना है, हमें कमेंट में जाके कमेंट कर देना है, तो हम आपकी ज़रूर हेल्प करेंगे। तो अब सबसे पहले हमें क्या करना है, आप यहाँ पे देख सकते हैं न्यू फीचर्स वगैरह क्या क्या है नए एंड्रॉयड स्टूडियो में। जैसे कि यहाँ पे स्टूडियो बॉट भी आ चुका है, लेकिन ये फीचर अभी वर्क नहीं कर रहा है इंडिया में, बिकॉज यहाँ पे ऑफिशियली लॉन्च नहीं हुआ है इंडिया में। बाकी ये कुछ टाइम बाद आ जाएगा। तो आप डायरेक्ट यहाँ पे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि हाँ कि कौन कौन सी प्रॉब्लम है ऐसे वगैरह कुछ भी, ओके। या फिर आपको कोई पर्टिकुलर कोड लिखवाना तो वो भी आप इसको बोल सकते हैं कि डायरेक्ट लिख देगा। फिलहाल हम इस फीचर को यूज़ नहीं करेंगे, बाकी और भी चीज़ें आप देख सकते हैं कि न्यू न्यू चीज़ें क्या आई है इसमें, ठीक है। तो करते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको जाना है और जाना है इसके बाद डाउनलोड पे। तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके पास एक टर्म्स एंड कंडीशन का पेज खुल के आएगा। तो आप इसको अच्छे से पढ़ लेना है। मैंने पढ़ रखा है तो मैं नीचे जाऊंगा बिल्कुल और I have read and agree करता हूँ इस कंडीशन को, और मैं यहाँ पे करूँगा डाउनलोड फॉर विंडो। अगर मैक पे है तो आप मैक का आ जाएगा आपके पास, तो आप भी कर लेना। तो यहाँ पे करते हैं डाउनलोड।
और यहाँ पे आपका डाउनलोड होना हो जाएगा स्टार्ट। तो अब देख लेते हैं यहाँ पे डाउनलोड पे जाने के बाद, तो ये स्पीड पे आपकी डिपेंड करेगा कि आपकी कितनी स्पीड है। मेरी स्पीड बहुत अच्छी है तो ये मेरा दो मिनट में डाउनलोड जाएगा। एक जी बी का समथिंग का ये फाइल है। मेक श्योर कर ले कि आपके पास अच्छा खासा इंटरनेट हो स्टार्टिंग में, क्योंकि स्टार्टिंग में आपको कम से कम पाँच छः जी बी नेट चाहिए ही चाहिए, क्योंकि ये बहुत सी चीज़ें डाउनलोड करने वाला है अभी, जो कि आप देख पा रहे होंगे। अभी एक जी बी की तो ये सेटअप है, फिर उसके बाद इंस्टॉलेशन होगा, फिर एमुलेटर को डाउनलोड करेंगे हम। एमुलेटर क्या होता है ये भी हम देखेंगे। तो एक बार ये डाउनलोड हो जाए तो मैं आपको बताता हूँ आगे क्या करना है। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड हो चुका है। अब मैं इसको करूँगा शो इन फोल्डर और ये हमारे पास आ चुका है एंड्रॉयड स्टूडियो का सेटअप। अब कुछ नहीं करना है, हमें इस पर डबल क्लिक करना है और इसको करना है इंस्टॉलेशन स्टार्ट। ये वेरीफाई हो रहा है और हमारे पास आ चुका है। अब मैंने इस यस किया, आपके पास आएगा सेम ऐसा, तो आपको नेक्स्ट कर देना है। आपको यहाँ पे ये पूछ रहा है कि आपको वर्चुअल डिवाइस चाहिए या नहीं चाहिए। तो वर्चुअल डिवाइस अब क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। वर्चुअल डिवाइस बेसिकली होता ये है कि एक हमारे पास वर्चुअली फ़ोन होता है। जैसे कि हम फिजिकली डिवाइस यूज़ करते हैं तो उसको कहते हैं फिजिकल, और जो वर्चुअली होता है जिसको हम देख सकते हैं लेकिन छू नहीं सकते उसको कहते हैं वर्चुअल। लेकिन ये वर्चुअल डिवाइस क्या होने वाला है, हमारे पास एक एमुलेटर होने वाला है जिसमें हम अपने एप्लीकेशन को रन करने वाले हैं। तो ये बेसिकली एक एंड्रॉयड फ़ोन होगा जिसमें हम अपने एप्लीकेशन को रन करेंगे। तो मुझे चाहिए, अगर आपको नहीं चाहिए, अगर आपके पास अभी ज़्यादा इंटरनेट नहीं है तो आप इसको अनचेक भी कर सकते हैं। तो आपको जैसे आपने अनचेक किया तो वहाँ पे आपको देख रहा दिख रहा होगा कि इसका साइज़ कम हो गया। और जैसे मैं इसको चेक करता हूँ तो ये देखो एक जी बी का साइज़ और बढ़ गया। ठीक है, तो अगर आपके पास स्पेस ना हो तो भी आप इसको अनचेक कर सकते हैं, और अगर इंटरनेट नहीं है तो भी आप इसको अनचेक कर सकते हैं। मेरे पास दोनों चीज़ की कोई कमी नहीं है तो मैं यहाँ पे नेक्स्ट करूँगा, और मुझे दोनों चीज़ की रिक्वायरमेंट भी है तो भी मैं इसको नेक्स्ट करूँगा। ओके, तो मैंने नेक्स्ट किया। अब ये हमारे पाथ को फुल पूछ रहा है कि कहाँ हमें अपने एंड्रॉयड स्टूडियो को इंस्टॉल करना है। तो मुझे सी ड्राइव में करना है। अगर आपको कहीं और करना हो तो आप यहाँ पे ब्राउज पे क्लिक करके उसको चेंज कर सकते हैं कि आपको कहाँ पे करना है। ओके, तो मैं यहाँ पे करता हूँ नेक्स्ट पे क्लिक, और यहाँ पे अब आपको पूछ रहा है कि आपको स्टार्ट मेन्यू में ये चीज़ चाहिए या नहीं चाहिए। तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, या फिर आपको अगर चाहिए तो यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट तो आएगा, लेकिन अगर नहीं चाहिए तो आपको यहाँ पे डू नॉट क्रिएट शॉर्टकट पे क्लिक कर देना है। तो मुझे तो चाहिए तो मैं यहाँ पे इंस्टॉल कर देता हूँ, और जैसे मैं इंस्टॉल पे क्लिक करूँगा इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। आपको घबराना नहीं है, डरना नहीं है कि इंस्टॉलेशन के टाइम में, इंस्टॉलेशन के प्रोसेस में आप इसमें टाइम भी लग जाता है। टाइम इसलिए लग जाता है क्योंकि ये बहुत बड़ा सॉफ्टवेयर है, मेरा यहाँ पे सिस्टम बहुत फास्ट है तो इसलिए ये जल्दी हो रहा है। लेकिन अगर आपका धीरे धीरे भी हो रहा है तो आपको शांत रहना है और आपको इंस्टॉलेशन होने देना है अच्छे से। ओके, अगर आप बीच में रोक देंगे तो आपको बाद में हो सकता है कुछ ना कुछ एरर फेस करने पड़ जाए। ओके, तो अब करते हैं नेक्स्ट। ये हमारे कंप्लीट हो चुका है। अब करते हैं नेक्स्ट और यहाँ पे कर देते हैं एंड्रॉयड स्टार्ट एंड्रॉयड स्टूडियो। ठीक है, फिनिश पे करता हूँ और हमारा एंड्रॉयड स्टूडियो हो जाएगा यहाँ से स्टार्ट।
तो जैसा कि आपको दिख रहा है कि हमारा एंड्रॉयड स्टूडियो स्टार्ट हो चुका है और हमने कुछ ऐसा इंटरफेस दिख रहा है। तो मैं आपको इसका ओवरव्यू दे देता हूँ कि क्या चीज़ें यहाँ पे होती है। बेसिक ओवरव्यू देने वाला हूँ मैं आपको, बाकी आप इन द काम करते करते आप बहुत कुछ इसमें सीख जाएंगे। ओके, तो सबसे पहले हमारे पास आ रहा है एंड्रॉयड स्टूडियो का वर्जन और उसका नेम। अभी हमारा करंट वर्जन जो चल रहा है वो है एंड्रॉयड जिराफ और यहाँ पे 2022 जो कि इसका वर्जन होने वाला है वो है। सबसे पहले हमारे पास आता है प्रोजेक्ट का सेक्शन, जहाँ पे हम क्या करते हैं, अपने प्रोजेक्ट को क्रिएट करते हैं प्लस ओपन करते हैं। ओपन क्या करते हैं, जो कि हमारे पास पहले से प्रोजेक्ट बने हुए हैं उनको, या फिर अगर हम कहीं से प्रोजेक्ट डाउनलोड करते हैं या फिर हम कहीं वर्क काम, काम कर रहे हैं तो वो भी हमारे को हमारे को फाइल देते हैं, उनको हमें ओपन करना होता है, तो यहाँ से हम ओपन कर सकते हैं। ओके, न्यू प्रोजेक्ट में हम क्लिक करने से न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ मोर एक्शंस है और ये भी हम बाद में देख लेंगे कि इसका क्या नीड है, क्या ज़रूरत है। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं, virtual device, S D K manager, तो यहाँ से आप कुछ सेटिंग्स वगैरह इनको चेंज कर सकते हैं। सेकंड आ जाता है हमारे पास कस्टमाइजेशन। तो कस्टमाइजेशन में हमारे पास क्या है, थीम का ऑप्शन आ रहा है कि आपको कौन सा थीम रखना है, डार्क या लाइट। ये बाय डिफ़ॉल्ट आपके पास ऐसा नहीं आएगा, आपके स्टार्टिंग में ही आ जाएगा कि कौन सा आपको थीम सेलेक्ट करना है। ओके, तो मैंने यहाँ पे डार्क कर रखा है। हाई कॉन्ट्रास्ट करना चाहो तो हाई कॉन्ट्रास्ट कर लेना, लाइट करना चाहो तो आप लाइट कर लेना। मैं यहाँ पे डार्क को लेके चलने वाला हूँ, तो मैंने डार्क सेलेक्ट कर लिया। और क्या करते हैं, इसके बाद देखते हैं हम और कुछ ऑप्शन। तो यहाँ पे है प्लगइन्स। प्लगइन्स वो होते हैं जो हमारे Android development को और थोड़ा सा तेज कर देते हैं। तो अगर कोई प्लगइन की अगर ज़रूरत पड़ेगी हमें तो हम बेसिकली उनको यूज़ करेंगे और इंस्टॉल भी करेंगे। अगर आपको अब एंड्रॉयड स्टूडियो के थीम को चेंज करना हो तो यहाँ पे कुछ थीम के प्लगइन्स भी मिलते हैं, जैसे कि मटेरियल थीम, तो वो भी आप इंस्टॉल करके आप इसके लुक एंड फील को चेंज कर सकते हैं। फिर लास्ट है लर्न, अगर आपको इसके बारे में कोई फीडबैक वगैरह देना हो या कुछ सीखना हो तो आप यहाँ से सीख सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले चलते हैं हम प्रोजेक्ट पे और क्रिएट करते हैं अपना सबसे फर्स्ट एंड्रॉइड एप्लीकेशन। तो यहाँ पे मैं जाता हूँ न्यू पे, और न्यू पे जाने के बाद हम सिलेक्ट करते हैं ऑप्शन। तो मैं आपको पहले इसको फैमिलियर करवा देता हूँ कि ये है क्या और कैसे वर्क करता है। तो आपको जैसे सबसे पहले दिख रहा होगा टेम्पलेट्स, और टेम्पलेट्स में आपको दिख रहा है फ़ोन और टैबलेट। तो यहाँ पे फ़ोन और टैबलेट से रिलेटेड एप्लीकेशन बनाना होगा, इन व्यूज़ को हम सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि हमारे पास है नो एक्टिविटी, यहाँ पे एम्प्टी एक्टिविटी, और यहाँ पे basic activity, bottom navigation view activity, empty active, empty view activity, और भी यहाँ पे बहुत सारे हैं, तो इनको भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो अब क्या है, मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये जो वाला है जो इसको हमें सिलेक्ट नहीं करना है, ये बेसिकली कंपोज है। कंपोज का काम क्या है, अब आपको इसको सीखने के बाद कंपोज भी आपको सीखना पड़ेगा, क्योंकि कंपोज आने वाला फ्यूचर है। अब जितने भी एप्लीकेशन हम बनाएंगे वो बनाने वाले हैं कंपोज में, तो आपको एक बार कंपोज भी देख लेना।
कि होता क्या है, लेकिन अभी ये इस ट्यूटोरियल का पार्ट नहीं है तो हम इसमें कंपोज के बारे में बात नहीं करेंगे। तो हमें क्या बनाना है, तो वो जो सिलेक्ट करना है हमें, वो सिलेक्ट करना है हमें यहाँ पे एम्प्टी व्यू एक्टिविटी। बेसिकली हम यहाँ पे कोड करने वाले किसमें, XML में। अगर आपको XML में कोड करना है तो ये सब चीज़ें आप यूज़ कर सकते हैं इसको छोड़ के। ये हमारा कंपोज वाला पार्ट है। बाकी अभी हम नेक्स्ट नहीं करेंगे, और भी चीज़ें देख लेते हैं कि यहाँ पे क्या क्या है। तो फ़ोन के लिए तो मैंने आपको बता दिया। अब यहाँ पे और भी मैंने जैसा कि आपको स्टार्टिंग में बताया कि और भी यहाँ पे एप्लीकेशंस बनते हैं। तो यहाँ पे कुछ दिख रहा होगा आपको वेयर ओ एस, वेयर ओ एस। तो वेयर ओ एस में क्या होता है, हम अपने वॉच जो हम वेयरेबल डिवाइस होते हैं उनके लिए भी यहाँ पे एप्लीकेशंस बना सकते हैं। ठीक है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा इसमें डायगोनल, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा सर्कल, तो हमारा ये सर्कल क्या होता है, वॉच का फेस है। वॉच के फेस को भी हम यहाँ पे डिज़ाइन कर सकते हैं या वॉच के लिए एप्लीकेशंस भी बना सकते हैं। जैसा कि आपको पता होगा कि आजकल वॉच में भी बहुत सारे एप्लीकेशंस आते हैं, जैसे कि कैलकुलेटर, डायलर, गेम्स और ईटीसी बहुत सी चीज़ें हैं, तो आप उनको यहाँ पे भी बना सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पास टेलीविज़न का सेक्शन। तो टेलीविज़न जैसे कि मैंने आपको बताया कि एंड्रॉयड अब एंड्रॉयड टीवी में भी आता है, तो टीवी में भी जो एप्लीकेशन बनते हैं वो भी हम यहाँ ही से बनाते हैं, वो भी हम एंड्रॉयड स्टूडियो की सहायता से ही बनाते हैं। तो यहाँ पे आप टीवी के लिए भी एप्लीकेशन बना सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन है हमारे पास ऑटोमोटिव। तो मोटिव ऑटोमोटिव में क्या है, जैसे कि आपके व्हीकल्स वगैरह होते हैं तो वहाँ के एप्लीकेशन भी जो बनते हैं वो भी हम यहीं पे बनाते हैं। तो हमें अभी यहाँ पे कुछ नहीं देखना, हमें सिर्फ जाना है अपने फ़ोन और टैबलेट के लिए। तो हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे फ़ोन और टैबलेट वाला ऑप्शन, और उसके बाद हम सेलेक्ट करने वाले हैं अपने empty view activity. By default कुछ टेम्पलेट आपको मिलते हैं बने हुए, तो हम इनको यूज़ नहीं करने वाले क्योंकि ये हर, हर चीज़ हम खुद बनाने वाले हैं। यहाँ पे अगर आप इनको सेलेक्ट करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट आपको बहुत सी चीज़ें पहले से मिलेगी बनी हुई। बाकी हम यहाँ से स्क्रैच से सीखने वाले हैं, तो हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे एम्प्टी व्यू एक्टिविटी। तो नेक्स्ट करते हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे हमारे पास कुछ चीज़ें आए जिनको हम कवर करते हैं। तो सबसे पहले आ रहा है हमारे एप्लीकेशन का नेम। जैसे कि आपको नेम दिख रहा होगा, तो यहाँ पे हमारे अपने एप्लीकेशन का नेम बताना है। तो नेम में क्या होता है, हम अपने एप्लीकेशन का नेम लिखते हैं, जैसे कि फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम। तो जो भी हमारे एप्लीकेशन का नाम है हम वो यहाँ पे बेसिकली यहाँ पे रख देते हैं। तो यहाँ पे हम अपने एप्लीकेशन का नेम रखने वाले हैं, जो कि होने वाला है हमारा माई फर्स्ट ऐप। ओके, तो ये मैंने अपने एप्लीकेशन का नाम रख लिया। अब जैसा कि आपको दिख रहा होगा कि यार ये सेकंड नेम है हमारे पास, पैकेज नेम। एक बात का ध्यान रखना कि किसी भी ऐप, हर एप्लीकेशन का नेम सेम हो सकता है। जैसे कि आपने बनाया कैलकुलेटर, तो कैलकुलेटर यार एक ही कैलकुलेटर नहीं है, मल्टीपल कैलकुलेटर यहाँ पे प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, लेकिन उनका जो पैकेज नेम होता है सभी एप्लीकेशन का डिफरेंस होता है। और ये डिफरेंट काम हमारे कब आएगा, जब हम अपने एप्लीकेशन को प्ले स्टोर पे अपलोड करते हैं तब ये हमारे काम आता है। बेसिकली प्ले स्टोर हमारे एप्लीकेशन को ऐसे ही पहचानता है कि हमारे एप्लीकेशन का पैकेज नेम क्या है।
उसको इस नाम से मतलब नहीं है कि क्या है, इसको पैकेज नेम से मतलब होता है कि हमारे पैकेज नेम का नेम क्या है। अगर सेम पैकेज नेम होता है तो हम अपने एप्लीकेशन को वहाँ पे अपलोड नहीं कर सकते, बिकॉज वहाँ पे वो एप्लीकेशन पहले से अपलोडेड है। ठीक है, तो ये मेक श्योर कर ले कि आपका पैकेज नेम हमेशा डिफरेंट हो। तो ये हमें पता कैसे चलेगा कि यार वो एप्लीकेशन तो पहले से बन रखी है, अगर हमने भी सेम वैसा एप्लीकेशन बनाया तो कैसे पता चलेगा कि हमें कौन सा पैकेज नेम रखना है। तो ये जब हम अपलोड करेंगे तो वहाँ पे बता देगा कि ये एप्लीकेशन का पहले से नेम है, तो आप इसको बाद में भी चेंज कर सकते हैं जब आप अपलोड करोगे तो। ओके, तो नेक्स्ट चलते हैं अपने सेव लोकेशन के पार्ट पे। तो यहाँ पे बेसिकली ये पूछ रहा है कि हमारा एप्लीकेशन का जो सोर्स कोड है, जो हम कोड करेंगे वो कहाँ पे सेव करना है। तो यहाँ पे आपको पाथ दिख रहा होगा, सी में जाके यूज़र में जाके जो भी आपका यूज़र नेम होगा, जो आपके पीसी का नेम होगा वो यहाँ पे आएगा। उसमें जाने के बाद आपके पास एंड्रॉयड स्टूडियो प्रोजेक्ट के नाम से एक फोल्डर मिलेगा, उसमें आपका एप्लीकेशन का नेम मिल जाएगा। तो वो बेसिकली यहाँ पे सेव हो रहा है। अगर आपको इसको चेंज करना है तो यहाँ पे क्लिक करके आप इसको चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट पार्ट हमारे पास आता है लैंग्वेज। तो लैंग्वेज हमारे पास यहाँ पे सिलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है और यहाँ पे हमें मिलने वाले हैं दो लैंग्वेज, या तो जावा या तो Kotlin. और हम इसको करने वाले हैं Kotlin में। क्यों? बिकॉज जावा अब पुराना हो चुका है और आने वाला फ्यूचर जो है वो Kotlin का है और Kotlin ऑफिशियल लैंग्वेज हो चुका है Android development के लिए। तो हमें सबसे पहले सिलेक्ट करना है Kotlin। आप जावा में भी कर सकते हैं अगर आपको जावा आता है, लेकिन हम तो यहाँ पे Kotlin करने वाले हैं क्योंकि हमें फ्यूचर के हिसाब से अपडेटेड रहना चाहिए। हो सकता है कि आप पुराना एंड्रॉयड स्टूडियो चला रहे हो, पर लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है कि कोशिश करो कि हमेशा अपडेटेड रहो। अगर आप अपडेटेड नहीं रहेंगे तो ऑब्वियस सी बात है आप कम्पीट नहीं कर पाएंगे किसी से भी। मैं यहाँ पे दो लैंग्वेज आ रहा है जिनमें से हम सिलेक्ट कर लेते हैं Kotlin, और ये बेसिकली ये लैंग्वेज है कि हम किस लैंग्वेज में अपने बैकएंड के कोड को लिखने वाले हैं। तो हम यहाँ पे लिखने वाले हैं Kotlin में, तो यहाँ पे मैं Kotlin को सिलेक्ट कर लेता हूँ। नेक्स्ट आ रहा है हमारे पास मिनिमम एस डी के। तो मिनिमम एस डी के का मतलब क्या है कि मैं आप जो एप्लीकेशन बनाएंगे वो मिनिमम कौन से फ़ोन में चल सकता है। जैसे कि आपको पता होगा कि आप पहले फ़ोन यूज़ करते तो किटकैट में यूज़ करते थे। एंड्रॉयड के जो वर्जन होते हैं ना, बेसिकली ये है। तो यहाँ पे आपको मैं लिस्ट दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले आपके पास जैसे आ रहा है, देखो यहाँ पे, तो सबसे पहले जैसा आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे आ रहा है jelly bean, jelly bean, jelly bean. तो ये आपके पास साइड में इसके वर्जन भी दिख रहे हैं। एंड्रॉयड 4.1 था तब यहाँ पे जेली बीन था, उसके बाद एंड्रॉयड 4.2 आया, 4.3 आया, तो ये जेली बीन के वर्जन है। तो आपको यहाँ से सिलेक्ट करने का मिल रहा है। जैसे यह यहाँ पे किटकैट है, उसके बाद लॉलीपॉप आया, मार्शमेलो आया, नॉगट आया, ओरियो आया, पाई आया, और उसके बाद अभी आर एस और इस पे चल रहा है। तो बेसिकली जो एंड्रॉयड के वर्जन है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करने को दे रहा है कि आप मिनिमम कौन से फ़ोन में चलाना चाहते हैं अपने एप्लीकेशंस को। तो यहीं से आपको डिसाइड होता है कि कितना ज़्यादा आप मार्केट को कवर करने वाले हैं। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे सिलेक्ट बाय डिफ़ॉल्ट आया है सेवन पॉइंट ज़ीरो, यानी कि नौगट वाला वर्जन। तो नौगट से पहले के जो फ़ोन होंगे ना, जैसे कि मार्शमेलो, लॉलीपॉप या किटकैट, उस डिवाइस में हमारा एप्लीकेशन नहीं चलने वाला है। तो यहाँ से हम सिलेक्ट कर लेंगे कि कितने डिवाइस में हमारे एप्लीकेशन को हम रन करवाना चाहते हैं। तो बाय डिफ़ॉल्ट रिकमेंडेशन में तो हमारा आ रहा है सेवन पॉइंट जीरो, तो हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। इसमें ऑलमोस्ट 95.4% डिवाइस जो है कवर हो जाएंगे। और अगर आपको इससे पहले के लिए भी बनाना हो तो ऑब्वियसली आप ऊपर के भी सिलेक्ट कर सकते हैं। ओके, और ये हमारा ए पी आई ट्वेंटी फोर पे है जो कि है हमारा सेवन पॉइंट ज़ीरो। और इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट सेक्शन आता है बिल्ड कॉन्फ़िगरेशन लैंग्वेज। तो ये नया ऑप्शन है, पहले ये ऑप्शन नहीं आता था। जैसा कि आपको पता होगा कि हम न्यू पे काम कर रहे हैं, तो ये आ रहा है हमारे पास रिकमेंडेड, हमारे पास यहाँ पे आ रहा है Kotlin D S L recommended वाला। तो हमें यही करना है, बाय डिफ़ॉल्ट आएंगे। ये अभी एक्सपेरिमेंटल में है, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ भी है, तो आप इनको सिलेक्ट ना कीजिएगा, बाय डिफ़ॉल्ट आप इसको सिलेक्ट करना और यहाँ से कर देना आप फिनिश। फिनिश करते हैं हमारा एप्लीकेशन बिल्ड होना स्टार्ट हो चुका है। और ये हमारे पास आया है टिप ऑफ द डे. तो बाय डिफ़ॉल्ट एंड्रॉयड स्टूडियो क्या करता है कि कुछ कुछ टिप्स हमें देता है यहाँ पे। तो आप इससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे कुछ फाइल फाइल डाउनलोड हो रही है। तो अगर फर्स्ट टाइम आप एप्लीकेशन को रन करते हैं तो मेक श्योर कि आपका इंटरनेट चालू हो, वरना आपके पास बहुत एरर आने वाले हैं। ठीक है, तो जैसे कि आपको मैं बताया था टिप ऑफ द डे, तो ये कुछ टिप्स देता रहता है एंड्रॉयड स्टूडियो जब आप बंद करके अपने एप्लीकेशन को चालू करते हैं तो। तो जैसे कि आज का टिप है Kotlin इज़ पावरफुल, और भी बहुत कुछ लिखा हुआ है इसमें। तो आपके पास क्या टिप आया है या आप कमेंट में बता सकते हैं कि, क्योंकि यहाँ पे अलग-अलग चीज़ें आती रहती है। तो बस आपको आप नेक्स्ट करके और भी देख सकते हैं कि और क्या-क्या बता रहा है नेक्स्ट नेक्स्ट करके, ठीक है। और या फिर आप इसको डायरेक्ट क्लोज कर दो। ओके, तो मैं आपको अब दिखा देता हूँ बिल्ड खोल के। तो अब जो पहले हमारे पास फीचर था बिल्ड का, वो हमारे पास नीचे था। ओके, और अगर आपके पास ऐसा इंटरफेस नहीं आ रहा है पुराना वाला ऐप, तो यहाँ पे जाना है आपको, सेटिंग्स में जाना है, फाइल में जाने के बाद सेटिंग्स में, और सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको मिल जाएगा अपीयरेंस एंड बिहेवियर। ठीक है, आपको जाना है अपीयरेंस पे, और अपीयरेंस पे जाने के बाद आपको मिल जाएगा यहाँ पे न्यू यूआई, और यहाँ पे आपको कर देना है न्यू यूआई इनेबल, तो और ओके कर देना, तो आपके पास ये सेम यूआई आ जाएगा। ओके, अब मैं आपको दिखा देता हूँ बिल्ड का जो फीचर था अभी यहाँ पे सब कुछ शिफ्ट हो चुका है। यहाँ पे जितने थे लॉग वगैरह सब कुछ यहाँ पे शिफ्ट हो चुका है, और जो नए हैं उनके लिए तो अच्छा ही है कि आपको डायरेक्ट ऐसे मिलने वाला है। तो देखो यहाँ पे बहुत सी चीज़ें डाउनलोड हो रही है। मेरा स्पीड अच्छा है इसलिए बहुत जल्दी जल्दी हो रहा है, लेकिन आपका अगर स्लो हो तो आपको घबराना नहीं है कि हमारा धीरे धीरे क्यों हो रहा है, हो जाएगा, रोकना मत उसको। और मेक श्योर कि आपका इंटरनेट हमेशा ऑन हो यहाँ पे, जब तक हमारा पहला एप्लीकेशन रन ना हो जाए। तो होने देते हैं इसको, वेट करते हैं।
हमारा बिल्ड हो चुका है सक्सेसफुल और हमारे पास जितने भी फाइल्स थे ये हमारे पास आ चुका है। ये बाय डिफ़ॉल्ट एक टाइम ही होगा क्योंकि फर्स्ट टाइम हमारे पास बहुत सी रिसोर्सेज यहाँ पे डाउनलोड होता है, तो इसलिए हमारे पास इतना टाइम लग गया। ओके, अब अगर आप एप्लीकेशन न्यू एप्लीकेशन क्रिएट करेंगे तो इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, वो डायरेक्ट चलना स्टार्ट हो जाएगा। अगर आपको यहाँ तक में अगर कोई भी इशू आता है तो आप उसको कमेंट में ज़रूर पूछ सकते हैं, हम आपकी हेल्प करेंगे। प्लस अगर आप यहाँ तक बिल्कुल सक्सेसफुल कर चुके हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर देना और कमेंट में लिख देना कि आई कंप्लीटेड इंस्टॉलेशन। ओके, तो अब देख लेते हैं कि हमारे पास क्या-क्या चीज़ें हैं यहाँ पे और कैसा इसका इंटरफेस है, User Interface है, तो इसको कवर करते हैं हम और पूरा ओवरव्यू ले लेते हैं हमारा एंड्रॉयड स्टूडियो कैसा है, क्या है, नहीं है, कैसा है। ठीक है, तो सबसे पहले हमारे पास आता है ये बिल्ड वाला सेक्शन, जिसमें हमारे बिल्ड को देखते हैं कि हमारे पास क्या-क्या चीज़ें डाउनलोड वगैरह हो रहा है वो। ओके, नेक्स्ट हमारे पास आता है लॉग कैट। तो लॉग कैट में हम क्या देखते हैं कि हमारे अगर एप्लीकेशन में कोई एरर आता है तो बेसिकली हम उसको सॉल्व करने के लिए अपने लॉग कैट को देखते हैं। मैं यहाँ पे आपको बेसिक एंड ओवरव्यू दे रहा हूँ, अगर हम बाद में कहीं फंसेंगे एरर वगैरह आएगा तो मैं आपको और डीपली बताऊँगा इसको। ओके, तो यहाँ पे हम अपने एरर्स वगैरह को देखते हैं। उसके बाद आ जाता है हमारे पास प्रॉब्लम्स। तो यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स वगैरह जो रहती है हमारे एप्लीकेशन में वो शो हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे बात आता है हमारे पास ऐप क्वालिटी और इनसाइट। तो यहाँ पे अगर लॉगिन वगैरह करते हैं तो उसके वगैरह की जानकारी वगैरह के लिए हम यहाँ पे चेक करते हैं। ठीक है, और यहाँ पे टर्मिनल है, तो टर्मिनल कब काम आएगा, जब हम यहाँ पे कुछ टर्मिनल से रिलेटेड काम करेंगे तो ये हमारा टर्मिनल काम आता है। और यहाँ पे अगर आप टर्मिनल से रिलेटेड काम करना चाहते हो तो भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। उसके बाद हमारे पास आता है वर्जन कंट्रोल, जहाँ से हम क्या करते हैं अपने वर्जन को कंट्रोल करते हैं। ये सब हम देखेंगे फ्यूचर में। और अब आपको मैं दिखा देता हूँ, इसको मैं कर लेता हूँ यहाँ से हाइड। अब हम देख लेते हैं इसका इंटर, User Interface की क्या कैसा है। ओके, तो सबसे पहले हमारे पास आ जाता है एक मेन्यू, जहाँ पे हमारे पास बहुत सी चीज़ें दिख रही है, जैसे कि file, edit, view, navigate, code, refactor, build, run, tools, V C S, Windows और हेल्प। ओके, तो यहाँ पे देख लेते हैं फर्स्ट फाइल में। तो फाइल में आप जाके यहाँ पे न्यू, और न्यू में आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख जाएंगे कि आपको कुछ भी अगर न्यू चीज़ करना होगा इस प्रोजेक्ट में या फिर न्यू प्रोजेक्ट ही बनाना होगा तो आप यहाँ पे जाने के बाद न्यू में आप ये चीज़ें कर सकते हैं। ओके, सेकंड हमारे पास आता है ओपन। अगर वही मैंने जो बताया था कि आपको अगर कोई प्रोजेक्ट पहले से उसको ओपन करना हो तो अपन यहाँ पे जाएंगे। बाकी और भी चीज़ें हैं, रिसेंट प्रोजेक्ट तो दिखा देगा कि कौन-कौन से आपने प्रोजेक्ट पहले काम किए हैं। क्लोज करना है इस प्रोजेक्ट को तो आप क्लोज पे क्लिक करेंगे तो आपका क्लोज हो जाएगा। और भी सेटिंग्स है, प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर है, फाइल प्रॉपर्टीज़ है, लोकल हिस्ट्री है, ये सब चीज़ें हैं। और ये कुछ और चीज़ें हैं जो भी हम टाइम टू टाइम इस वीडियो के ट्यूटोरियल में हम कवर करते जाएंगे, जिन जिन चीज़ों की हमें नीड पड़ेगी। उतना ज़्यादा आपको डरना नहीं है देख के और ना घबराना है इसको देख के कि यार ये क्या है, हमें तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। कुछ नहीं समझना हमें, हमें बस काम करना है और काम करते करते हम इन सब चीज़ों का यूज़ सीख लेंगे। ओके, जैसे कि अब हमारे पास आ गया एडिट। एडिट में अगर आपको कुछ करना हो, किसी फाइल का नेम वगैरह चेंज करना हो तो बेसिकली हम यहाँ से करते हैं। ठीक है, और जैसे व्यू आप देख लेना इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, आपको सब समझ में आ जाएगा टाइम टू टाइम।
बाकी फ़िलहाल मैं आपको लेके चलता हूँ। यहाँ पे फाइल का सेक्शन हो गया। इसके बाद हमारे पास आ रहा है अपने प्रोजेक्ट का नेम। यहाँ पे आपको सेम ऑप्शन दिख रहे हैं जो ओपन कर सकते हो, न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट कर सकते हो, और जो आपका प्रोजेक्ट है यहाँ पे सारे लिस्ट हो जाएगा जितने भी आपके प्रोजेक्ट होंगे। ओके, और ये वही वर्जन कंट्रोल है। इसके बाद हमारे पास आ जाता है रिसोर्स मैनेजर। तो रिसोर्स मैनेजर में हमारे पास क्या है, एप्लीकेशन में यूज़ होने वाले रिसोर्स मिलते हैं हमें, जैसे कि कौन सा आइकन हम यूज़ करने वाले हैं, कौन सा कलर हम यूज़ करने वाले हैं, कौन सी लेआउट्स है हमारे एप्लीकेशंस में, कौन से मिप मैप मतलब कि ये भी आइकन्स होते हैं वो है, कौन से स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग क्या होता है ये भी सब हम देखेंगे आगे, ठीक है। और नेविगेशन की एक फ़ाइल होती है वो भी हम देखेंगे इसमें क्या होता है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास मोर टूल विंडो, ठीक है। तो इसमें आपके पास कुछ ऐप इन्फेक्शन का दिखा रहा है कि आपका एप्लीकेशन कैसे बना हुआ है। आप किसी भी एप्लीकेशन को इंस्पेक्ट इंस्पेक्ट करना चाहते हैं तो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे कुछ बुकमार्क, बिल्ड, डिवाइस एक्सप्लोरर है और भी बहुत कुछ है यहाँ पे जो कि हम कोर्स के मिडल में देखते रहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारे पास यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिख रहे हैं, नो डिवाइस दिखा रहा है यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट, और यहाँ पे कुछ ऑप्शंस हैं। तो नो डिवाइस इसलिए दिखा रहा है कि बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास कोई एमुलेटर है नहीं, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, अपने एमुलेटर को भी क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे बेसिकली मोबाइल शो होने वाले हैं। अगर आप कनेक्ट करते हैं अपने फ़ोन को तो आपका मोबाइल भी यहाँ पे शो हो जाएगा। यहाँ पे हमारे पास ऐप्स दिखा रहे हैं, जो भी हमारा एप्लीकेशन का नेम है वगैरह वो चीज़ दिखा देगा, और जो एप्लीकेशन करंटली रन है वो यहाँ पे दिखाएगा, ठीक है। यहाँ पे एक डीबग का ऑप्शन है जिसमें हम कोशिश करेंगे अगर अपने एप्लीकेशन की कहीं पे कोई एरर आता है तो हम उसको डीबग भी करेंगे, ठीक है। इसके बाद हमारे पास वही मोर एक्शन है, तो यहाँ पे कुछ चीज़ें आपके पास है तो आपके अपने उसको देख सकते हैं, ठीक है। अब क्या हमारे पास यहाँ पे है कुछ ऑप्शंस जो कि देखते रहेंगे हम। यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन है, है ना, और यहाँ पे हमारे पास यूज़र का ऑप्शन है जहाँ पे हम अपने साइन इन कर सकते हैं अपने एंड्रॉयड स्टूडियो में, ठीक है। और यहाँ पे कुछ ऑप्शन दिख रहे हैं हमारे पास, ये क्या क्या ऑप्शन है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा नोटिफिकेशन, अगर कोई भी नई नोटिफिकेशन आती है तो आपको यहाँ पे शो हो जाएगा, ठीक है। बाय डिफ़ॉल्ट मैं क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पे ग्रेडल का है, तो आपका अगर ग्रेडल वगैरह में कुछ दिक्कत आती है तो हम यहाँ से सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पास डिवाइस मैनेजर, जो कि हमारे एंड्रॉयड वर्चुअल डिवाइस होते हैं, और यहाँ पे हमारे पास दिखा रहा है रनिंग डिवाइस, जो कि हमारा डिवाइस चलता रहेगा वो यहाँ पे हमारे पास शो हो जाएगा। और इसके बाद डिवाइस एक्सप्लोरर है, इसमें क्या होगा, हमारे जो भी डिवाइस रहेगा उसका फाइल मैनेजर को चेक करने का काम यहाँ से हम करेंगे, ओके। बाय डिफ़ॉल्ट अगर हम कुछ स्टोर करवाते हैं तो हम देख सकते हैं कि हमारे कहाँ पे स्टोर हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास दिख रहा है दूसरा ऑप्शन फिजिकल डिवाइस, जो कि हम कनेक्ट कर सकते हैं अपने डिवाइस को, वो वाला ऑप्शन है, ओके। तो ये हमारा फर्स्ट प्रोग्राम है और मैं इसको हाइड कर लेता हूँ इस पर क्लिक करके। और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एक मेन डॉट के टी की फाइल है, और एक बार मैं फाइल पे चल जाता हूँ प्रोजेक्ट पे, और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा कि प्रोजेक्ट है, पैकेज है, है ना। तो यहाँ पे आप इसको चेंज कर सकते हैं, प्रोजेक्ट पे देख सकते हैं, तो आपके पास प्रोजेक्ट का स्ट्रक्चर आ जाएगा कि प्रोजेक्ट कैसा बना हुआ है, ठीक है। और आप पैकेज में जाके तो आपको पैकेज के टाइप में शो हो जाएगा, ओके। तो हमें ये नहीं करना है, हमें सिर्फ एंड्रॉयड पे जाना है क्योंकि हम एंड्रॉयड पे काम कर रहे हैं। तो बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास ये आता है, तो हम अगर हमें यूज़ करने की ज़रूरत पड़ती है तो हम इसको हम चेंज कर लेंगे। फिलहाल मैं इसको एंड्रॉयड पे कर लेता हूँ और मैं आपको अपने फाइल अपने प्रोजेक्ट का ओवरव्यू दे देता हूँ। तो सबसे पहले हमारे पास आता है एक ऐप का फोल्डर जिसमें हमारे सब कुछ है, ठीक है। और दूसरा हमारे पास आता है ग्रेडल का। तो ग्रेडल से रिलेटेड जो भी हमारे एप्लीकेशन की सेटिंग्स वगैरह होती है सब कुछ हम अपने ग्रेडल में मेंशन करते हैं और वहाँ से हम अपनी सेटिंग में कोई डिपेंडेंसी वगैरह डालनी होती है जो हम वो हम सब अपने ग्रेडल के थ्रू करते हैं। ओके, अगर हमें अपने एप्लीकेशन का वर्जन वगैरह चेंज करना होता है तो भी हम वो ग्रेडल के थ्रू करते हैं। यहाँ पे बहुत अलग-अलग टाइप के ग्रेडल्स हैं जो कि हम आगे वीडियो में कवर करेंगे। ओके, और ये हमारे पास सेकंड है, हमारे पास फर्स्ट वाला जो है वो है हमारा ऐप। तो इसमें हमारे सब कुछ होने वाले हैं, जो भी हमारे बैकएंड का कोड है, जो भी हमारे मैनिफेस्ट की फाइल है, जो भी रिसोर्स की फाइल है, वो चीज़ें। तो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ ये क्या क्या है। यहाँ पे मैनिफेस्ट की फाइल है, जहाँ पे देख, देख रहे होंगे कि यहाँ पे आप परमिशन वगैरह डाल सकते हैं और जो भी हमारे एप्लीकेशन में एक्टिविटीज़ वगैरह है उनके सबकी रजिस्टर रजिस्ट्री हम यहाँ पे करते हैं। और यहाँ पे रजिस्ट्री किए बिना हम उन एप्लीकेशन को कुछ यूज़ नहीं कर सकते। कोई परमिशन देना होगा तो भी हम उसको मैनिफेस्ट फाइल से ही हैंडल करते हैं। ओके, नेक्स्ट हमारे पास आता है हमारे पास जावा का फोल्डर। इसमें क्या होने वाला है, हमारे पास बैकएंड की फाइल होने वाली है। जैसे कि दिख रहा होगा आपको मेन एक्टिविटी, तो ये जो मेन एक्टिविटी फाइल है वो हमारे इसमें है। तो हम जो भी बैकएंड का कोड करना चाहेंगे ना इसमें कि हमारे एप्लीकेशन में क्या कैसे करे, कौन से बटन क्लिक करने पर क्या काम होगा या फिर कौन सी स्क्रीन में क्या चीज़ें दिखने वाली है, वो सब चीज़ें हम यहाँ से हैंडल करेंगे। ओके, तो ये हमारे पास जावा का फोल्डर है। यहाँ पे और कुछ फाइल्स है जिनको भी हम देखेंगे अगर हमें ज़रूरत पड़ती है तो, ठीक है। इसके बाद हमारे पास आता है रेस का फोल्डर, जिसमें हमारे रिसोर्स से फाइल होते हैं। बेस-, बेसिकली ये शॉर्ट फॉर्म है रिसोर्स का रेस। तो यहाँ पे हमारे पास फर्स्ट फोल्डर होता है ड्रॉएबल का, और इसमें हमारे पास होने वाला है जितने भी हमारे एडसेट्स या फिर बोला जाए जो बैकग्राउंड, इमेज और आइकन्स, कोई शेप, तो वो हर चीज़ हम इसमें किसमें डालते हैं, अपने ड्रॉएबल में डालते हैं। ओके, सेकंड हमारे पास आता है लेआउट। लेआउट में आपको दिख रहा होगा कि मेन एक्टिविटी नाम से, एक्टिविटी मेन नाम से एक XML की फाइल है, जिसमें हम क्या करने वाले हैं, अपने एक्टिविटी को डिज़ाइन करेंगे। डिज़ाइन क्या करना है, जैसे कि हमारा एप्लीकेशन कैसा दिखने वाला है वो हम इस वाले फाइल में डिज़ाइन करते हैं। आगे देखेंगे हम ये क्या होता है। और इसके बाद हमारे पास आता है मिप मैप का फोल्डर, जिसमें हम अपने आइकन को डालते हैं। ओके, उसके बाद हमारे पास आता है वैल्यू का फोल्डर, इसमें हमारे पास मिल जाता है कलर्स और एक स्ट्रिंग का फोल्डर। ओके, स्ट्रिंग्स में बेसिकली क्या होता है, अब मैं आपको बता देता हूँ। जितने भी हम स्ट्रिंग से रिलेटेड, जैसे कि हमें कोई भी टेक्स्ट लिखना है तो हम उसको किसमें डालते हैं, अपने स्ट्रिंग के फोल्डर में पहले से डाल लेते हैं और उसको डायरेक्ट हम उसको अपने एप्लीकेशन में यूज़ कर लेते हैं। ये भी सीखेंगे, अगर आपको अभी समझ में नहीं आ रहा तो कोई दिक्कत नहीं है, घबराने वाली बात नहीं है कि क्या हो रहा है नहीं हो रहा है। जब आप सीखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कैसे करना है। तो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखें, ये नहीं कि यार अभी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा तो बाद में भी नहीं समझ में आएगा। आपको आराम से समझ में आएगा। मैं आपको इतने ईजी लैंग्वेज में समझाऊंगा कि आप आराम से समझ पाएंगे उसको। ओके, तो यहाँ पे हमारे बेसिकली स्ट्रिंग दिखाते हैं, जो कि हमारे पास यहाँ पे लिखा हुआ है माई स्ट्रिंग, ठीक है, सॉरी, जो कि हमारे पास यहाँ पे लिखा हुआ है माई फर्स्ट ऐप। तो ऐसे कुछ और भी चीज़ें हम स्ट्रिंग में डालेंगे तो वो चीज़ हमारे पास डायरेक्ट हम उसको यूज़ करके अपने एप्लीकेशन में शो करवा सकते हैं।
नेक्स्ट हमारे पास आता है कलर्स का। तो यहाँ पे हम बेसिकली अपने एप्लीकेशन में यूज़ होने वाले सभी कलर्स को डिफाइन करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अपने कलर्स को ऐड करते हैं और उसको डायरेक्ट अपने एप्लीकेशन में यूज़ कर लेते हैं। जैसे कि हमारे बटन का कलर कौन सा होना चाहिए, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कलर्स का नेम और यहाँ पे डिफाइन कर देते हैं अपने कलर के हेक्स कोड को। तो ठीक है, हेक्स कोड को अपन यहाँ से कलर डाल लेते हैं और यहाँ पे आपको दिख भी रहा होगा कि ये वाइट है तो वाइट का हेक्स कोड ये होता है और ब्लैक का हेक्स कोड ये होता है, ठीक है। ये ब्लैक दिख रहा होगा आपको, ओके। तो अब चलते हैं अपने पास थीम का एक फोल्डर दिख रहा है इसमें। तो थीम में क्या होता है बेसिकली मैं आपको दिखा दूँ कि थीम हमारे पास दो है, दिख रहा होगा आपको, एक है कुछ, एक में कुछ भी लिखा हुआ नहीं है और एक हमारे पास है नाइट, जिसमें नाइट लिखा हुआ है। तो बेसिकली हमारे डिवाइस में दो मोड होते हैं, एक होता है हमारे पास डार्क मोड, एक होता है हमारे पास लाइट मोड। सब फ़ोन में थोड़ा थोड़ा अलग भी लिखा रहता है, किसी में डार्क मोड इनेबल होता है, किसी में नाइट मोड होता है, किसी में डे होता है, किसी में नाइट होता है। तो ऐसे हमारा कुछ थीम होते हैं। तो उस बेस पे हमें अपने एप्लीकेशन को कैसा दिखाना है कि अगर हमारा एप्लीकेशन डार्क मोड में ओपन हो रहा है तो कैसा दिखे, या डे मोड में ओपन हो रहा है तो वहाँ पे हमारा एप्लीकेशन कैसा दिखे, तो वो चीज़ हम इसमें थीम्स में डिसाइड करते हैं, ओके। तो ये मैंने खोल लिया है डे मोड का, क्योंकि नीचे वाला नाइट है तो ये ऑब्वियस सी बात है हमारे पास डे वाला है। तो डे में हमारा एप्लीकेशन कैसा दिखने वाला है वो हम इसमें डिज़ाइन करेंगे कि डे में हमारे एप्लीकेशन में स्टेटस बार का कलर चेंज हो जाए या फिर कुछ और हो जाए, ठीक है। स्टेटस बार वगैरह जो भी होता है मैं सब आपको बताऊंगा, बाकी ये चीज़ें होती है इसमें, ठीक है। वो सेम चीज़ हमें नाइट मोड में भी करनी पड़ेगी कि नाइट मोड में हमारा एप्लीकेशन ओपन हो तो कैसा हो, ओके। तो नेक्स्ट हमारे पास आता है फोल्डर XML का, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ फाइल्स होती है जो कि हम ज़रूरत नहीं पड़ती उतना ज़्यादा, बाकी हम इसको भी देखेंगे, ओके। काम हर चीज़ का यहाँ पे हर चीज़ काम में आने वाला है, लेकिन ज़्यादा काम हमारे नहीं आती है, इसलिए मैं इनको ज़्यादा कवर नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि ये वीडियो बहुत बड़ी वैसे होने वाली है और इन चीज़ों को कवर करने से ये वीडियो और बड़ी हो जाएगी। तो मैं नहीं चाहता कि आप लोगों का फालतू में टाइम वेस्ट हो और आपको ये कोर्स बोरिंग लगे। तो हम बनाते बनाते इन चीज़ों को सबको कवर करते चलेंगे, ओके। तो ये हमारा हो गया ओवरव्यू का काम ख़त्म हो गया पूरा। तो अब मूव करते हैं अपने फर्स्ट एप्लीकेशन की तरफ, ओके। तो फर्स्ट एप्लीकेशन हमारे पास, इसको पहले एक बार क्लोज कर लेते हैं सभी को ये, क्योंकि हमारे पास काम नहीं आने वाले हैं। और बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास जो आया था मैं वैसा इस प्रोजेक्ट को कर लेता हूँ, ओके। तो बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास कुछ ऐसा आया था ये प्रोजेक्ट और ऐसा आया था, ठीक है। तो अब देख लेते हैं कि यार हमारे पास ये चीज़ें क्या है। तो ये तो मैंने जैसा आपको बताया था, ये इसका बैकएंड का कोड लिखते हैं हम इसमें, ठीक है। और इसमें हम लिख, तो इसमें हम डिज़ाइन करते हैं अपने स्क्रीन को। तो यहाँ पे हम, ये हमारी XML फाइल है, तो हम इसी में जो भी चीज़ हम बनाने वाले हैं वो हमारे इसी में बनाएंगे, कैसा हमारा एप्लीकेशन का स्क्रीन दिखने वाला है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे भी कुछ ऑप्शंस हैं वो मैं आपको शो दिखा देता हूँ कि क्या चीज़ें क्या होती है, ओके। मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ जिससे आपको ये और स्पेस इनफ हो जाए हमारे पास। तो यहाँ पे कुछ पैलेट नाम का आपको दिख रहा है। तो इस पैलेट में क्या होते हैं, पैलेट में हमारे पास होते हैं कुछ जो भी चीज़ हम अपने एप्लीकेशन में यूज़ करने वाले हैं वो हर चीज़ यहाँ पे पैलेट में लिखा हुआ है। ओके, जैसे कि एक टेक्स्ट व्यू, बटन, इमेज, अगर आपको इमेज शो करवानी हो तो इमेज, रिसाइकलर व्यू, ये आपको अभी पता नहीं चलेगा, बाकी मैं आपको आगे बताऊंगा कि क्या होता है, ठीक है। तो बहुत सारे यहाँ पे टेक्स्ट से रिलेटेड आ गई, जितने भी टेक्स्ट होते हैं सब हमारे पास इसमें है। बटन, तो ये अलग-अलग टाइप के यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हमारे पास बटन्स हैं। विजिट्स, हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप के विजिट हैं। और लेआउट डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हमारे पास लेआउट्स है। कंटेनर्स है हमारे पास, हेल्पर है और गूगल है और लेगेसी है। अब लेगेसी में बेसिकली होता क्या है, यहाँ तक तो ठीक है हमारे पास, लेकिन लेगेसी में क्या होता है, वो चीज़ें होती है जो एंड्रॉयड ने मतलब अभी हटा दिया है, जो रिमूव हो सकती है, तो उन चीज़ों को हम लेगेसी में डाल देते हैं, या फिर पता चल जाता है इससे कि हमें जो चीज़ हटने वाली है वो चीज़ हमारी चल जाती है लेगेसी में। ओके, तो आप यूज़ कर सकते हैं इसको, बट लेकिन हमें ये नहीं करनी चाहिए बिकॉज ये अब काम नहीं आती है, आपको इसकी जगह कुछ और अच्छा मिल चुका है, बेसिकली ये है, ठीक है। जैसे रिलेटिव लेआउट है, अब इसको हम यूज़ करना प्रेफर नहीं करते ज़्यादा, तो ये चीज़ हमारे लेगेसी में मिल जाएगी, जो चीज़ें यहाँ से हट जाती है। ओके, तो इसको भी आप एक बार चेक कर लेना। इसके बाद हमारे पास आता है एक्टिविटी। तो यहाँ से हम अपने चीज़ों को देखते हैं कि मतलब अगर रेस्पॉन्सिव बनाना होता है तो हम इन चीज़ों को काम में लेते हैं। तो यहाँ पे अलग-अलग टाइप के हम एक ही फाइल के अलग-अलग रिसोर्स बनाते हैं, तो इसको भी हम देखेंगे कोर्स में। और ये सब चीज़ें हम एड कोर्स के बीच में हम डिसाइड करेंगे कि क्या क्या चीज़ कौन सी जगह क्या काम आएगी। ओके, और अब देखो यहाँ पे आपको मिलता है कुछ एट्रीब्यूट्स। एट्रीब्यूट्स का नाम का आपको दिख रहा होगा एक, तो इसमें क्या है कि हम जितने भी, जैसे कि कोई हमने टेक्स्ट व्यू डाला है इसमें, तो टेक्स्ट व्यू से रिलेटेड जो एट्रीब्यूट्स है वो सारे यहाँ पे शो होंगे कि हम उस पर टेक्स्ट व्यू पे क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं। बेसिकली इतने ही नहीं है, आपको सर्च करेंगे तो और भी बहुत सी चीज़ें आपको मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ पे ऑल एट्रीब्यूट्स में जाएंगे तो आपको और चीज़ें अपेयर हो गई कि और क्या क्या इस टेक्स्ट व्यू में हो सकता है। तो आपको इसको देख के डरना नहीं है कि कितनी बड़ी लाइन आ गई, अब मैं तो पता नहीं क्या यूज़ करूँगा, कब यूज़ करूँगा, कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको बिल्कुल ईजी वे में बताऊँगा, तो आपको खुद पता चल जाएगा कि क्या चीज़ें कहाँ पे यूज़ होगी। तो आपको बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है और चिल होके आप एप्लीकेशन को बनाने स्टार्ट कर सकते हैं। और कहीं भी कोई भी दिक्कत आए आप हमें डायरेक्ट कमेंट कर सकते हैं या फिर कम्युनिटी पे, फेसबुक की कम्युनिटी पे मैसेज कर सकते हैं, हम ज़रूर आपकी हेल्प करेंगे। ओके, तो अब चलते हैं हम यहाँ पे, ऐसे तो दिख रहा है लेकिन यार ये तो ऐसे तो हमने देखा नहीं है कि किसी को कोड करते हुए। कोड तो बेसिकली हम एप्लीकेशन बनाते तो हमने सबको देखा है वो कोड करता है और कोड करते करते हमारा एप्लीकेशन बनता रहता है। तो ये तो मैंने ऐसे बता दिया आपको, अगर टेक्स्ट लगाना है तो टेक्स्ट, टेक्स्ट है, इसको ला के लगा दो तो ये टेक्स्ट लग गया, लेकिन हमने तो ऐसा तो देखा नहीं। तो ये ड्रैग एंड ड्रॉप के लिए आता है हमारे पास एक स्क्रीन कि आप डायरेक्ट इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके भी इसको बना सकते हैं, लेकिन हमें तो कोडिंग करनी है, हम यहाँ तो कोड करने आए हैं, तो हम उसको कैसे देखेंगे। तो ठीक है, उसको, उसके लिए क्या करना पड़ेगा हमें, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा, ठीक है। तो आप इस पर जैसे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे देखो क्या होगा कि ये इसका लेआउट चेंज हो जाएगा। ये आ गया। अब आपको ये दिख रहा होगा कि एक साइड हमें कोड दिख रहा है और एक साइड हमारा डिज़ाइन दिख रहा है, ठीक है। अभी डिज़ाइन को मैं थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ और इस पैलेट को मैं हाइड कर लेता हूँ।
ठीक है। और ये देखो आपको यहाँ पे दिख रहा है ये कोड, और ये दिख रहा है आपको टेक्स्ट दिख रहा होगा। तो ये हमने यहाँ पे बेसिकली कोड से ही किया है, हमने नहीं किया है, बाय डिफ़ॉल्ट एंड्रॉयड ने दिया है। लेकिन हम अगर आगे करेंगे तो हम यहाँ से कोड से भी इसको बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि आपको दिख रहा होगा हेलो वर्ल्ड, अगर मैं यहाँ पे चेंज करता हूँ तो आप देखना यहाँ पे भी चेंज हो जाएगा, हेलो Neat Roots. तो मैंने यहाँ पे लिखा तो यहाँ पे आ गया, देखो आपको हेलो Neat Roots आ गया। तो हम बेसिकली कोड से भी सब कुछ कर सकते हैं और ड्रैग एंड ड्रॉप के तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली इस वीडियो में हम दोनों तरीके को यूज़ करने वाले हैं, कोड से भी करने वाले हैं और ड्रैग एंड ड्रॉप से भी करने वाले हैं। ओके, अब नेक्स्ट चलते हैं हम, इसमें और भी ऑप्शन है। अब जैसे मैंने ये किया तो अब इसमें क्या हुआ, ये यार बेसिकली हमें सिर्फ अब कोड कोड दिख रहा है। अगर हमारे पास लंबा सारा कोड होगा तो हम ऑब्वियस सी बात है इसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो बेसिकली ये तीन तरीके के डिज़ाइन होते हैं इसमें, जैसा कि मैं आपको दिखा दूँ। एक होता है हमारे पास कोड वाला, एक होता है हमारे पास स्प्लिट वाला, स्प्लिट में हमारा ऐसे दिखने वाला है, और डिज़ाइन में हमारे पास ये वाला दिखना है जो कि मैंने आपको बताया था पैलेट वाला, कि आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके भी कर सकते हैं। तो बेसिकली हमारे पास तीन था, और ये आपके पास वही है कि आ, स्प्लिट कैसे करना है इसको, तो इसमें इसको तो आप छोड़ ही दो। ये चीज़ देखो मैं बता ही देता हूँ फिर भी, अगर स्प्लिट में है तो बस ये कोड का कोड नीचे दिख रहा है, ऊपर दिख रहा है, और जो हमारा डिज़ाइन है वो नीचे दिख रहा है। अब मैं इसको स्प्लिट कर देता हूँ वर्टिकल, तो ये वर्टिकल ही हो गया। ओके, तो बेसिकली ये चीज़ हमारे पास सब कुछ ओवर हो चुकी है। अब कर लेते हैं हम अपने पहले एप्लीकेशन को रन। तो हमारे एप्लीकेशन में हमारा एप्लीकेशन किस टाइप का दिखने वाला है अपने फ़ोन में। अभी तो हमने कुछ भी नहीं किया है, तो अब यहाँ पे करते हैं हम इसको रन। मैं जैसे मैं रन पे क्लिक करूँगा तो ये बता रहा है error not target device found. तो अब क्या होगा, यहाँ पे हमें एक डिवाइस चाहिए जिसमें हम अपने एप्लीकेशन को रन करने वाले हैं। जो मैंने आपको बताया था एक वर्चुअल डिवाइस होता है वो, तो वो तो हमारे पास है नहीं। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पे हम दो तरीके से एप्लीकेशन को रन कर सकते हैं। एक तरीका तो हमारे पास ये है कि यहाँ पे हम एमुलेटर क्रिएट कर ले, और सेकंड तरीका हमारे पास ये है कि हम अपने फिजिकल जो डिवाइस है हमारे पास, जो एंड्रॉयड फ़ोन है, उसको आप उसमें भी अपने एप्लीकेशन को आप ये चला सकते हैं। तो हम फ़िलहाल यहाँ पे हम अपने डिवाइस को कनेक्ट नहीं करने वाले हैं, मैं आपको एमुलेटर बना के दिखाऊंगा और यहीं पे हम अपने एप्लीकेशन को रन करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले चलते हैं अपने डिवाइस मैनेजर पे। जैसे कि मैंने आपको बताया था डिवाइस मैनेजर पे यहाँ पे जाना है आपको, और यहाँ पे जाके आपको कर लेना है सबसे पहले क्रिएट डिवाइस। जैसे आप क्रिएट डिवाइस पे क्लिक करेंगे तो आपके पास लिस्ट हो जाएगा, जैसे कि आपको दिख रहा है यहाँ पे। तो अब आपको पूछ रहा है कि आपको किस टाइप का ये डिवाइस बनाना है। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं, जैसे कि आपको दिख रहा होगा Pixel A, Pixel Nexus, Nexus four, Galaxy Fold, तो बहुत सारे एप्लीकेशन है यहाँ पे जो डिवाइस है हमारे पास है।
तो और यहाँ पे इनकी साइज भी लिखी हुई है, प्लस रेजुलेशन लिखा हुआ है, प्लस इसकी डेंसिटी लिखी हुई है। तो ये हर चीज़ हमें देख के करनी चाहिए, तो हम यहाँ से करेंगे इसको। और यहाँ पे और भी ऑप्शन है, अगर आप टैबलेट क्रिएट करना चाहते हो टैबलेट क्रिएट कर लो, वेयर ओएस करना चाहते हैं तो वेयर ओएस कर लो, डेस्कटॉप अगर एप्लीकेशन आप बना रहे हैं तो डेस्कटॉप, अब डेस्कटॉप का भी आपको समझ में नहीं आएगा, डेस्कटॉप के भी एप्लीकेशन हम एंड्रॉयड से बना सकते हैं जो कि हम कंपोज के थ्रू करते हैं, लेकिन अभी आप इसको इग्नोर करो। आप टीवी के एप्लीकेशन बनाना चाहते हैं टीवी के बना लो, ऑटो मूवी के बनाना चाहते हैं तो ऑटो मूवी के बना लो। ओके, तो हम यहाँ पे बनाने वाले हैं फ़ोन का, तो हम यहाँ पे कर लेते हैं, फ़ोन पे चलते हैं और यहाँ से क्रिएट कर लेते हैं कोई सा फ़ोन। तो आपको जो फ़ोन यहाँ पे पसंद हो, जिसकी रेजुलेशन जितनी आपको पसंद हो उसको आप सेलेक्ट कर लो। मैं इसको बड़ा कर लेता हूँ जिससे और थोड़ा सा ये दिखे अच्छे से। तो चलते हैं यहाँ पे और सबसे पहले मैं सेलेक्ट करता हूँ कोई सा भी एक, एक डिवाइस को मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ और आपकी मर्जी जो होगा आप वो कर लेना। मैं यहाँ पे कर लेता हूँ पिक्सल थ्री है, ठीक है। इसमें आपको ऑप्शन भी दिख रहा है कि जिसमें प्ले स्टोर है या नहीं है, तो मैं ज़्यादा इस पर काम करता हूँ तो मैं इसको ही फिर से सिलेक्ट कर लेता हूँ। और अब करते हैं हम अपने नेक्स्ट पे क्लिक। तो नेक्स्ट पे मैंने क्लिक किया तो अब यहाँ पे हमारे पास पूछ रहा है कि इसमें एंड्रॉयड वर्जन कौन सा डालना है। तो बाय डिफ़ॉल्ट आपका जो एंड्रॉयड वर्जन होने वाला है वो कौन सा होने वाला है, तो हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे, जो लेटेस्ट होगा वो कर लेंगे। तो लेटेस्ट जो चल रहा है यहाँ पे चल रहा है थर्टी फोर, ठीक है। तो थर्टी फोर ए पी आई वाला है वो आप इसको, मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। लेकिन अगर आपको कोई सा पुराना वर्जन सेलेक्ट करना हो तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि आपको दिख रहा होगा नॉगट, ओरियो, पाई, जो भी है सब आपको यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे ए पी आई थर्टी को सिलेक्ट किया और यहाँ पे आपको डाउनलोड के बटन पे क्लिक करना है। अब जैसे मैंने डाउनलोड के बटन पे क्लिक किया तो यहाँ पे आपके पास एक ऑप्शन ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब बेसिकली यहाँ पे क्या हो रहा है, हमारे एंड्रॉयड डिवाइस के लिए जो रिक्वायरमेंट फाइल है वो डाउनलोड हो रही है। तो ये ये जो फाइल का साइज है वन पॉइंट फोर जी बी है, तो मेक श्योर कि आपके पास इंटरनेट आपका ऑन हो तो वहीं से ये डाउनलोड होगा। तो मैं इसको फ़िलहाल के लिए छोड़ देता हूँ डाउनलोडिंग पे, और ये जैसे डाउनलोड हो जाएगा हम नेक्स्ट स्टेप पे मूव करेंगे। ओके, तो जैसा कि आपको दिख रहा होगा कि ये डाउनलोड तो हो चुका है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, अनजिप हो रहा है और ये इंस्टॉल हो जाएगा हमारे एंड्रॉयड स्टूडियो में। ओके, तो वेट कर लेते हैं तब तक ये, जब तक ये इंस्टॉल हो रहा है, और ये हमारे पास डन हो चुका है। ओके, अब यहाँ पे हम करते हैं फिनिश पे क्लिक, और फिनिश पे क्लिक करने के बाद हमारे पास इस पर अब डाउनलोड का ऑप्शन नहीं आ रहा है और हमारे पास ये नेक्स्ट का ऑप्शन भी विजिबल हो चुका है। अगर आपको पहले देखा होगा तो ये विजिबल नहीं था। ओके, तो और भी अगर आपको डाउनलोड करना हो तो कर लेना, मैं यहाँ पे एक ही करने वाला हूँ और इसको करते हैं अपन अब नेक्स्ट। नेक्स्ट किया मैंने तो यहाँ पे आ रहा है कुछ ऑप्शंस आ रहे हैं जिनको हमें सिलेक्ट करना है कि हमारे स्टार्टअप जो डिवाइस है उसका नेम क्या होगा। नेम यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं, है ना। ये किस टाइप से स्टार्ट होने वाला है, लैंडस्केप में स्टार्ट होगा या पोर्ट्रेट में स्टार्ट होगा, तो उसको आप सिलेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे। तो और यहाँ पे और भी कुछ कर सकते हैं आप यहाँ पे, जैसे कि शो मैंने ऑप्शन मोर किया और भी यहाँ पे आपको ऑप्शन शो हो जाएंगे कि आपको किस टाइप का बूट चाहिए। तो इनको ज़्यादा मत छेड़ना, आप डायरेक्ट क्या करना, यहाँ से जाके एक तो आपके इंटरनल स्टोरेज को बढ़ा लेना अगर आपको नीड हो तो। मैं यहाँ पे डाल देता हूँ जी बी में और यहाँ पे डाल देता हूँ मैं एट जी बी। मेरे पास स्टोरेज की कमी नहीं है इसलिए मैं डाल रहा हूँ। और यहाँ से भी इसको कर देता हूँ मैं स्टो एस डी कार्ड को one G B. In that case अगर फ्यूचर में मुझे ज़रूरत पड़ती है तो। तो अब यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं फिनिश पे और फिनिश करते हैं और ये हमारा एप्लीकेशन यहाँ पे बन चुका है। आपके पास यहाँ पे एक ही शो होने वाला है, I don't know यहाँ पे डबल डबल कैसे शो हो रहा है, बाकी देख लेंगे इसको हम। अब यहाँ पे आप इसको रन कर सकते हैं और यहाँ पे आप कुछ चेंजेस वगैरह करना हो तो भी आप इसको वापस से यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। आपके पास सेम ऑप्शन यहाँ पे शो होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कैंसिल करता हूँ, मुझे कोई चेंजेस नहीं करना है। और अगर आपको इसको डुप्लीकेट करना है, डिलीट करना है या फिर और कुछ करना है तो आप यहाँ पे इसको कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमने क्रिएट कर लिया है अपने वर्चुअल डिवाइस को, ठीक है। अब कर लेते हैं इसको एप्लीकेशन को हम रन। तो ये हमारे पास ये आ चुका है, पहले यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं था, अब यहाँ पे हमारे पास आ चुका है एक डिवाइस, ठीक है। तो जो कि हमने अभी इंस्टॉल किया था Pixel three A A P I thirty four, okay. तो यहाँ पे इसको सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपके पास मल्टीपल डिवाइस यहाँ पे आपने क्रिएट कर रखा होगा या करे होंगे तो आपके पास यहाँ पे सारे डिवाइस शो होने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ इसको और जिस भी एप्लीकेशन में आपको चलाना हो, जिस भी डिवाइस में आपको चलाना हो उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना और यहाँ पे आपके पास रन का बटन दिख रहा है, आप इसको प्रेस कर देना। तो अब यहाँ पे आपका बिल्ड हो चुका है रन और मैं अपने खोल लेता हूँ बिल्ड को। और ये बाय डिफ़ॉल्ट आपके पास बाहर नहीं आएगा, आपके बेसिकली यहाँ पे ही एक विंडो शो होगा। तो इसको बाहर निकालने के लिए हमें क्या करना है, फाइल पे जाना है, यहाँ पे जाने के बाद सेटिंग्स पे जाना है और सेटिंग पे जाने के बाद आपको जाना है एमुलेटर पे। तो एमुलेटर यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं ई एम यू और यहाँ पे आपको दिख गया एमुलेटर। आपको क्या करना है, यहाँ पे आपका बाय डिफ़ॉल्ट चेक लगा हुआ होगा तो आप इसको अनचेक कर देना है, ठीक है। ऐसा लगा होगा तो आप इसको अनचेक कर दोगे और अप्लाई करके ओके कर दोगे तो आपका भी ये एमुलेटर जब बंद करके वापस चालू करोगे तो आपके पास ऐसे ऑन होगा, ठीक है। तो ये अब ऑन हो रहा है हमारे पास, वेट कर लेते हैं और देखते हैं। तो ये एप्लीकेशन हमारा ऑन हो चुका है और ये हमारे पास पहला एप्लीकेशन हमारा रन हो चुका है, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ इसको, इसको मैं मिनिमाइज़ करता हूँ और इस डिवाइस मैनेजर को भी मैं मिनिमाइज़ करता हूँ। और देखो जैसा कि आपको ये दिख रहा होगा, जो हमारे एप्लीकेशन में लिखा हुआ था वो हमारा एप्लीकेशन बन चुका है। और कॉन्ग्रेचुलेसन गाइस, आप यहाँ पे अपना फर्स्ट एंड्रॉयड एप्लीकेशन बना चुके हैं। बड़ा ही सिंपल था, आपको कुछ नहीं करना पड़ा और ये हमारा पहला एप्लीकेशन यहाँ पे रेडी है, ओके। और ये हमारे पास जो एप्लीकेशन है जिसको कहते हैं हम वर्चुअल डिवाइस, तो ये जो है हमारे पास बिल्कुल एक फ़ोन है, इसमें सब चीज़ है फ़ोन से रिलेटेड। जैसा कि आपको दिख रहा होगा ब्राइटनेस वगैरह भी कम ज़्यादा कर सकते हैं, airplane mode, dark mode enable करना होगा वो भी आप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास कुछ बटन्स है जिसको मैं बैक करने का है, ये हमारे पास होम बटन है, ये हमारे पास रिसेंट वाला बटन है। ओके, अब देखो यहाँ पे मैं टॉप पे लेके चलता हूँ तो आपको ये सारे एप्लीकेशंस भी दिख रहे हैं और जो हमारा फर्स्ट एप्लीकेशन था वो भी हमें यहाँ पे शो हो रहा है। ओके, तो अगर आपने भी यहाँ तक कंप्लीट कर लिया है और आपका भी एप्लीकेशन परफेक्टली रन कर रहा है अपने डिवाइस में, तो आप एक कमेंट डाल सकते हैं नीचे कि हमने यहाँ तक सक्सेसफुली वर्क कर लिया है। इससे हमें भी अच्छा लगेगा और इससे आपके बारे में भी हमें पता चल जाएगा कि आपने इस वीडियो को देख के कुछ नया किया है। ओके, तो इतना काम हो चुका है, ये हमारा एप्लीकेशन है। इसको कर लेते हैं हम बंद यहाँ पे और इसको कर लेते हैं हाइड। ओके, तो पहला एप्लीकेशन तो हमारा बन चुका है। अब मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट पार्ट पे। गाइस, अब हम मूव कर रहे हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट में, जो कि होने वाला है बेसिक्स ऑफ व्यूज। तो इसमें हम क्या देखने वाले हैं, अपने जितने भी व्यूज होते हैं उनकी कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं जो कि कॉमन है, वो हम इस सेगमेंट में कवर करेंगे और बाकी जो और भी कुछ रहेगा वो हम कोर्स के बीच में सीखते रहेंगे। ओके, तो मूव करते हैं उस पार्ट में। उस पार्ट में मूव करने से पहले हम एप्लीकेशन को कैसे शेयर करते हैं वो भी हम देख लेते हैं। मान लीजिए कि आप भी इस एप्लीकेशन पे काम कर रहे हैं और आपका फ्रेंड भी आपके एप्लीकेशन पे काम करना चाहता है, तो आप उसको अपनी फाइल कैसे शेयर करेंगे। तो हमारे पास इसके लिए एक वे है कि आप अपने प्रोजेक्ट को एक्सपोर्ट कर लें। तो अपने प्रोजेक्ट को एक्सपोर्ट करने के लिए आपको क्या करना है, आपने जितना भी काम किया होगा उसके बाद आपको सीधा से जाना है अपने फाइल्स पे, और फाइल पे जाने के बाद आपको मिल जाएगा एक एक्सपोर्ट का ऑप्शन। तो आपको कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट आपको एक्सपोर्ट टू जिप फाइल पे सिलेक्ट करना है। फिर आपके पास ये पूछेगा कि आपको कहाँ पे आपके फाइल को सेव करना है। तो बेसिकली मैं इसको एक फोल्डर में सेव करने वाला हूँ जिसमें हमारे सारे एप्लीकेशंस या फिर जितने भी हमारे प्रोजेक्ट्स होंगे उनको मैं यहाँ पे एक्सपोर्ट करूंगा और एट द एंड ये मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा जिससे आपकी प्रैक्टिस हो सके। ओके, तो मैं यहाँ पे एक बनाने वाला हूँ फोल्डर और इसमें हम सभी अपने प्रोजेक्ट को सेव करेंगे। तो यहाँ पे एंड्रॉइड स्टूडियो में जाके प्रोजेक्ट के नाम से यहाँ पे एक फोल्डर है, तो यहाँ पे मैं क्रिएट करने वाला हूँ एक फोल्डर। तो फोल्डर बनाने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा एंटर करने का फोल्डर का नेम। तो हमें यहाँ पे एंटर कर देंगे अपने फोल्डर का नेम जो कि होने वाला है हमारा ऑल प्रोजेक्ट। ठीक है, तो हमने यहाँ पे लिख लिया ऑल प्रोजेक्ट और इसको हम कर लेंगे ओके। तो अब हमारे पास यहाँ पे एक फोल्डर आ चुका है और इस फोल्डर के अंदर बाय डिफॉल्ट अभी कुछ भी नहीं है, तो मैं इसके अंदर इसको एक्सपोर्ट कर दूंगा और ये हमारा एक्सपोर्ट हो चुका है और वो फोल्डर में हमारा प्रोजेक्ट आ चुका है। तो मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ कि वो कहाँ पे है। तो मैं यहाँ पे गया और दिस पीसी में जाने के बाद आपको जाना है सी ड्राइव पे, और सी ड्राइव में जाने के बाद आपको जाना है यूजर पे। यूजर में के बाद आपका जो भी यूजर का नेम होगा आपको उस पे जाना है। उसमें जाने के बाद आपको मिलेगा एक एंड्रॉइड स्टूडियो के नाम से एक फोल्डर, तो आपको बेसिकली उसको ओपन करना है। अब मैंने जो फोल्डर बनाया था वो यहाँ पे आ चुका है। ओके, ऑल प्रोजेक्ट। ये जो माई फर्स्ट ऐप है ये क्या है, जो हमने एक एप्लीकेशन अभी क्रिएट की थी, ठीक है। अब मैं इसके अंदर जाऊंगा तो मुझे मिल जाएगा एक फोल्डर जो कि मैंने अभी अभी एक्सपोर्ट किया है। अब बेसिकली आप इस फोल्डर को डायरेक्ट शेयर कीजिए और आप, आप आपका फ्रेंड वहाँ पे क्या करेगा, इसको एक्सपोर्ट करके एंड्रॉयड में उसको ओपन कर लेगा। बेसिकली हम ये भी देख लेते हैं कि अगर हमें किसी एप्लीकेशन को अपने एंड्रॉयड स्टूडियो में इंपोर्ट करना होगा तो वो कैसे हम यहाँ पे करने वाले हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे करते हैं, जैसे मान लो कि आपने इसको डाउनलोड कर लिया है और या फिर आपके फ्रेंड ने आपको भेजा है या फिर आपके पास कहीं और से आया है, तो उसको हमें सिंपली इसको मैं कॉपी करके अपने डेस्कटॉप पे करने वाला हूँ पेस्ट। तो मैंने यहाँ पे इसको पेस्ट किया और पेस्ट करने के बाद कुछ नहीं करना है मुझे, इसको करना है एक्सट्रैक्ट। आप एक्सट्रैक्ट करने के लिए विनरार सॉफ्टवेयर का भी यूज़ कर सकते हैं और आपके पास जो बाय डिफॉल्ट सॉफ्टवेयर होगा उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे करता हूँ इसको एक्सट्रैक्ट विनरार से और एक्सट्रैक्ट फाइल कर दिया मैंने। और जैसे मैंने एक्सट्रैक्ट फाइल किया, ये मुझे लोकेशन पूछ रहा है तो मुझे डेस्कटॉप पे करना है, तो मैंने डेस्कटॉप को सिलेक्ट करके यहाँ पे मैंने कर दिया इसको एक्सपोर्ट और ये हमारे पास आ चुका है माय फर्स्ट एप्लीकेशन के नाम से एक फोल्डर। अब मुझे बेसिकली करना क्या है कि जाना है अपने एंड्रॉयड स्टूडियो पे और एंड्रॉयड स्टूडियो पे जाने के बाद मैं इस प्रोजेक्ट को कर लेता हूँ क्लोज और मैं उसको करने वाला हूँ ओपन। तो बेसिकली यहाँ पे क्लोज करने के लिए क्या करना है, आपको यहाँ पे जाना है, फाइल में जाना है और यहाँ से करना है आपको क्लोज प्रोजेक्ट। ठीक है, मैंने क्लोज कर लिया। अब ये जो हमारे पास लिस्ट शो हो रहा है, ये शो हो रहा है लिस्ट जो हमने यहाँ पे प्रोजेक्ट बनाए हैं या जो भी हमने पिछले काम किया है। ओके, तो अब मुझे क्या करना है, अपने प्रोजेक्ट को ओपन करना है। तो ओपन करने के लिए क्या बताया था मैंने आपको, यहाँ पे जाना है ओपन पे। ठीक है, तो मैंने ओपन किया और ओपन करने के बाद अब ये पूछ रहा है कि कहाँ से आपको ओपन करना है। तो डेस्कटॉप पे जाने के लिए ये बटन है हमारे पास यहाँ पे, तो यहाँ पे दबाओगे डी, कंट्रोल डी, तो भी आप डायरेक्ट पहुँच सकते हो, या फिर आप यहाँ पे प्रेस कर दो। ओके, या फिर आप यहाँ से भी आप जाना चाहो तो जा सकते हो। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ, डेस्कटॉप पे है तो डेस्कटॉप का मैं क्लिक करता हूँ। अब डेस्कटॉप पे मेरे पास थे फोल्डर जो कि है ये, ठीक है, जो मेरा फर्स्ट एप्लीकेशन था ये वाला फोल्डर था। तो आपको इस पे आइकन भी दिख रहा होगा एंड्रॉइड का, तो मेक श्योर कि आपको आइकन दिख रहा हो उसी को ओपन करना है। हो सकता है कोई फोल्डर हो, उस फोल्डर के अंदर आपका एप्लीकेशन हो, तो अगर आइकन शो नहीं कर रहा है तो वो बेसिकली फोल्डर ही, तो डायरेक्ट आपको ओके नहीं करना है, पहले उसको आपको ओपन करना है, देन आपको अगर आइकन दिख रहा हो तभी आपको उसको ओपन करना है। अब बेसिकली मैं क्या करूंगा, ओके करूंगा और ये प्रोजेक्ट मेरे प्रोजेक्ट में बिल्ड होना स्टार्ट हो चुका है। ठीक है, अब यहाँ पे मैं बिल्ड चेक कर लेता हूँ कि कोई एरर ना आ जाए। तो यहाँ पे बेसिकली डाउनलोड हो रहा है और उस प्रोजेक्ट की जो भी सेटिंग्स है वो अपने एंड्रॉइड स्टूडियो में आ रही है और ये हमारे पास आ चुका है। बेसिकली मैंने क्या किया यहाँ पे, जो, जो भी, जो भी हमारे फ्रेंड ने हमें प्रोजेक्ट को शेयर किया था, हमने उसको अपने प्रोजेक्ट में इंटीग्रेट कर लिया है। अब बेसिकली मैं इस पे काम करने के लिए बिल्कुल रेडी हूँ। तो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे एक फाइल थी मेन डॉट के टी की फाइल और एक फाइल था हमारे पास लेआउट का, जिसमें हमारा लिखा हुआ था हेलो Neat Roots, ठीक है, इतना ही था। तो हमने इसको ओपन कर लिया है। ओके, अब बाकी आपको जो भी इस पर वर्क करना है कीजिए, और उसके बाद सेम आपको क्या करना है, एक्सपोर्ट पे जाके और एक्सपोर्ट करके आपके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं सेम जिप फाइल। उसको भी सेम यही प्रोसेस करना होगा इंपोर्ट करने के लिए। ओके, तो अब मैं इसको कर लेता हूँ क्लोज, बिकॉज मुझे इस एप्लीकेशन पे काम तो करना है नहीं, या फिर न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे हम और इसमें सारे व्यूज़ को हम कवर करने वाले हैं। तो इसको करते हैं फाइल पे जाने के बाद क्लोज। तो मैंने क्लोज कर लिया। अब यहाँ पे हमारे पास दो एप्लीकेशन हो रहे हैं, और लेकिन देख लो यहाँ पे दोनों के पाथ अलग-अलग है, एक एंड्रॉइड स्टूडियो प्रोजेक्ट में और एक हमारा है डेस्कटॉप माय फर्स्ट एप्लीकेशन में। अब मुझे इसको क्या, इसकी ज़रूरत नहीं है तो मैं इसको कर लूँगा यहाँ से डिलीट। तो यहाँ से मैं रिमूव कर लूँगा या फिर शो इन एक्सप्लोरर करके वहाँ से मैं इसकी ओरिजिनल फाइल को भी डिलीट कर दूंगा, जो कि मेरा डेस्कटॉप पे है। तो मैंने इसको यहाँ से कर दिया डिलीट, और जैसे मैंने डिलीट किया तो यहाँ पे ये हो जाएगा हमारा, इसको मैं क्लोज कर लेता हूँ, ये ऑटोमेटिक ओपन हो गया। और जैसे मैंने इसको रिमूव किया तो ये हमारे पास हो गया ग्रे। तो ग्रे करने के बाद अब मेरे को इसकी जरूरत नहीं क्योंकि ये है ही नहीं वहाँ पे बेसिकली। तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ इसको क्रॉस, और ये हमारे पास यहाँ से हो जाएगा रिमूव। ओके, तो ये हो गया हमारा डिलीटिंग का प्रोसेस भी खत्म। अब बना लेते हैं हम, अब देख लेते हैं अपने एट्रीब्यूट्स ऑफ व्यूज। ओके, तो मैं चलता हूँ न्यू प्रोजेक्ट पे। न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे चलते हैं और एम्प्टी व्यू एक्टिविटी को हम सिलेक्ट करते हैं, फिर नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम अपने एप्लीकेशन का नाम लिखने वाले हैं। तो अब हम क्या करने वाले हैं, बेसिक्स ऑफ व्यू लिखने वाले हैं। तो ठीक है, तो बेसिक्स ऑफ व्यूज, तो बेसिकली ये हमारे एप्लीकेशन का नाम होने वाला है। इस बार ऐसे नाम नहीं रखते, लेकिन हम सीख रहे हैं इनिशियली, तो हम ऐसे नाम यूज़ करने वाले हैं। ठीक है, बाकी आपको सब कुछ पता ही है, पैकेज नेम ये चीज़ें। तो मैं डायरेक्ट इसको करता हूँ फिनिश। फिनिश करने के बाद ये बिल्ड हो गया हमारा रेडी। और जैसा कि आपने देखा होगा कि फर्स्ट टाइम हमारे को तो टाइम लगा था, लेकिन इस बार देखना कितनी जल्दी ये प्रोजेक्ट ऑटोमेटिक रन हो जाएगा और ये हमारा बिल्ड सक्सेस हो गया। तो अब कुछ भी डाउनलोड नहीं हुआ क्योंकि वन टाइम डाउनलोड का प्रोसेस होता है, और अगर हम कुछ और डालते हैं तो ही हमारा कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें डाउनलोड होगी। ओके, तो अब मूव करते हैं अपने, इसको करते हैं हाइड पे और यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे हम देखने वाले हैं अब अपने कुछ व्यूज़ को। तो सबसे पहले हम देखने वाले हैं अपना टेक्स्ट व्यू, जो कि है हमारे पास बाय डिफॉल्ट यहाँ पे है। मैं इसको कर लेता हूँ थोड़ा सा छोटा। अब मैं इसको कर लेता हूँ यहाँ पे एक्सपेंड। ओके, थोड़ा सा मैंने इसको बड़ा कर लिया है बेसिकली। अब यहाँ पे दो चीज़ आपको दिख रही होगी, एक है हमारे पास ब्लू और एक है हमारे पास व्हाइट। तो ब्लू और व्हाइट में इसमें दोनों में डिफरेंस क्या है, यहाँ पे तो हम अपने डिज़ाइन को देख सकते हैं कि कैसे बेसिकली दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसके ब्लूप्रिंट को देखते हैं। बेसिकली ये जो हमारे पास है सेक्शन, इसमें हम अपना हमारे एप्लीकेशन का ब्लूप्रिंट होता है। तो यहाँ से भी हम काम कर सकते हैं और यहाँ से भी हम काम कर सकते हैं। यहाँ पे सिर्फ ओनली इनकी आईडीज़ और जिस टाइप का वो व्यू है वो ओनली शो होता है। और यहाँ पे हमारे व्यूज़ का जो भी हमने स्टाइलिंग कर रखी होगी कि ये हमारा व्यू कैसा दिखेगा, टेक्स्ट कैसा दिखेगा, वो हर चीज़ यहाँ पे रिफ्लेक्ट होगी। ओके, तो यहाँ पे आप दोनों चीज़ को भी शो कर सकते हो और सिंगल चीज़ को भी शो कर सकते हो। तो उसके लिए हमें कहाँ पे जाना है, इसके लिए हमें जाना है यहाँ पे, और यहाँ पे तीन ऑप्शन आपको मिल रहे हैं। बेसिकली यहाँ पे एक मिल रहा है आपको डिजाइन का, अगर डिजाइन पे क्लिक करेंगे तो आपको ओनली डिजाइनिंग वाला चीज शो होगा, और अगर आप सेकंड नंबर पे ब्लूप्रिंट पे क्लिक करेंगे तो आपको ओनली ब्लूप्रिंट वाला शो होगा। अगर आपको दोनों को शो करवाना है तो आपको क्या करना है, डिजाइन एंड ब्लूप्रिंट दोनों पे सिलेक्ट करना है। ओके, तो ये आपका हो चुका है। अब ये यहाँ पे आपको दिख रहा होगा फोर्स रिफ्रेश लेआउट। समटाइम क्या होता है यहाँ पे कि आप व्यूज़ बनाते रहते हैं लेकिन आपको रिफ्लेक्ट नहीं होता है, यहाँ पे दिखता नहीं है। जैसे कि मैंने नेम चेंज किया लेकिन ये पुराना ही नेम दिखाया जा रहा है, दिखाया जा रहा है, तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ जाना है या फिर आर दबा दो या कैपिटल आर, या फिर आपको क्या करना है यहाँ से रिफ्रेश करना है। तो बेसिकली क्या हो जाएगा, रिफ्रेश हो जाएगा और आपको जो भी चेंजेस होगा यहाँ पे शो हो जाएगा। ठीक है, तो हम यहाँ पे एक बार के लिए तो हम दोनों को यूज़ करने वाले हैं, आपको जैसा अच्छा लगे वैसे यूज़ कर लेना। मैं यहाँ पे दोनों को यूज़ करने वाला हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले हम पा, हमारे पास आता है एक टेक्स्ट व्यू। मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, इसमें जो लिखा हुआ है, ठीक है, इसको मैंने डिलीट कर दिया, सिलेक्ट करके डिलीट कर दिया बेसिकली। अब देख, मैं यहाँ पे सबसे पहले हमारे पास क्या है, कंस्ट्रेंट लेआउट है। मैं जैसा आपको दिखा देता हूँ, ये हमारे पास कंस्ट्रेंट लेआउट है। लेआउट्स के बारे में हम आगे पढ़ेंगे, फिलहाल हम यहाँ पे व्यूज़ को कवर करने वाले हैं। तो मैंने बस बस आपको दिखाने के लिए दिखा दिया कि हम अभी फिलहाल हम कंस्ट्रेंट लेआउट में काम कर रहे हैं। मैं वापस जाता हूँ और यहाँ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे चल जाता हूँ मैं डिज़ाइन में, और यहाँ हमारे पास डिज़ाइन आ चुका है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, बेसिकली कुछ नहीं करना है मुझे, इसको पकड़ना है और पकड़ के यहाँ पे ड्रैग करके मतलब हमें यहाँ पे और इसको छोड़ देना है। तो ये हमारे पास आ गया एक टेक्स्ट। अब टेक्स्ट व्यूज का यूज़ क्या है, अगर हमें कुछ भी चीज़ अपने डिस्प्ले पे शो करवाना है टेक्स्ट से रिलेटेड, तो हम इसमें यूज़ लेते हैं अपने टेक्स्ट व्यू का। ओके, तो अब मैंने ये तो डाल लिया। अब क्या करना है, इसको इसके अंदर हमें टेक्स्ट को चेंज करना है, क्योंकि हम यार बाय डिफॉल्ट तो नहीं चाहेंगे कि वहाँ पे टेक्स्ट व्यू लिखा हुआ है। हम अब ये काम हम दो तरीके से कर सकते हैं, एक बैक एंड से भी कर सकते हैं और एक फ्रंट एंड से भी कर सकते हैं। बैक एंड से हम वहाँ पे काम करते हैं जहाँ पे हमें अपने एप्लीकेशन चल रहा हो और उसके बीच में हमें कोई टेक्स्ट चेंज करवाना हो, और बाय डिफॉल्ट जो टेक्स्ट हमारे पास हमेशा शो होता है उसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे यहाँ पे कस्टम ही यहाँ पे टेक्स्ट लिखते हैं। तो अब मैं इसके कुछ एट्रीब्यूट्स है टेक्स्ट से रिलेटेड, वो मैं आपको शो करवा देता हूँ, जिससे आपको कुछ आइडिया हो जाएगा कि टेक्स्ट व्यू का काम क्या है। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको एक एट्रीब्यूट्स के सेक्शन में जाना है और यहाँ पे देखो आपको बहुत सारे एट्रीब्यूट्स दिख रहे हैं जो कि इस टेक्स्ट पे अप्लाई हम कर सकते हैं, लेकिन हम सभी को नहीं देखेंगे, बेसिकली ये बहुत सारा हो जाएगा हमारे पास। ठीक है, देखो आप कितने सारे हैं, लेकिन टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं, जैसा कि मैंने आपको पहले भी कहा है कि आप सीखते सीखते बहुत कुछ सीख जाएंगे, आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी इन चीज़ों को ना याद रखना है ना कुछ करना है। बेसिकली इनके जो एट्रीब्यूट्स भी होते हैं वो नेम से रिलेटेड ही होते हैं। ठीक है, तो मैं कुछ जो कॉमन एट्रीब्यूट्स है मैं वो आपको बता देता हूँ जो कि हर व्यूज़ में आपको काम आने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हमारे पास आ रहा है ऑप्शन, टॉप पे आ गया हूँ मैं, तो हमारे पास ऑप्शन आ रहा है लेआउट विड्थ और लेआउट हाइट। तो इसका काम का क्या मतलब क्या हुआ, जो ये लेआउट है हमारा, इसको हमें विड्थ कितनी देनी है और हाइट कितनी देनी है। ठीक है, बेसिकली हमारा विड्थ ये होता है हॉरिजॉन्टली और हाइट हमारा होता है ये, ठीक है, टॉप से बॉटम तक। तो ये हमारे को पूछ रहा है कि कितना डालना है। तो यहाँ पे तीन प्रॉपर्टीज होती है। यहाँ पे एक तो यहाँ पे आपको तीन शो नहीं करेगा, यहाँ पे आपको ओनली शो कर रहा है मैच कंस्ट्रेंट और ये रैप कंटेंट। क्यों कर, क्यों यहाँ पे दो ही ऑप्शन शो कर रहे हैं? क्योंकि ये हमारा जो बेस लेआउट है वो क्या है हमारा कंस्ट्रेंट लेआउट। अगर ये लीनियर लेआउट या कुछ और लेआउट होता, फ्रेम लेआउट या फिर अलग-अलग लेआउट होते हैं हमारे पास, अगर वो होते तो हमारे पास दो ऑप्शन और शो कर जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे पहले हम कंस्ट्रेंट लेआउट में काम कर रहे हैं तो हम देख लेते हैं कि इसमें क्या ऑप्शन शो कर रहे हैं। एक हमारे पास जीरो मैच कंस्ट्रेंट और एक हमारे पास है रैप कंटेंट। तो जीरो मैच कंस्ट्रेंट का मतलब क्या होता है कि जितना भी स्पेस इसमें बचा हुआ है वो ऑटोमेटिक ये ले लेगा। तो मैं एक बार आपको जीरो मैच कंस्ट्रेंट करके दिखाता हूँ। तो अभी तक इसमें कुछ भी नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? बल्कि इसको तो ले लेना चाहिए था जीरो मैच कंस्ट्रेंट पे, लेकिन इसने क्यों नहीं लिया? क्योंकि हम अभी काम कर रहे हैं कंस्ट्रेंट लेआउट में, और कंस्ट्रेंट लेआउट में सबसे पहले व्यूज़ को कंस्ट्रेंट करना इंपॉर्टेंट है। आपको मैं यहाँ पे कंपोनेंट ट्री ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट ओपन नहीं आया है, बाकी यहाँ पे आता है। तो आपके पास component ट्री आ गया है। तो ठीक है, आपके बेस लेआउट जो है हमारे पास कंस्ट्रेंट लेआउट है और इसके अंदर हमने एक डाल रखा है टेक्स्ट। ठीक है, तो अब कंस्ट्रेंट व्यू लेआउट का ये प्रॉपर्टी है कि हमें किसी भी चीज़ को यूज़ करने के लिए हमें उसको कंस्ट्रेंट करना ज़रूरी है, वरना उसमें आती है एरर, जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा है। और इस एरर पे होवर करने के बाद आपको ये भी दिख गया होगा कि यहाँ पे कंस्ट्रेंट, मिसिंग कंस्ट्रेंट लेआउट आ रहा है इन कंस्ट्रेंट। तो फिर हमें क्या करना है, इसको हमें कंस्ट्रेंट करना है। तो कंस्ट्रेंट करने के लिए क्या करते हैं, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, मैं जूम कर लेता हूँ, बेसिकली आपको दिख रहा होगा यहाँ पे चार डॉट दिख रहे हैं हमें यहाँ, ठीक है। ये जो चार डॉट दिख रहे हैं बेसिकली इन्हीं को हमें कंस्ट्रेंट करना रहता है किसी ना किसी लेआउट से या किसी ना किसी व्यू से। ओके, तो हम कंस्ट्रेंट करने के लिए क्या करते हैं, बेसिकली हमें कुछ नहीं करना है, इसको पकड़ना है और पकड़ के इसको हमें जिधर से कंस्ट्रेंट करना है उधर से हम इसको कंस्ट्रेंट कर देंगे। तो मैं चाहता हूँ कि ये लेफ्ट से कंस्ट्रेंट हो जाए अपने कंस्ट्रेंट लेआउट के और टॉप से कंस्ट्रेंट हो जाए। मिनिमम हमें दो कंस्ट्रेंट लेआउट की जरूरत पड़ती है और जैसे मैंने दो कंस्ट्रेंट लेआउट लग, कंस्ट्रेंट लगाया वैसे यहाँ पे वार्निंग आ रही है, लेकिन हमारे पास एरर जो था वो गायब हो चुका है। अगर हम इसको डायरेक्ट रन करते तो हमारे एप्लीकेशन में आती एरर, जो कि हमारे एप्लीकेशन को चलने ही नहीं देता, क्योंकि कंस्ट्रेंट लेआउट में हमें दो कंस्ट्रेंट मिनिमम यूज़ करने ही है और मैक्सिमम आप चार यूज़ कर सकते हो। तो अब करते हैं हम इसको कंस्ट्रेंट। तो हमने यहाँ से कंस्ट्रेंट तो कर लिया, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि अभी भी इसने काम नहीं किया। तो कंस्ट्रेंट लेआउट की कुछ प्रॉपर्टी होती है कि यार आपकी दोनों साइड से इसको कंस्ट्रेंट करो। जैसे कि आप लेफ्ट से कर रहे हो तो आप किसको राइट से भी करना चाहिए, बाकी आपको ज़रूरत नहीं है तो मत करो, कोई दिक्कत नहीं है, आप मैनुअली भी इसका हाइट इंक्रीज कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे इसको जैसे यहाँ पे कंस्ट्रेंट करता हूँ तो ये देखो इसका जो प्रॉपर्टी है आपको जैसे लेआउट में दिख रहा होगा, तो टेक्स्ट व्यू ने क्या किया, पूरे लेआउट को कवर कर लिया। तो ये क्या हुआ, मैच पेरेंट बन गया है, और या फिर इसको बोलो जीरो मैच कंस्ट्रेंट कर दिया है। तो जितना स्पेस इसके पास था उसने यहाँ पे ले लिया है, ठीक है। जैसे कि मैं एक और टेक्स्ट व्यू ले रहा हूँ, यहाँ पे ऐड कर दिया मैंने यहाँ पे, या फिर डायरेक्ट भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते थे। तो ये देखो ये हमारे पास ये है फर्स्ट वाला और ये हमारे पास टेक्स्ट व्यू सेकेंड। अब मैं क्या करता हूँ, इसको मैं लेफ्ट में कंस्टेंट कर देता हूँ और एक मैं टॉप से इसको कंस्टेंट कर देता हूँ, ठीक है। अब मैंने क्या किया कि इसको इसको मैंने क्या किया, यहाँ से कंस्टेंट हटा दिया। कंस्टेंट हटाने के लिए आप यहाँ से भी हटा सकते हो और यहाँ से भी आप इसको हटा सकते हो, ठीक है। तो मैंने यहाँ से हटा देता हूँ क्योंकि वहाँ पे एक और व्यू है, तो हो सकता है कि इसका ना हट के उसका हट जाए, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं और ये मैंने इसका कंस्टेंट हटा दिया। अब पहले बार में तो क्या हुआ था कि ये पूरा इसने ले लिया था कंस्टेंट, ठीक है। अब क्या करते हैं, अब जैसे मैं इसको ड्रैग करके, जैसे मैं इसको ड्रैग करके यहाँ से मैं सिलेक्ट करूँगा तो अब क्या किया है इसने, देखो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि इतना ही स्पेस इसने लिया है जितना इसके पास स्पेस बचा था। अब जैसे मैं अगर इसके हाइट को बढ़ा दूंगा तो आप, मैं फिलहाल बढ़ा रहा हूँ, बाकी आपको मैं बताता हूँ कैसे बढ़ाना है। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ 50 डीपी। तो जैसे अभी तो कम कर दिया मैंने, इसको मैं कर लेता हूँ 200 डीपी, ठीक है। जैसे मैंने 200 डीपी किया तो देखो अब क्या हुआ, इसकी साइज बढ़ गई और इसकी साइज ऑटोमेटिक कम हो गई, इसको हमें कम करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, ओके। तो ये बेसिकली जो जीरो मैच कंस्टेंट का जो प्रॉपर्टी होता है ये होता है। तो इससे हम डायरेक्ट जितना स्पेस बचा हुआ रहता है वो ले लेते हैं, ओके। तो आपको इससे समझ में आ गया होगा ये। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, सेम इसमें है एक रैप कंटेंट नाम की प्रॉपर्टी जो कि हमारे पास बाय डिफॉल्ट आती है। इसमें जैसे हम कोई भी व्यू यूज़ करेंगे तो ये बाय डिफॉल्ट रैप कंटेंट में ही आता है, ठीक है। तो रैप कंटेंट का काम क्या है, अब रैप कंटेंट क्या करता है, जैसा कि आपको पता चल रहा होगा कि रैप, रैप मतलब होता है समेटना और कंटेंट मतलब कंटेंट होता है जो भी इसके अंदर कंटेंट है, ठीक है। तो ये क्या कर लेगा, जितना उसका कंटेंट है उतने में ही रैप हो जाएगा, यानी कि उतने में ही वो खुद को समेट लेगा। तो जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा तो जितना इसका टेक्स्ट है, जितना इसमें कंटेंट है, उतने पे आके ये ऑटोमेटिक रुक जाएगा। देखना मैंने क्लिक किया और ये देखो जितना इसका कंटेंट था, जितना इसमें टेक्स्ट लिखा हुआ था, उतने पे आके ये ऑटोमेटिक रुक गया। अगर मैं इसके टेक्स्ट को बढ़ाता हूँ तो देखना ऑटोमेटिक इसका साइज भी बढ़ जाएगा। मैंने यहाँ पे किया और एंटर करते देखना इसका टेक्स्ट बढ़ गया, बढ़ गया, इसका साइज भी बढ़ गया। तो ये होता है बेसिकली रैप कंटेंट, ठीक है। तो इससे हमें रैप कंटेंट और ये भी पता चल गया, ओके। एक और प्रॉपर्टी होती है इसमें मैच पेरेंट, जो कि हम दूसरे लेआउट में देखने को मिलता है, इसमें नहीं मिलता है, लेकिन हम इसमें भी उसको यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा कुछ नहीं, मैच पेरेंट। तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे मैच पेरेंट नाम की एक प्रॉपर्टी आई है, ओके। तो मैं इसको कुछ नहीं करना है, इसको सेलेक्ट करूंगा तो जैसे मैं सेलेक्ट करूंगा तो और एंटर करूंगा तो ये देखो मैच पेरेंट ले लिया। तो जितना इसके पेरेंट में स्पेस था ना, उसने उतना का उतना स्पेस ले लिया है, ठीक है। तो एक ये प्रॉपर्टी भी होती है यहाँ पे। अब नेक्स्ट हम मूव करते हैं अपने हाइट पे। हाइट में भी हमारे पास सेम चीज़ है, जीरो मैच कंस्टेंट वगैरह। तो आप अगर इसके जीरो मैच कंस्टेंट कर देते हैं, अभी इसने काम नहीं किया क्योंकि ये नीचे से कंस्टेंट नहीं है। जैसे मैं इसको कंस्टेंट करूंगा ये ऑटोमेटिक पूरा हाइट ले लेगा। तो ये देखो आपके जो टेक्स्ट भी दिख रहा है ये पूरे पे दिख रहा है। अगर नहीं दिख रहा है तो मैं इसके बैकग्राउंड का कलर चेंज कर देता हूँ। बैकग्राउंड पे चलते हैं और यहाँ से कलर डाल देते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि ये कैसे काम कर रहा है, बाकी फिलहाल के लिए आप इतना ही देख लो।
अब देखो जैसे मैंने ब्लैक किया तो आपको क्या हुआ, इसने पूरे को कवर कर लिया, इससे हमें ये पता चल गया जीरो मैच कंस्टेंट करने के बाद। ओके, तो और अगर मैं इसको रैप कंटेंट कर देता हूँ तो ये देखो रैप जितना इसके पास बचा हुआ था स्पेस इसने उतना ले लिया, जितना इसका कंटेंट था उतना ही इसने ले लिया है और इसका कलर भी हमारे पास चेंज हो चुका है। ओके, तो सेम प्रॉपर्टी जो इधर है वो आप इधर भी यूज़ कर सकते हो और मैच पेरेंट कर दोगे तो ऑटोमेटिक ये हो जाएगा। नेक्स्ट हम चलते हैं इसकी आईडी पे। तो इसकी आईडी का काम क्या है, बेसिकली आईडी का काम ये होता है कि अगर इस पर्टिकुलर टेक्स्ट पे अगर हमें कुछ काम करवाना होगा, मान लो यहाँ पे बहुत सारे टेक्स्ट व्यू है, एक टेक्स्ट व्यू, दो टेक्स्ट व्यू और बहुत सारे टेक्स्ट व्यू है, तो हम कैसे पता लगाएंगे कि हमारे पास कौन से टेक्स्ट व्यू पे हमें काम करना है। ठीक है, अभी तो यहाँ पे दिख रहा है, लेकिन मान लो हमें बैकएंड से काम करना है तो टेक्स्ट व्यू तो टेक्स्ट व्यू होता है, तो हमें पता कैसे चलेगा। जैसे कि इमेजिन करके देखो आप, आप आपके घर में दो लड़के हैं, ठीक है, दो लड़के हैं और दोनों का दोनों तो लड़के हैं, लेकिन आप बुलाओगे उसको तो कैसे बुलाते हैं, हम उसको नेम से बुलाते हैं कि सोहन इधर आना या फिर क्या बोलते हैं गौतम इधर आना, ना कि उसको ऐसे बोलते हो लड़के इधर आना। बेसिकली उसका नेम लेके हम उसको बुलाते हैं और उसी से पता चलता है कि है ना हम किसको बुला रहे हैं या फिर किस किससे हमें काम है। ठीक है, अगर हम ऐसे बोल देंगे लड़के इधर आना तो वो दोनों आ सकते हैं उसमें, लेकिन हम ऐसा तो कर नहीं सकते इसमें, क्योंकि हमें हर चीज़ एक एक चीज़ पे काम करना है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसमें डालते हैं एक आईडी। आईडी क्या होता है, इसको यूनिकली आइडेंटिफाई करने का काम करता है। जैसे कि आपको भी पता होगा कि अगर दो लड़के हैं तो उनकी आईडी जो बनती है वो डिफरेंट डिफरेंट बनती है, भले उनका नेम सेम हो या कुछ भी, उनका काम सेम हो, है दोनों लड़के, लेकिन उनकी आईडी जो बनेगी वो अलग-अलग ही बनती है। ओके, तो इसमें क्या करते हैं हम आईडी में, आईडी में बेसिकली हम आईडी देते हैं उनको कि तुम्हारी आईडी ये है, अगर तुम्हें बुलाया जाए तो तुम काम करोगे और तुम्हें बुलाया जाए तो तुम आओगे या तुम काम करो। ओके, तो ये चीज़ है। तो हम इसको सबको एक चीज़ याद रखना कि एक जैसे नाम हम इसमें नहीं दे सकते। नॉर्मली तो हम दो नेम दे सकते हैं, लेकिन वही चीज़ है, अगर दो नेम दे दोगे तो अगर आप एक को बुलाओगे तो दोनों आ जाएंगे, लेकिन प्रोग्रामिंग में हम ऐसा नहीं करते हैं, हम एक जगह पे सिंगल ही नेम डालते हैं। ओके, तो अब क्या करना है, हमें इनको नेम देना है। तो नेम क्यों देना है ये तो हमें पता ही चल गया, तो हम इसको डिफरेंट डिफरेंट नेम देते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने लिख दिया, फर्स्ट वाले टेक्स्ट व्यू में लिख दिया यूजर नेम। ओके, मैंने यूजर नेम दिया, लेकिन एक चीज़ देखो, आपको यहाँ पे रेड लाइन दिख रही होगी, इसका मतलब हम इसके ऐसे नेम नहीं लिख सकते। नेम लिखने का एक फॉर्मेट होता है एंड्रॉयड स्टूडियो में, जो कि कर, कहते हैं उसको हम कैमल केस। स्टार्टिंग हमें करना चाहिए स्मॉल से और एंड आप कैसे भी कर सकते हैं, बीच में ओनली आप अंडरस्कोर यूज़ कर सकते हैं, बाकी आप कुछ यूज़ नहीं करना है। ओके, तो मैं यहाँ पे स्पेस नहीं यूज़ कर सकता हूँ, ना नंबर यूज़ कर सकता हूँ, ठीक है, ना और एक्स वाई जेड कुछ भी यूज़ कर सकता हूँ, ना कोई सिंबल यूज़ कर सकता हूँ। ओके, आपको नॉर्मल, स्मॉल और कैपिटल वर्ड लिखना है, बस इतना ही आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी अगर आपको स्पेस देना है तो स्पेस देने के लिए आपको यूज़ करना होगा अंडरस्कोर। ठीक है, अब अंडरस्कोर मैंने डाला और यहाँ पे करता हूँ मैं एंटर, तो आपको देख आप देखना कि इसका जो नेम है वो यहाँ पे चेंज हो जाएगा। और आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि इसका नेम चेंज नहीं हो रहा है। बेसिकली नेम इसलिए चेंज नहीं हो रहा क्योंकि मैंने इसको कंस्टेंट कर रखा है इससे। तो मैं इसको डिस्कनेक्ट कर लेता हूँ एक बार, ठीक है।
और मैंने यहाँ से इसको कर लिया डिस्कनेक्ट। अब बेसिकली मैं इसका नेम चेंज कर पाऊँगा और यहाँ पे हमारे पास जाना है आईडी पे, और आईडी पे जाने के बाद हमें इसका नेम डालना है, नाम डालना है। तो यहाँ पे डाल देते हैं हम यूज़र अंडरस्कोर नेम, ओके। और मैंने एंटर किया तो इसका नेम चेंज हो जाएगा और रिफैक्टर करने के लिए बोल रहा है तो ये हम रिफैक्टर कर देंगे और एंटर करेंगे, ठीक है। तो ये इसका नेम चेंज हो गया हमारे पास यूज़र नेम। तो देखो आपको यहाँ पे भी दिख रहा होगा कि ये टेक्स्ट व्यू जो है हमारे यूज़र नेम का है और इसका नेम हमारे पास चेंज हो चुका है। अब हमें अगर इसको यूज़ में लेना होगा तो क्या करना है, सिंपली हमें वहाँ पे लिखना होगा यूज़र नेम, ना कि टेक्स्ट व्यू, ठीक है। आप मल्टीपल का भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे गया मैं और आईडी यहाँ पे, अब यहाँ पे मैं डाल देता हूँ हेलो, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं करना है और एंटर करना है, ठीक। तो ये तरीका है आईडी डालने का। नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास इसके अंदर के टेक्स्ट चेंज करने का। तो टेक्स्ट चेंज करने के लिए सिंपल सी प्रॉपर्टीज है यहाँ पे टेक्स्ट। तो टेक्स्ट में आप जो भी लिखेंगे तो वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया हेलो वर्ल्ड, तो मैं यहाँ पे आ जाएगा देखना आप हेलो वर्ल्ड। अभी दिख नहीं रहा है क्योंकि इसका बैकग्राउंड कलर मैंने डाल रखा है, तो मैं बैकग्राउंड कलर को रिमूव कर देता हूँ, ठीक है। तो रिमूव करने के लिए मैं इसको करता हूँ, इसको करता हूँ यहाँ से और यहाँ पे कर देता हूँ मैं इसको इरेज और करता हूँ एंटर। तो इसका कलर हमारे पास हट चुका है और यहाँ पे दिख गया हमारे पास हेलो वर्ल्ड, ओके। तो ये हमारे पास है इसकी टेक्स्ट की प्रॉपर्टी। और कुछ प्रॉपर्टीज होती है जो मैं आपको दिखा देता हूँ। कंस्ट्रेंट लेआउट के बारे में हम डीपली पढ़ेंगे, टेंशन लेने वाली बात ही नहीं है। तो बेसिक जो प्रॉपर्टीज थी ये थी। अब मैं दिखा देता हूँ आपको अगर इसके टेक्स्ट का कलर चेंज करना हो तो क्या करेंगे। तो यहाँ पे हमें यहाँ पे सर्च का कुछ आइकन दिख रहा है, ठीक है। या तो आप यहाँ पे खुद सर्च कर लो कि यार कहाँ पे है, या फिर आप डायरेक्ट क्या कर सकते हो यहाँ पे सर्च करके भी उनकी प्रॉपर्टीज़ को, एट्रीब्यूट्स को डाल। तो टेक्स्ट से रिलेटेड जितनी भी प्रॉपर्टीज़ होती है वो हम यहाँ पे सर्च करते हैं। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, टेक्स्ट के अंदर कुछ चेंजेस करने हैं। तो वो उसके लिए हमारे पास क्या होगा, तो यहाँ पे डालते हैं टेक्स्ट और हमें यहाँ पे देखो टेक्स्ट से रिलेटेड चीज़ें मिल गई, ओके। तो यहाँ पे हमारे पास बहुत सी चीज़ें दिख रही है, तो देख लेना आप कि बाकी चीज़ें क्या होती है। बाकी मैं मोस्टली जो काम में आते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ, ओके। तो सबसे पहले पास हमारे पास है टेक्स्ट का। तो यहाँ पे हम आप टेक्स्ट को चेंज कर सकते हैं, जैसे कि हेलो वर्ल्ड है तो कुछ और लिखना हो तो आप कुछ और भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पास टेक्स्ट अलाइनमेंट। तो टेक्स्ट अलाइनमेंट का काम क्या होता है, जितना इसका स्पेस है उसमें हमारा टेक्स्ट कैसे अलाइन होगा। तो जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन आ गए, ठीक है। जैसे कि बता रहे हैं यहाँ पे टेक्स्ट एंड, तो जैसे मैं एंड करूँगा तो ये एंड पे चला जाएगा। तो देखो ये एंड पे आ गया। अगर आपको कोई टेक्स्ट एंड पे करना हो तो आप ऐसे कर लेंगे। व्यू एंड कर देंगे तो ये तो व्यू ही एंड हो जाएगा, ठीक है। तो इसको आप अभी दिखेगा नहीं, अगर ये छोटा रहता तो ये दिख जाता। अब नेक्स्ट हमारे पास आता है ग्रेविटी। तो ग्रेविटी डाल दिया हमने इसमें और ग्रेविटी से हमारे पास ये स्टार्टिंग में चला गया। और इनहेरिट, इनहेरिट है और भी बहुत सारे इसमें, जैसे कि मैं सेंटर करूँगा तो ये सेंटर में चला जाएगा, ओके। और स्टार्टिंग में डालना है आपको तो स्टार्ट तो है ही हमारे पास, बाय डिफ़ॉल्ट स्टार्ट में आता है और ये भी हमारे पास है टेक्स्ट स्टार्ट, ओके। तो टेक्स्ट स्टार्ट में आप डाल सकते हो। नेक्स्ट हमारे पास है टेक्स्ट ऑल कैप्स, मान लो कि यहाँ पे देखो मैंने लिखा है, लेकिन मान लो कि मुझे अगर इसमें कोई भी टेक्स्ट आता है तो मुझे उसको कैपिटल में ही शो करना है या फिर स्मॉल में ही शो करना है। तो उसके लिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, अगर बाय डिफ़ॉल्ट आप जैसा शो, जैसा लिख रहे हैं वैसा शो करवाना है, तो जैसे कि मैं यहाँ पे लिख दूंगा कैपिटल एच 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 लिख रहा हूँ मैं, तो यहाँ पे क्या होगा, एंटर करा मैंने तो यहाँ पे कैपिटल एच एच आ गया। लेकिन मान लो कि मुझे सारे ही कैपिटल चाहिए, तो यहाँ पे क्या करना है, मुझे बेसिकली बस इस एप्लीके यहाँ पे क्लिक करना है और चेक करते हैं हमारे पास यहाँ पे क्या हो गया, इसकी बूलियन वैल्यू ट्रू हो गई। तो ट्रू होते क्या हो गया, जितने भी इसके टेक्स्ट थे वो ऑल क्या हो चुके हैं, कैपिटल हो चुके हैं। ओके, तो यहाँ पे हमारे पास कैपिटल हो चुका है। मान लो कि अगर आपको अगर कैपिटल वर्ड है, जैसे कि मैंने यहाँ पे एच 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 लिखा था जो कि क्या है हमारे पास कैपिटल है, अगर आपको इसको स्मॉल करना है तो क्या करेंगे, सेम आप वापस क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको वो प्रॉपर्टी नहीं मिल रही है तो यहाँ आपको जाना है स्प्लिट में, और स्प्लिट में जाने के बाद देखो यहाँ पे आपको मिल जाएगा एक टेक्स्ट और ऑल कैप्स, तो है ना, यहाँ पे आपको इसको करना है इरेज और कंट्रोल और स्पेस दबाएंगे तो आपके पास इसके आ जाएंगे सजेशन। ठीक है, तो यहाँ पे दो ही है, एक फॉल्स है और एक वो है ट्रू है। तो बेसिकली अगर हमें स्मॉल लिखना है तो यहाँ पे स्मॉल वर्ड्स खुद लिखने पड़ेंगे, ऐसा कोई प्रॉपर्टी नहीं है इसमें कि हम इसको बाय डिफ़ॉल्ट स्मॉल करा सकें। ओके, तो यहाँ पे या तो फॉल्स कर दो या ट्रू कर दो, तो यहाँ पे troll text all caps enable हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे मैं कर लेता हूँ इसको फॉल्स, बिकॉज मैं चाहता हूँ जैसा लिख रहा हूँ मैं वैसा यहाँ पे शो हो इसलिए। ठीक है, अब मैं यहाँ पे चलता हूँ डिज़ाइन में वापस से, और डिज़ाइन में चलने के बाद यहाँ हमारे पास आता है ऑप्शन टेक्स्ट कलर का। तो अब अगर आपको टेक्स्ट का कलर चेंज करना हो तो आपको यहाँ पे जाना है और यहाँ पे आपको देखो एक ये ऑप्शन दिख रहा है, अगर इस पर आप क्लिक करते हैं तो आपके पास यहाँ आता है कस्टम कलर डालने का। जैसे मैंने यहाँ पर रेड किया तो ये रेड हो गया अपने टेक्स्ट का कलर। ओके, अब बाकी यहाँ से आप इनको चेंज कर सकते हैं, जो कलर आप करेंगे यहाँ पे ऑटोमेटिकली रिफ्लेक्ट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं, आप इनको भी एक्सप्लोर कर सकते हैं या बाय डिफॉल्ट जो कलर डालना चाहे यहाँ से भी आप डाल सकते हैं। ओके, यहाँ पे आता है टेक्स्ट की ओपेसिटी कम करने के लिए, मतलब कलर की ओपेसिटी करने के लिए, तो आप इसको भी कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये सब हम बाद में देखेंगे। बाय डिफ़ॉल्ट मैं इसको हंड्रेड ही रहने देता हूँ और यहाँ से आप टेक्स्ट का कलर चेंज कर सकते हैं। मान लो कि आपको कस्टम कोई कलर डालना हो तो आपको कुछ नहीं करना है, उसका हेक्स वैल्यू चाहिए और हेक्स वैल्यू यहाँ पे आपको हैश लगा के यहाँ पे लिख देनी है, तो आपके पास यहाँ पे टेक्स्ट का कलर भी चेंज हो जाएगा। ओके, जैसे कि मैं इसका कलर कर लेता हूँ पर्पल। पर्पल का कलर कोड क्या है हमारे पास है F F six seven five A four, और जैसे मैं एंटर करूंगा देखना इसका कलर हो जाएगा पर्पल। और शायद मैंने कोई मिस्टेक की है, F F six seven five zero, ठीक है, फाइव जीरो करना था मेरे पास। अब जैसे मैं एंटर करूंगा ये पर्पल हो गया। ठीक है, तो आप बेसिकली कस्टम भी कलर डाल सकते हैं। और यहाँ पे कुछ ऑप्शन है जो आपके रिसोर्स में अवेलेबल है कलर्स, तो मैं आपको इसके बारे में भी अब बता देता हूँ कि क्या होता है। जो मैंने आपको यहाँ पे दिखाया था रेस के फोल्डर में जाने के बाद, वैल्यूज़ में जाने के बाद एक कलर का फोल्डर, ठीक है, कलर, कलर का फाइल दिखाया था, इसमें हमारे सारे कलर हमें यूज़ करने होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जितने भी कलर होते हैं वो बाय डिफ़ॉल्ट हमें यहाँ पे शो हो जाता है। ओके, तो इसमें क्या है, नेक्स्ट हमारे पास टेक्स्ट कलर हाईलाइट है, इनको आप चेक कर करके देख लेना कि क्या क्या होता है। बाकी और मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि टेक्स्ट डेकोरेशन है एक, ये हमारे पास था टेक्स्ट डायरेक्शन। तो बेसिकली आप इसमें क्या क्या कर सकते हैं, आप अपने टेक्स्ट के डायरेक्शन को डिसाइड कर सकते हैं कि स्टार्ट से शुरू हो या शुरू से स्टार्ट हो, ऐसा कुछ। तो यहाँ पे आप वो भी चीज़ देख लेना। और भी बहुत सारे ऑप्शन है। अब नेक्स्ट चीज़ आते हैं हमारे पास, अगर टेक्स्ट के साइज को इंक्रीज करना हो तो क्या करेंगे। बाय डिफॉल्ट इसका टेक्स्ट साइज होता है 14, है ना, 14 एस पी होता है। एक एस पी एक यूनिट होती है जो जिसमें हम अपने, जिसको हम कहते हैं स्केलेबल पिक्सल, ठीक है। तो टेक्स्ट जो होता है हमारा एस पी में हम इसको यूनिट को डालते हैं और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे दिख रहा है आपको 14 एस पी जो कि है बाय डिफॉल्ट। अगर आपके इसके टेक्स्ट को इंक्रीज करना हो तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे कुछ आपको मिल रहे हैं, आप या तो डायरेक्ट यहाँ से सिलेक्ट करके इनके टेक्स्ट को इंक्रीज कर लिए, जैसे मैं यहाँ पे कर लेता हूँ 96, तो अब इसका टेक्स्ट साइज देखो 96 बढ़ चुका है, ओके। और आपको कस्टम डालना हो तो कुछ नहीं करना, कस्टम यहाँ पे डाल दो, जैसे कि मैं डाल देता हूँ यहाँ पे 20 एस पी, ठीक है। मेक श्योर कि आप एस पी जरूर लिखें, वरना ये काम नहीं करेगा और आपके पास आएगी एरर। और मैं यहाँ पे करता हूँ एंटर, तो ये हो गया 20 एस पी, जितना बड़ा होना चाहिए उतना हो गया। ये छोटा है तो मैं इसको कर लेता हूँ 50 एस पी, ओके। मैंने 50 किया और ये 50 के हिसाब से बढ़ गया। अब यहाँ पे कुछ प्रॉपर्टी है टेक्स्ट स्टाइल, तो यहाँ पे आप देख लेना कि यहाँ पे नॉर्मल है, बोल्ड है, इटैलिक है, आप इनको करना चाहो तो आप कर सकते हो, ओके। अब और कुछ ऑप्शन वगैरह है जो कि आप अभी करते करते सीख जाओगे। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज थी टेक्स्ट की, और भी इसमें कुछ कुछ प्रॉपर्टीज है जो कि आप टाइम टू टाइम सीखते रहेंगे, जैसे कि फॉन्ट को चेंज करना, तो आपको कुछ नहीं लिख रहा है, फॉन्ट को चेंज करना है तो फॉन्ट यहाँ पे लिख दोगे, यहाँ पे आपके पास आ गया फॉन्ट फैमिली, और यहाँ पे जितने भी आपके फॉन्ट रहेंगे आप उनको लिख सकते हैं और आपको फॉन्ट चेंज हो जाएगा। तो बेसिकली हमें याद रखना है कि होता क्या चीज़ है और वही हमें यहाँ पे टाइप करना है। अगर मिलता है तो ठीक है, नहीं तो आप यहाँ से इसको सर्च करके भी लिख सकते हैं। बेसिकली यहाँ पे सारे एट्रीब्यूट्स आपको मिल जाएंगे, ओके। तो टेक्स्ट में इतना था, बाकी हम मूव करते हैं और चलते हैं अपने नेक्स्ट बटन पे, ठीक है। तो मैं ऐड कर लेता हूँ एक बटन, मैं इसको यहाँ से कंस्ट्रेंट हटा लेता हूँ, ये टॉप पे चला गया, और ऐड करते हैं अपना एक बटन। अब बटन की भी कुछ प्रॉपर्टीज होती है। अब मैंने जैसे बटन लाया तो बाय डिफॉल्ट जो बटन आता है वो आता है मटेरियल बटन, ओके। पहले आता था हमारे पास कौन सा बटन, ऐप कॉम्पैक्ट बटन, अब लेकिन हमारे पास आता है मटेरियल बटन। तो अगर आपको इसको चेंज करना हो मटेरियल बटन से ऐप कॉम्पैक्ट बटन में, तो आपको जाना है स्प्लिट में, और स्प्लिट में जाने के बाद जो ये बटन वाला आपको ये दिख रहा है, आपको कुछ नहीं करना है, इसको एन को हटाओ या फिर पूरे को हटा दो, और ये देखो यहाँ पे आ गया हमारे पास डिफरेंट टाइप ऑफ बटन। तो हमें ऐप कॉम्पैक्ट बटन बनाना है इसको, तो नॉर्मली क्लिक करो और यहाँ पे कर दो क्लिक। तो ये अब हमारे पास पहले जो बटन आते थे वो ऐसा था, आता था, ओके। तो आप इसको ऐसे भी चेंज कर सकते हो, ओके। लेकिन कोशिश ये करना कि यार हम नए तरीके से सीख रहे हैं और नया चीज़ सीखना चाहते हैं तो आप हमेशा क्रिएटेड चीज़ पे ही काम। तो हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं ऐप कॉम्पैक्ट बटन को यूज़ नहीं करेंगे और हम यूज़ करेंगे यहाँ पे मटेरियल बटन, ठीक है। तो बटन की कुछ प्रॉपर्टीज़ है, बेसिकली मैं आपको यहाँ पे वही बताने वाला हूँ। मटेरियल बटन में बहुत कुछ होता है, वो भी हम कवर करेंगे, लेकिन आगे किसी और वीडियो में। ओके, तो यहाँ पे चलते हैं डिज़ाइन पे, और डिज़ाइन पे जाने के बाद इसके भी कुछ जो प्रॉपर्टीज़ है, इससे रिलेटेड प्रॉपर्टीज़ ये हमारे पास यहाँ पे शो होने लगी है। तो सबसे पहले काम क्या होता है हमारे, इसको कंस्टेंट करना, क्योंकि हम कंस्टेंट लेआउट में काम कर रहे हैं इसलिए। तो मैंने इसको कंस्टेंट कर लिया इधर से, इधर से और टॉप से इसके साथ। ओके, अब मैं मार्जिन दे देता हूँ इससे थोड़ा। अब मार्जिन, पैडिंग और चीज़ें हम देख लेते हैं, ठीक है। तो मार्जिन क्या होता है, मार्जिन बेसिकली एक काम क्या होता है, अगर आप किसी व्यू पे, बेसिकली हम जितने भी यूज़ कर रहे हैं सारे क्या है, व्यू है। तो अगर व्यू पे अगर आप थोड़ा सा इसको अलग करना चाहते हैं, इस मैंने जैसे इसको इससे कंस्टेंट किया है, तो मैं चाहता हूँ कि यार इसके इतना बिल्कुल चिपका हुआ ना आए, तो मैं क्या करूँगा, इसमें डालूंगा मार्जिन। जैसे मैं मार्जिन डालूंगा तो ये थोड़ा सा इससे हट जाएगा, यानी कि थोड़ा सा नहीं हटेगा, जितना भी मैं इसमें मार्जिन डालूंगा वो उतना इससे दूर हो जाएगा। तो मान लो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ मार्जिन, एक तो यहाँ से डाल सकते हो आप, या फिर आप यहाँ सर्च करके भी यहाँ पे डाल सकते हो। तो यहाँ पे लिख देता हूँ मैं मार्जिन, और मार्जिन आपको मिल गया यहाँ पे, जैसे कि लेआउट मार्जिन आपको दिख रहा है, ठीक है। और लेआउट मार्जिन मार्जिन दिख रहा है, तो मैं इसको थोड़ा सा एक्सपेंड कर लेता हूँ तो आपको दिख जाएगा इसका पूरा नेम। तो यहाँ पे आ रहा है margin start, left, top, end, right, bottom, ठीक है, और बेस लाइन। तो हमें पता कैसे चलेगा कि हमें मार्जिन कहाँ डालना है? बेसिकली मार्जिन हम वहीं से डाल सकते हैं कंस्टेंट लेआउट में जहाँ पे वो कंस्टेंट है। तो अगर लेफ्ट से कंस्टेंट है तो कंस्टेंट डाल देंगे, मार्जिन डाल देंगे, राइट से कंस्टेंट है तो मार्जिन डाल देंगे, और टॉप से है तो टॉप से डाल देंगे। लेकिन अगर ये बॉटम से है ही नहीं तो हम यहाँ पे डाल ही नहीं सकते मार्जिन। ओके, तो डालोगे तो ऑटोमेटिक वो हट जाएगा। तो मैं यहाँ, मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि इस वाले से ये थोड़ा सा अलग हो जाए, तो मैं क्या करूँगा, मार्जिन कहाँ से डालना है मुझे, टॉप से। अगर ये इससे कंस्टेंट है तो मैं या तो मैं इसको डाल दूंगा ऊपर वाले टेक्स्ट को, क्या है ना, आप बॉटम से इसको थोड़ा सा टॉप से मैं इस पर डाल देता हूँ। ओके, पर मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ कि बटन को अपने मार्जिन देने वाला हूँ कि आप क्या करो थोड़ा सा यहाँ से नीचे आ जाओ। तो मैं यहाँ पे क्या डालने वाला हूँ, टॉप से। तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट किया टॉप, मार्जिन टॉप, और टॉप में हम यहाँ पे डाल देंगे मार्जिन। अब मार्जिन हमें डालना पड़ता है डीपी में। आ, जो मार्जिन हम डालते हैं वो डालते हैं डिपेंडेंट पिक्सल, यानी कि डीपी। तो यहाँ पे मैं डालने वाला हूँ टेन डीपी। तो जैसे मैं यहाँ पे टेन डीपी डालने के बाद एंटर करूंगा तो यहाँ पे देखना आप थोड़ा सा ये क्या हो जाएगा, इससे हट जाएगा। जैसे मैंने क्लिक किया तो ये देखो यहाँ पे देखा आपको थोड़ा सा ये क्या हुआ, टेन डीपी के मार्जिन पे ये थोड़ा सा दूर हो चुका है। ओके, अगर मैं और बढ़ा देता हूँ तो यहाँ पे और बढ़ जाएगा। यहाँ पे मैं डाल देता हूँ फिफ्टी डीपी, तो यहाँ पे मैंने डाला तो ये फिफ्टी डीपी का इससे इसने मार्जिन ले लिया है। ओके, अब जैसे मैंने आपको बताया था कि मैं इसको भी मार्जिन दे, दे सकता था बॉटम में, लेकिन मैं देखो यहाँ पे अगर इसमें बॉटम में देखो इसी कंस्टेंट ही नहीं है किसी से, तो मैं अगर इसको अगर इससे मार्जिन देता बॉटम से तो होता ही नहीं, क्योंकि मैंने बताया आपको कि कंस्टेंट होना ज़रूरी है अगर आपको इसको मार्जिन देना है या कुछ भी इस पर एक्टिविटी काम करना है तो। ठीक है, तो तो एक टाइम पे एक ही कंस्टेंट लगा सकते हैं, या तो इसने इससे लगा लिया इस पे कंस्टेंट, या फिर ये इससे इसके साथ कंस्टेंट लगा लेता। तो अब यहाँ पे लगा हुआ है तो ये इसलिए ये कंस्टेंट इससे नहीं लगा सकता। ओके, अगर इसको मैं हटा दूंगा यहाँ से तब ये जाके यहाँ पे लगा पाएगा। तो ये होता है हमारा मार्जिन, हमें किससे किसको कितना दूर करना है। तो ये सेम, सेम हम लेफ्ट से भी डाल सकते हैं, राइट से भी डाल सकते हैं, टॉप से भी डाल सकते हैं, ठीक है, और बॉटम से भी डाल सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पास एक पैडिंग। अब पैडिंग का बेसिकली क्या यूज है, ये हमने बाहर से तो हटा दिया, लेकिन मान लो कि अगर हमें अंदर ही किसी चीज को, ये जो हमारा व्यू है इसके अंदर हमें किसी चीज को छोटा या बड़ा करना हो तो कैसे करेंगे, या फिर उसको दूर या पास करना हो तो क्या करेंगे। मान लो कि मैं ये चाहता हूँ ये जो टेक्स्ट है थोड़ा सा ये इधर से हट जाए और इधर से होने लग जाए, ठीक है। तो मैं क्या यहाँ पे क्या सर्च करूँगा, इसको कहते हैं हम यहाँ पे पैडिंग। तो यहाँ पे डालते हैं हम पैडिंग, और देखो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा पैडिंग के नाम से एक प्रॉपर्टीज़। अब यहाँ पे भी सेम प्रॉपर्टीज़ है, टॉप से, स्टार्ट से, एंड से, राइट से, बॉटम से, तो ये है। तो हमें यहाँ पर क्या करना है, इस बटन को मैं चाहता हूँ थोड़ा सा इधर खिसक जाए, तो मैं क्या करूँगा, स्टार्ट से डालूंगा पैडिंग। जैसे मैं पैडिंग डालूंगा तो इसको थोड़ा सा पुश करके अंदर कर देगा। ओके, पैडिंग का काम क्या होता है, थोड़ा अंदर करना। तो अब यहाँ पे डालता हूँ मैं पैडिंग, ये किधर है, लेफ्ट है, या फिर क्या कर सकते हैं अपन इसको स्टार्ट भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे डालने वाला हूँ लेफ्ट से, तो लेफ्ट से मैं डाल देता हूँ इसको टेन डी पी का पैडिंग। तो देखना जैसे मैं एंटर करूंगा तो ये थोड़ा सा अंदर की साइड स्लाइड हो जाएगा। तो मैंने डाला और यहाँ से मैंने क्या डाल दिया, लेफ्ट से डाल दिया। लेफ्ट किधर था हमारा, इधर। बेसिकली मुझे यहाँ से ये थोड़ा सा इधर लेफ्ट की साइड स्लाइड हो चुका है। ओके, अगर मुझे राइट से हटाना है तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसको राइट से डाल दूंगा टेन डी पी का पैडिंग, तो ये आ जाएगा वापस सेंटर में। और मैं अगर इसको हटा देता हूँ तो ये अभी देखना ये अपने राइट की तरफ थोड़ा सा स्लाइड हो चुका है। ओके, अगर मैं स्टार्ट से डालता तब ये क्या होता है, स्टार्ट से इधर से होता और एंड से इधर से आ जाता। तो बेसिकली पैडिंग का काम क्या होता है, अपने व्यू को चेंज नहीं करता है, वो अपने अंदर की जो कंटेंट होता है उसको वो थोड़ा सा छोटा या बड़ा करने का काम, या फिर उसको बोल दो स्लाइड करने का काम करता है। मान लो कि मैं अगर चारों तरफ से पैडिंग देना चाहता हूँ तो क्या करूंगा, सीधा आपको एक नॉर्मल प्रॉपर्टी दिख रही है पैडिंग नाम से, आपको इसमें डालना है बजाय कि अपने लेफ्ट राइट इनके बजाय। ओके, तो यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे हम डालते हैं, देखो जैसे कि मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ फिफ्टीन डीपी। तो अब क्या होगा, ये देखना इसका टेक्स्ट, तो टेक्स्ट की साइज तो क्या फिक्स है, इसलिए हमारे पास ये क्या हुआ, बटन के साइज को इसने इंक्रीज कर दिया। समटाइम अगर हम इमेज यूज करेंगे तो हम अपनी इमेज को छोटा बड़ा करने के काम भी लेते हैं, तो उसमें हमारे ये काम आता है। अब जैसे कि मान लो मैं कंस्टेंट लेआउट है, कंस्टेंट लेआउट को मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा पैडिंग दे दूँ और हर चीज़ इसके थोड़े से अंदर ही रहे। तो अब मैं कंस्टेंट लेआउट को मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ से देख लो, और यहाँ पे पैडिंग आ रहा है। अब पैडिंग मैं डाल दूंगा यहाँ से फिफ्टीन डीपी का। तो अब देखना इसके जो जितने भी कंटेंट थे ये देखो हल्के हल्के पंद्रह पंद्रह डीपी के अंदर आ चुके हैं। ओके, तो पैडिंग का काम ये होता है। और मार्जिन होता तो क्या होता, ये टॉप से ऊपर से ले लेता। ओके, जैसे कि मैंने यहाँ पे ये डाल रखा है, तो ये हमारे पास है। अब बटन के प्रॉपर्टी को हम आगे देख लेते हैं क्या क्या होता है। ये सेम प्रॉपर्टीज हमारे टेक्स्ट में भी होती है और, और भी जो हम व्यूज यूज करते हैं उन सब में ये प्रॉपर्टीज होती है। ओके, तो यहाँ पे बटन की कुछ प्रॉपर्टीज आ रही है, जैसे हमें बटन का टेक्स्ट चेंज करना हो तो यहाँ पे टेक्स्ट नाम से है, ठीक है। तो तो यहाँ पे मैं बटन को सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ देखो टेक्स्ट नाम से दिख रहा है आप में, इसमें बटन लिखा हुआ है, लेकिन हम यहाँ पे लिखना चाहते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पे मैंने स्टार्ट किया और एंटर किया तो यहाँ पे आ गया स्टार्ट लिखा हुआ। ओके, और पैडिंग हमने डाल रखा है, एक बार पैडिंग को हटा लेते हैं और ठीक है। अब मान लो इसको टेक्स्ट को कलर को चेंज करना है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, सेम चीज़ हम करेंगे यहाँ पे और यहाँ पे लिखेंगे टेक्स्ट, और टेक्स्ट का कलर चेंज करना है तो बाय बाय डिफॉल्ट हम यहाँ पे आके कलर को चेंज कर सकते हैं। तो ये हो चुका है हमारा कलर चेंज। ओके, और फॉन्ट को चेंज करना है तो सेम फॉन्ट पे चलेंगे हम और फॉन्ट को कर लेंगे चेंज। और क्या होता है इसमें कुछ प्रॉपर्टी इसकी भी होती है आईडी, बटन की भी आईडी होती है, तो आप यहाँ पे बटन डाल सकते हो स्टार्ट बटन, ठीक है। और यहाँ पे हम स्पेस यूज नहीं कर सकते और यहाँ पे मैंने कर दिया रिफैक्टर। तो अब हम अगर इस बटन पे कोई काम करना होगा तो हम क्या लिखेंगे, स्टार्ट बटन। ओके, और हम इस पे जो भी परफॉर्म करवाना चाहते हैं एक्शन वो करवा लेंगे, ठीक है। और नेक्स्ट चलते हैं, अगर इस बटन के बैकग्राउंड को चेंज करना होगा तो क्या होगा। बाय डिफॉल्ट ऐप कॉम्पैक्ट में तो आप बैकग्राउंड को कलर को चेंज करके भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप मटेरियल थ्री बटन यूज़ कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे क्या यूज़ करना पड़ेगा, यहाँ लिखना है बैकग्राउंड, क्योंकि हम इसके बैकग्राउंड पे काम करना चाहते हैं तो बैकग्राउंड से रिलेटेड प्रॉपर्टीज आ चुकी हैं, ठीक है। बाय डिफॉल्ट अगर आप इसमें कोई शेप लगाना चाहोगे तो आप यहाँ से लगाओगे, यानी कि मतलब कोई शेप देना चाहो इसको तो, या फिर इसमें कोई इमेज लगाना चाहो तो आपको यहाँ से लगाना है बैकग्राउंड से। और अगर हम चाहते हैं इसके कलर को चेंज करना तो ये प्रॉपर्टीज होती है इसमें बैकग्राउंड टिंट में। तो यहाँ पे अगर मैं सिलेक्ट करता हूँ तो अब मैं देखना, अगर मैं कोई सा कलर सिलेक्ट करूंगा, यहाँ से ब्लू करता हूँ तो ये देखना यहाँ पे ब्लू कलर का हमारा इसका टिंट चेंज हो चुका है, ठीक है। मैं येलो करता हूँ तो येलो, या फिर ऑरेंज करता हूँ तो ऑरेंज। तो यहाँ से हम बेसिकली कलर दे सकते हैं सेम बैकग्राउंड के इसको। ओके, सेम चीज़ है, यहाँ पे हैप्टिव वगैरह लेना है या नहीं वो आप यहाँ से ट्रू फॉल्स कर सकते हो कि मतलब वाइब्रेट हो या नहीं आपका फ़ोन जब ये बटन प्रेस हो तो। ओके, और कुछ प्रॉपर्टीज होती है इसमें जो कि हम कवर करते रहेंगे वीडियो में। नेक्स्ट चलते हैं हम अपने इमेज व्यू पे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे क्या कर लिया, एक इमेज व्यू करा ड्रैग एंड ड्रॉप। अब जैसे मैं छोड़ूंगा इसको तो यहाँ पे आएगा हमारे पास कुछ चीज़ें कि आप इसमें क्या यूज़ करना चाहते हो, ठीक है। तो इमेज है और इमेज व्यू में क्या काम, इमेज से हमें क्या पता चल रहा है कि इसमें इमेज टाइप का काम करने वाले हैं हम। तो इमेज के टाइप का काम कैसा होगा, जिसमें हमें इमेज शो करवाना हो, किसी एप्लीकेशन में कुछ दिखाना हो, तो हम वहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, अपना इमेज व्यू, ठीक है। तो इमेज व्यू यूज़ करने के लिए अब क्या करते हैं हम यहाँ पे बाय डिफॉल्ट तो अभी कुछ है नहीं, तो मैं यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, एवटार को सिलेक्ट कर लेता हूँ, या फिर आप क्या कर सकते हैं यहाँ पे जाने के बाद कुछ आइकन्स वगैरह होते हैं आप उनको भी ऐड कर सकते हैं, या फिर मान लो कि आपको ये यूज़ ना करना हो तो उसके लिए मैं आगे बताता हूँ। फिलहाल मैं यहाँ पे करता हूँ इसको ओके और यहाँ पे आ गया। अब ये देखो ये हमारे पास एक इमेज आ चुका है। अब सबसे पहले काम क्या हमारे इसको कंस्टेंट करना, तो मैं इसको कंस्टेंट कर लेता हूँ दो तरफ से, मिनिमम हमें दो कंस्टेंट तो यूज़ करना ही है। और अगर मैं इसको अभी छोड़ दूंगा और एप्लीकेशन रन करूंगा तो क्या होगा, ये टॉप पे चला जाएगा। जैसे कि मैं आपको रन करके दिखाता हूँ, मैंने रन किया।
और ये देखो यहाँ पे हमारे पास इमेज शो नहीं हो रही है बेसिकली, क्योंकि अब जो अपडेट आया है उसमें इमेज शो नहीं होती है, तो हमें यहाँ पे कोई ना कोई इमेज शो करवानी पड़ेगी। और मैं दिखाता हूँ आपको। तो इमेज शो करवाने के लिए हमें क्या तरीका है, हम अपने एप्लीकेशन में इमेज डालें। तो इमेज डालने के लिए हमारे पास इमेज होनी भी तो चाहिए, और इमेज हम किस में डालते हैं, ड्रॉएबल में डालते हैं। तो यहाँ पे तो दो ही इमेज दिख रहे हैं हमें, और जो कि हम चला के देख लेते हैं, तो एक ये है खाली सा और एक है हमारे पास एक आइकन एंड्रॉइड का, ठीक है। तो हम ये कुछ यूज़ नहीं करेंगे, हम अपना खुद का एक इमेज यूज़ करने वाले हैं। तो चलते हैं अपने क्रोम पे। क्रोम पे चलने के बाद हम यहाँ पे डाउनलोड कर लेते हैं एक इमेज को। तो यहाँ पे मैं डालता हूँ एक बैकग्राउंड और यहाँ पे सर्च करते हैं और ये हमारे पास डिफरेंट टाइप के बैकग्राउंड्स आ चुके हैं। मैं चलता हूँ यहाँ पे फोटोज़ पे, और फोटोज़ पे जाने के बाद इमेज पे चलते हैं हम यहाँ पे, और इमेज से यहाँ पे हमें जो इमेज पसंद आ रही है हम उसको यहाँ से ले लेंगे, ठीक है। तो मान लो कि मुझे ये वाली अच्छी लग रही है इमेज, तो हम ये वाली इमेज को यहाँ से कर लेते हैं डाउनलोड। तो मैंने यहाँ पे किया और इसको किया मैंने सेव एज, और सेव एज क्या कर लेता हूँ मैं, इसको डेस्कटॉप पे सेव करवा लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे डेस्कटॉप पे सेव करवा लिया। अब मैं चलता हूँ अपने डेस्कटॉप पे, मिनिमाइज़ करते हैं इसको, और यहाँ पे देखो ये हमारे पास इमेज आ चुकी है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, इसको मैं करूँगा यहाँ से कॉपी, मैंने किया कॉपी यहाँ से, और मैं यहाँ पे अपने एंड्रॉइड स्टूडियो में आने के बाद यहाँ पे कर दूंगा मैं इसको पेस्ट ड्रॉएबल वाले फोल्डर में, ठीक है। अब ये इसका पूछ रहा है हमारे इसका नेम क्या होना चाहिए, ठीक है। तो नेम हम यहाँ पे कैसे, मैंने बताया था आपको कि यहाँ पे आप कुछ कैपिटल यूज़ नहीं कर सकते, ना ही आप कोई स्पेशल सिंबल यूज़ कर सकते हो, ना कोई नंबर यूज़ करना है हमें, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख लेंगे नॉर्मली इसका इमेज का नेम, जो कि हमारे पास होने वाला है इन्वायरमेंट अर्थ, ठीक है। मैं यहाँ तक इसको क्लियर करता हूँ और यहाँ पे अंडरस्कोर लगा लेता हूँ मैं, क्योंकि वो भी मैं वहाँ पे यूज़ नहीं कर सकता था। ओके, और मैंने यहाँ पे कर दूंगा ओके, तो ये हमारे पास ओके आ चुका है और ये हमारे पास इमेज आ चुकी है, ठीक है। अब बेसिकली मैं इस इमेज को यूज़ करने वाला हूँ अपने एप्लीकेशन में, ठीक है। तो ये हमारा मेन एक्टिविटी है, यहाँ पे चलते हैं। अब यहाँ पे मुझे इसके इमेज को चेंज करना है, तो ये देखो आपको दिख रहा है सोर्स कॉम्पैक्ट, तो यहाँ पे हमें सोर्स कॉम्पैक्ट पे हमें इमेज को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो बस बेसिकली कुछ नहीं करना है आपको, इस वाले आइकन पे क्लिक करना है, या फिर आप यहाँ पे कस्टम नाम भी लिख सकते हैं। मैं यहाँ पे इस आइकन पे क्लिक करता हूँ। अब देखो आपको ये वाली इमेज शो हो गई जो हमारे रिसोर्स ड्रॉएबल में थी, तो ये हमारे पास ये शो हो चुकी है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे इसको सिलेक्ट किया और ओके किया, तो ये हमारे पास इमेज लग चुकी है, ठीक है। तो ये हमारा इमेज तो लग चुका है, लेकिन इसका व्यू देखो आप कितना बड़ा हो गया। तो अगर हमें इसको इतना ही दिखाना है तो हम इसको क्या करेंगे, जो हाइट था मैंने बताया था आपको हाइट को भी चेंज करना होता है, तो हम इसके हाइट को कर देंगे थोड़ा सा चेंज। तो इसके हाइट को हम कर देते हैं यहाँ से 200 डीपी, 200 डीपी किया तो ये इतना आ चुका है, लेकिन अभी इसके साइड में देखो आपके कुछ कुछ थोड़ा सा स्पेस दिख रहा है, ठीक है। उसको हम अभी बाद में फिक्स करते हैं, पहले एक बार रन करते हैं, और जो मैं आपको बता रहा था इससे पहले कि ये ऊपर चल जाएगा ऑटोमेटिकली, वो दिखा देता हूँ मैं आपको। तो ये देखो मैंने रन किया ये एप्लीकेशन रन हुआ और अभी भी हमें ये इमेज शो नहीं हो रही है। ओके, बिकॉज क्यों नहीं हो रही है, क्योंकि हमने इसमें क्या किया है, सोर्स कॉम्पैक्ट में लिखा है इसको। तो चलते हैं हम इसमें स्प्लिट में और सोर्स कॉम्पैक्ट की जगह हम इसमें यूज करने वाले हैं ओनली एस आर सी। ठीक है, आप एस आर सी लगा के भी इमेज शो करवा सकते हैं अगर आपका कभी इमेज शो नहीं कर रहा है कभी कभार तो। ठीक है, बेसिकली बेस्ट यही है कि आप एस आर सी लिख के ही यूज़ करें क्योंकि हमें कोई चांस ही ना दे इसको। ठीक है, रन करते हैं अब वापस से, अब चलाते हैं और अभी भी ये इमेज शो नहीं हुआ। अब ये शो क्यों नहीं हुआ, बिकॉज और इससे भी हमारी एप्लीकेशन में नहीं आया शो इमेज, तो हमें क्या करना है, या तो ये तो क्या है डब्ल्यू ई बी फॉर्मेट है शायद, इसलिए ये सपोर्ट नहीं कर पा रहा है हमारा एंड्रॉयड। तो आपको जैसे दिख रहा होगा इसमें यहाँ पे कि ये अनेबल टू मैच बता रहे हैं। ओके, तो ये हमने लॉग में देख लिया कि क्या एरर था इसका। तो बेसिकली ये, ये जो इमेज है ये सपोर्ट नहीं कर पा रहा है, ये बेसिकली जेपीईजी फॉर्मेट सपोर्ट करता है या फिर पीएनजी या फिर कुछ और। तो ओके, मैं चलता हूँ यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे लिख लेता हूँ फोटो जेपीईजी। ओके, तो मैं यहाँ से डाउनलोड करूँगा इसको। यहाँ से मैंने किया सेव, सेव एज, और ये भी अभी वेब आ रहा है तो वेब में मुझे सेव नहीं करना है इसको। तो मैं ऐसा इमेज ढूंढूंगा जो कि हमारे पास क्या होगा, जेपीईजी में होगा। ओके, तो यहाँ पे वापस सेव एज करते हैं और ये हमारे पास आ गया जेपीईजी में। अब मैं इसको क्या करता हूँ, डेस्कटॉप पे जाने के बाद सेव करते हैं और इस वाले इमेज को हम कॉपी करते हैं और कॉपी करने के बाद यहाँ पे आने के बाद इसको करते हैं पेस्ट और डाउनलोड जेपीईजी इसको हम यही रहने देते हैं। और यहाँ पे हम जाने के बाद इस इमेज को चेंज कर लेते हैं डाउनलोड में। तो यहाँ में लिखा डाउनलोड और ये हमारे पास आ गया डाउनलोड। अब इसको रन करके देखते हैं हम कि अभी भी ये सपोर्ट करता है या नहीं। तो ये अभी भी हमारा सपोर्ट नहीं किया, हमारा नहीं आया यहाँ पे। ओके, तो ये है एस आर सी। अब ये क्यों नहीं सपोर्ट कर रहा था हमारा, क्योंकि हमने यहाँ पे टूल्स लिख रखा है। ये जो है हमारे पास एंड्रॉयड होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एंड्रॉयड और ये देखो आपको मिल गया यहाँ पे एंड्रॉयड एस आर सी। तो यहाँ पे हमें इसको शो करवाना था। तो अब यहाँ पे मैं लिख देता हूँ डाउनलोड और इसको मैं यहाँ से कर देता हूँ रिमूव। अब देखना, अब पक्का है कि ये शो कर ही जाएगा। तो आपको ये भी ध्यान रखना है यहाँ पे कि आप कब कहाँ क्या यूज़ कर रहे हैं। ओके, अब मैं चलाता हूँ अपने एंड्रॉइड स्टूडियो को और ये देखो ये आ गया हमारे पास हमारा इमेज। तो जैसा कि आपको दिख रहा होगा कि हमने सेट तो यहाँ पे तो देखो यहाँ पे हमने यहाँ पे किया है, लेकिन ये क्या गया ऊपर से आ गया। तो बेसिकली हमें यहाँ पे इसको तीन साइड से कंस्टेंट करना जरूरी है। अब मैं इसको रन करूंगा तो ये हमारे पास इस बटन के जस्ट नीचे ही शो होने वाला है। हो गया। तो कुछ और प्रॉपर्टीज है जो इमेज से रिलेटेड, हम उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पे चलते हैं। अब जैसा कि आपको दिख रहा था ये पहले कि ये पूरे में था, तो मैं इसको एक बार कर देता हूँ रैप कंटेंट है, इसको हटा के मैं क्या कर देता हूँ यहाँ से मैच पेरेंट। ठीक है, तो मैंने मैच पेरेंट किया तो ये देखो आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे साइड में कुछ प्रॉपर्टीज एम्प्टी रह गई। मैं यहाँ पे चलता हूँ डिजाइन में, आप कोड से भी कर सकते थे, हम कोड से बाद में देखेंगे, लेकिन फिलहाल हम यहाँ से देख रहे हैं।
तो अब देखते हैं इसमें कुछ प्रॉपर्टी होती है स्केल टाइप के नाम। तो यहाँ पे मैं क्या करना चाहता हूँ, अपने इमेज को स्केल करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे मैं डालता हूँ स्केल और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा स्केल टाइप। तो मैं जैसे यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये आपको इतने सारे एट्रीब्यूट्स दिख रहे हैं जिनको आप यूज़ कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट ये आता है सेंटर इनसाइड, ठीक है। इसके बाद आपको चेंज करना है तो आप कर सकते हैं। फिट स्टार्ट करूंगा तो मैं यहाँ पे स्टार्टिंग में चल जाएगा, एंड करूंगा तो ऑब्वियस सी बात है एंड में चल जाएगा, ठीक है। अगर मैं सेंटर में करूंगा तो ये बिल्कुल सेंटर में आ जाएगा। अब मैं क्या चाहता हूँ, ये पूरे में इमेज फैल जाए, तो मैं क्या कर दूंगा, इसको फिट इन सेंटर कर दूंगा। पूरे में फैलाने के लिए फिट इन सेंटर नहीं, यहाँ पे कर दूंगा मैं सेंटर क्रॉप। तो जैसे क्या होगा, इमेज को काट पीट के जितना भी उसका रहेगा एम्प्टी पार्ट, उसको कट पीट करके ऑटोमेटिकली ये सेंटर में कर देगा इस इमेज को। जैसे मैं इस पर क्लिक किया, देखो ये कट होके ऑटोमेटिकली यहाँ पे ये आ चुका है इमेज। ओके, तो ये होती है कुछ इमेज की प्रॉपर्टीज। और भी जो पैडिंग वगैरह डालना चाहो वो भी आप इसमें यूज कर सकते हो। बेसिकली हम यहाँ पे बेसिक व्यूज प्रॉपर्टीज की बात कर रहे हैं, तो वो जो जितने भी प्रॉपर्टीज है सब लगभग लगभग सब में काम करती है। तो अब यहाँ पे चलते हैं, हम मूव करते हैं अपने रिसाइकलर व्यू। ये सब चीज़ें हम बाद में देखेंगे और हम यहाँ पे देखते हैं यहाँ पे टेक्स्ट व्यू, ठीक है। टेक्स्ट व्यू, टेक्स्ट में आ गए हम। टेक्स्ट में अगर हमें इनपुट लेना होगा तो हम क्या करेंगे, इनपुट लेने के लिए यहाँ पे हमारे पास different type of edit text होता है, इनको हम एडिट टेक्स्ट कहते हैं। जैसे कि हमारे पास नॉर्मल टेक्स्ट व्यू था, ये बटन था, ये व्यू इमेज व्यू था। तो यहाँ पे हमारे पास आता है एडिट टेक्स्ट नाम से कुछ प्रॉपर्टीज, ठीक है। तो जैसे कि आपको दिख रहा होगा कि इसमें अंडरलाइन नहीं है, लेकिन इसमें अंडरलाइन है। आपको क्या करना है, ये अंडरलाइन वाला को सिलेक्ट करना है अगर आप कुछ यूजर से इनपुट लेना चाहते हैं तो। तो मैं इसको क्या कर लेता हूँ, यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेता हूँ। तो आपको दिख रहा होगा कि ये ड्रैग एंड ड्रॉप हो गया। और मैं इसको कर लेता हूँ सबसे पहले कंस्ट्रेंट। तो कंस्ट्रेंट मैंने इसको इधर से कर लिया, राइट से कर लिया, टॉप से कंस्ट्रेंट कर लिया इसके साथ, ठीक है। और मैंने थोड़ा सा इसको मार्जिन दे दिया। मार्जिन आप ड्रैग करके भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब देखो यहाँ पे मैं क्या करवा सकता हूँ, यूजर से उसका नेम इनपुट करवा सकता हूँ। तो मैं इसको रन करता हूँ और मैं दिखाता हूँ आपको। अब बेसिकली मैं क्या है, यहाँ पे तो मैं टेक्स्ट को देख पा रहा था, लेकिन अब मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, अपने यूजर के नेम भी एंटर करवा सकता हूँ, जैसे कि Neat Roots. तो अब मैं यहाँ पे लिख पा रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख पा रहा हूँ, तो ये क्या हो गया हमारा एडिट टेक्स्ट। हम बेसिकली यहाँ पे अपने टेक्स्ट को क्या कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। सेम चीज़ें यहाँ पे भी वही चीज़ें होती है जो हम टेक्स्ट में अपन यूज करते हैं। टेक्स्ट का कलर चेंज करना है तो टेक्स्ट कलर, और बहुत सी चीज़ें जो भी अगर बैकग्राउंड डालना है तो बैकग्राउंड डाल दो, इसको शेप में लाना है तो शेप डाल देंगे हम इसमें, वो भी चीज़ हम देखेंगे। लेकिन अब मान लो कि यहाँ पे जैसे नेम आ रहा था, देखो मैं इसको वापस रन करता हूँ तो यहाँ पे आ रहा है बाय डिफॉल्ट नेम लिखा हुआ आ रहा है। तो ये क्या है, हमारा हिंट है। तो यहाँ पे क्या होता है, टेक्स्ट में हम हिंट क्यों डालते हैं कि उसको पता चल जाए कि वो क्या लिखने वाला है। वहाँ पे यूजर को पता तो रहे कि हाँ मान लो यहाँ पे दो से तीन फील्ड डाल दिए मैंने, उसको पता तो होगा ना कि क्या उसको लिखना चाहिए यहाँ पे। तो इसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, अपने हिंट को यूज़ करते हैं। ओके, तो इससे अब जैसे मान लो यहाँ पे दो है, अब ये वो दोनों में नेम डाल देगा अगर यहाँ पे कुछ नहीं होगा तो। ओके, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, हिंट नाम की एक प्रॉपर्टी है यहाँ पे, देखो यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ हिंट, ओके, और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा टेक्स्ट हिंट। तो और यहाँ पे जो बाय डिफॉल्ट शो हो रहा है वो हमारे टेक्स्ट डला हुआ है। तो यहाँ पे मैं हिंट डाल देता हूँ, जैसे कि यहाँ पे डाल देता हूँ एंटर पासवर्ड, ठीक है। मैंने यहाँ पे एंटर पासवर्ड डाला और फर्स्ट वाले में मैंने डाल दिया हिंट में एंटर नेम, ठीक है। तो नेम डाल दिया और नीचे वाले में हमने पासवर्ड डाल दिया और एंटर कर दिया मैंने। अब ये बस मुझे कुछ नहीं, ये टेक्स्ट जो है इनको हटाना है। ये बाय डिफॉल्ट जो टेक्स्ट आता है इसको हटा दिया मैंने और ये देखो इसको भी मैंने रिमूव कर दिया। तो अब यहाँ पे क्या आ रहा है, एंटर नेम और एंटर पासवर्ड। तो अब इससे क्या होगा, यूजर को पता चल जाएगा कि यहाँ पे क्या डालना है। यहाँ पे उसको पता चल जाएगा कि नेम डालना है और यहाँ पे उसको पता चल जाएगा कि पासवर्ड डालना है। तो मैं आपको रन करके दिखा देता हूँ। ये मैंने रन किया, अब देखो अब मुझे पता है कि यहाँ पे मुझे नेम डालना है तो मैं नेम डाल दूंगा, ठीक है। नेम आपका जो भी हो वो डाल लेना और मैं यहाँ पे पासवर्ड डालूंगा। लेकिन पासवर्ड क्या होता है आपको पता होगा कि पासवर्ड तो यहाँ पे अगर दिखा देंगे तो क्या मतलब है, वो तो हमारे पास हाइड ही नहीं हुआ। पासवर्ड हमेशा हमारे पास डॉट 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 ऐसा कुछ दिखाता है, ठीक है, या फिर स्टार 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 दिखाता है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे एडिट टेक्स्ट में ये देखो आपको दिख रहे होंगे बहुत सारे हमारे पास फील्ड्स दिख रहे हैं, जैसे password, numeric password, email, phone, post address, multiple line text, time, date, number, बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। ओके, तो हमें क्या करना है, पासवर्ड यूज़ कर रहे हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा, पासवर्ड वाला यूज़ करना पड़ेगा। या फिर आप क्या कर सकते हो, डायरेक्ट इस वाले जो टेक्स्ट है इसको आप चेंज कर सकते हो किसमें, पासवर्ड वाले में। तो यहाँ बेसिकली क्या है, ये इनपुट टाइप है कि आप किस टाइप का लिखना चाहते हैं इसमें। तो यहाँ पे देखो आपको एक दिख रहा है यहाँ पे इनपुट टाइप, या फिर आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट क्या आ रहा है यहाँ पे टेक्स्ट। तो आप जैसे इस फ्लैग पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे जितने भी चीज़ थी यहाँ पे वो चीज़ आ जाएगी। यहाँ पे वेरिएंट है ना, वेरिएंट, इसमें आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि ईमेल टाइप का बनाना है इसको, या किस टाइप का बनाना है, पासवर्ड बनाना है या क्या बनाना है। तो ये हमारा पासवर्ड है, तो मैं यहाँ पे क्या कर लूँगा, टेक्स्ट पासवर्ड को सिलेक्ट कर लूँगा, या फिर यहाँ से मैं डायरेक्ट भी इसको ड्रैग कर सकता था। और अगर फ़ोन नंबर होता तो आप अपन यहाँ से क्या कर लेते हैं, नीचे जाने के बाद यहाँ से फ़ोन टिक है इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। और या फिर और कुछ होता तो हम और चीज़ें सेलेक्ट कर सकते थे। बे-, बेसिकली यहाँ पे मुझे पासवर्ड चाहिए तो मैंने यहाँ पे क्या कर लिया, पासवर्ड सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या हो गया, टेक्स्ट और पासवर्ड टाइप का ये हो चुका है। ओके, यहाँ पे दो प्रॉपर्टीज डल चुकी है, जैसा कि आपको दिख रहा होगा कि इसके बीच में सेंटर है, तो आप एक से ज़्यादा प्रॉपर्टीज भी एक व्यूज़ में डाल सकते हैं। अगर मुझे एक प्रॉपर्टीज हटाना है तो यहाँ पे, यहाँ पे क्लिक करो फ्लैग पे, और यहाँ पे जाने के बाद ये टेक्स्ट है तो टेक्स्ट तो रहेगा, ऑब्वियस सी बात है। इस प्लेट में जाते हैं हम यहाँ पे, और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये देखो टेक्स्ट है, तो आप इसको बस इसको नॉर्मली रिमूव करना है, क्योंकि बेसिकली ये टेक्स्ट ही होने वाला है। या फिर नहीं भी करेंगे आप रिमूव तो भी ये चल जाएगा। अब मैं इसको रन करता हूँ और देखता हूँ कि अब क्या हमारे पास पासवर्ड पासवर्ड के जैसा आता है या नहीं। तो नेम में तो मेरा नेम जैसा आ गया, अब मैं पासवर्ड डाल रहा हूँ तो ये देखो ऑटोमेटिक क्या हो गया, पासवर्ड हमारा हाइड हो चुका है। तो ये क्या बन गया, हमारा पासवर्ड टाइप का एडिट टेक्स्ट बन गया। अब बाय डिफॉल्ट आप चाहते हो कि यार यहाँ पे ये ऐसा कीबोर्ड ना आए, आप कीबोर्ड को चेंज करना चाहते हैं, डायरेक्ट आप चाहते हो कि नंबर शो हो, तो आपको कुछ नहीं करना है, नंबर वाला यहाँ पे शो करवा लेना है। तो यहाँ पे मैं नंबर वाला डाल दूंगा, तो नंबर डाला मैंने तो यहाँ पे नंबर आ गया। अब जैसे मैं रन करूँगा इसको तो बाय डिफ़ॉल्ट ही यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा, नंबर टाइप का आ जाएगा। देखो ऑटोमेटिक नंबर आ गया। तो ये हमारे कुछ प्रॉपर्टीज होते हैं एडिट टेक्स्ट के, जैसे कि आपको दिख रहा होगा इसको एडिट टेक्स्ट कहते हैं, इसको कहते हैं इमेज व्यू, और इसको कहते हैं बटन, इसको कहते हैं हमारे पास टेक्स्ट व्यू। ठीक है, तो डिज़ाइन में चलते हैं और मूव करते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट में। तो बटन्स हो गया हमारे पास, और कुछ विजेट्स हैं ये हम देखते रहेंगे। अब हम और ये लेआउट से कंटेनर है, ये भी हम आगे फ्यूचर में देखेंगे। अब हम मूव करते हैं अपने लेआउट्स के पार्ट में। ठीक है, लेकिन लेआउट के पार्ट से मैं बढ़ने से पहले मैं क्या करता हूँ, इस वाले को मैं कर लेता हूँ एक्सपोर्ट। ठीक है, एक्सपोर्ट करते हैं। एक्सपोर्ट करके मैंने क्या कर दिया, इसको जिप में कर दिया, जो कि आप इसको बाद में भी यूज़ कर सकते हो। और मुझे यहाँ पे कहाँ पे डालना था इसको, एंड्रॉयड डायरेक्टरी में जाके ऑल प्रोजेक्ट में जाके यहाँ पे मुझे करना था एक्सपोर्ट। तो ये हमारा एक्सपोर्ट हो चुका है और मैं यहाँ से कर देता हूँ इसको क्लोज इस वाले प्रोजेक्ट को। ओके, तो यहाँ पे मैंने किया टर्मिनेट या फिर डिस्कनेक्ट, आपकी मर्जी जो भी कर दो। और यहाँ पे हो चुका है ये डिस्कनेक्ट। तो बेसिकली हमारे पास अब दो व्यू आ चुके हैं। अब यहाँ पे हम करेंगे अपने न्यू प्रोजेक्ट को क्रिएट। तो मूव करते हैं अब हम लेआउट्स की तरफ, जहाँ पे हम कवर करने वाले हैं अपने डिफरेंट टाइप के लेआउट्स को। तो मैं बना लेता हूँ एक न्यू प्रोजेक्ट। न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद एम्प्टी व्यू पे चलते हैं, यहाँ पे करते हैं नेक्स्ट और यहाँ पे लिख लेते हैं अपने एप्लीकेशन का नाम, जो कि है हमारा लेआउट्स। ओके, तो मैंने यहाँ पे कर दिया क्रिएट इसको और यहाँ पे हमारे पास क्रिएट हो रहा है ये। तो इस वाले में हम क्या क्या कवर करने वाले हैं, हम तीन टाइप के लेआउट को कवर करेंगे। एक होने वाला है हमारे पास लीनियर लेआउट, सेकंड हमारे पास होने वाला है रिलेटिव लेआउट और थर्ड हमारे पास होने वाला है कंस्ट्रेंट लेआउट। जो लेटेस्ट लेआउट है हमारा वो है कंस्ट्रेंट लेआउट, और एंड्रॉयड भी कहता है कि हम कंस्ट्रेंट लेआउट में ही कोड करें। लेकिन अगर एंड्रॉयड कहता है कि कंस्ट्रेंट लेआउट में कोड करें तो हम ये दो जो लेआउट जो मैंने आपको बताया लीनियर और रिलेटिव, वो क्यों करना चाहेंगे? तो वो इसलिए हम करेंगे क्योंकि जो पहले जो कोड लिखे जा चुके हैं वो लिखे हुए तो अभी भी लीनियर में या फिर कंस्ट्रेंट में लिखा हुआ होगा, तो हमें उनको भी तो देखना पड़ेगा। हो सकता है हम अगर आगे फ्यूचर में काम करते हैं, किसी का कोड हमें मिलता है, तो उसमें क्या करना होगा हमें कि जो लेआउट वहाँ पे यूज़ हुआ है उसी में हमें काम करना पड़ेगा। तो बेसिक अंडरस्टैंडिंग हमें उनकी भी होनी चाहिए जिसमें पता चल जाए कि हमें यहाँ पे क्या हो रहा है और कैसे हमारे पास यहाँ पे कोड लिखा हुआ है। और उससे पहले मैं बताऊंगा यहाँ पे आपको XML के बारे में एक थोड़ा सा अच्छे से। तो ये हमारे पास XML की फ़ाइल होती है, मैंने आगे बताया भी था आपको, लेकिन यहाँ पे मैं चलता हूँ स्प्लिट पे और यहाँ पे चलते हैं अपन ये XML के पार्ट पे। तो जितने भी लेआउट्स होते हैं हम यूज़ करते हैं यहाँ पे, जैसे कि हम यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट अब मिलता है जो कंस्ट्रेंट लेआउट है, पहले हमारे पास दूसरे लेआउट मिलते थे लेकिन अब हमारे पास यहाँ पे कंस्ट्रेंट लेआउट मिलते हैं। ओके, तो हम यहाँ से बेसिकली यहाँ के चेंज करके हम इसको, ये जो हमारा रूट लेआउट है इसको हम चेंज करके जो लेआउट में बदलना चाहे वो बदल सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे रिलेटिव लेआउट में बदल सकता हूँ, और यहाँ पे मैं लीनियर लेआउट भी बदल सकता हूँ और ग्रिड लेआउट वगैरह भी होती है, उनमें भी मैं इनको चेंज कर सकता हूँ। तो बेसिकली मुझे यहाँ पे लेआउट्स को डिफाइन करना रहता है। अब XML क्या है? XML जैसा कि आपको पता होगा कि XML में हम अपने डिज़ाइन को बनाते हैं। जो भी ऐप का डिज़ाइन होता है हम XML में ही क्रिएट करते हैं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे कौन-कौन से लेआउट यहाँ पे होते हैं। तो मैं डिज़ाइन में चलता हूँ। डिज़ाइन में चलने के बाद यहाँ पे लेआउट्स पे चलते हैं। तो आपको यहाँ पे डिफरेंट टाइप के लेआउट्स दिख रहे हैं। जैसे कि फर्स्ट लेआउट है हमारे पास कंस्ट्रेंट लेआउट। कंस्ट्रेंट लेआउट हम सबसे लास्ट में सीखेंगे। उसके बाद हमारे पास है यहाँ पे लीनियर लेआउट, और यहाँ पे लीनियर लेआउट दो टाइप के हैं। एक हमारे पास है हॉरिजॉन्टली। हॉरिजॉन्टल कैसा होता है यहाँ पे ऐसे, और वर्टिकली कैसा होता है यहाँ पे टॉप टू बॉटम। ओके, और यहाँ पे हमारे पास और लेआउट है, एक फ्रेम लेआउट है, टेबल लेआउट है, और यहाँ पे एक टेबल लेआउट रो है। ओके, तो और यहाँ पे एक स्पेसर है, स्पेसर में हमें जाना नहीं है। और आपको जैसा कि यहाँ पे दिख रहा होगा कि रिलेटिव लेआउट शो नहीं हो रहा है, तो रिलेटिव लेआउट कहाँ मिलेगा आपको, लेगेसी वाले में मिल जाएगा आपको। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि रिलेटिव लेआउट है। बेसिकली थोड़ा सा ओवरव्यू हम इसका भी करेंगे, वैसे भी ये पुराना हो चुका है इसलिए ये लेगेसी में आ चुका है। प्लस यहाँ पे आपको ग्रिड लेआउट भी दिख रहा होगा कि ये भी हमारे पास लेगेसी में आ चुका है, कि मतलब ऑब्वियस सी बात है कि हमें इसको यूज़ अब नहीं करना है, लेकिन हम बेसिक अंडरस्टैंडिंग लेके चलेंगे इसका। ओके, जिससे कि हमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी अपने अगर कोई प्रोजेक्ट ऐसा आता है जिसमें हमें इन चीज़ों की ज़रूरत पड़े। तो स्टार्ट करते हैं अपने सबसे पहले बेसिक फर्स्ट लेआउट से, जो कि हमारे पास है लीनियर लेआउट। ओके, तो लीनियर लेआउट यहाँ पे बाय डिफॉल्ट आपको कंस्ट्रेंट लेआउट मिलता है। अगर आपको इसको चेंज करना है तो आपको इसको राइट क्लिक करना है और कन्वर्ट व्यू में जाने के बाद आपको यहाँ पे मिल जाएंगे ऑप्शन, और आपको जिस लेआउट में इसको कन्वर्ट करना है उस लेआउट में आप इसको कन्वर्ट करना कर सकते हैं। एक तरीका तो आप यहाँ से यहाँ पे अप्लाई कर दीजिए और यहाँ पे आपके पास कन्वर्ट हो जाएगा। ये जो है देखो आप लीनियर लेआउट में बदल चुका है, ठीक है। और एक तरीका आपके पास ये है कि आप जाओ कोड में, मैं कोड में चल जाता हूँ और यहाँ पे मान लो कि ये कंस्ट्रेंट लेआउट लिखा हुआ था पहले, अब मुझे यहाँ पे इसको सिलेक्ट करना है सिर्फ इतने से टैग को जहाँ पे ये लिखा हुआ XML एन को छोड़ के यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे लिखना है आपको लेकिन कैपिटल में। सबसे पहले मैं लिखूंगा यहाँ पे एल I N, और ये देखो आपके पास सजेशन आ चुके हैं कि आपको क्या बनाना है। अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ रिलेटिव के लिए तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं आर, और ये देखो यहाँ पे आर ही लिखते हैं हमारे पास रिलेटिव लेआउट आ चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे पहले हम लीनियर लेआउट को यूज़ करने वाले हैं, तो हम यहाँ पे लीनियर लेआउट लिख लेंगे। तो एल I N R लिखा मैंने और यहाँ पे मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया। तो देखो इसका स्टार्टिंग का टैग और क्लोजिंग टैग जो है वो दोनों चेंज हो चुके हैं। तो आपको ज़रूरत नहीं है कि दोनों को एक साथ चेंज करो। अगर इन दैट केस अगर आपके पास यहाँ पे चेंज नहीं होता है तो आप यहाँ पे कस्टम भी लिख सकते हैं। ओके, मैं इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ। मेक श्योर कि यहाँ पे क्लोजिंग टैग का ये स्लैश लगा हुआ होना चाहिए। ओके, फॉरवर्ड स्लैश होना चाहिए। तो ये हमारा अब कन्वर्ट हो चुका है लीनियर लेआउट में। अब लीनियर लेआउट से आपको क्या पता चल रहा है कि जो चीज़ लीनियर हो, जैसे कि आपको टैग से हर चीज़ें पता चल जाती है यहाँ पे कि किस टाइप का हम इसमें काम कर सकते हैं। तो इस वाले टैग में हम लीनियरली जो भी काम करना होगा हम वो काम यहाँ पे कर सकते हैं। जैसे इसमें मैं कुछ भी चीज़ें डालूंगा तो क्या होगा, वो लीनियरली हमारे पास असाइन होती रहेगी। अब लीनियरली असाइन तो होती रहेगी, लेकिन यहाँ पे लीनियर लेआउट की दो प्रॉपर्टीज़ होती है। एक होती है हमारे पास क्या, हॉरिजॉन्टली, और एक होती है हमारे पास वर्टिकली, जैसा कि आपने यहाँ पे देखा होगा। तो लीनियर लेआउट को हमें बताना ही पड़ता है कि हमें कौन सा लीनियर लेआउट यूज़ करना है, या तो हॉरिजॉन्टली यूज़ करो या वर्टिकली यूज़ करो। तो अगर बाय डिफ़ॉल्ट अगर हमने कुछ नहीं बताया तो हमारे पास आएगा एरर और हम उसको चीज़ को यूज़ भी नहीं कर पाएंगे। तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट यहाँ से सेलेक्ट भी कर सकता था कि हमें कौन सा लीनियर लेआउट चाहिए, या फिर हम यहाँ पे एक प्रॉपर्टीज़ आती है ओरिएंटेशन नाम से, तो मैं यहाँ पे डालता हूँ ओरिएंटेशन, और ओरिएंटेशन डालने के बाद आप सेलेक्ट करेंगे इसको और यहाँ पे आ जाएगा आपके पास वर्टिकली या फिर हॉरिजॉन्टली। तो यहाँ पे हम सेलेक्ट करेंगे, पहले हम देख लेते हैं हॉरिजॉन्टली, उसके बाद हम देख लेंगे वर्टिकली को। तो मैं यहाँ पे हॉरिजॉन्टली सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब देखना, अब जो भी चीज़ें मैं इसमें ऐड करूँगा वो क्या होगा, ऑटोमेटिक अलाइन होते रहेंगे। कैसे, हॉरिजॉन्टली। तो हॉरिजॉन्टली कैसा होता है हमारा, इस टाइप का। मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ और ब्लूप्रिंट को मैं अब यहाँ पे फ़िलहाल के लिए ऑफ कर लेता हूँ और ओनली डिज़ाइन वाले को मैं यहाँ पे शो करने वाला हूँ, ठीक है। और मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सा हमारा कोड बड़ा दिखे, इसलिए मैं क्या करता हूँ, सेटिंग में जाता हूँ, फाइल्स में जाता हूँ और सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे जाता हूँ मैं एडिटर पे। एडिटर पे जाने के बाद मैं जाता हूँ जनरल पे और यहाँ पे आपके पास मिल रहा होगा change font size with control plus mouse wheel. तो आपको इसको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे चेक करना है और चेक करने के बाद आपको ऑल एडिटर पे ऑटोमेटिक आ जाएगा, आपको इसको ओके कर देना है। फिर आप क्या करेंगे, कंट्रोल प्रेस करके अगर आप अपने माउस व्हील को स्क्रॉल को घुमाते हैं तो आपके पास देखना फॉन्ट जिसका स्मॉल और बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने इसको थोड़ा सा बड़ा कर लिया जिससे आपको अच्छे से शो हो यहाँ पे, और मैं इसको थोड़ा सा इसको कर लेता हूँ इधर, और मैंने इसको थोड़ा सा छोटा कर लिया है जिससे कि आपको अच्छे से सब चीज़ें शो हो, ओके। तो यहाँ पे हमारे पास हॉरिजॉन्टल लेआउट है। अब यहाँ पे देखना आपको मैं चीज़ें डालूंगा, या फिर एक काम करते हैं, हम इसको यहाँ से लीनियर लेआउट को तो हम डिज़ाइन से सीखेंगे और जो रिलेटिव लेआउट होगा हम उसको कोड से सीखेंगे, तो ज़्यादा हमें आसानी पड़ेगी। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ डिज़ाइन में और यहाँ पे मैं ऐड कर लेता हूँ कुछ इमेजेस, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक इमेज डाला, मैंने एक और इमेज डाला और यहाँ पे मैंने एक और इमेज डाला। तो देख रहे होंगे कि आप ये हॉरिजॉन्टली ऑटोमेटिकली अलाइन हो रहे हैं। मुझे इसको बताने की ज़रूरत नहीं पड़ती कि आप इसके बाद आओ, इसके बाद, इसके बाद आओ, ठीक है। अब बाकी आप इसको सॉर्ट भी कर सकते हैं कि मैं इसको अगर ऊपर कर दूंगा तो ये ऊपर आ जाएगा और मैंने इसको अगर नीचे कर दिया तो ये नीचे आ जाएगा। बाकी इमेज चेंज इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि ये बाय डिफ़ॉल्ट जो इमेज है वही आ रहा है। अगर आप ओरिजिनल इमेज इसमें यूज़ करेंगे तो आपके पास डेफिनेटली ये चेंज होने वाला है। मैं यहाँ पे जो हेलो वर्ल्ड टेक्स्ट है मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। तो मैंने इसको डिलीट कर दिया। अब जैसा कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे तीन इमेजेस शो हो रहे हैं। तो ये चीज़ें तीनों इमेज कैसे शो हो रहे हैं हमारे पास, हॉरिजॉन्टली, ओके। तो अगर हमें किसी भी चीज़ को अगर हॉरिजॉन्टली शो करवाना होगा तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे अपने लीनियर लेआउट को और लीनियर लेआउट हॉरिजॉन्टल को। तो अब मैं आपको दिखा देता हूँ इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है जो कि मेन है इसमें। जो हमारे लेआउट होते हैं इसमें एक प्रॉपर्टी होती है वेट नाम से। तो बेसिकली अगर हमें इसको छोटा बड़ा करना हो और या रिस्पॉन्सिव बनाना हो तो हम इसमें यूज़ करते हैं अपने वेट को। तो वेट लगाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, हमें अपने सभी इमेजेस को सिलेक्ट करके या फिर आप पर्टिकुलरली एक इमेज को सिलेक्ट करके आप इसमें वेट लगा सकते हैं, जो कि हमारे पास यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट आती है। दूसरे लेआउट में आपको ये चीज़ नहीं देखने को मिलने वाली है, ये चीज़ हमारे पास लीनियर लेआउट में होती है। अगर मैं मान लो कि अगर बीच वाला जो इमेज है, अगर इसका मैं वेट यहाँ पे टू कर देता हूँ तो आप देखना कि ये थोड़ा सा हल्का सा बड़ा हुआ। मैं एक काम करता हूँ, अब ये इसलिए थोड़ा सा इसलिए बड़ा हुआ क्योंकि मैंने बाय डिफ़ॉल्ट जो इनकी प्रॉपर्टीज़ डाल रखी है वो क्या है, रैप कंटेंट है। और इसके यूज़ करने के लिए हमें क्या करना चाहिए कि ये बाय डिफ़ॉल्ट हो कम से कम मैच पेरेंट। तो मैंने तीनों को सिलेक्ट कर लिया है और तीनों पे एक साथ ही प्रॉपर्टीज़ अप्लाई हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया, अब आप देखो जैसे मैंने अप्लाई किया तो यहाँ पे क्या हुआ, जो बीच वाली इमेज थी हमारी बिल्कुल गायब हो चुकी है और इन दोनों ने क्या किया, हमारे पास 50-50 का वेट ले लिया है। अगर मैं चाहता हूँ कि वो भी इमेज शो हो जाए तो यहाँ पे मैं डाल दूंगा वन। तो जैसे ही मैंने वन डाला तो ये हमारे पास इमेज शो हो चुकी है। अब मैं चाहता हूँ इस इमेज को और बड़ा करना चाहता हूँ तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं डालूंगा पॉइंट फाइव। तो यहाँ पे बेसिकली दो यूनिट में डाल सकते हैं, या तो परसेंटेज के हिसाब से डाल लो या फिर आप क्या कर सकते हो जीरो टू वन के बीच में आप यहाँ पे वेट डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ जीरो टू वन। तो जीरो टू वन कैसे होता है, zero point one, zero point two, zero point three, ऐसे करके आप यहाँ पे वेट डाल सकते हो। ओके, तो जैसे मैं चाहता हूँ कि ये बीच वाला थोड़ा सा इमेज हमारा बड़ा हो और ये दोनों इमेज हमारे पास ऑटोमेटिक छोटे हो जाए, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं डाल दूंगा जीरो पॉइंट फाइव। तो मैंने जैसे डाला और एंटर किया तो देखो आधा है तो इसने ले लिया, क्योंकि मैंने वन तक की वैल्यू ले सकते थे यहाँ पे, तो आधा तो इसने कवर कर लिया और बाकी जो बचे हुए ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव थे, zero point twenty five, zero point twenty five, वो इन दोनों को ऑटोमेटिक ही मिल चुका है। एक चीज़ ध्यान देने वाली बात है कि इसका इमेज देखो आपको बिल्कुल पूरा दिख रहा है और ये जो इमेजेस है हमारे पास, ये हमारे पास स्मॉल दिख रहे हैं। ये इस इमेज हमारे पास इसलिए स्मॉल दिख रहे हैं क्योंकि इसका जो स्केल टाइप है, एक तो वो सेंटर क्रॉप नहीं है और ये फिट भी है, और बेसिकली ये इसलिए दिख रहा है क्योंकि जो लीनियर लेआउट है हमारे पास हॉरिजॉन्टली है, तो ये हमारे वर्टिकली चेंज नहीं करेगा हमारे हाइट को, ये हमारे क्या करेगा, हॉरिजॉन्टली जो हमारा विड्थ होगा उसी को चेंज करेगा। अगर आपको वर्टिकली भी चेंज करवाना है तो आपको या तो कस्टम डालो या फिर आप यूज़ करो लीनियर लेआउट वर्टिकल। ओके, अब जैसे मैं चाहता हूँ इसको तो मैंने फिफ्टी परसेंट दे दिया या फिर जीरो पॉइंट फाइव परसेंट मैंने इसको दे दिया। अब मैं चाहता हूँ कि ये यहाँ से ले ले थर्टी परसेंट और बाकी जो बचा हुआ है वो इसके पास चल जाए। तो अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे वन है तो मैं क्या करूँगा जीरो पॉइंट थ्री डाल दूंगा, यानी कि थर्टी परसेंट इसने कवर कर लिया और फिफ्टी परसेंट हमारा इसने कवर कर लिया और बाकी बचा हुआ कितना बचा उसके पास, फर्स्ट वाले इमेज के पास हमारे पास बचा जीरो पॉइंट ट्वेंटी परसेंट। तो मैं यहाँ पे भी इसको जीरो पॉइंट ट्वेंटी परसेंट कर देता हूँ, जीरो पॉइंट ट्वेंटी, और मैंने यहाँ पे डाल दिया था जीरो पॉइंट थ्री और यहाँ पे मैंने ट्वेंटी डाल दिया, यहाँ पे मुझे जीरो पॉइंट टू ही डालना था और ये बिल्कुल परफेक्टली काम नहीं कर रहा है बिकॉज क्योंकि हमने यहाँ पे इसको मैच पेरेंट किया था। यहाँ पे क्या होना चाहिए, यहाँ पे जीरो डी पी होना चाहिए जिससे कि ऑटोमेटिक ये चीज़ें कवर कर ले। अब जैसा कि आपको दिख रहा होगा जीरो डी पी दे दिया तो ये क्या हुआ कि जितना इसके पास हाइट होना चाहिए ऑटोमेटिक ले लिया। तो जैसा कि आपको ये दिख रहा होगा फिफ्टी परसेंट पे और ये हमारे पास है थर्टी परसेंट पे और बाकी जो बचा हुआ है स्पेस है वो इसने ले लिया ट्वेंटी परसेंट। ओके, अब मैं एक और तरीका है इसको, यहाँ पे आप डायरेक्ट भी यहाँ पे लिख सकते हैं कि यहाँ पे ले ले ट्वेंटी, ठीक है, इसने ट्वेंटी ले लिया। सेकंड वाला जो इमेज है हमारा, इसको हम दे देते हैं यहाँ से फिफ्टी, और एक और हम जो थर्ड इमेज है हमारा, इसको हम दे देंगे यहाँ से थर्टी। तो यहाँ पे क्या हुआ, सेम चीज़ हमारे पास काम कर रही है। मेक श्योर कि आपका जो विड्थ है वो होना चाहिए zero D P. Okay, zero D P का मतलब ये होता है कि बचा हुआ स्पेस जितना भी है वो कवर करे। और सभी लेआउट को मैंने इसलिए किया है तो ऐसे काम करता है। तो अगर आपको ऐसा कुछ काम कर रहा हो तो आप इसमें लीनियर लेआउट को यूज़ करेंगे। अब क्या करते हैं, हम एक और लीनियर लेआउट लेते हैं जो कि लेते हैं हम यहाँ पे वर्टिकल वाला। अब मैंने यहाँ पे नीचे ड्रैग एंड ड्रॉप कर लिया है और यहाँ हमारे पास लीनियर लेआउट एक आ चुका है। या फिर आप इसको भी चेंज कर सकते थे डायरेक्ट वर्टिकल लेआउट में। कन्वर्ट व्यू में जाने के बाद आपको मिल जाएगा यहाँ पे कन्वर्ट ओरिएंटेशन टू वर्टिकल, या फिर आप कोड से भी इसको वर्टिकल कर सकते थे। तो मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया यहाँ पे एक वर्टिकल लेआउट, और ये इसलिए शो नहीं हो रहा है क्योंकि ये इसके लास्ट में आ चुका है और हमारी इमेजेस भी गायब हो चुकी है। ओके, तो मैं क्या करूँगा कि इसके अंदर मैं एक और लेने वाला हूँ लीनियर लेआउट, जो कि हमारे पास होना है हॉरिजॉन्टल, और हॉरिजॉन्टल वाले के अंदर हम इन तीनों को डाल देते हैं। यहाँ पे मैंने डाल दिया तो ये शो हो गया, और बाकी जो बचा हुआ है हमारे पास, ये हमारे पास कौन सा शो हो गया, वर्टिकल लेआउट। ओके, तो अब वर्टिकल लेआउट में जो भी मैं प्रॉपर्टीज़ डालूंगा उससे पहले मैं एक काम करता हूँ, इन दोनों को सेपरेट सेपरेट शो करने के लिए मैं इसमें बैकग्राउंड डाल लेता हूँ। तो मैंने सिलेक्ट कर रखा है यहाँ पे, और यहाँ जाते हैं बैकग्राउंड, और बैकग्राउंड में जाने के बाद मैं यहाँ से एक कलर ले लेता हूँ बाय डिफ़ॉल्ट पर्पल, और यहाँ पे मैं करता हूँ ओके। और ये अभी हमारे पास इधर से हो रहा है क्योंकि ये इस साइड में हमारे पास, और इसको मैं चेंज कर लेता हूँ, इसको लीनियर लेआउट को कन्वर्ट टू वर्टिकली। ठीक है, तो ये हमारे पास नीचे आ चुका है। आपको अभी शो नहीं हो रहा होगा क्योंकि ये बिल्कुल नीचे शो हो रहा है हमारे पास। तो मैं एक काम करता हूँ, ये जो हमारे पास लीनियर लेआउट है इसको मैं क्या कर लेता हूँ, इसकी हाइट को कर लेते हैं हम यहाँ पे रैप कंटेंट। तो जैसे मैंने रैप कंटेंट किया, मेरे पास यहाँ पे शो हो चुका है अपना लीनियर लेआउट, तो लीनियर लेआउट वर्टिकल। तो अब क्या करना है हमें, अपने लीनियर लेआउट वर्टिकल में हमें काम करना है। तो अब लीनियर लेआउट वर्टिकल में मैं भी क्या करता हूँ, यहाँ पे तीन बटन ऐड करता हूँ। ओके, मैंने एक बटन यहाँ पे ऐड किया और ये देखो यहाँ पे बटन ऐड हो चुका है। मैं वापस एक और बटन ऐड करता हूँ, दो, और यहाँ पे मैंने किया तीन। तो यहाँ पे आपको जैसे दिख रहा होगा, जैसे मैं ऐड करता जा रहा हूँ तो यहाँ पे हमारे पास जो भी चीज़ अरेंज हो रही है वो कैसे हो रही है, वर्टिकली हमारे पास अरेंज हो रही है। तो सेम प्रॉपर्टी इसमें भी होती है। वेट का कॉन्सेप्ट, जैसे मैं आपको एक बटन पे क्लिक करके दिखाता हूँ तो यहाँ पे ऑटोमेटिक ही वेट आया होगा। तो यहाँ पे वेट मुझे शो नहीं हो रहा है, बाकी ये कोड में है हमारे पास। जैसे मैं स्प्लिट में चलता हूँ और यहाँ पे देखते हैं बटन, तो यहाँ पे है नहीं हमारे पास, तो हम इसको डाल लेंगे क्योंकि वेट की प्रॉपर्टी हमें इसमें यूज़ करनी है। मैं यहाँ पे मल्टीपल कर्सर लगा रहा हूँ और मल्टीपल कर्सर लगाने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, ऑल्ट और शिफ्ट प्रेस करना है और जहाँ जहाँ पे आप क्लिक करेंगे वहाँ वहाँ पे अपने आप यहाँ पे आपका मल्टी कर्सर आ जाएगा और आप एक साथ यहाँ पे कोड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे डालता हूँ वेट, वेट डाला मैंने और यहाँ पे आ गया आपके पास लेआउट वेट फर्स्ट वाला, मैंने इसको सिलेक्ट किया और यहाँ पे सब में डाल दूंगा मैं वन वन वन। ठीक है, तो इसमें क्या हो गया, अब ये देखो आप कि यहाँ पे तीनों जो हमारे पास बटन्स थे, जितना बचा हुआ स्पेस था उसमें एक एक का वेट इन्होंने ले लिया, यानी कि hundred percent hundred percent hundred percent इन्होंने ले चुके हैं, ठीक है। अब जैसे मैं चाहता हूँ कि इसको फर्स्ट वाले को मैं यहाँ पे दे दूँ थर्टी परसेंट, तो यहाँ पे मैंने थर्टी कर दिया और इसके बाद मैं यहाँ पे चाहता हूँ इसको मैं दे दूँ फोर्टी परसेंट, तो मैंने इसको फोर्टी परसेंट कर दिया और जो लास्ट बचा हुआ है थर्टी और फोर्टी के बाद हमारे पास कितना बच जाएगा ट्वेंटी परसेंट, तो ट्वेंटी परसेंट मैं यहाँ पे दे दूँगा। सॉरी, बचा हुआ जो है हमारे पास थर्टी परसेंट बच गया, तो यहाँ पे मैं डाल सकता हूँ थर्टी परसेंट। तो इन दोनों ने थर्टी थर्टी का ले लिया और यहाँ पे क्या ले लिया इसने फोर्टी परसेंट का। अगर मान लो इसको मैं यहाँ पे कर देता हूँ यहाँ पे सिक्सटी परसेंट, तो ये इसने अपने हिसाब से सिक्सटी परसेंट ले लिया, लेकिन ये मैंने बताया था आपको हंड्रेड या फिर जीरो पॉइंट जीरो से लेके वन तक जाता है। तो बाकी का बचा हुआ हमारे पास कितना बच गया फोर्टी फोर्टी, तो मैं इनको फोर्टी फोर्टी में ही डिवाइड कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे इसको कर लेता हूँ ट्वेंटी और बचा हुआ यहाँ पे ट्वेंटी मैं इसको दे देता हूँ। ओके, तो इसने क्या कर लिया, इसने अपना पूरा सिक्सटी परसेंट ले चुका है। तो बेसिकली हम अगर लीनियर लेआउट में काम करना हो तो ऐसे करते हैं और लीनियर लेआउट हॉरिजॉन्टल में काम करना हो तो ऐसे करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपको जैसे कि दिख रहा होगा कि ये चीज़ें चेंज जो हो रही है वो ओनली इसके वर्टिकली चेंज हो रही है, यानी कि इसका हाइट में चेंजेस हो रहा है, ना कि इसके वेट में। जैसे कि मैं आपको मार्जिन डाल के दिखा देता हूँ इसमें। तो मैं इसके चलता हूँ पेरेंट लेआउट में और पेरेंट में जाने के बाद यहाँ पे डालता हूँ मार्जिन और मार्जिन डाल देता हूँ मैं यहाँ से टेन डी पी। तो देखो आपको दिख रहा होगा कि ये चीज़ चेंज हुई है, जो इसमें तो हुई है, इसमें कोई कमी नहीं आई है इस पर, लेकिन ये साइड से बिल्कुल छोटा हो सकता है। अगर मैं इसको छोटा करने की कोशिश करूँगा तो नहीं होगा, फोर्सली हो जाएगा लेकिन वैसे नहीं होता है। ओके, तो ये थे हमारे लीनियर लेआउट। अब इसके बाद हम चलते हैं, मूव करते हैं अपने रिलेटिव लेआउट पे। तो रिलेटिव लेआउट के लिए मैं क्या करता हूँ, एक बना लेता हूँ एक और एक्टिविटी जिसमें हमारे क्या होने वाला है, रिलेटिव लेआउट हम यूज़ में करने वाले हैं। तो मैं रेस पे जाता हूँ, लेआउट पे जाता हूँ और लेआउट पे आपको दिख रहा होगा बाय डिफ़ॉल्ट मेन एक्टिविटी जो कि हमारा है सिंगल XML फाइल। मैं यहाँ पे क्रिएट करने वाला हूँ एक और लेआउट फाइल जिसमें हम अपने दूसरे स्क्रीन को डिज़ाइन करेंगे। तो दूसरे स्क्रीन को डिज़ाइन करने के लिए हम क्या करते हैं, दूसरा लेआउट बनाते हैं या फिर दूसरी एक्टिविटी बनाते हैं या फिर दूसरा फ्रेगमेंट बनाते हैं। ओके, तो मैं यहाँ पे चलता हूँ एक्टिविटी पे जाने के बाद यहाँ पे आपको दिख रहा होगा बेसिक व्यू एक्टिविटी, लेकिन हमें लेना है यहाँ पे एम्प्टी व्यू एक्टिविटी। तो या फिर आपको गैलरी पे क्लिक करेंगे तो आपको जैसे स्टार्टिंग में मिला था वैसे आपके पास शो हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें क्या करना था, हमें लेना था एम्प्टी व्यू एक्टिविटी, तो मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया और इसका नेम पूछ रहे हैं हम, तो हम नेम डाल देंगे इसमें। तो इसका हम नेम डालेंगे रिलेटिव लेआउट। रिलेटिव, मैंने रिलेटिव लेआउट ले लिया और एंटर कर दिया। तो यहाँ एक हमारे पास Kotlin की फाइल, बैकएंड की फाइल मिल गई और एक हमारे पास रिलेटिव लेआउट का XML का फाइल मिल गया हमारे पास। अब यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, यूज़ करने हैं रिलेटिव लेआउट को। तो यहाँ पे चलते हैं कोड पे और इसको चेंज कर लेते हैं अपने सबसे पहले रिलेटिव लेआउट में। तो यहाँ पे मैंने कर लिया रिलेटिव और मैंने स्मॉल डाला इसलिए नहीं आ रहा है। अब यहाँ पे कैपिटल डालूंगा तो यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आ गया रिलेटिव लेआउट। अब मैं क्या कर सकता हूँ, इसमें जितने भी हमारे लेआउट्स है वो रिलेटिवली हम इसको अरेंज कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता चल रहा होगा इस लेआउट के नेम से ही कि इसमें हम रिलेशन बताते हैं कि कौन सा लेआउट हमारा किससे रिलेशन रखता है। बेसिकली हम इसमें ऐसे इसमें अपने डिज़ाइन को डिज़ाइन करते हैं। ओके, तो रिलेटिव लेआउट में क्या होता है, इसमें होता है अलाइनमेंट का एट्रीब्यूट, जिससे हम क्या करते हैं अपने जितने भी व्यूज़ होते हैं उनको अलाइन करते हैं। जैसे कि मान लो मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ बटन, तो मैंने यहाँ पे ऐड किया एक बटन और इसको कर देते हैं मैं रैप कंटेंट, रैप कंटेंट, और यहाँ पे आ गया हमारे पास एक बटन और इसको मैंने कर दिया क्लोज और इसमें डाल देते हैं टेक्स्ट। टेक्स्ट होने वाला है हमारे पास बटन वन, मैंने बटन वन डाल दिया। अब सेम मैं इसको क्या कर लेता हूँ, कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे आने के बाद पेस्ट कर लेता हूँ, पेस्ट कर लेता हूँ, पेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे सबके नेम मैं चेंज कर देता हूँ। ये बटन टू डाल दिया मैंने और यहाँ पे बटन थ्री डाल दिया मैंने और बटन यहाँ पे मैंने फोर डाल दिया। ओके, अब आप दिख रहा होगा यार यहाँ, यहाँ पे मैंने चार बटन तो डाल दिए लेकिन वो तो दिख ही नहीं रहे। लेकिन लीनियर लेआउट में क्या हो रहा था, जैसे मैं बटन ऐड करता जा रहा था ऑटोमेटिक यहाँ पे चेंजेस हो रहे थे। तो ये इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि अब यहाँ पे हमें इसको रिलेशन बताना पड़ेगा कि आप कहाँ पे जाओ, आप कहाँ पे जाओ और आप कहाँ पे जाओ, मतलब कौन सा बटन किसके रिलेशन में रहेगा और कहाँ पे रहेगा। ओके, तो इसके लिए क्या करना है हमें, जैसे कि आपको मैं पहले फर्स्ट बटन पे चलता हूँ और फर्स्ट बटन में जाने के बाद यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा टू टॉप ऑफ। यहाँ पे मैंने लिखा टू। अब मैं जैसे टू लिखूंगा तो यहाँ पे आपको बहुत सारे एट्रीब्यूट मिल जाएंगे कि टू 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 के नाम से। तो यहाँ पे क्या करना है, हमें इसको अलाइन करना है। तो किसके अलाइन करना है वो बेसिकली हमारे को बताना पड़ेगा यहाँ पे। तो यहाँ पे जैसे लिख रखा है to, to end of, to left of, to right of, to start of. तो आपको एंड का मतलब पता ही होगा कि इसके एंड में, स्टार्ट का मतलब ये, टॉप का मतलब ये, बॉटम का मतलब ये। लेकिन ये तो मैंने सेलेक्ट कर लिया, लेकिन अब हमें इसको बताना है कि यार किसके, बेसिकली हमें बताना तो पड़ेगा ना कि किसके आपके जाना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे हम बताएंगे कैसे कि कौन से बटन है, यहाँ पे तो सारे बटन हैं लेकिन हमें पता ही नहीं है। तो इसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, आईडी यूज़ करते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था, आईडी ही बताता है कि वो कौन सा चीज़ क्या है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आईडी डाल लूँगा फिलहाल, लेकिन पर यहाँ पे अब आईडी है ही नहीं किसी की, अब आईडी तो है ही नहीं। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले अपनी सभी बटन को आईडी देंगे। ओके, तो रिलेटिव लेआउट को यूज़ करने के लिए मेक श्योर कि आपके पास सभी में आईडी होना ज़रूरी है, यानी कि सबके नेम होना ज़रूरी है। तो मैं यहाँ पे डाल लेता हूँ आईडी, और आईडी में डाल लेता हूँ मैं यहाँ पे सेम बटन, और बटन के बाद मैं सबके यहाँ पे नेम चेंज कर लूँगा एक एक करके। तो मैं यहाँ पे वन डाल देता हूँ, यहाँ पे टू डाल देता हूँ, और यहाँ पे थ्री डाल देते हैं, और यहाँ पे फोर डाल देते हैं। अब सबके बेसिकली बटन तो आ चुके हैं, ये एरर इसलिए आ रहा है क्योंकि मैंने एट द रेट और आईडी नहीं लगाया है, ठीक है। अब ये एरर जा चुका है। अब हम बता सकते हैं कि कौन सा बटन हमारा कहाँ पे अलाइन होगा। तो मैं चाहता हूँ कि पहला बटन जो है हमारा वो हो जाए हमारे सेंटर में अलाइन, ठीक है। तो सेंटर में अलाइन के लिए मैं सबसे पहले क्या करूँगा, यहाँ पे ये ना लगा के यहाँ पे लिखूंगा अलाइन। अब देखो अलाइन लिखते मेरे पास क्या क्या आ गए, कहाँ पे आपको अलाइन करना है, तो align parent bottom, parent end, parent left या फिर बॉटम एंड लेफ्ट राइट। तो मैं क्या चाहता हूँ यहाँ पे ये सेंटर में हमारे पास अलाइन हो। तो यहाँ पे मैं क्या कर दूंगा, तो मुझे इसको सेंटर में भेजना है। तो सेंटर में भेजने के लिए मैं यहाँ पे अलाइन नहीं, यहाँ पे नॉर्मली लिखूंगा सेंटर। और सेंटर लिखते आपके पास ऑप्शन आ जाएंगे तीन चार ऑप्शन जो भी है। तो तीन ऑप्शन यहाँ पे हमारे पास आया है। एक तो हम यहाँ इसको सेंटर हॉरिजॉन्टली कर सकते हैं, यानी कि सेंटर, सेंटर हमारे पास हॉरिजॉन्टल हो सकता है। तो मैंने इसको हॉरिजॉन्टल सेलेक्ट किया और यहाँ पे मैं कर दूंगा इसको ट्रू। तो ट्रू करते यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये अलाइन हो जाएगा। तो जैसा कि आपको दिख रहा होगा बटन फर्स्ट था वो हमारे पास सेंटर हॉरिजॉन्टली अलाइन हो चुका है। अब मैं क्या चाहता हूँ कि जो हमारा बटन सेकंड है वो क्या हो, इस वाले बटन वन के नीचे में शो हो। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक एट्रीब्यूट डालूंगा बिलो। तो यहाँ पे मैंने जैसे बिलो डाला और यहाँ पे मैंने सेलेक्ट किया, तो अब ये पूछ रहा है हमें किसके बिलो डालना है आपको। तो मैं चाहूँगा इसको बटन वन के बिलो डाल दो। तो मैंने बटन वन को सिलेक्ट किया तो ये इसके नीचे आ चुका है। ओके, तो ये हमारे पास यहाँ पे इसके कंस्ट्रेंट हो गया। अब मैं चाहूँगा कि यार ये इसके सेंटर में चल जाए, मतलब इसके साथ ही चल जाए। तो मैं क्या करूँगा, इसका एंड को इसके एंड के साथ मिला दूंगा या फिर इसके स्टार्ट को इसके स्टार्ट के साथ मिला दूंगा। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे लिखूँगा अलाइन। देखो राइट आ रहा है मेरे पास, बॉटम आ रहा है और टॉप आ रहा है। तो मैं क्या करूँगा, राइट को क्या कर दूंगा, अलाइन कर दूंगा किसके साथ, इसके बटन के वन के साथ में। तो यहाँ पे मैंने क्या लिखा, बटन वन। तो जैसे मैंने वन किया तो यहाँ पे क्या हो गया कि ये इसके साथ अलाइन हो गया, इसका राइट इसके साथ अलाइन हो गया और इसका जो टॉप था इसके साथ हमारे पास अलाइन हो चुका है। अब जैसे कि मेरे पास बटन थ्री है, अब मैं बटन थ्री को क्या चाहता हूँ, बिल्कुल सेंटर में हमारे पास शो हो। तो यहाँ पे सेंटर की कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है, तो यहाँ पे मैं डालता हूँ सेंटर और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, सेंटर इन पेरेंट, या फिर हमारे पास दो, दो ऑप्शन है, या तो हम वर्टिकली इसको और हॉरिजॉन्टली इसको सेंटर कर दे। एक तो मैंने इसको क्या कर दिया, यहाँ पे हॉरिजॉन्टली कर दिया, और एक और क्या करेंगे, हम इसको सेंटर करेंगे वर्टिकली। तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, और इसको मैंने कर दिया ट्रू, तो ये हमारे पास इसका सेंटर में आ गया। लेकिन इसके लिए हमें क्या लिखना पड़ा, दो लाइनें लिखनी पड़ी। अगर हम इसको डायरेक्ट सेंटर करना चाहें तो क्या करेंगे, यहाँ पे मैं इन दोनों को हटा देता हूँ और यहाँ पे मैं लिखूंगा सेंटर, और यहाँ पे देखो सेंटर इन पेरेंट आ रहा है। तो ये जिसके भी पेरेंट में रहेगा, मान लो कि यहाँ पे मल्टीपल लेआउट ले रखे हैं, तो उसके सेंटर में ये क्या हो जाएगा, सेंटर हो जाएगा। तो मैंने एक ही प्रॉपर्टी लिखा और ये ऑटोमेटिक सेंटर हो चुका है। अब जैसे कि मेरे पास बॉटम फोर है, मैं इसको क्या चाहूँगा, तो मुझे इसको इस बटन के, जो हमारा बटन फोर है, मुझे इसको क्या करना है, इस बटन थ्री के साइड में लाना है, किसके, लेफ्ट साइड में। तो मैं यहाँ पे क्या लिखूँगा, टू लेफ्ट ऑफ, यहाँ पे देखो लेफ्ट ऑफ आ गया, और लेफ्ट ऑफ मुझे किसके करना है, बटन थ्री के। तो जैसे मैंने थ्री किया तो यहाँ पे इसके साथ ये कंस्टेंट अलाइन हो चुका है। तो अब अलाइन हो चुका है। अब मैं चाहता हूँ कि इसका जो टॉप है वो क्या हो हमारे पास, इसके टॉप के साथ हो। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूँगा, अलाइन टॉप, अब टॉप किसके साथ, बटन इसके साथ। तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, इसके साथ ये अलाइन हो चुका है। अगर मैं चाहता हूँ इसको कि इसके ऊपर से हो, तो सिंपल से कुछ नहीं करना है, मुझे यहाँ पे टॉप की जगह यहाँ पे ओनली टॉप लिखना है, यहाँ पे लिखना है अबाव। यहाँ पे मैंने अबाव लिखा, अब ये देखो इसके अबाव में जा चुका है, यानी कि इसके ऊपर ये आ चुका है। ठीक है, तो ये कुछ प्रॉपर्टीज़ थे हमारे रिलेटिव लेआउट को। इस, इस तरीके से हम अपने लेआउट बना सकते हैं रिलेटिव लेआउट को यूज़ करके। ओके, अब नेक्स्ट हम मूव करते हैं कंस्ट्रेंट लेआउट की तरफ। लेकिन कंस्ट्रेंट लेआउट से पहले मैं आपको एक सरप्राइज़ दे देता हूँ कि ये लेआउट कॉन्सेप्ट के क्लियर करने के बाद हम बनाएंगे एक अच्छा बहुत ही पूरा लेआउट डिज़ाइन करने वाले हैं और भी इसी तरीके के सरप्राइज़ आपको मिलने वाला है। जिसने यहाँ तक वीडियो देखा होगा उसको तो ये चीज़ मिल जाएगा, जिसने नहीं देखा हो ऑब्वियस सी बात है उनको वो नहीं मिलने वाला है। तो मेक श्योर की करें कि आपको आगे तक और एंड तक ये वीडियो देखे, जिससे कि आपको आने वाले और सरप्राइज़ इस वीडियो में मिलते रहे, जो को मैंने स्टार्टिंग में क्लियर नहीं किया था। तो इससे क्या होगा, मैं इसमें क्या करवाने वाला हूँ, जैसे ये तीनों लेआउट को हम कंप्लीट कर लेंगे, एक अच्छा सा सुंदर सा कोई स्क्रीन को हम डिज़ाइन करेंगे यूजिंग जो भी हमारी बेस्ट प्रैक्टिस है और क्या बोलते हैं हमारे कंस्ट्रेंट लेआउट और अपने लीनियर लेआउट को यूज करते हुए। ओके, तो अब चलते हैं हम कंस्ट्रेंट लेआउट बनाने। तो मैं यहाँ पे वापस जाता हूँ न्यू पे। न्यू पे जाने के बाद एक्टिविटी पे जाता हूँ। एक्टिविटी पे जाने के बाद मैं यहाँ पे कर लेता हूँ एम्प्टी व्यू एक्टिविटी को सिलेक्ट और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कंस्ट्रेंट लेआउट। तो कंस्ट्रेंट लेआउट लिख लिया मैंने और एंटर किया मैंने और मेरे पास आ गया है कंस्ट्रेंट लेआउट के नाम से एक एक्टिविटी। ठीक है, तो यहाँ पे मेरे पास कंस्ट्रेंट लेआउट है। अब मुझे कंस्ट्रेंट लेआउट में क्या करना है, कंस्ट्रेंट लेआउट में सबसे अच्छी चीज़ क्या होती है कि आप रिस्पॉन्सिव लेआउट बड़ी आसानी से बना सकते हैं और इसको यूज़ करना भी बहुत आसान होता है, ना कि लिखने की, हमें इसमें लिखने की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती, हम डायरेक्ट ही यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप करके भी कोड कर सकते हैं। तो कंस्ट्रेंट लेआउट में बहुत कुछ होता है, तो हम क्लियर कर लेते हैं इसमें कैसे चीज़ों को हम अपन अरेंज करेंगे। तो सबसे पहले मान लो कि मेरे पास एक बटन है, मैंने एक बटन डाला। अब मैं चाहता हूँ इस बटन के टॉप पे हमारे पास क्या हो, एक इमेज हो। तो मैंने इसको ऐड किया, एक इमेज हमारे पास ये आ गया। अब इमेज क्या चाहता हूँ मैं, इसके टॉप पे हो, तो बाय डिफ़ॉल्ट ये टॉप पे नहीं होगा। आपको जैसे कि पता होगा कि कंस्ट्रेंट लेआउट में सबसे पहले हमें कंस्ट्रेंट करना पड़ता है, मैंने स्टार्टिंग में बताया था। तो अब क्या करना है हमें, इसको अगर इसके टॉप पे रखना है तो सबसे पहले हमें जिसके टॉप पे रखना है, मतलब एक बेस तो होना चाहिए कि जहाँ से हमारा लेआउट स्टार्ट हो। तो मैं मान के चल रहा हूँ कि इमेज ही हमारा बेस है। तो मैंने इसको कंस्ट्रेंट कर लिया इधर से लेफ्ट से राइट से, और मैंने इसको टॉप से कंस्ट्रेंट कर लिया और टॉप से मैंने इसको मार्जिन दे दिया थर्टी टू डी पी का। तो अब मैं इसको कंस्ट्रेंट कर लिया है। अब मैं क्या करूँगा, इस बटन को कंस्ट्रेंट करूँगा इसके साथ। तो ये मैंने इसको इस लेफ़्ट से कंस्ट्रेंट किया इसके, और यहाँ पे मैंने कंस्ट्रेंट किया इसके साथ। ओके, और मैंने इसके टॉप को कंस्ट्रेंट कर दिया यहाँ से, और मैं थोड़ा सा यहाँ से दे देता हूँ इसको मार्जिन। तो ये हमारे पास डिज़ाइन रेडी है। तो कंस्ट्रेंट लेआउट मुझे इसलिए सबसे अच्छा लगता है क्योंकि हमें कुछ नहीं ज़्यादा करना पड़ता है, इसको बस कंस्ट्रेंट करते रहो आपको कहाँ पे क्या चीज़ इसका यूज़ करना है। अब जैसे कि मैं इसको चाहता हूँ कि यार ये इसके लेफ्ट साइड में शो हो, तो मुझे कुछ नहीं करना है, इस कंस्ट्रेंट को हटाया मैंने कंट्रोल प्रेस करके, और मैंने क्या किया इसको यहाँ से कंस्ट्रेंट कर दिया। ठीक है, अब ये यहाँ पे इसलिए आ रहा है क्योंकि मैंने इसको टॉप को भी यहाँ पे कंस्ट्रेंट कर रखा है और ऐसा नहीं होना चाहिए। तो मैं इसको टॉप को कंस्ट्रेंट को हटाया मैंने, और सॉरी मुझे इसको लेफ्ट के कंस्ट्रेंट को हटाना चाहिए। ठीक है, तो मैं जैसे लेफ्ट को हटाऊंगा तो आप देखोगे कि इसके साइड में कंस्ट्रेंट हो चुका है। ओके, तो अगर मुझे इसको बॉटम में भेजना हो तो मैं बॉटम में सिलेक्ट करूँगा तो ये बॉटम में चला जाएगा, ये लेफ़्ट में सिलेक्ट करूँगा तो लेफ़्ट में चला जाएगा। और अगर मुझे इसको बॉटम के सेंटर में अलाइन करना हो तो इसके सेंटर में चला जाएगा। और मैं चाहता हूँ इसके पेरेंट के बिल्कुल सेंटर में आ जाए तो मुझे कुछ नहीं करना है, इसको सेंटर में अलाइन कर देना है। तो ये हमारे पास बिल्कुल सेंटर में आ चुका है। तो सिंपल सा तरीका है इसको यूज़ करने का, आपको बेसिकली कुछ नहीं करना है, कंस्ट्रेंट करना है और ये कंस्ट्रेंट हो जाएगा। अब मैं चाहता हूँ कि यार सेंटर में तो रहे लेकिन ये थोड़ा सा इधर चल जाए, तो हम क्या करते हैं, इसको यूज़ करते हैं। यहाँ पर हमारे पास दिख रहा है इसका एट्रीब्यूट जिसको कहते हैं हम बायस, ठीक है। ये हॉरिजॉन्टली बायस है और ये हमारे पास वर्टिकली बायस है। तो मैं इसको अगर ऊपर करूँगा तो ये ऊपर चला जाएगा और अगर मैं इसको नीचे करूँगा तो ये नीचे चला जाएगा, ठीक है। और अगर मैं इसको 50 पे ला के छोड़ दूंगा तो यहाँ पे हमारे पास ये सेंटर में रहेगा। अगर मैं इसको लेफ्ट राइट करना है तो मैं यहाँ से लेफ्ट राइट और लेफ्ट राइट भी कर सकता हूँ, ओके। किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर आपको लेफ्ट राइट करना है तो हम ऐसे कर सकते हैं। मेक श्योर कि उसका जो दोनों है वो चीज़ कनेक्टेड हो। जैसे कि मैं अगर इसको हटा देता हूँ तो मैं इसको यूज़ नहीं कर पाऊँगा। जैसे कि आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे प्रॉपर्टी ही वो गायब हो चुकी है। अगर ये दोनों इस मिरर वाले हमारे पास कनेक्टेड है तो ही हम इन चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं, ओके। तो ये बेसिक सिंपल सा है इसका। तो ये तो हो चुका है हमारे पास। अब हम करते हैं एक काम करते हैं, इसके एडवांस कॉन्सेप्ट पे चलते हैं जिससे हम अपने पूरे लेआउट को हम बना सकते हैं। तो मैं एक बार के लिए इसको डिलीट कर देता हूँ, दोनों को सिलेक्ट करके मैंने कर दिया यहाँ से डिलीट। अब हम सीखते हैं यहाँ पे क्या क्या चीज़ें इसमें कंस्ट्रेंट लेआउट में होती है, ओके। तो जैसे कि मान लो मेरे पास बटन है तीन चार और ये हमारे पास पाँच बटन है, ओके। तो ये सारे बटन हमारे पास आ चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, इसके कुछ कॉन्सेप्ट होते हैं जो जिनको हम देखने वाले हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे आपके पास दिख रहा होगा यहाँ पे एक गाइडलाइन है, ठीक है। तो गाइडलाइन क्या करता है, बेसिकली हमारे पास गाइडलाइन में आते हैं कुछ चीज़ें, ओके। तो यहाँ पे आप इसके थ्रू कंस्ट्रेंट लेआउट में बहुत सी चीज़ों को अचीव कर सकते हैं, ओके। जैसे कि फर्स्ट हमारे पास है वर्टिकल गाइडलाइन। तो जैसे मैंने इसको ऐड किया तो आपके पास दिख जाएगा कि ये वर्टिकल गाइडलाइन हमारे पास आ चुका है, ठीक है। और ये गाइडलाइन की कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है जो कि हमारे पास यहाँ पे शो हो रहा है। तो ये सबसे पहले यहाँ पे इसको हम ओरिएंटेशन से देख सकते हैं कि ये वर्टिकली होगा या फिर हॉरिजॉन्टली होगा। बेसिकली गाइडलाइन का क्या काम होता है कि मान लो कंस्ट्रेंट लेआउट में अगर हमें हर चीज़ पे मार्जिन लगाना होगा तो हम क्या करेंगे, सब पे ना लगा के हम एक गाइडलाइन लगाएंगे और उस गाइडलाइन से हम क्या कर लेंगे, सभी आइटम्स को क्या कर लेंगे अपन अरेंज कर लेंगे या फिर हम उसको कंस्ट्रेंट कर लेंगे। तो अब क्या होगा, मुझे यार एक एक को सबको करने की ज़रूरत नहीं है। बेसिकली मैं सिर्फ गाइडलाइन को क्या करूँगा, गाइडलाइन को सिलेक्ट करने के बाद अगर मैं इसको मूव करूँगा तो जितना है उसके हिसाब से ये ऑटोमेटिक हो जाएगा। मुझे एक एक को करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि कंस्ट्रेंट लेआउट में हमें हर चीज़ का अलग-अलग से कंस्ट्रेंट लगाना पड़ता है, इसलिए। ओके, मैं अगर इसको कम करता हूँ तो ये कम हो जाएगा और ज़्यादा करता हूँ तो इसका मार्जिन ज़्यादा हो जाएगा, बेसिकली ये है, ठीक है। हमारे पास सेकंड आता है हमारे पास यहाँ पे हॉरिजॉन्टल गाइडलाइन। जैसे मैंने ऐड किया तो यहाँ पे देखो आप हॉरिजॉन्टल गाइडलाइन आ चुका है। अब मान लो कुछ चीज़ें मुझे टॉप से यहाँ पे कंस्ट्रेंट करनी होती तो भी मैं इसको यहाँ से कंस्ट्रेंट कर देता और यहाँ पे मैं इसको मूव करूँगा तो ये जितने भी इससे अटैच व्यूज़ रहेंगे वो ऑटोमेटिक इसके साथ ही मूव होता रहेगा। ओके, अब मान लो यहाँ पे हमारे पास दो गाइडलाइन है, लेकिन हमारे पास बॉटम पे तो है नहीं और यहाँ पे राइट में भी नहीं है और ना यहाँ पे ऐसा कोई ऑप्शन है। तो इसको कैसे हम करेंगे? बेसिकली कुछ नहीं करना है, आपको एक और गाइडलाइन ऐड करना है। जैसे कि मान लो ये वर्टिकल मैं कर रहा हूँ तो ये वर्टिकल हमारे पास ये आया है थर्ड वाला, तो मुझे इसको अगर इधर लगाना है तो कुछ नहीं करना है मुझे। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा और यहाँ पे आपको नीचे दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको ये दिख रहा है एरो। अब बस को इसको एरो पे क्लिक करना है और ये देखो आपके पास ये किधर से कंस्ट्रेंट हो जाएगा, आपके इधर से कंस्ट्रेंट हो जाएगा। अब बेसिकली कुछ नहीं करना है, इसका हमें मार्जिन को कम कर देना है। तो ये किधर से हो गया हमारे पास, राइट साइड से। ओके, सेम हमारे पास यहाँ पे भी है, तो टॉप से है तो हम एक और गाइडलाइन ऐड कर लेंगे हॉरिजॉन्टल वाला, और ये भी हमारे पास आ चुका है। अब बेसिकली कुछ नहीं करना है, इसका डायरेक्शन चेंज करना है और इसको हम नीचे ले जाएंगे। तो बेसिकली क्या हो गया, हमने इतना इतना मार्जिन डाल दिया अपने इस चीज़ में और बाकी इसको मूव करते हमारे सारे व्यूज़ ऑटोमेटिक मूव कर जाएंगे। तो ये हमारे पास हो गया गाइडलाइंस। तो गाइडलाइंस का काम आपको बहुत जगह पड़ सकता है क्योंकि कंस्ट्रेंट लेआउट में हमें इसकी बहुत ज़रूरत होती है, ठीक है। तो अब हमारे पास कॉन्सेप्ट आता है बैरियर का, ठीक है। तो बैरियर का यूज़ क्या है हमारे पास, मैं आपको पहले बता देता हूँ। जैसे कि मान के चलो मेरे पास एक बटन है और एक दो बटन है, मैंने इसको कंस्ट्रेंट किया यहाँ से इसके साथ, ओके, मैंने यहाँ से इसको कंस्ट्रेंट कर दिया। अब मान के चलो मेरे पास एक और बटन है, जो बटन क्या हो रहा है इधर से इसके साथ कंस्ट्रेंट हो रहा है, ओके। और एक बार तीनों को पकड़ के मैं नीचे ले आता हूँ, ओके, और इसको ले जाता हूँ मैं ऊपर, हम बाद में यूज़ में ले लेंगे इसको। अब मान के चलो कि ये वाला है जो बटन, इसको मैंने यहाँ से कंस्ट्रेंट कर रखा है, ओके, और ये वाला जो है लास्ट वाला हमारा, इसको मैंने यहाँ से कंस्ट्रेंट कर रखा है। लेकिन मैं अगर इसका साइज़ बढ़ाता हूँ, जैसे कि मान लो इसका मैं टेक्स्ट बढ़ाता हूँ, तो यहाँ पे मैंने टेक्स्ट बढ़ाया और एंटर किया, तो क्या हो गया, ये देखो कि ये इधर थोड़ा सा चला गया, लेकिन और ये जो देखो आप, ये दिख रहा है आपको, तो ये क्या हुआ, इसके ऊपर ओवरलैप हो गया। लेकिन हम ऐसा नहीं चाहेंगे कि यार अगर ये बटन का साइज़ हो रहा है तो ये भी अपना इसके ऊपर ओवरलैप हो जाए। जैसे कि आप दिख रहा होगा ओवरलैप हो रहा है। अगर मैं इसको यहाँ पे कंस्ट्रेंट कर देता हूँ इसके साथ, तो ये देखो आपको ओवरलैप हो, होता हुआ दिख रहा है। तो हम ये नहीं चाहेंगे कि यार आपस में ये ओवरलैप हो जाए। तो ओवरलैप से बचाने के लिए हम क्या चीज़ यूज़ करते हैं, तो इसको फिक्स करने के लिए हम यूज़ में लेते हैं अपना बैरियर को। तो एक बार के लिए मैं इसको थोड़ा साइड कर लेता हूँ और मैं इसको भी अनकंस्ट्रेंट कर लेता हूँ यहाँ से, और इसको भी यहाँ से अनकंस्ट्रेंट कर लेता हूँ, ठीक है। मान के चलो मेरे पास ऐसे है, ये व्यू है और ये व्यू है मेरे पास, तो ये क्या होना चाहिए, ओवरलैप नहीं होना चाहिए आपस में। मैं बाय डिफ़ॉल्ट इसका जो टेक्स्ट है वो हटा लेता हूँ और एंटर करते हैं, और ये कुछ इस टाइप से मेरे पास ये अलाइन है, ओके। तो अब हम इसमें यूज़ करने वाले हैं अपने बैरियर को। तो अब मैं ऐड कर लेता हूँ यहाँ पे बैरियर। तो सबसे पहले इनको क्या कर लेते हैं, कंस्ट्रेंट को हटा लेते हैं इन सभी के। तो ये कंस्ट्रेंट हटा लिया मैंने, और कंस्ट्रेंट हटाने के बाद यहाँ पे राइट क्लिक करने के बाद, या फिर आप यहाँ से भी ले सकते हैं, मैं यहाँ से ले रहा हूँ ऐड हेल्पर, और हेल्पर में आपने डाल दिया एक बैरियर, ओके। तो यहाँ पे हमारे पास एक बैरियर आ चुका है। अब क्या करना है, हमें डिसाइड करना है कि कौन सी चीज़ को हमें इधर रखना है और कौन सी चीज़ को हमें इधर रखना है। तो मान के चलो कि मेरे पास ये दो बटन जो है इधर दिखाने वाला हूँ मैं, और ये जो एक सिंगल बटन है, ये हमारे पास क्या होगा, इधर के इधर ही रहेगा। मैं इसका भी कंस्ट्रेंट हटा लेता हूँ। तो मैं क्या करूँगा, इन दोनों बटन को सिलेक्ट करके, इन दोनों बटन को मैंने सिलेक्ट किया यहाँ से, और मैंने क्या कर दिया, इसको बैरियर में डाल दिया। अब बैरियर में जाने के बाद यहाँ पे आपको इसकी प्रॉपर्टीज़ दिख रही होगी कुछ कि ये डायरेक्शन किधर है। तो बाय डिफ़ॉल्ट ये क्या है, लेफ्ट डायरेक्शन में। तो मैं क्या करूँगा, इसको राइट में चेंज कर लेता हूँ पहले तो, और मैंने इसको कर लिया राइट में चेंज, ठीक है। तो अब क्या है, इधर की साइड हमारा बैरियर लग चुका है। अब मैं क्या करूँगा, इसको इधर से कंस्टेंट कर दूंगा। इसको मैंने कंस्टेंट कर दिया किसके साथ, इसके साथ। तो अब क्या होगा, जैसे मैं अगर इसका टेक्स्ट को चेंज करूँगा, किस वाले के, इसके टेक्स्ट को चेंज करता हूँ, तो देखना ये क्या होगा, ऑटोमेटिक ये शिफ्ट हो गया, ओके। और मान के चलो कि अगर मैं इसका भी टेक्स्ट चेंज करता हूँ तो भी ये टेक्स्ट चेंज होगा। और ये इसलिए नहीं हुआ क्योंकि मैंने इसको कंस्टेंट इसके साथ कर दिया था, ना कि हमें इसको बैरियर के साथ करना था। तो कोड पे चलते हैं और कंस्टेंट स्टार्ट विथ यहाँ पे किसके साथ करना था, हमें 11 के साथ नहीं करना था, यहाँ पे हमें करना था बैरियर, और ये बैरियर 3 है हमारा, इसके साथ हमें इसको कंस्टेंट करना था। अब हो गया। अब जैसे अगर इनका साइज छोटा बड़ा होता है तो क्या होगा, इससे इस बटन को फ़र्क नहीं पड़ेगा, ना कि इसके ऊपर ये ओवरलैप होने वाला है। ऑटोमेटिक ये क्या कर देगा, इसको हटा देगा। जैसे कि मैं और ऐड करके दिखाता हूँ आपको टेक्स्ट, तो ये क्या हो रहा है, ये मूव कर रहा है इसको। ऐसा नहीं हो रहा है कि हमारे पास इसके साथ ये ओवरलैप हो रहा है। तो बैरियर का काम यही है, आप सेम बैरियर आप यूज़ कर सकते हैं हॉरिजॉन्टल में भी, तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल ऐसे यूज़ कर सकते हैं अगर आपको कुछ ऊपर नीचे अगर आपको असाइन करना हो और उस दोनों को आपस में ओवरलैप होने से बचाना हो तो। नेक्स्ट हम चलते हैं, हमारे पास एक आता है हमारे पास ग्रुप का कॉन्सेप्ट। अब ग्रुप का क्या काम होता है, ग्रुप का काम ये होता है कि अगर आपको एक साथ कुछ काम करवाना हो, किसी एक्टिविटी या कुछ कुछ कमांड देना हो, तो आपको क्या करना पड़ता है, ग्रुप में आपको कमांड देना होता है। तो मान के चलिए एक क्लास है, एक क्लास में बहुत सारे बच्चे हैं, लेकिन हमने ना डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ग्रुप बना दिए, तो हमें अब उन बच्चों से डिफरेंट डिफरेंट टास्क करवा सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि हम एक एक बच्चे को बोलेंगे कि यार हाँ आप इधर चल जाओ या फिर आप ये काम कर दो या वो कर दो। हम बेसिकली क्या चाहते हैं कि यहाँ पे एक साथ ही ग्रुप वो काम करे। तो हम क्या करेंगे, इन सभी बच्चों को एक ग्रुप बना देंगे और एक ग्रुप बनाने के बाद उन बच्चों को एक साथ कह देंगे कि आपका ये काम है और आपको ये करना है। तो ऐसे काम होता है। तो हम इस कंस्ट्रेंट लेआउट में भी ये चीज़ें काम में लेते हैं। तो जैसे कि मान लो हमें कोई एक्टिविटी में एक साथ कुछ कमांड देना हो तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले एक ऐड करेंगे यहाँ पे हेल्पर में जाने के बाद एक ऐड करेंगे हम ग्रुप। तो आपको जैसे कि दिख जाएगा कि यहाँ पे एक ग्रुप ऐड हो चुका है। ओके, अब क्या करना है मुझे, इन ग्रुप में जिन जिन बटन का, जैसे मान लो मुझे इस बटन पे, इस बटन पे, इस बटन पे, इस बटन पे एक पर्टिकुलर एक्टिविटी करवानी है, तो मैं क्या करूँगा, इनको सभी को पकड़ के इनके ग्रुप में डाल दूंगा। तो यहाँ पे क्या हुआ, इनकी ग्रुप की आईडी यहाँ पे आ चुकी है। अगर अब मैं ग्रुप को सिलेक्ट करके अगर कुछ भी चेंजेस करूँगा तो क्या होगा, इन सभी पे वो चेंजेस अप्लाई होने वाले। बेसिकली यहाँ पे चेंजेस जो हम नॉर्मली करते हैं वो क्या करते हैं, यहाँ पे मान लो कि इसको हमें विजिबल नहीं करना है, विजिबिलिटी इसकी हटानी है, यानी कि अभी फ़िलहाल के लिए ना दिखे। मैंने क्या किया, ग्रुप को अनविजिबल किया।
तो क्या हो गया, हमारे सारे जो व्यू थे हमारे पास इनविजिबल हो चुके हैं। अब यहाँ पे मान लो कि मैं गॉन करता हूँ तो क्या अब क्या हुआ, वो सारे जो बटन्स थे गॉन हो चुके हैं, लेकिन है वो यहाँ पे, लेकिन वो गायब हो चुके हैं। तो एक साथ अगर किसी पर्टिकुलर का आपको काम करवाना हो तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं ग्रुप का। ओके, अब मैं बाय डिफॉल्ट इसको विजिबल कर देता हूँ तो एक साथ ये विजिबल भी हो चुके हैं। नेक्स्ट हमारे पास एक कॉन्सेप्ट आता है सेट कंस्टेंट लेयर और फ्लो। तो ये दोनों चीज़ें हम बाद में देखेंगे। और ये क्या है, हमारे पास फ्लो है। कंस्टेंट लेआउट में हमें फ्लो बनाना हो तो हम कैसे बनाएंगे, जैसे कि मान के चलो मैं एक बार के लिए इन सभी को मैं क्या कर देता हूँ, इसमें डाल के और इनको मैं क्या कर देता हूँ, गॉन कर देता हूँ इसकी प्रॉपर्टी को, ठीक है। तो मैंने ये ऐड किया ग्रुप में, और ग्रुप में आने के बाद इसकी मैंने विजिबिलिटी को कर दी गॉन, तो ये सब कुछ हमारे पास गायब हो चुका है। ओके, और एक चीज़ का ध्यान रखना, ये जो यहाँ पे ऐसे दिख रहा है, ये हम अपन एप्लीकेशन रन करेंगे तो हमारे को ऐसे शो नहीं होने वाला है। डोंट वरी, जितने भी गाइड्स होते हैं और ये गाइडलाइन होते हैं या बैरियर होता है, ये हमें ओरिजिनल एप्लीकेशन में शो नहीं होता है। बेसिकली जैसा हमारा एप्लीकेशन दिख रहा है वैसा ही दिखेगा, ठीक है। तो कहीं आप घबरा जाओ इसको देख के, तो ऐसे कोई बात नहीं है, ये दिखने वाला नहीं है। तो अब क्या करने वाला हूँ मैं यहाँ पे कि मान लो मेरे पास डिफरेंट टाइप के बटन्स है, मान लो मेरे पास पाँच बटन है, तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ। तो अब हमें इसको अरेंज करना है बिल्कुल अच्छे से। तो अरेंज करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, या तो इसको सबसे पहले कंस्ट्रेंट कर लो, आपको कहाँ पे कंस्ट्रेंट करना है, मैंने इसको यहाँ से कंस्ट्रेंट कर लिया, मैंने टॉप से कंस्ट्रेंट कर लिया, ठीक है। अब कंस्ट्रेंट तो कर लिया, एक बार के लिए मैं गाइड को हटा ही देता हूँ यहाँ से, इनकी विजिबिलिटी को भी गॉन कर देते हैं यहाँ से गॉन, और एक गाइड हमारे पास शो हो ही रहा है, तो एक काम करते हैं इनको डिलीट ही कर देते हैं। तो मैंने डिलीट कर दिया, एक और बचा हुआ है बैरियर, तो बैरियर को भी मैं डिलीट कर देता हूँ। ओके, तो मान के चलो मेरे को इनको सबको जमाना है, तो क्या करेंगे जमाने के लिए हम एक तो ये तरीका कर सकते हैं कि एक इसके साथ कंस्टेंट किया मैंने, फिर इसको इसके साथ कंस्टेंट किया, फिर इसको मैं इसके साथ कंस्टेंट करूँ, ठीक है। अब मुझे इस बटन को कंस्टेंट करना है तो फिर मैं इसको इसके साथ कंस्टेंट करूँगा, फिर मैं इसको इसके साथ कंस्टेंट करूँगा, इसके साथ कंस्टेंट करूँगा। लेकिन यार ये अच्छा वे तो है नहीं, बार बार हमें सबको कंस्ट्रेंट करना पड़ेगा। और हम कंस्ट्रेंट लेआउट यूज़ क्यों करते हैं, क्योंकि हमारी चीज़ें आसान हो सकें। तो यहाँ पे आसान तो नहीं हुई, बल्कि हमारा काम तो क्या हो गया, बढ़ गया। अब मुझे पहले इसको कंस्ट्रेंट करना पड़ेगा इसके साथ, फिर इसके टॉप को इसके साथ करना पड़ेगा, फिर मुझे दूसरे बटन को पकड़ के फिर इसको इसके साथ कंस्ट्रेंट करो, और ऐसे हो जाएगी हमारे पास बहुत सी कन्फ्यूज़न। अगर मान लो कि अगर हमें एक भी चीज़ चेंज करना होगा, मान मान के चलो कि आप मैं यहाँ पे तीन की जगह मैं चार लगाना चाहता हूँ और ये वाला बटन मेरा यहाँ पे जाना चाहिए, तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले इसका कंस्ट्रेंट हटाओ, तो मैंने इसका कंस्ट्रेंट हटाया और इसको फिर मैंने यहाँ से कंस्ट्रेंट किया, फिर इसके बाद इसका कंस्ट्रेंट हटाया और फिर मैंने इसको यहाँ से टॉप से कंस्ट्रेंट किया। अब क्या करना पड़ेगा, अब मुझे ये जो इसके साथ जो कंस्ट्रेंट है पहले उसको हटाओ फिर यहाँ पे लगाओ। तो यार ये तो बहुत अनकन्वीनियंट वे है। तो इसको सॉल्व करने के लिए हमारे पास एक प्रॉपर्टी आती है इसमें कंस्ट्रेंट लेआउट में, जो कि हमारे पास फ्लो का। तो मैं क्या करूँगा, मैंने यहाँ पे राइट क्लिक किया और यहाँ पे देखना अभी कुछ भी शो नहीं हो रहा है बटन से बटन से, तो मैंने यहाँ पे राइट क्लिक किया और ऐड किया मैंने ऐड हेल्पर में जाके फ्लो। तो आपको जैसा फ्लो पे दिख भी रहा होगा कि यहाँ पे देखो एक आइकन दिख रहा है जैसे कि ग्रिड टाइप का। तो पहले ये चीज़ इसमें एक लेआउट हुआ करता था ग्रिड का, जैसे कि आपको दिख रहा होगा ग्रिड, लेकिन ये अब लेगेसी में जा चुका है, तो हम ऑब्वियस सी बात है इसको हम यूज़ भी नहीं करने वाले हैं। एक ग्रिड लेआउट भी है और एक ग्रिड व्यू भी है। तो हम यहाँ पे कंस्ट्रेंट लेआउट में इसको कैसे यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे ग्रिड बनाने के लिए हम क्या करेंगे, अभी बाय डिफ़ॉल्ट इसमें कुछ भी नहीं है, तो जितने भी आपको बटन्स को या फिर किसी चीज़ को आपको यूज़ करना हो तो हम इनको सबको पकड़ के अपने फ्लो में डाल देंगे। तो मैं एक बार इनके सबके कंस्ट्रेंट हटा लेता हूँ जिससे कि कोई दिक्कत ना हो, और मैं इन सबके कंस्ट्रेंट कंट्रोल के साथ मैं क्लिक कर रहा हूँ हटाने के लिए, और मैंने यहाँ पे सभी के कंस्ट्रेंट हटा लिए हैं, ठीक है। जैसे कि आपको दिख रहा होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सबके कंस्ट्रेंट हट चुके हैं। ओके, तो अब क्या करना है, मुझे इन सभी बटन को सिलेक्ट करना है, और सिलेक्ट करने के बाद मुझे इन सभी बटन को क्या करना है, बटन को सिलेक्ट करने के बाद इनको डालना है मुझे फ्लो के अंदर। और जैसे मैंने फ्लो के अंदर डाला तो इनके फ्लो के अंदर इनकी आईडीज़ आ चुकी है, ठीक है। और जैसे मैंने फ्लो के अंदर डाला तो ये दिख रहा होगा आपको ये वर्टिकली अरेंज हो गए। लेकिन हमें क्या करना था, इसको बनाना था ग्रिड टाइप में। तो ग्रिड टाइप में बनाने के लिए हमारे पास एक कुछ प्रॉपर्टीज़ है इसकी। कॉमन एट्रीब्यूट में आने के बाद आपके पास सबसे पहले दिख रहा है ओरिएंटेशन। तो ये क्या हो गया हमारे पास, एक हॉरिजॉन्टली हो गया। तो हम क्या चाहेंगे, अगर वर्टिकली आपको बनाना हो तो आपको क्या करना है, सीधा सीधा जाके आपको इसका हॉरिजॉन्टल से वर्टिकल में चेंज कर देना है। तो ये क्या हो गया, अपना वर्टिकली अलाइन हो गया। तो मैं ऐसा नहीं चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि हॉरिजॉन्टली अलाइन हो, तो मैं एक बार फिलहाल के लिए हॉरिजॉन्टल कर लेता हूँ। अब क्या है, मुझे इसको बताना पड़ेगा कि आप कैसे इसको रैप करना चाहते हो। तो यहाँ पे आपको फ्लो रैप मोड दिख रहा है, तो यहाँ पे आप सेलेक्ट करोगे तो आपको तीन ऑप्शन दिख जाएंगे, नॉन में तो कुछ होता नहीं है, और चेन, अलाइंड और चेन टू है यहाँ पे। तो जैसे मैंने चेन करूँगा तो देखना चेन करते ही यहाँ पे ऑटोमेटिक ये अलाइन हो चुका है। ओके, मैं क्या करता हूँ, इसको भी कंस्टेंट कर लेता हूँ अपने फ्लो को। बेसिकली मैंने अभी फ्लो को सिलेक्ट कर रखा है, कहीं आप बटन वगैरह को सिलेक्ट करके कर रहे होंगे तो आपका काम नहीं करेगा, तो इसको ज़रूर देख लेना, ठीक है। मैंने इसको कंस्ट्रेंट कर लिया। अब क्या करना है, चेन से जैसे किया मैंने तो ये क्या हो गया, ऑटोमेटिक अलाइन हो गया। लेकिन मैं चाहता हूँ कि यार यहाँ पे तीन ही आए, और तीन के बाद हमारे जो नेक्स्ट बटन है वो चौथे लाइन में आए, और यहाँ पे भी तीन सौ, उसके बाद जो बाकी बचे हुए बटन है वो नेक्स्ट लाइन में आए। तो उसके लिए क्या होता है, यहाँ पे लिख रखा है फ्लो मैक्स एलिमेंट्स रैप। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, यहाँ पे मैक्सिमम तीन करना चाहते हैं, तो यहाँ पे बेसिकली यहाँ पे हम डाल देंगे थ्री। जैसे मैंने थ्री डाला तो ये तीन तीन के साइड में अरेंज हो गया, और मुझे कुछ नहीं करना पड़ा, इतने से काम से हमारा हो गया। अब नेक्स्ट प्रॉपर्टी देख लेते हैं इसकी। अगर सेम चीज़ हमें ऐसे करना होता तो क्या करते हैं, इसको वर्टिकली करेंगे तो भी यहाँ पे कोई चेंजेस दिखने वाला नहीं है, क्योंकि ऐसा ही है। और यहाँ पे मैं चेन की जगह आपको मैं दिख देता हूँ अलाइंड। तो अलाइंड में क्या होगा, बस जो इसके नंबर जो है वो सॉर्टेड हो जाएंगे और कुछ नहीं है यहाँ पे। और मैंने चेंज किया तो अगर मैं अलाइन करूँगा तो एक के बाद जो एक एक रहेगा वो वहाँ पे वैसे कंस्टेंट हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास चेन टू है, तो चेन टू में कुछ इस टाइप से एक वर्क करता है, तो आप इनको देख लीजिएगा। और बाकी आपके पास और एट्रीब्यूट्स आते हैं, जैसे कि आप इसके बीच में कुछ डिस्टेंस गैप देना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ से डाल सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे गैप डाल देता हूँ, हॉरिजॉन्टल गैप यहाँ पे कितना डाल देता हूँ, मैं यहाँ से टेन डालता हूँ और टेन डी पी डाल देते हैं, तो यहाँ पे टेन डी पी का हॉरिजॉन्टल गैप है। लेकिन यहाँ पे हॉरिजॉन्टल जैसा कुछ है नहीं, तो मैं एक बार चेन इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब देखना यहाँ पे टेन डाला है मैंने, अब मैं यहाँ पे डाल देता हूँ ट्वेंटी, तो यहाँ पे ट्वेंटी का गैप भी आ जाएगा। तो मैंने ट्वेंटी डाला तो यहाँ पे सबके बीच में ट्वेंटी ट्वेंटी का गैप आ गया। ओके, तो और कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं इनको आप देख लेना, यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा, या फिर आप डाल डाल के देख लेना कि क्या चीज़ें होती है। तो ये हमारे पास होता है इसमें ग्रिड बनाने का सिंपल सा वे। तो यहाँ में हमारे पास सारी चीज़ें हो चुकी हैं। तो अब इस प्रोजेक्ट को हम करते हैं यहाँ पे क्लोज और कर लेते हैं इसको एक्सट्रैक्ट। तो फाइल पे जाने के बाद एक्सपोर्ट करते हैं और एक्सपोर्ट जिप फाइल करते हैं, और यहाँ पे जाने के बाद हम करेंगे प्रोजेक्ट में, ऑल प्रोजेक्ट में, और यहाँ पे हम क्या कर देंगे इसको लेआउट्स को सेव कर देंगे, ठीक है। और यहाँ से अब करते हैं हम इसको क्लोज और मूव करते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट में, जो कि हम बनाने वाले हैं एक अच्छा सा लेआउट, जितने भी हमने लेआउट देखे हैं। तो अब हम क्या करने वाले हैं, अब हम करने वाले हैं अपने कन्वर्ट एक Figma डिज़ाइन को अपने यूआई में। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले चलते हैं अपने क्रोम पे और क्रोम पे सर्च करते हैं Figma। Figma क्या है आपको पता होगा, जैसे कि Figma क्या होता है, हम डेवलपर को एक Figma design मिलता है जिसको हमें कन्वर्ट करना पड़ता है अपने एंड्रॉयड एप्लीकेशन में। तो इससे आपको Figma का यूज़ भी पता चल जाएगा कि आपको Figma को कैसे यूज़ करना है और किस टाइप से हम Figma design को एंड्रॉयड एप्लीकेशन में कन्वर्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ मैं सर्च करता हूँ नॉर्मल Figma, और सर्च करने के बाद आपको चल जाना है Figma कम्युनिटी पे। तो आपको कम्युनिटी दिख जाएगा, तो या फिर नहीं दिख रहा तो आप लिख लेना Figma कम्युनिटी। और मैंने यहाँ पे सर्च किया और फर्स्ट जो लिंक आ रहा है मैं इस पर चल जाऊँगा, आपको ऐसा कुछ दिखने वाला है। तो यहाँ पे आपको डिफरेंट टाइप के आपको लेआउट दिखने वाले हैं, यहाँ पे स्क्रीन के यूआई मिलने वाले हैं। यहाँ, यहाँ से आप बहुत सारे लेआउट वगैरह देख सकते हैं, जिससे आपको, जिससे आपको पता चल जाएगा कि हमें एंड्रॉयड की स्क्रीन कैसे डिज़ाइन करनी चाहिए। तो बेसिकली मैं यहाँ पे एक क्रिएट करने वाला हूँ होम स्क्रीन। तो मैंने यहाँ पे होम स्क्रीन सर्च किया और यहाँ पे सर्च करते हैं मेरे पास यहाँ पे बहुत सारी होम स्क्रीन आ जाएगी। तो हम यहाँ से एक सिलेक्ट करेंगे और इसको कन्वर्ट करेंगे जितना हमने अभी सीखा है उस हिसाब। ओके, तो होम स्क्रीन में मेरे पास कमी आ रही है, तो एक बार इसको देख लेते हैं, ये भी डिज़ाइन अच्छा लग रहा है। तो बेसिकली हम यहाँ पे एक स्क्रीन को डिज़ाइन करेंगे। ओके, तो यहाँ पे मैं कर लेता हूँ ओपन इन Figma, और यहाँ पे मुझे साइन इन करने के लिए बोल रहा है तो मैं इसको साइन इन कर लेता हूँ। साइन इन कर लेना आप। तो साइन इन के बाद मिलते हैं एक बार। तो मैंने यहाँ पे साइन इन कर लिया है और मैंने इसको ओपन कर लिया अपने Figma में। तो साइन इन करने के बाद अब मुझे क्या करना है, इस डिज़ाइन को बेसिकली यहाँ पे तीन डिज़ाइन है, तो हम तीन को छोड़ के एक डिज़ाइन हम कोई सा भी उठा के और इसको हम बना लेते हैं। तो मान के चलो हमें फर्स्ट वाला स्क्रीन बनाना है, ठीक है। तो अब क्या करना है, सबसे पहले हमें इसमें जो जो चीज़ की नीड होने वाली है उसको हम एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। तो एक्सट्रैक्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमें ये बैकग्राउंड चाहिए, तो इस बैकग्राउंड को हम क्या कर लेते हैं, कॉपी कर लेते हैं या कि निकाल लेते हैं। मैं इसको हाइड किया और यहाँ पे चलते हैं, एक ये वेक्टर निकलने वाला है यहाँ से, और जो जो चीज़ नहीं निकलेगा हम उनको हाइड कर लेंगे, फिलहाल के लिए हाइड कर लेता हूँ। तो ये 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 और यहाँ पे मैं इनको हाइड कर लेता हूँ और ये मैंने हाइड कर दिया। तो ये हमारे पास बैकग्राउंड आ चुका है। अब हम बेसिकली हम बैकग्राउंड को निकाल लेंगे। तो मूव टूल पे चलते हैं। यहाँ पे मैंने इसको सिलेक्ट किया और एक्सपोर्ट किया मैंने। या फिर आप क्या कर सकते हैं, ये हमारे पास वेक्टर है, मुझे इस वेक्टर के लिए बेसिकली इसको एक्सट्रैक्ट करना है, तो मैं क्या करूँगा, इस वेक्टर को ही एक्सट्रैक्ट एक्सपोर्ट कर लूँगा। तो मैंने प्रीव्यू पे देखा और यहाँ पे क्या निकलने वाला, व्हाइट है इसलिए हमें दिख नहीं रहा है, तो मैं इसको एसवीजी में कन्वर्ट करके यहाँ से एक्सपोर्ट कर लिया। तो ये हमारे पास आ चुका है। अब क्या करना है, हमारे पास बेसिकली एक ब्लैक स्क्रीन है। अब मैं देख लेता हूँ यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक टेक्स्ट है, इनकी हमें जरूरत नहीं है, और एक ये आइकन है, इसकी भी हमें जरूरत नहीं है। ये सब सब कुछ हम एंड्रॉइड से क्रिएट करेंगे, तो इसका काम हो चुका। अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं यहाँ पे क्या काम आने वाला है। ये भी हमारे किसी काम का नहीं है, इसको मैंने शो किया और यहाँ पे हमारे पास सिर्फ इमेज है, वो काम आने वाली है। तो इमेज को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ और एक्सपोर्ट में जाते हैं और ये हमारे पास रेक्टेंगल में आ रहा है, तो रेक्टेंगल में नीचे हमें इमेज चाहिए। तो देख लेते हैं यहाँ पे एक स्क्वायर में इमेज भी पड़ी हुई है सेम। तो मैं क्या करता हूँ, इस इमेज को एक्सपोर्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे किया मैंने, इमेज है तो मैं इसको जेपीजी में भी करूँगा और प्रीव्यू में मुझे कुछ दिख नहीं रहा है, तो देख लेते हैं इसको एक्सपोर्ट करके और ओपन करते हैं इसको। और ओपन किया तो ये वाइट सा हमारे पास आया है, तो मतलब इसका इमेज हमारे पास एक्सट्रैक्ट नहीं हुआ है, बिकॉज ये देखो इमेज को अब मैंने सेलेक्ट किया और मैं एक्सपोर्ट करूँगा क्लिक, तो हमारे पास इमेज आ चुका है। ओके, तो मैंने इसको किया एक्सपोर्ट और अब मैं देख लेता हूँ ये इमेज हमारे पास आ चुकी है। अब क्या चाहिए हमें, अब देख लेते हैं इमेज आ गया हमारे पास। इसके बाद हमें चाहिए इसको अनहाइड करते हैं, एक ये भी चाहिए हमें, तो इसको भी एक्सपोर्ट कर लेते हैं और इसको मैंने एक्सपोर्ट किया एसवीजी में, ठीक है। तो ये भी हमारे पास हो चुका है। इसके बाद हमें क्या चाहिए, ये ट्री वाला इमेज है, तो एक जो ट्री का इमेज है इसको भी हम एक्सपोर्ट करने वाले हैं। तो ये वाला इमेज है हमारे पास ट्री का, तो इसको कर लेते हैं हम एक्सपोर्ट। और ये वाला बेसिकली ये ट्री है, तो मैं चाहता हूँ कि ऐसा ही दिखे ये, तो चेंज ना हो, तो मैं क्या करूँगा इसको और इसको सिलेक्ट करके कंट्रोल ई करके एक्सपोर्ट करूँगा और कंट्रोल जी करके मैं इसको कर लूँगा एक्सपोर्ट। तो यहाँ पे मेरे पास इमेज मिल जाएगी, ये बेसिकली जैसा इमेज है, और मैं चाहता हूँ ये पूरा इमेज आए, तो मैं पूरा इमेज कर लेता हूँ यहाँ पे और एक्सपोर्ट करते हैं। तो ये हमारे पास पूरी इमेज भी आ चुकी है। ओके, तो अब क्या करना है मुझे, दूसरी चीज़ देख लेते हैं कि और कुछ है काम का, तो इसमें हम उसको भी ले लेंगे। तो और तो मुझे कुछ देख नहीं रहा। ये वाला आइकन है, हमें ये आइकन चाहिए, तो इस ग्रुप को भी हम क्या कर लेंगे, एक्सपोर्ट कर लेंगे एज अ एस वी जी और एक्सपोर्ट कर लिया मैंने। अनहाइड करके देख लेते हैं, तो ये हम खुद बनाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, बस इसका जो एक आइकन है इसको हम एक्सपोर्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो इसको भी मैं एसवीजी में निकालने वाला हूँ और निकाल लिया मैंने। तो हमने एक्सट्रैक्ट तो कर लिया है। अब चलते हैं अपने डाउनलोड के फोल्डर पे, जो कि मैं इनको ओपन कर लेता हूँ। तो ये हमने फोल्डर में ओपन कर लिया और ये चीज़ें हमारे पास है। एक चीज़ हमें याद रखनी है कि जो भी चीज़ हम यूज़ करते हैं यहाँ पे ड्रॉएबल में या फिर एसेट्स वगैरह जो हमारे होते हैं, जो नेमिंग कन्वेंशन है उनका हमें ख्याल रखना पड़ता है। वहाँ पे हम ना कि नंबर यूज़ कर सकते हैं, ना ही कोई कैपिटल वर्ड्स को यूज़ कर सकते हैं। तो हम इनको एक बार रीनेम कर लेंगे इनके नेम के अकॉर्डिंग। तो हम देख लेते हैं हमारे पास कौन-कौन सी चीज़ें हैं और उनको हम रीनेम कर लेते हैं अकॉर्डिंग टू इनके नेम। ओके, तो जैसे कि मेरे पास ये है फ्लावर है मेरे पास एक, तो मैं इसको क्या करूँगा यहाँ पे रीनेम कर लूँगा। तो इसका नेम मैं डाल लेता हूँ यहाँ पे फ्लावर्स। और जैसे कि यहाँ, यहाँ पे मेरे पास ट्री है तो मैं यहाँ पे डाल दूंगा ट्री। और ये हमारे पास है लोगो और ये हमारे पास है एरो। तो मैंने इनके नेम चेंज कर लिए हैं।
और ये हमारे पास एवतार है, इसकी जगह हम डाल देंगे यूज़र या एवेटार। तो ये चीज़ें हम यूज़ में लेने वाले हैं। तो इसके लिए हम चलते हैं हम सबसे पहले एंड्रॉयड स्टूडियो में और क्रिएट कर लेते हैं एक प्रोजेक्ट। इस प्रोजेक्ट का नाम हम एम टी व्यू एक्टिविटी सेलेक्ट करते हैं और नेम हम डालने वाले हैं इस एप्लीकेशन का Figma टू ऐप। और मैं करता हूँ यहाँ पे फिनिश, और फिनिश करने के बाद ये हमारा ग्रेडर बिल्ड हो रहा है और इसको होने देते हैं और देख लेते हैं यहाँ पे कोई एरर ना आ जाए। ओके, तो ये बिल्ड हो चुका है हमारे पास सक्सेसफुली। अब मैं इसको हाइड कर लेता हूँ यहाँ से, और यहाँ से हाइड करने के बाद अब आपको मैं थोड़ा सा सिखाने वाला हूँ कि कैसे हम अपने रिसोर्स के फाइल को अपन यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पे ड्रॉएबल जो होता है इसमें हम अपने एसेट्स वगैरह को डालते हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ न्यू पे और हम डायरेक्ट यहाँ पे इमेज को तो कॉपी करके पेस्ट कर सकते हैं। तो मैंने इसको यहाँ पे क्या किया कि कॉपी किया और यहाँ पे आने के बाद मैंने इसको यहाँ पे पेस्ट कर दिया, और पेस्ट करने के बाद यहाँ पे पेस्ट करते हैं हमारे पास ये दो चीज़ें आ चुकी है, ठीक है। लेकिन हम जो एस वी जी होती है हम इसको डायरेक्ट यूज़ नहीं कर सकते। अगर मैं इसको यहाँ पे कॉपी करता हूँ और यहाँ पे पेस्ट करता हूँ तो यहाँ पे ये चीज़ें वर्क नहीं करेगी और चलेगा नहीं। तो यहाँ पे तो आपको शो हो रहा है लेकिन यहाँ पे चलेगा नहीं। तो मैं एक बार क्या करता हूँ, मैं आपको इसको नॉर्मली इमेज भी जाता हूँ यहाँ पे और एक इमेज व्यू लेता हूँ और इसमें हम डाल देते हैं। देखो यहाँ पे आपको फ्लावर नाम से कुछ शो ही नहीं हो रहा है, बाकी यहाँ पे है, यहाँ पे फ्लावर नाम से, लेकिन यहाँ पे कुछ भी यहाँ पे ऐसा कुछ शो नहीं हो रहा है। तो हम डायरेक्ट इसको यूज़ नहीं कर सकते। तो मैंने इसको कैंसिल किया और ये जो फ्लावर था मैंने इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। और क्या करते हैं यहाँ पे राइट क्लिक करते हैं और वेक्टर एसेट्स में जाने के बाद हम इस पर क्लिक करेंगे तो और यहाँ पे देखो यहाँ पे जो चीज़ें हैं, यहाँ पे आपको अगर कोई भी आइकन्स वगैरह चाहिए तो आप यहाँ से डाल सकते हैं इसमें, जो कि हमारा एंड्रॉयड प्रोवाइड करती है। अगर आपको कस्टम यूज़ करना हो तो उसके लिए क्या करना है, हमें लोकल वाले फाइल पे इस पर सिलेक्ट करना है और यहाँ पे जाने के बाद आपको फाइल पे क्लिक करना है और जहाँ पे आपने उसको डाउनलोड करके रख रखा है वहाँ से आप इसको सिलेक्ट कर लेंगे। तो मेरा यहाँ पे है डाउनलोड में, डाउनलोड में जाने के बाद सबसे पहले पास है मेरे पास एरो, तो मैं एरो को सिलेक्ट करता हूँ और मेक श्योर कि आपका नेम स्मॉल ही हो और अंडरस्कोर आप यूज़ कर सकते हैं इसमें और नंबर वगैरह आप यूज़ नहीं कर सकते। ओके, एक चीज़ और देख लेना, अगर आप इसको साइज़ को इंक्रीज और डिक्रीज़ करना हो तो यहाँ पे आप यहाँ पे डाल सकते हैं, ठीक है। तो मेरे को मुझे यहाँ पे कुछ भी चेंज नहीं करना है, मैं नेक्स्ट करता हूँ और यहाँ पे फिनिश करता हूँ। तो अब मेरे पास ये एरो आ चुका है और ये देखो अब XML में कन्वर्ट हो चुका है। वहाँ पे हमारे पास जो फाइल है वो किसमें हमारे पास एरो एसवीजी में, और ये यहाँ पे हमारे पास कन्वर्ट हो चुका है XML में। तो बेसिकली हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे XML को यूज़ कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे क्या कर लिया, कन्वर्ट कर लिया एसवीजी को XML में, XML में, या फिर आप वेबसाइट पे भी जाके इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ऐसे करके सारे को ऐड कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे और फ्लावर्स को भी ऐड करके और फिनिश कर दिया। ओके, तो मैं सभी को ऐड कर लेता हूँ एक बार के लिए। और भी आप इस एप्लीकेशन में बहुत सी चीज़ें सीखने वाले हैं कि राउंड कैसे करेंगे हम अपने इमेज को। तो धीरे धीरे हम जैसे जैसे आगे बढ़ते रहेंगे हम हर चीज़ कवर करते चलेंगे। तो ऐसा नहीं सीखना कि आपने ये नहीं बताया, ये नहीं सिखाया।
बहुत सी चीज़ें हैं जो एक साथ अगर बताने लग गया तो बहुत बड़ी वीडियो बन जाएगी, तो हम यूज़ करते करते उन चीज़ों को सीखते रहेंगे। तो बेसिकली मैंने सब कुछ यहाँ पे ऐड कर लिया है। अब क्या करना है मुझे, उसको डिज़ाइन करना है। तो इस वर्ड का मुझे कोई काम नहीं है तो मैं इसको कर लेता हूँ यहाँ से डिलीट, और इसको कर लेता हूँ मैं थोड़ा सा छोटा। और यहाँ पे किसी चीज़ की हमें ज़रूरत नहीं है, बेसिकली हम यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपने पूरे लेआउट को तैयार कर लेंगे और किसी चीज़ की ज़रूरत होगी तो हम वहाँ पे कोड में भी जाके भी उसको कर लेंगे। तो अब देख लेते हैं अपने डिज़ाइन को, ये कैसा दिखने वाला है और कैसा ये बनने वाला है। तो मैंने कंट्रोल जेड कर लिया एक बार सब कुछ, और ये हमारे पास ऐसा लेआउट है। मैं इसको डेवलपर मोड में ऑन कर लेता हूँ। तो डेव मोड में मैंने ओपन कर लिया, अब मुझे ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी इसमें। तो सबसे पहले हमारे पास एक बैकग्राउंड है और बैकग्राउंड के ऊपर एक हमारे पास इमेज है। तो मैं क्या करता हूँ, एंड्रॉइड स्टूडियो में जाने के बाद ये जो कलर है बैकग्राउंड का, मैं इसको सबसे पहले कॉपी कर लेता हूँ। तो ये जो कलर है हमारे पास यहाँ पे शो हो रहा है, लेकिन ये मॉडिफायर आ रहा है, इसका मतलब ये क्या है, कंपोज का है। तो मैं इसको चेंज कर लेता हूँ यहाँ पे एंड्रॉइड में जाने के बाद XML में, बिकॉज हम यहाँ पे XML में काम करने वाले हैं। तो अब यहाँ पे हमारे पास इसके कलर्स वगैरह सब कुछ यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है कलर्स है इसका, ये हमारे पास कलर ये है हेक्स कोड। तो मैंने इसको कॉपी किया और जो हम यहाँ पे हमारे रूट लेआउट को क्या करने वाले हैं, हम कलर देने वाले हैं। तो यहाँ पे कलर डालने के लिए मैंने क्या बताया था आपको, बैकग्राउंड सर्च करना है और बैकग्राउंड सर्च करने के बाद आपको हेक्स कोड में वो कलर डाल देना है, या फिर आप कस्टम यहाँ से भी डाल सकते हैं। तो बेसिकली ये कलर है यहाँ पे, जो कि हमारा ये कलर है, तो हमने ये कलर तो डाल लिया है। नेक्स्ट हमारे पास क्या टास्क है कि इसके बैकग्राउंड में एक इमेज है, इसको भी हमें यूज़ करना है। तो ये हमारे पास फ्लावर नाम से एक इमेज था जो कि यही है। तो ये हमारे ढंग से एक्सट्रैक्ट नहीं हुआ था क्योंकि मैंने देखा है यहाँ पे वो वाला इमेज नहीं है। तो मैं एक बार एक बार फिर से इसको एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ और इसको मैं लिख लूँगा बिग बिग फ्लावर के नाम से। ओके, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे एम्प्टी दिखा रहा है, तो एम्प्टी तो ये हो नहीं सकता है। तो मैं एक बार और इसमें जाता हूँ और ये जो वेक्टर है इसको मैं यहाँ से क्या करता हूँ, कंट्रोल जी करता हूँ, यानी कि ग्रुप बना लिया मैंने। अब मैं यहाँ पे एक्सपोर्ट पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मुझे शो हो जाना चाहिए, लेकिन ये शो नहीं हो रहा है। मैं एक बार एक्सपोर्ट करता हूँ और चेक कर लेते हैं कि इसमें कुछ है भी या नहीं। तो यहाँ पे है, आपको यहाँ पे दिख नहीं रहा होगा इसमें कलर। तो अब मैं इसको यूज़ करने वाला हूँ। तो फोल्डर में चलते हैं अपने, और यहाँ पे मेरे पास ये नया आया है, इसको मैं रीनेम कर लूँगा बिग अंडरस्कोर फ्लावर, ठीक है। तो बिग फ्लावर्स के नाम से मैंने ऐड कर लिया। अब अपने एंड्रॉइड स्टूडियो में जाके इसको हम ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं गया न्यू पे, और न्यू पे जाने के बाद यहाँ पे वेक्टर एसेट्स पे गए, और यहाँ पे जाने के बाद हमारा बिग फ्लावर यहाँ पे आ जाएगा। तो बिग फ्लावर आ चुका है और मैंने इसको नेक ओके किया, नेक्स्ट किया और फिनिश किया। तो ये हमारे पास ऐड हो चुका है यहाँ पे। बाय डिफ़ॉल्ट आपको दिख नहीं रहा होगा, लेकिन ये है यहाँ पे अवेलेबल है। अब यहाँ पे आपको ये चीज़ शो हो रही है। ओके, तो अब क्या करना है, हमें इसको यूज़ करना है। और हमने एक्सपोर्ट करते समय कुछ मिस्टेक कर दी है, जिसकी वजह से ये देखो आपको दिख रहा होगा कि ये हल्का सा इधर से मार्जिन है इसमें। तो एक बार और चलते हैं हम यहाँ पे, और यहाँ पे जाने के बाद नहीं, ये बिल्कुल परफेक्ट है। तो अब हम इसको एंड्रॉइड स्टूडियो में ही सही करेंगे। तो अब इसके बाद हमारे पास यहाँ पे ये लगानी है इमेज। तो ये इमेज है, मैंने इसको यहाँ पे ऐड किया और मैंने यहाँ से सिलेक्ट कर लिया बिग फ्लावर के नाम से इमेज को, ठीक है। तो ये देख दिख रहा होगा आपको कि ये आ चुका है ऑटोमेटिक यहाँ पे।
और मैंने यहाँ पे इसको कंस्टेंट किया लेफ्ट से और यहाँ पे ये लग चुका है। अब मुझे इसको टॉप से भी करना पड़ेगा क्योंकि दो कंस्टेंट लगाना मिनिमम रिक्वायरमेंट है और मैं इसको बॉटम से भी लगा लेता हूँ तो ये हमारे बिल्कुल सेंटर में आ चुका है, ठीक है। तो ये बिल्कुल हमारे सेंटर में ही था तो मैंने इसको सेंटर में लगा लिया है। अब क्या चाहिए हमें, सबसे पहले एक लोगो चाहिए और उसके बाद उसके में हमें क्या चाहिए, एक टेक्स्ट चाहिए। तो यहाँ पे सबसे पहले चलते हैं और यहाँ पे एक लगाते हैं लोगो के लिए हम क्या यूज़ करने वाले हैं, इमेज व्यू, और इमेज में हम क्या लगाने वाले हैं, ये वाला लोगो। तो हमने यहाँ पे लोगो यूज़ किया और ये हमारे पास लोगो आ चुका है, जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। अब मुझे क्या करना है, इस लोगो को एक परफेक्ट मार्जिन वगैरह देना है। तो हम क्या करेंगे, इसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे जाके देखेंगे तो ये कितने इसके 32 मार्जिन इधर से और 20 इधर से मार्जिन इसने दे रखा है। तो मैं क्या करूँगा, इसको टॉप से मैंने कंस्टेंट किया और लेफ्ट से कंस्टेंट किया और कंस्टेंट करने के बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ से टॉप से मैं इसको 32 का मार्जिन दे देता हूँ और यहाँ से मैं देता हूँ इसको 24 का, लेकिन मुझे यहाँ पे 20 देना है तो मैं यहाँ पे 20 दे देता हूँ। तो मैंने 20 दे दिया और यहाँ पे मैं दे देता हूँ 30। तो ये हमारे पास आ चुका है। इसके बाद हमारे पास क्या है, एक टेक्स्ट व्यू है, जो भी लिख रखा है हम वो लिख देंगे। तो यहाँ पे हमने एक टेक्स्ट ऐड किया और इस टेक्स्ट को हम क्या कर लेंगे, कंस्टेंट कर लेंगे इसके साथ। तो मैंने इसके टॉप से इसको कर लिया और इसको कर लिया हमने इसके बॉटम से। क्यों किया मैंने इसके, क्योंकि ये इसके सेंटर में है, ठीक है। तो मैंने इसको और यहाँ से मैंने इसको कंस्टेंट कर लिया और अब इन दोनों के बीच का हम मार्जिन देख लेते हैं कितना है। तो इन दोनों के बीच का जो मार्जिन है ये है ट्वेल्व डी पी का। तो यहाँ पे मैं ट्वेल्व डी पी का मार्जिन they देता हूँ। तो यहाँ पे डाल देता हूँ मैं ट्वेल्व। किधर से मैंने डाला है मार्जिन, इधर से लेफ्ट से। तो ये ट्वेल्व डी पी का मार्जिन यहाँ पे आ चुका है। अब जो टेक्स्ट है यहाँ पे वो हम यहाँ पे टेक्स्ट में डाल देंगे। तो यहाँ पे टेक्स्ट है तो इसमें हम इस पर कर देते हैं पेस्ट और ये हमारे पास टेक्स्ट भी आ चुका है। अब बेसिकली टेक्स्ट का कलर थोड़ा सा चेंज है तो हम कलर पिकर लेंगे। एक कलर पिकर एक्सटेंशन है जो कि आप डाल सकते हैं, तो आपके पास भी ये चीज़ आ जाएगा। तो मैंने यहाँ से इसको जूम किया थोड़ा सा और ये जो कलर है यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, तो मैंने इसको हेक्स वैल्यू कॉपी कर लिया है और मैं क्या करूँगा, इस टेक्स्ट के कलर को चेंज कर दूंगा। तो टेक्स्ट के कलर को चेंज करने के लिए यहाँ पे जाऊँगा, मैं लिखूंगा टेक्स्ट और टेक्स्ट लिखने के बाद यहाँ पे कर दूंगा उस कलर को पेस्ट। तो ये जो कलर था से शायद कॉपी नहीं हुआ है, तो मैं एक बार और कर लेता हूँ। और मैंने क्लिक किया और कलर कॉपीड लिखा हुआ आ गया। अब मैं यहाँ पे जाने के बाद इसको करता हूँ पेस्ट, लेकिन ये हो नहीं रहा है। तो मैं यहाँ पे तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ से सारे एट्रीब्यूट में जाने के बाद ये हमारे पास कलर दिख रहा है, इसको हम एक्स्ट्रा से कॉपी करते हैं और यहाँ पे जाने के बाद अब जाके हम इसको पेस्ट करते हैं। तो ये मैंने पेस्ट किया और सेव कलर हमारे पास आ चुका है। अब बेसिकली यहाँ पे एक फॉन्ट भी यूज़ हुआ है, जैसा आपको दिख रहा होगा फॉन्ट फैमिली है यहाँ पे इंटर, ठीक है। तो इंटर फॉन्ट फैमिली हम यहाँ पे डालने वाले हैं, या तो आप कस्टम भी डाल सकते हैं अपने फॉन्ट, या फिर अगर आपके पीसी में वो फॉन्ट अवेलेबल होगा तो यहाँ पे ऑटोमेटिक ऐड हो जाएगा। तो फॉन्ट डालने के लिए आपको क्या करना है, टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है, यहाँ पे सर्च करना है फॉन्ट और आपको मिल जाएगा फॉन्ट फैमिली। बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे कुछ आते हैं, आपको अगर मोर फॉन्ट चाहिए तो आप मोर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे वो फॉन्ट का नेम डाल के देखेंगे। तो वो फॉन्ट का नाम था इंटर और इंटर है हमारे पास यहाँ पे। तो मैंने इसको ओके किया और यहाँ पे कौन सा वाला होने वाला है हमारे पास, उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो हमारा फ़ॉन्ट है रेगुलर वाला ले रहा हूँ यहाँ से और मैं ओके करता हूँ। तो यहाँ पे हमारे पास एक फ़ॉन्ट का फोल्डर आ चुका है जो कि पहले नहीं था, और एक इंटर नाम का एक फ़ॉन्ट आ चुका है यहाँ पे। तो अब मैं इसको सेलेक्ट कर सकता हूँ। तो यहाँ पे फ़ॉन्ट इंटर ऑटोमेटिक ये सिलेक्ट कर लिया है और मैं क्या करूँगा, अब इसके टेक्स्ट के साइज़ को इंक्रीज़ करूँगा। यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट जो टेक्स्ट है हमारे पास एंड्रॉयड में वो आता है हमारे पास 14। तो यहाँ पे कितना है इसका टेक्स्ट साइज़ वो हम देख लेते हैं यहाँ से, और यहाँ पे 16 एस पी। तो मैं इसका भी क्या कर लूँगा, फॉन्ट साइज़ को कर लूँगा 16 एस पी। तो इसके लिए क्या करेंगे हम यहाँ पे, यहाँ लिखेंगे हम टेक्स्ट और यहाँ पे लिखने वाले हम 14 के बजाय इसको हम कर लेंगे 16 एस पी। तो ये मैं हमारे पास हो चुका है और मे बी ये रेगुलर वाला नहीं है, ये हमारे पास बोल्ड वाला है, तो हम इसको बोल्ड में यूज़ कर लेंगे। तो हम यहाँ से एक और फॉन्ट ऐड कर लेंगे। न्यू पे जाने के बाद यहाँ पे आएगा आपके पास फॉन्ट रिसोर्स फाइल और यहाँ पे जाने के बाद आपके पास फॉन्ट है। तो यहाँ पे जाएंगे हम और लिखेंगे यहाँ पे फॉन्ट, और यहाँ पे एक और फॉन्ट को हम ऐड कर लेंगे यहाँ से। मोर फॉन्ट्स में जाने के बाद इंटर, और इंटर में क्लिक करेंगे हम और इंटर से हम ले लेंगे यहाँ से एक बोल्ड वाला फॉन्ट। ओके, तो यहाँ से मैंने बोल्ड वाला फॉन्ट भी ऐड कर लिया है और अब ये बिल्कुल वैसा दिख रहा है जैसा हमारे डिज़ाइन में, जैसे कि आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा कि ये हमारे डिज़ाइन में भी ऐसा है और यहाँ पे भी ऐसा है। इसके बाद हमें क्या चाहिए, एक बटन चाहिए जिसमें एक टेक्स्ट होगा और टेक्स्ट के अंदर एक क्या होगा, लोगो भी होगा। तो हम मैं आपको दिखाने वाला हूँ बटन का यूज़ कैसे करना है। तो मैंने ऐड किया एक बटन यहाँ पे, इसका मार्जिन वगैरह देख लेते हैं हम यहाँ से। तो इसको मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ से इसका 22 का मार्जिन है और इधर से 22 का मार्जिन है। तो मैंने इसको इधर से सेलेक्ट किया और यहाँ से मैंने इसको सेलेक्ट किया। ऊपर से मुझे इसको कितना मार्जिन देना है, 22। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ 22 और इस तरह से मुझे इसको देना है 20 का मार्जिन। तो यहाँ से मैं डाल देता हूँ इसको 20 का मार्जिन। अब मुझे क्या लिखना है इसमें, गेट इन टच। तो मैं यहाँ पे बटन के टेक्स्ट में लिख देता हूँ गेट इन टच। ओके, तो मैंने यहाँ पे गेट इन टच लिख दिया। अब क्या करना है, मुझे इस बटन के शेप डालना है और बटन के शेप में ये कलर होना चाहिए। तो यहाँ पे हम यहाँ पे यूज़ करने वाले कस्टम शेप जो कि हम बनाएंगे। तो हम कस्टम शेप बनाने के लिए क्या करते हैं, ड्रॉएबल पे जाते हैं, न्यू पे जाते हैं और यहाँ पे जाते हैं हम। न्यू पे जाने के बाद ऐड ड्रॉएबल रिसोर्स फाइल को हम क्लिक करते हैं। फिर यहाँ से हम सिलेक्टर को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पे डालते हैं हम शेप। तो यहाँ पे मैंने शेप सेलेक्ट कर लिया है और स्लेप शेप का नाम क्या होने वाला है हम वो बेसिकली यहाँ पे डालेंगे। तो ये क्या है, बटन है, तो मैं यहाँ पे डालने वाला हूँ बी टी एन और वो कलर होगा ग्रीन, तो मैं ग्रीन डाल देता हूँ और यहाँ पे डाल देते हैं शेप। यहाँ पे भी कैपिटल आप यूज़ नहीं कर सकते कुछ भी, तो मैं यहाँ डाल देता हूँ शेप। तो नेमिंग का बिल्कुल ध्यान रखना वरना ऑटोमेटिक ही आपके पास एरर आ जाएगा। मैं नेक्स्ट करता हूँ और फिनिश करता हूँ। अब शेप में क्या होता है, हमारे पास कुछ एट्रीब्यूट्स होते हैं। तो हम मैंने लगाया एक और यहाँ पे देखो आपके पास कुछ प्रॉपर्टीज आ रहे हैं, corners, gradient, padding, size, solid और स्ट्रोक। तो बेसिकली यहाँ पे क्या है, हम एक सिंगल कलर है तो सिंगल कलर के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, सॉलिड को यूज़ करते हैं। तो सॉलिड को मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ पे आ गया आपके पास कलर। तो कलर में आपके कौन सा कलर डालना है बेसिकली वो हमें यहाँ पे पूछ रहा है। तो हम यहाँ पे कलर डालने वाले हैं जो कि हमारे पास है, ये कलर है हमारे पास। तो यहाँ पे मुझे दिख नहीं रहा है वो कलर, मे बी ये शायद सेप हो इसलिए हमें ये कलर दिख नहीं रहा है। तो मैं एक काम करता हूँ, कलर जिला से मैं इसको कलर को पिक कर लेता हूँ। तो मैंने ये कॉपी कर लिया। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ और यहाँ पे मैं करता हूँ इस कलर को पेस्ट, लेकिन ये हो नहीं रहा है। मे बी शायद मैं कलर पिकर को सिलेक्ट नहीं कर रहा था इतनी देर से। अब मैंने यहाँ पे और ये जो कलर है हम इसको कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे कर देते हैं हम पेस्ट। और ये कलर हमारे पास कॉपी नहीं हो पा रहा है, मे बी शायद हमारे एक्सटेंशन में कुछ प्रॉब्लम हो, तो हम इसको करते हैं। और यहाँ पे आने के बाद मैं यहाँ पे करता हूँ इसको पेस्ट, और ये कलर हमारे पास नहीं चाहिए था, हमें चाहिए था ये वाला कलर, तो इसको कलर को कॉपी कर लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास हेक्स वैल्यू है, इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी। मैंने क्लिक किया यहाँ पे और यहाँ पे जाने के बाद एंड्रॉइड स्टूडियो पे चलते हैं और यहाँ पे करता हूँ मैं इसको पेस्ट। तो ये वाला कलर हमारे पास आ चुका है। अब जैसा कि आपको दिख रहा होगा इसमें कुछ रेडियस है इसके कॉर्नर्स पे, जो कि हमारे पास थर्टीन का मान लो या फिर ट्वेल्व का मान लो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं रेडियस डालने वाला हूँ, पहले मैं इसको क्लोज कर लेता हूँ। ये हमारा काम हो गया। अब यहाँ पे डालते हैं, यहाँ पे देखो कुछ और प्रॉपर्टीज आ रही है, प्रॉपर्टीज आ रही है। तो हमारे पास कॉर्नर्स है, तो कॉर्नर्स को रेडियस डालने के लिए हम यहाँ पे डालते हैं। और यहाँ पे हमारे पास पूछ रहा है कि हमें आपको कौन सा रेडियस डालना है, लेफ्ट में डालना है, राइट में डालना है, या फिर बॉटम में डालना है, या फिर टॉप में डालना है। तो हम यहाँ से करने वाले हैं, चारों तरफ डालने वाले हैं। तो हम नॉर्मली रेडियस को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से लिख देंगे थर्टीन डी पी। ओके, तो थर्टीन डी पी का आपको दिख रहा होगा यहाँ पे रेडियस आ चुका है, ठीक है। अब क्या करना है हमें, रेडियस हमने डाल लिया तो हमें और तो कुछ करना है नहीं, इसमें कुछ है नहीं, तो हम क्या करने वाले हैं, इसको डायरेक्ट अब यूज़ करने वाले हैं। तो इसका नेम क्या है, नेम है हमारे पास बटन ग्रीन शेप। तो कुछ नहीं करना है, इसमें जाने के बाद आपको यहाँ पे जाना है और लिखना है बैकग्राउंड, और इसके अंदर बेसिकली हम बैकग्राउंड डालने वाले हैं। तो बैकग्राउंड में हम डालने वाले हैं यहाँ पे बी टी एन और ग्रीन शेप। तो ये आप सिलेक्ट करते हैं, आपके पास ये कुछ उस टाइप का शेप तो बन गया, लेकिन इसका कलर चेंज नहीं हुआ। कलर चेंज इसलिए नहीं हुआ क्योंकि जो हम बटन यूज़ कर रहे हैं वो अलग टाइप का बटन है। आपको अगर इसका कलर चेंज करना है तो आपको टिंट में डालना होगा वो कलर जो कि हमने ये वाला कॉपी किया था। तो या तो आप यहाँ से कॉपी करके यहाँ पे इसको पेस्ट कर दीजिए और एंटर करने के बाद आपके पास कलर चेंज हो जाएगा। और मैं चलता हूँ स्प्लिट में, और स्प्लिट में मैं इसके टिंट को डालना था, बैकग्राउंड टिंट को नहीं डालना था, और इसको मैं हटा दूंगा तो ऑटोमेटिक ये कलर इसका चेंज दिख जाएगा आपको। ओके, लेकिन मुझे इसका शेप भी चेंज करना है, तो शेप चेंज करने के लिए क्या करेंगे, हम इसको भी हटा देते हैं और शेप चेंज करने के लिए मैं इसको क्या कर लूँगा, ऐप कॉम्पैक्ट बटन में कर लूँगा कन्वर्ट। तो यहाँ पे मैंने एंड डाला और यहाँ पे मैंने क्या किया, ऐप कॉम्पैक्ट बटन सेलेक्ट किया। तो ये आपको दिख रहा होगा कि इसका शेप भी चेंज हो गया और इसका टेक्स्ट भी वैसा, सॉरी इसका बैकग्राउंड भी वैसा आ चुका है। तो ऐप कॉम्पैक्ट बटन में मैंने ये शेप डाल दिया है। अब इसके बाद क्या करना है, मुझे इसका जो टेक्स्ट है उसको मुझे इसके अंदर लेके आना है। तो इसका जो टेक्स्ट है वो कितने अंदर है, इससे सोलह, बेसिकली आपको दिख रहा होगा यहाँ पे ये सोलह डी पी का मार्जिन है इसके अंदर, सॉरी पैडिंग है इसके अंदर। तो मैं यहाँ से डाल लूँगा इसके अंदर एक पैडिंग, पैडिंग डालते हैं यहाँ पे और यहाँ पे डालेंगे हम सोलह, या कि सॉरी सिक्सटीन, सोलह मैंने पैडिंग डाल लिया यहाँ पे और एंटर करते हैं। तो यहाँ पे सोलह डीपी का पैडिंग डालते हैं, हमारे पास बिल्कुल भी वैसा बटन बन चुका है। लेकिन इसके जो टेक्स्ट है वो हमारे पास ऑल कैपिटल आ रहे हैं, इसको हमें क्या करना है, स्मॉल करना है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, ऑल कैप्स, जो कि मैंने आपको पहले भी बताया है। और यहाँ पे क्या कर देंगे, ट्रू है बाय डिफॉल्ट, तो इसको हम क्या कर देंगे, फॉल्स कर देंगे। तो यहाँ पे क्या हुआ, जो इसका टेक्स्ट है वो ऑटोमेटिक स्मॉल हो चुका है। अब क्या करना है, एक चीज़ आपको दिख रहा होगा कि इधर से तो सोलह है और लेकिन ऊपर से क्या है इसमें ट्वेंटी का है। तो मैं क्या करूँगा, इसको पैडिंग जो मैंने दिया है उसको मैं क्या करूँगा, पैडिंग लेफ्ट से दे देता हूँ मैं एक तो इसको सिक्सटीन डी पी और पैडिंग राइट से दे दूंगा मैं इसको सिक्सटीन डी पी। तो मैंने इसको कॉपी कर लिया और राइट में दे दिया मैंने सिक्सटीन डी पी और टॉप और बॉटम से मैं क्या कर दूंगा इसको ट्वेंटी ट्वेंटी डी पी का दे दूंगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ट्वेंटी डी पी और यहाँ पे मैं क्या कर दूंगा, टॉप कर दूंगा और नीचे मैं क्या कर दूंगा, बॉटम कर दूंगा। तो आपको दिख जाएगा कि बिल्कुल वैसा शेप बन जाएगा हमारा। तो ये बिल्कुल अब हमारा वैसा शेप बन चुका है, लेकिन वैसा शेप नहीं बना है क्योंकि हमें एक चीज़ हमें और ऐड करनी है इसमें यहाँ पे, जो कि हमारा आइकन। तो यहाँ पे क्या होता है, आप अगर किसी भी चीज़ में आप एक आइकन यूज़ करना चाहते हैं तो उसमें आपको क्या लिखना पड़-, पड़ता है, ड्रॉएबल। और जैसे आप ड्रॉएबल लिखेंगे तो आपको पूछ रहा है स्टार्ट में चाहिए या फिर एंड में चाहिए या फिर बॉटम में चाहिए या लेफ्ट में चाहिए या राइट में चाहिए, ठीक है। तो हमें क्या चाहिए यहाँ पे, बिल्कुल राइट में या फिर इसको अपन एंड भी बोल सकते हैं। तो हमें चाहिए राइट में, तो हम राइट को, राइट को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पे हमें कौन सा डालना है आइकन, एरो वाला। तो यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेंगे एरो। यहाँ पे मैंने एरो लिखा और ये हमारे पास एरो आ चुका है। तो ये देखो आपके पास एक एरो का आइकन आ चुका है। तो अब क्या करना है, हमें एरो के बीच में थोड़ी सी पैडिंग डालनी है, यानी कि इसके बीच में या फिर मार्जिन डालना है। तो मैंने इसको सिलेक्ट किया या फिर इसको सिलेक्ट किया, तो इसके बीच में कितने का मार्जिन है, टेन का मार्जिन है। तो मैं यहाँ पे क्या डालूंगा, ड्रॉएबल। अब हमारे पास आएगा ड्रॉएबल पैडिंग के नाम से एक एट्रीब्यूट। तो इसमें मुझे कितना डालना है, टेन डी पी। जैसे मैंने टेन डी पी डाला तो ये देखो आप बिल्कुल वैसा का वैसा हमारे पास बन चुका है। ओके, तो यहाँ तक तो हमने कंप्लीट कर लिया। अब चलते हैं अपने डिज़ाइन वाले पार्ट में। अब क्या करना है, हमें एक चाहिए इमेज जिसमें होगा सर्कल। सर्कल इमेज के लिए हमारे पास दो, दो चीज़ें होती है, या तो आप इसको कार्ड के अंदर इसको डाल के इमेज को सर्कल बना लो, या फिर क्या करो कि एक लाइब्रेरी आती है सर्कल इमेज नाम से, आप उसको सर्च करके आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं, जो कि हम फ्यूचर में देखेंगे। फिलहाल मैं यहाँ पे कार्ड व्यू लगाने वाला हूँ। तो यहाँ पे एक कार्ड व्यू के नाम से एक व्यू, तो यहाँ पे मैं डालने वाला हूँ कार्ड, और यहाँ पे मैंने डाला कार्ड, और यहाँ पे हमारे पास आ गया एक कार्ड व्यू। तो मैं बेसिकली इसको ऐड किया मैंने और ये हमारे पास कार्ड आ चुका है। अब मुझे इसको कंस्टेंट करना है, तो कंस्टेंट करना है या तो इसके नीचे कर लो या फिर इनके साइड में कहीं भी कर लो। तो मैं एक बार के लिए इसके साथ कर लेता हूँ इसको कंस्टेंट, और इसकी कुछ हाइट और वो होने वाली है फिक्स, तो मैं इसके हाइट वगैरह को देख लेता हूँ। तो इसकी हाइट कितने होने वाली है और वेट कितने वाली है। ये हमारे पास विड्थ है इसकी और ये हमारे पास हाइट है जो कि है वन सेवेंटी सिक्स। तो इसका भी हम यहाँ पे डाल लेंगे वन सेवेंटी सिक्स, जो कि हमारे पास फिक्स देने वाले हैं। तो वन सेवेंटी सिक्स मैंने इसकी विड्थ डाल दी और इसकी हाइट भी कितनी मैंने डाल दी, वन सेवेंटी सिक्स डी पी मैंने इसकी विड्थ भी डाल दी। तो ये हमारे पास स्क्वायर आ चुका है जो, लेकिन ये कार्ड है हमारा। अब मैं देख लेता हूँ इसको, ये कित-, यहाँ से मैंने कंस्टेंट किया तो ये इससे कितना दूर पे है। इसको मैंने सेलेक्ट किया और मैं यहाँ पे गया तो ये कितने का है, फिफ्टीन का मार्जिन है इस पर। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, फिफ्टीन का मार्जिन डाल दूंगा, सॉरी फिफ्टी का मार्जिन डाल दूंगा। तो ये फिफ्टी के मार्जिन पे आ चुका है। अब ये हमें इसको सर्कल करना है, तो सर्कल कार्ड की कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है जिसमें आता है रेडियस। हम तो इसमें रेडियस डालेंगे, कार्ड कॉर्नर रेडियस। तो यहाँ पे जितना है इसका साइज उसका आधा अगर हम डाल देते हैं तो ये ऑटोमेटिक राउंड हो जाता है। तो 176 है तो उसका आधा हम डाल लेते हैं या फिर 100 डाल लेते हैं तो भी ऑटोमेटिक वो हो जाएगा। तो मैंने डाला तो ये ऑटोमेटिक ये सर्कल हो चुका है। अब मुझे क्या करना है, इस सर्कल के अंदर हमें चाहिए एक इमेज। तो क्या करूँगा मैं, इस कार्ड व्यू के अंदर एक डालने वाला हूँ इमेज व्यू। तो मैंने इस कार्ड व्यू के अंदर डाला एक इमेज व्यू, तो ये हमारे पास इमेज आ चुका है, लेकिन ये इमेज हमारे पास स्मॉल है। तो मैं क्या करूँगा, इस इमेज को मैच पेरेंट कर दूंगा। तो यहाँ से मैंने मैच पेरेंट कर दिया और इधर से भी मैंने इसको मैच पेरेंट कर दिया। तो ये हमारे पास बिल्कुल सर्कल में आ चुका है। जितना हमारा कार्ड का एरिया था उतना एरिया इस इमेज ने ले लिया है। अब बेसिकली मुझे इसमें इमेज यूज़ करना है, तो इमेज यूज़ करने के लिए मैं चलता हूँ कोड पे और यहाँ पे जाने के बाद अपने एस आर सी में मैं अपना एवतार डाल लूँगा। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ एवतार, जो कि हमारा इमेज है, और ये एवतार यहाँ पे आ चुका है। ओके, और ये दिख रहा होगा आपको कि ये नीचे से वाइट है और ऊपर से भी वाइट है। तो इसमें मैंने एक प्रॉपर्टी बताई थी आपको, स्केल टाइप, और स्केल टाइप को हम क्या कर देंगे यहाँ से सेंटर क्रॉप। जैसे सेंटर क्रॉप करूँगा तो ऑटोमेटिक ये क्रॉप होके ऑटोमेटिक फिक्स हो जाएगा। तो ये भी हमारे पास हो चुका है, लेकिन हमने कार्ड को अभी तक मार्जिन नहीं दिया है साइड से। तो मैं देख लेता हूँ इसके यहाँ पे कितना मार्जिन है, 20 का। तो मैंने इसको क्या किया, अरेंज किया यहाँ से, और इधर से मैंने मार्जिन डाल देता हूँ मैं इसको मार्जिन लेफ्ट, और यहाँ से डाल दूंगा मैं इसको 20 डीपी। तो 20 डीपी डालते ही मेरे पास इधर से भी ये मार्जिन आ चुका है। अब मैं वापस चलता हूँ डिज़ाइन पे और देख लेते हैं हमारा कितना कंप्लीट हो चुका है। यहाँ तक हमारा कंप्लीट है। इसके बाद हमारे पास एक शेप है जिसके अंदर एक, या फिर एक मान लो इसको ये बटन है और उसके अंदर हमारे पास एक आइकन है और इसके बाद हमारे पास इसके अंदर एक टेक्स्ट है। मैं इस टेक्स्ट को कॉपी कर लेता हूँ। एक नॉर्मल हम बटन लेने वाले हैं, इसके लिए हम शेप नहीं बनाएंगे और इसको मुझे कार्ड के अंदर पेस्ट नहीं करना है, बाहर ही पेस्ट करना है। तो मैं बाहर लगा लेता हूँ इसको, और मैंने इसको कंस्ट्रेंट किया है इसके साथ, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है ये भी 20 डीपी के मार्जिन पे ही होगा। जैसे कि आपको मैं दिखा दूँ तो ये भी 20 के मार्जिन पे ही है। तो मैंने इसको इसके साथ कंस्ट्रेंट कर लिया, यानी कि ये 20 डीपी के मार्जिन इधर से आ चुका है, और मैं इसको इसके साथ कंस्ट्रेंट कर लेता हूँ और यहाँ से मैं इसके देख लेता हूँ कितने, कितना ज़्यादा इसके साथ मार्जिन है। तो 15 डीपी का मार्जिन है इस पर, तो मैं यहाँ से डाल देता हूँ 15 या फिर 16। तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ 15, जितना है उतना। अब इसके बाद इसके हाइट को देख लेते हैं। तो हाइट को देखने की जरूरत नहीं है, सॉरी विड्थ को देखने की जरूरत नहीं है। मैं जो इसके टेक्स्ट है उसको कॉपी करके बेसिकली यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने पेस्ट किया तो ये ऑटोमेटिक ये आ चुका है। अब मुझे इसके बटन का जो कलर है वो हमें कलर डालना है। तो ये कलर यहाँ पे हमारे पास शो हो रहा है, इसको मैंने कॉपी किया और यहाँ पे बैकग्राउंड टिंट में जाने के बाद इसके हम डाल देंगे बैकग्राउंड टिंट, और बैकग्राउंड टिंट में जाने के बाद हम इसको कर देंगे पेस्ट। तो बेसिकली उसका कलर भी चेंज हो चुका है। अब यहाँ पे टेक्स्ट है, टेक्स्ट का कलर भी हमारे पास चेंज है, तो हमने टेक्स्ट को सिलेक्ट किया और ये टेक्स्ट का कलर हमारे पास ये है। मैंने इसको कॉपी किया और यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे हम लिखेंगे टेक्स्ट। टेक्स्ट लिखा मुझे और टेक्स्ट का कलर चेंज करना है, तो मैंने यहाँ पे टेक्स्ट कलर पे जाके इसको कर दिया पेस्ट। तो ये टेक्स्ट का कलर भी हमारा वैसा हो चुका है। और ऊपर वाला टेक्स्ट है, इसका कलर हमारे पास ब्लैक ही है, तो हम इसको ब्लैक ही रहने देंगे। ओके, अब मुझे यहाँ पे एक छोटा सा सर्कल लगाना है, ठीक है, जो कि हमारे पास है डॉट वाला।
तो मैं या तो इसको एक्सट्रैक्ट कर लूँ, एक्सट्रैक्ट ही कर लेते हैं इसको क्योंकि ये हमारे काम आने वाला है। तो मैंने गया एस वी जी में और प्रीव्यू में देख लिया, यही निकलने वाला है। एक्सपोर्ट किया और यहाँ पे मैं जाने के बाद इसको नेम दे डाल लेते हैं इलिप्स, और यहाँ पे एंड्रॉयड में जाने के बाद न्यू पे जाने के बाद वेक्टर एसेट में जाने के बाद यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लूँगा अपने इलिप्स वाले एस वी जी को, और नेक्स्ट करने के बाद इसको करूँगा फिनिश। अब यहाँ पे सेम मैंने आपको बताया था, आपको अगर इसमें ड्रॉएबल डालना हो तो क्या करना है, यहाँ पे सर्च करना है ड्रॉएबल, और ड्रॉएबल हमें कहाँ डालना है, यहाँ पे स्टार्टिंग में, तो स्टार्ट में या फिर लेफ्ट में। तो मैं लेफ्ट में सेलेक्ट कर लेता हूँ और ये जो इलिप्स है मेरे पास इसको मैं सेलेक्ट कर लूँगा। तो ये हमारे पास आ चुका है एक इलिप्स भी, ठीक है। तो ये यहाँ तक हमने कंप्लीट कर चुके हैं यहाँ का डिज़ाइन। नेक्स्ट अब हमें क्या करना है कि यहाँ पे एक टेक्स्ट व्यू आएगा जिसमें हमें कुछ लिखना है। तो मैं इसको कर लेता हूँ कॉपी, और कॉपी करने के बाद यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे ऐड करते हैं एक टेक्स्ट व्यू। अब देख लेते हैं इसके साथ इसका कितना मार्जिन है, ट्वेंटी का है। इसको सिलेक्ट करके इसके साथ कंस्टेंट करूँगा और इसको सिलेक्ट करूँगा और इसके साथ मैं इसको कंस्टेंट कर दूंगा। बेसिकली यहाँ पे हम गाइड भी यूज़ कर सकते थे एक, जिससे क्या होता एक साथ सारे को हम गाइड कर लेते, लेकिन मैं यहाँ पे यूज़ नहीं कर रहा हूँ, आप कर लेना। मैं यहाँ पे ट्वेंटी डाल देता हूँ इसको टॉप से मार्जिन, तो यहाँ पे मैंने ट्वेंटी डाल दिया और इसके अंदर जो टेक्स्ट है वो मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। अब देखोगे आप यहाँ पे कि ये जो है टेक्स्ट वो सिंगल लाइन में आ गया, जबकि यहाँ पे हमारे पास रॉब के बाद यहाँ पे डिफरेंट लाइन में है। तो इसको करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे जाने के बाद आप यहाँ पे लगा सकते बैक स्लैश एन, जो कि आपने Kotlin में सीखा होगा या किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में सीखा होगा कि नेक्स्ट लाइन में जाने के लिए हम क्या डालते हैं उसमें बैक स्लैश एन। तो यहाँ पे हमारे पास डबल लाइन में आ चुका है। अब इसके बाद क्या करना है, हमें इस टेक्स्ट का कलर चेंज करना है। तो टेक्स्ट का कलर हमारे पास ये है, तो मैं इसको कॉपी करता हूँ और टेक्स्ट लिखते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे टेक्स्ट के कलर में डाल लेता हूँ मैं इसको और कर देता हूँ पेस्ट। ये टेक्स्ट हाईलाइट था, मुझे टेक्स्ट हाईलाइट पे नहीं डालना था, तो मुझे टेक्स्ट कलर पे डालना था ये। तो टेक्स्ट कलर ये है मेरे पास, इसको मैंने किया पेस्ट, तो ये हमारे पास टेक्स्ट का कलर आ चुका है। अब देख लेते हैं इसमें कोई फॉन्ट यूज़ किया हुआ है। तो फॉन्ट फैमिली यहाँ पे जो होगा, यहाँ पे मैं देख लेता हूँ कौन सा फॉन्ट है। यहाँ पे है चैम्प मैन के नाम से एक फॉन्ट है, तो मैं देख लेता हूँ ये फॉन्ट हमारे पास अवेलेबल है या नहीं। फॉन्ट पे गया मैं, फॉन्ट पे जाने के बाद फॉन्ट फैमिली पे चलते हैं और यहाँ पे नीचे जाने के बाद करते हैं मोर फॉन्ट और यहाँ पे डालते हैं चैम्प मैन। तो चैम्प मैन के नाम से हमारे पास कोई भी फॉन्ट यहाँ पे नहीं है, तो एक बार और डालता हूँ मैं, तो यहाँ पे नहीं है। तो अब क्या करने वाले हैं हम, इस फॉन्ट को हम यहाँ से डाउनलोड करेंगे। मैं गूगल पे जाता हूँ और गूगल पे जाने के बाद मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ चैम्प मैन फॉन्ट। मैंने यहाँ पे ऐड किया, डाउनलोड पे गया मैं, आपको कोई भी लिंक पे चल जाना है, आपको मिल जाएगा सेम फॉन्ट। तो ऐसा ही कुछ ये फॉन्ट है, तो हम यहाँ से इसको डाउनलोड करने वाले हैं। ये वाला फॉन्ट है हमारे पास, तो हमने इसको क्या किया, डाउनलोड किया और ये हमें ले गया डाउनलोड के पेज पे और मैं यहाँ से इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। और ये हमारे पास डाउनलोड हो चुका है। डेस्कटॉप पे मैं इसको, सॉरी, डाउनलोड में इसको मैं सेव कर रहा हूँ और यहाँ पे जाने के बाद मैं इसको ओपन कर रहा हूँ और यहाँ पे मेरे पास एक जिप फाइल आया है, मैं इसको एक्सट्रैक्ट करूंगा। एक्सट्रैक्ट करने के बाद मुझे इसमें फॉन्ट मिल जाएगा। तो ये हमारे पास चैम्पमैन के नाम से एक फोल्डर है, चैम्पमैन के हमारे पास फॉन्ट्स आ चुके हैं। हम यहाँ से कौन सा यूज़ करने वाले हैं वो हम देख लेते हैं। तो हमारे पास जो ये चैम्प है वो बोल्ड वाला है, तो मैं यहाँ से बोल्ड को ले लूँगा। तो मैं यहाँ पे एक सिलेक्ट कर लेता हूँ, मुझे ये वाला सही लग रहा है, तो मैं इसको सिलेक्ट करके ये वाला, तो मैं इसको क्या कर लेता हूँ, कॉपी कर लेता हूँ। और कॉपी करने के बाद इसको मैं कहीं और आके पेस्ट कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पे पेस्ट कर लिया और इसका मैं डाल देता हूँ नेम चैम्प मैन।
और चैम्पमैन डाल लिया मैंने। और यहाँ पे आप एंड्रॉयड स्टूडियो में आने के बाद अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इसको कैंसिल करता हूँ यहाँ से। यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ से करता हूँ मैं इसको कॉपी, और कॉपी करने के बाद अपने इस पे आने के बाद यहाँ पे कर दूंगा मैं इसको पेस्ट। तो ये हमारे पास फॉन्ट आ चुका है एक। अब मैं, मुझे कुछ नहीं करना है, यहाँ पे डालना है और यहाँ पे मुझे मिल जाएगा एक चैम्पमैन के नाम से, तो मैं इसको सिलेक्ट कर लिया और ये देखो बिल्कुल वैसा का वैसा फॉन्ट आ चुका है। अब इसके टेक्स्ट साइज को हम देख लेते हैं। टेक्स्ट साइज ऑब्वियस सी बात है वो बड़ा है, तो हम इसके टेक्स्ट साइज को देख लेंगे। तो टेक्स्ट साइज जो हमारे पास यहाँ पे है सिक्सटीन एस पी, तो हम यहाँ पे इसको सिक्सटीन एस पी सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे टेक्स्ट पे गया मैं और यहाँ पे लिख देता हूँ मैं टेक्स्ट, और यहाँ पे लिख देंगे हम सिक्सटी एस पी। तो ये सिक्सटीन एस, सिक्सटी एस पी हो चुका है, लेकिन ये बहुत बड़ा टेक्स्ट हो गया हमारे पास यहाँ पे। तो मैं इसको छोटा करने वाला हूँ, थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं इसको। यहाँ से लिख लेते हैं हम फोर्टी एट, फोर्टी एट भी बहुत बड़ा है, थर्टी फोर, तो थर्टी फोर सही है और थर्टी फोर सही लग रहा है मुझे, तो मैंने यहाँ से इसको सिलेक्ट कर लिया। बेसिकली थोड़ा सा फ़ॉन्ट का दिक्कत है, तो हमें अच्छे से देखना पड़ेगा कौन सा फ़ॉन्ट यूज़ हुआ है, कौन सा फ़ॉन्ट यूज़ नहीं हुआ है। इसके नीचे हमारे पास एक और टेक्स्ट व्यू है, तो एक टेक्स्ट व्यू हम और ऐड कर लेते हैं। और मैंने इसको कंस्ट्रेंट किया यहाँ से, इसको मैंने कंस्ट्रेंट किया टॉप से इसके साथ, और यहाँ से मैं दे देता हूँ इसको मार्जिन ट्वेंटी डी पी का। तो ट्वेंटी डी पी का मैंने मार्जिन दे दिया यहाँ से। अब इसमें जो टेक्स्ट है उसको हम कॉपी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ से कॉपी किया और इस टेक्स्ट को मैं यहाँ पे आके पेस्ट कर देता हूँ। सेम चीज़ जहाँ जहाँ पे आपको वर्किंग के बाद बैकस्लैश एस एन लगाना है तो मैं वो, मैं भी लगा लेता हूँ यहाँ पे, या आप तो यहाँ से लगा लो या फिर आप स्प्लिट में जाके लगा लो। तो वर्किंग के बाद बैकस्लैश एन, तो ये नेक्स्ट लाइन में आ गया। इसके बाद हमें कहाँ चाहिए, टू दी पे। तो यहाँ पे आने के बाद मैंने यहाँ पे भी बैकस्लैश एन लगा लिया है और यहाँ हमारे पास बिल्कुल ये जैसा चाहिए था हमें वैसा आ चुका है। एक चीज़ हम ऐसे इसको यूज़ नहीं कर सकते हैं, तो इसको यूज़ करने के लिए हमें ये लगाना पड़ता है। इस पर आप राइट क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दो कोटेशन लगाने पड़ते हैं, जिससे आप अब इसको एंड को यूज़ कर सकते हैं, वरना आप जैसे रन करते आपके पास एरर आता। ओके, तो ये हमने कर लिया। अब यहाँ पे चलते हैं वापस से डिज़ाइन पे। डिज़ाइन पे चलने के बाद हमें इसका फॉन्ट का कलर चेंज करना है, जो कि हमारे पास यही वाला फॉन्ट का कलर है। तो हम इसके टेक्स्ट पे जाएंगे और टेक्स्ट में जाने के बाद हम यहाँ पे लिखेंगे टेक्स्ट कलर में इसको कर देंगे कलर को पेस्ट। तो ये हमारे पास टेक्स्ट कलर आ चुका है। नेक्स्ट हमें क्या करना है, एक जो इमेज था उसको हमें ऐड करना है। तो यहाँ पे हम इमेज व्यू में जाएंगे और इमेज व्यू में ऐड जाके ये जो हमारे पास फ्लावर था इसको हम सिलेक्ट करते हैं और ये हमारे पास फ्लावर आ चुका है। ट्वेंटी डी पी का इधर से मार्जिन देना है और ये हमारे पास टॉप से है। मैंने इसको यहाँ से मार्जिन दे दिया है एट्टी का। एट्टी बहुत ज़्यादा है मेरे हिसाब से, तो मैं यहाँ से देने वाला हूँ इसको फोर्टी। मे बी इसके वजह से थोड़ा सा हमारा लेआउट ख़राब हो चुका है, तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से मैं इसको थर्टी टू डी पी का मार्जिन दे देता हूँ। और इसके नीचे हमारे पास क्या आने वाला है, एक इमेज व्यू आने वाला है, तो ये भी हमारे पास सही है। अब इसके बाद एक और इमेज भी ले लेते हैं जो कि हमारे पास होने वाला है ट्री वाला। तो मैंने ट्री को सिलेक्ट किया और ये ट्री किसके नीचे होने वाला है, इसके नीचे। तो मैंने इसको नीचे इसको सिलेक्ट कर लिया और इसको मैं कंस्ट्रेंट कर लेता हूँ इधर से, और इसको मैं कंस्ट्रेंट कर लेता हूँ इधर से। ओके, और इसको मैं पिक्सल थ्री ए के हिसाब से अरेंज कर लेता हूँ, जो कि हमारा मोबाइल है उस हिसाब से। तो और ये हमारे पास ट्वेंटी ट्वेंटी डी पी के मार्जिन पे दिखने वाला है, तो मैं इसको इधर से ट्वेंटी का दे देता हूँ और इधर से भी मैं इसको ट्वेंटी डी पी का मार्जिन दे दूंगा, जिससे कि यह क्या होगा, ट्वेंटी डी पे आके असाइन हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने ट्वेंटी डी का दे दिया, इधर से भी हमारे पास ट्वेंटी डी का है। टॉप से इस पे कुछ मार्जिन है जो कि है ट्वेंटी फोर का, तो मैं यहाँ पे ट्वेंटी फोर नहीं डालने वाला हूँ, मैं यहाँ पे सिक्सटीन डाल देता हूँ, मोर देन इनफ है। और ये बिल्कुल हमारा डिज़ाइन बन चुका है जैसा हमने यहाँ पे देखा। अब एक काम करते हैं, इसको रन करते हैं और रन करने से पहले हम देख लेते हैं कुछ एरर आ रहा है अपने XML के कोड में। तो हम चलते हैं यहाँ पे स्प्लिट में और देख लेते हैं कहाँ पे एरर है। ये रेड लाइन पे हमारे यहाँ पे एरर दिखा रहा है, वो हमारे पास यहाँ दिखा रहा है, तो हम इसको देख लेते हैं क्या एरर है। एक यहाँ पे एंड है, तो यहाँ पे इसको भी हमें ऐसे करना था और ये हमारे पास एरर इसकी गॉन हो चुकी है। अब इसको हम रन कर लेते हैं और देख लेते हैं अपने एंड्रॉइड डिवाइस में ये कैसा दिखने वाला है। ये खराब हुआ है, इसको ध्यान मत देना, ये ऑटोमेटिक सही हो जाएगा। और बिल्ड देख लेते हैं, हमारे कोई दिक्कत तो नहीं है, बिल्ड में कोई दिक्कत नहीं है। और ये हमारी एप्लीकेशन रन हो चुकी है और जैसा हमने चाहा था वैसा का वैसा हमारे पास डिज़ाइन बन के आ चुका है। तो कॉन्ग्रेचुलेसन लिख दो, आपका भी अगर ये एप्लीकेशन बिल्कुल ऐसा बन चुका है तो। बस ये जो कलर है वो कलर हमें इसलिए ऐसा नहीं आया क्योंकि ये इस कलर पे फिल्टर लगाया हुआ है। बेसिकली अगर मैं फिल्टर को हाइड करूँगा तो ये कलर भी इसमें भी ब्लैक ही है। अगर आप तक इस यहाँ तक इसको कंप्लीट कर चुके हैं तो अपने लिए, हमारे लिए और सभी के लिए एक लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को कंटिन्यू देखते रहें। और अगर आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप बीच में हमें पूछ सकते हैं कमेंट में, हम आपकी हेल्प ज़रूर करेंगे। तो मूव करते हैं अपने नेक्स्ट सेक्शन में। मैं इसको करता हूँ क्लोज। हमने Figma का कुछ काम नहीं है, इसका भी कुछ काम नहीं है, तो और इन चीज़ों का भी कुछ काम नहीं है, तो मैंने इसको कर लिया क्लोज। और एंड्रॉइड स्टूडियो में जाने के बाद मैं इसको प्रोजेक्ट को कर लेता हूँ एक्सपोर्ट। ये जो आपको ये ख़राब दिख रहा है इसके लिए कुछ नहीं करना है आपको। मैंने आपको बताया था लेआउट रिफ्रेश नाम के कुछ एट्रीब्यूट होता है इसमें। डिज़ाइन में चलते हैं हम यहाँ पे और यहाँ पे आपको मिल जाएगा एक, और ये ऑटोमेटिकली सही हो चुका है, लेकिन आप आर दबाओगे कैपिटल आर तो ये रिफ्रेश हो जाता है। ओके, मैं इसको एक्सपोर्ट कर लेता हूँ। बिल्ड में जाने के बाद यहाँ पे जाते हैं एक्सपोर्ट पे, सॉरी बिल्ड में जाने के बाद नहीं, यहाँ पे जाते हैं अपन एक्सपोर्ट पे और एक्सपोर्ट कर लेते हैं हम इसको। एक्सपोर्ट हमें कहाँ करना है, अपने एंड्रॉयड के प्रोजेक्ट में। ऑल प्रोजेक्ट में जाने के बाद Figma टू ऐप हमने एक्सपोर्ट कर लिया है और इसको करते हैं हम यहाँ से क्लोज। तो हम यूआई का सेक्शन तो हमने क्लियर कर दिया है और जो बाकी चीज़ें बची हुई है वो हम आगे क्लियर करेंगे। तो अब हम चलते हैं यहाँ पे बैकएंड के साइड। तो बैकएंड में क्या होता है वो अभी हम डिस्कस करेंगे। मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं प्रोजेक्ट का नेम डालता हूँ बैकएंड ऑफ एंड्रॉयड। तो यहाँ हम डाल देंगे बैकएंड। तो यहाँ पे मैंने बैकएंड डाल दिया और क्रिएट किया एक प्रोजेक्ट को। ये बिल्ड हो रहा है हमारा प्रोजेक्ट। ग्रेडल बिल्ड हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। तो अब देखते हैं बैकएंड क्या है। जैसा कि हमने यहाँ पे अपने स्क्रीन को डिज़ाइन किया था, तो जो हमारा एप्लीकेशन होता है उसमें हम सिर्फ डिज़ाइन नहीं करते हैं बल्कि वो फंक्शनैलिटी भी काम भी करनी चाहिए। अगर हम किसी बटन पे क्लिक करते हैं तो वो वर्क भी करना चाहिए। जैसे कि मैं आपको दिखा दूँ, हमने जो एप्लीकेशन बनाया था तो इसमें एक बटन है और यहाँ पे अगर इस पर कुछ क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ पे कुछ भी नहीं हो रहा है, तो ये एप्लीकेशन किसी काम का नहीं है।
ये सिर्फ देखने के लिए एप्लीकेशन है, लेकिन हम इसमें कुछ कर नहीं सकते हैं। तो करने के लिए क्या करना पड़ता है, हमें इसमें बैकएंड का कोड ऐड करना पड़ता है। तो बैकएंड के कोड ऐड करेंगे हम, इससे क्या होगा, इस बटन की हम फंक्शनैलिटी को डिक्लेयर करेंगे कि इस बटन के क्लिक पे यहाँ पे क्या होना चाहिए, या फिर इस इमेज पे क्लिक पे क्या होना चाहिए, या फिर अगर कुछ चीज़ें हैं और होती है अपने एप्लीकेशन में तो वहाँ पे वो चीज़ें कैसे काम करेगी। तो ये चीज़ भी हमारा ही काम होता है कि हम इसको करके दें। अगर हमें कोई यूआई बनाने के लिए बोलता है तो ये नहीं बोलेगा कि आप इसको डिज़ाइन करके दे दें, बल्कि आपको इसको इस बटन के क्लिक पे जो वर्क होना चाहिए वो भी आपको करके देना होगा। तो इन सभी काम को करने के लिए हम जाते हैं अपने बैकएंड के कोड। तो हम यहाँ पे एक एप्लीकेशन छोटा सा बनाएंगे और उसमें हम अपने बैकएंड को यूज़ करें। तो चलते हैं अपने एप्लीकेशन पे और यहाँ पे चलता हूँ मैं बैकएंड के कोड पे। जैसा कि आपको पता होगा यहाँ पे तो हम यूआई क्रिएट करते हैं और यूआई की बैकएंड को हम यहाँ पे लिखते हैं। तो आपको यहाँ पे कुछ फाइल दिख रही होगी जिसमें यहाँ पे सबसे पहले हमारे पास है package dot com example backend. तो ये हमारे यहाँ पे दिख रहा होगा आपको कि हमारे एप्लीकेशन का नेम है जो हमने डाला था। अगर आप यहाँ पे कोई और एप्लीकेशन का नेम डालते, जो भी हमारे एप्लीकेशन बना रहे हैं, तो वो सेम नाम हमारे पास आता। इसका काम क्या है, इसका काम ये है कि मतलब एक फोल्डर क्रिएट करना और उसमें क्या होगा, हमारे कोड रहेंगे उसको ऑर्गेनाइज करने का काम करता है। तो पैकेज का काम ये होता है। तो अब हमारे पास आता है इंपोर्ट। तो इसमें क्या होता है कि अगर जो भी चीज़ हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि मान लो मैंने ऐप कॉम्पैक्ट एक्टिविटी यूज़ किया है तो इसको मैंने इंपोर्ट किया है। अगर मैं इसको इंपोर्ट नहीं करता तो मैं इसकी क्लासेस की फाइल को मैं यूज़ नहीं कर पाता। अगर मैं यहाँ से इसको रिमूव करता हूँ तो मेरे पास एक एरर आएगी, जैसा कि आपको ये दिख रहा होगा, कॉम्पैक्ट एक्टिविटी को मैं यूज़ नहीं कर सकता। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको इंपोर्ट करना पड़ेगा कि मैं इसको यूज़ कर सकूं। और ये हम ऐप कॉम्पैक्ट एक्टिविटी क्यों यूज़ करते हैं और ये जो ओएस बंडल हम ये क्यों यूज़ करते हैं, ये हमारे बेस क्लास है हमारे एक्टिविटी का। ये किस काम आता है, हमारे एक्टिविटी के बीच डाटा पास करने के काम आता है। तो यहाँ पे हमारे पास एक क्लास है मेन एक्टिविटी के नाम से, जो कि हमारी मेन स्क्रीन है। इसके अंदर हम जो भी चीज़ करना चाहते हैं इस वाले ब्रैकेट के अंदर ही हम करेंगे। ये जो हमारा करली ब्रेसेस है इसके अंदर। तो सबसे पहले हमारे पास आता है एक ऑन क्रिएट फंक्शन जो कि हमने ओवरराइट किया है। और यहाँ पे आपको एक, एक कॉलन दिख रहा होगा, इसमें क्या किया मैंने, मेन एक्टिविटी में ऐप कॉम्पैक्ट एक्टिविटी को एक्सटेंड किया है। जैसे कि जावा में होता था तो जावा में यहाँ पे एक्सटेंड लिखते थे, Kotlin में हम यहाँ पे कॉलन लगाते हैं। तो मैंने ऐप कॉम्पैक्ट एक्टिविटी को यहाँ पे एक्सपेंड किया है जिससे मैं इसकी फंक्शनैलिटी को मैं यूज़ कर सकूँ। मैंने आपको बेसिक लैंग्वेज में बताया है, बाकी और भी बहुत कुछ होते हैं इसमें जो कि हम देखते रहेंगे आगे आगे। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, ऑन क्रिएट फंक्शन। इसमें क्या होगा, जैसा कि आपको पता चल रहा है ऑन क्रिएट, तो हमारा जब एप्लीकेशन चलता है सबसे पहले, तो सबसे पहले हमारा एप्लीकेशन क्रिएट होता है। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा होगा कुछ भी कोड, तो सबसे पहले वो क्या करेगा, वहाँ पे line by line code execute होगा और हमारे जितने भी हमने कोड लिखा है उसको एक्सिक्यूट करने का काम करेगा। तो ऑन क्रिएट का मतलब क्या है हम आगे देखेंगे एक्टिविटी लाइफ साइकिल में। फिलहाल के लिए मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि मान लो मेरे पास ये एप्लीकेशन है और मैंने जैसे ही इस एप्लीकेशन को चलाया तो सबसे पहले क्या होता है, ये ऑन क्रिएट फंक्शन कॉल होता है और हमारे एक्टिविटी को क्रिएट करने का काम करता है। और भी इसमें बहुत सारे फंक्शन होते हैं, ऑन क्रिएट, ऑन रिज्यूम, ये सब हम बाद में सीखेंगे। तो ऑन क्रिएट में क्या हुआ, जो भी चीज़ हमारे था सब चीज़ हमारे फर्स्ट टाइम जब एप्लीकेशन रन होता है तो वन टाइम ये चलता है और हमारे जितने भी कोड होता है उनको क्या करना करता है, ये क्रिएट करता है, जैसे कि आपको इसके नेम से पता चल रहा होगा। और जैसे ये क्रिएट करता है हमारे स्क्रीन पे ये चीज़ें शो हो जाती हैं, जो भी चीज़ हमने अपने एप्लीकेशन में डिफाइन किया या हमने उसको क्रिएट किया या बनाया है। और ये क्या करता है, जो हमारे पास सुपर ऑन क्रिएटेड इंस्टेंस है, इस एक्टिविटी के लिए जो हमारे पास एक्टिविटी है कुछ नेसेसरी स्टेप्स होते हैं उनको यूज़ में लेता है। अब यहाँ पे हमारे पास क्या आ रहा है, set content view R dot layout dot activity main. अब यहाँ पे क्या कर रहा है, ये हमारे एक्टिविटी में सेट कर रहा है अपने कंटेंट व्यू को, जो कि हमारा कौन सा है, रिसोर्स में जाके लेआउट में जाके एक्टिविटी मेन। जैसे कि आपको रिसोर्स में जाने के बाद लेआउट में जाने के बाद एक्टिविटी मेन दिख रहा है, ये हमारे इसको सेट करने का काम कर रहा है सेट कंटेंट व्यू। और जो ये हमारा एक्टिविटी मेन है ये हमारा यूआई का XML कोड है। ओके, जैसे मैं इस पर कंट्रोल क्लिक करके करता हूँ तो ये हमारे पास डायरेक्ट यहाँ पे ले जाता है, जो कि हमारा यूआई का सेक्शन है। ओके, तो ये हमने बेसिक नॉलेज तो ले ली यहाँ पे, लेकिन अब हम बैक एंड में करने क्या वाले हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक छोटा सा कोड लिखेंगे। जैसे कि मान लो एक बटन है मेरे पास, मैंने एक बटन को ऐड किया, इसको मैंने कंस्टेंट किया और यहाँ पे मैंने बटन को नीचे किया और नीचे से थोड़ा सा मार्जिन दे देता हूँ इसको ड्रैग करके। इसके बाद क्या करूँगा मैं कि इस बटन के क्लिक पे एक मैसेज शो होगा जिसको हम कहते हैं टोस्ट मैसेज। टोस्ट मैसेज क्या होता है कि हम एक छोटा सा टोस्ट दिखाते हैं कि आपने अभी क्या किया है। जैसे हम लॉगिन करवाते हैं तो समटाइम हमारे पास यहाँ पे लिखा होता है लॉगिन सक्सेसफुल, या फिर आपके पास कोई एरर शो होता है। मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि मैं सेटिंग में गया और मैं जाता हूँ यहाँ पे अबाउट फ़ोन में, और अबाउट फ़ोन में जाने के बाद मैं जाता हूँ यहाँ पे बिल्ड नंबर पे, और बिल्ड नंबर पे मैं क्लिक करूँगा तो ये, ये जो आपको मैसेज दिख रहा है इसको ही कहते हैं हम यहाँ पे टोस्ट। तो ये शो करवाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे नो बेसिक टोस्ट का यूज़ करने वाले हैं। तो टोस्ट को यूज़ करने के लिए क्या करेंगे, एक तो हमने जो बटन ऐड किया है इसमें हम इसकी आईडी देख लेंगे। आईडी क्या है हमारे पास, बटन के नाम से। तो अब क्या करेंगे, हम अपने बैक, बैक एंड के कोड पे जाएंगे और हमने ये चीज़ यहाँ पे आके अब सबसे पहले हमें क्या करना है, अपने बटन को फाइंड करना है। तो फाइंड करने के लिए हम यहाँ पे क्या यूज़ लेते हैं, वेल यहाँ पे बनाते हैं हम एक वेरिएबल, जो कि आपने Kotlin में देखा होगा। तो वेरिएबल बनाने का तरीका होता है हमारे पास वेल लिखते हैं यहाँ पे, और जो भी उस बटन का, जो भी उस वेरिएबल का नाम डालना होता है हम वहाँ पे ये डालते हैं। तो मेरा, मेरा पहला बटन है तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ बी टी एन, और मैं यहाँ पे डालता हूँ इक्वल टू। अब मैं क्या करूँगा, अपने बटन को फाइंड करूँगा, यानी कि मुझे पता, पता चलना चाहिए कि कौन सा बटन है। तो यहाँ पे जैसे मेरा बटन का नाम है बटन, तो मैं अगर इसको बटन लिखता हूँ तो यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट नहीं आएगा, यहाँ पे नहीं आ रहा है। तो मुझे क्या करना होगा, उसको ढूंढना पड़ेगा कि वो है कहाँ पे। तो सबसे ढूंढने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे लिखते हैं फाइंड व्यू बाय आईडी। तो यहाँ पे मैंने फाइंड व्यू बाय आईडी लिखा और यहाँ पे हम इसके ब्रैकेट के अंदर हम बताते हैं कि ये किस टाइप का चीज़ होने वाला है। मान लो यहाँ पे बटन है, यहाँ पे टेक्स्ट व्यू भी हो सकता था और भी कुछ भी हो सकता था। तो ये हमारा किस टाइप का है, हमें क्या ढूंढना है, बटन। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, बटन। जैसे आप कैपिटल बटन लिखते हैं तो ये बटन का हमारे पास एक फाइल भी इंपोर्ट हो चुका है। अब हम अपने बटन को यूज़ कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे लिखूंगा वो बटन है कहाँ पे, तो मैंने यहाँ पे लिखा आर डॉट। अब उस बटन का आईडी बताएंगे हम कि वो बटन कौन सा है। तो मैं यहाँ पे लेआउट ना, यहाँ पे देखना आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल रहे हैं ढूंढने के लिए कि आप क्या ये चीज़ यूज़ करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे बेसिकली उसकी आईडी यूज़ करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे आईडी पे सिलेक्ट करूँगा और फिर मैं वापस डॉट लगाऊंगा। तो अब हमारे पास यहाँ पे बटन जितने भी आईडी थी वो चीज़ें आ चुकी है। तो जैसे कि मेरे पास यहाँ पे दो आईडी दिख रहा है, एक बटन के नाम से, एक टेक्स्ट व्यू के नाम से। तो यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ, अपने एक्टिविटी में भी दो आईडी है, एक टेक्स्ट व्यू के नाम से और एक बटन के नाम से। अगर मैं यहाँ पे चेंज करता हूँ, क्लिक में लिखता हूँ मैं और यहाँ पे अंडरस्कोर आएगा और रिफैक्टर करता हूँ मैं इसको। अब देखना यहाँ पे R dot I D dot और मैं कंट्रोल स्पेस दबा रहा हूँ सजेशन के लिए, तो यहाँ पे सजेशन आया और अब वो बटन ना आके यहाँ पे मेरे पास क्या आ रहा है, क्लिक में, यानी कि अब उसके बटन का आईडी क्या हो चुका है, चेंज हो चुका है। तो मैंने यहाँ पे क्लिक में पे क्लिक किया क्योंकि मुझे इस बटन को यूज में लेना है, तो ये हमारे पास आ चुका है। तो अब ये क्या हुआ, मैंने क्या किया, एक बटन को ढूंढा है यहाँ पे फाइंड व्यू आई डी करके, और जो कि बटन का नेम हमारा क्लिक मी, और वो क्या, किस वेरिएबल में हमने स्टोर करवा लिया, बटन के वेरिएबल में एक स्टोर कर लिया। अब हम क्या करेंगे, अगर आपको किसी चीज़ पे क्लिक करवाना है, यहाँ पे मैं मान लो कि यहाँ पे क्लिक करवाऊंगा तभी यहाँ पे चीज़ें शो होगी कुछ भी। एप्लीकेशन में हम क्या करते हैं कि हम हर चीज़ क्लिक करवा के करते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा मैं कंप्यूटर में हूँ, तो कंप्यूटर में हर चीज़ मैं होवर कर रहा हूँ तो यहाँ पे कुछ ना कुछ हमारी एक्टिविटी दिख रही है, पर लेकिन हम अपने एप्लीकेशन मोबाइल में ऐसा नहीं करते हैं। हम यहाँ पे हर चीज़ जो भी काम करते हैं हम क्लिक पे करवाते हैं। मैं अगर होवर कर रहा हूँ यहाँ पे तो कुछ नहीं हो रहा है, मैं यहाँ पे बटन पे प्रेस करूंगा तभी जाके यहाँ पे क्या होगा, और प्रेस करते ही यहाँ पे क्या होगा, एक क्लिक होगा और एक फंक्शन कॉल होगा जो भी इसने बना रखा है। तो ये बैक हो गया। तो बैक, बैक करने का एक इसने फंक्शन बना रखा है इस बटन पे, और जैसे हम इस पे क्लिक करते हैं तो हमारा एक्टिविटी बैक हो जाता है। तो सेम हम यहाँ पे भी करते हैं। तो इस टास्क को पूरा करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, एक सेट ऑन क्लिक लिसनर होता है, हम उसको यूज़ करते हैं यहाँ पे। तो मैं एंटर करता हूँ यहाँ पे और मैं अपने बटन के ऊपर जो भी हमारा वेरिएबल है मैं उसको लिखता हूँ बी टी एन, और हम यहाँ पे कुछ भी चीज़ लगाते हैं तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, डॉट। और अब क्या यहाँ पे आ रहा है, मेरे पास बहुत सारी ऑप्शन आ रहे हैं, तो आप इन चीज़ों को देखेंगे धीरे धीरे। तो यहाँ पे जैसे दिख भी रहा है आपको बहुत सी चीज़ें ऑप्शन दिख रहे हैं, लेकिन हमें क्या करना है, हमें अभी क्या करना है, इस वाले बटन पे हमें एक क्लिक लगाना है। तो वो क्या करते हैं, हम यहाँ पे लिखते हैं सेट ऑन, और यहाँ पे लिखता हूँ मैं क्लिक। सेट ऑन क्लिक लिखते ही मेरे पास क्या आ गया, यहाँ पे सेट ऑन क्लिक लिसनर आ गया। तो यहाँ पे बहुत सारे मेरे पास सेट ऑन क्लिक लिसनर आ रहे हैं, set on contact click listener आ रहा है, और set on long click listener भी आ रहा है। लॉन्ग क्लिक लिसनर को भी यूज करेंगे जब हमें लॉन्ग प्रेस करना होगा तो, लेकिन फिलहाल हम सिंगल क्लिक पे कुछ परफॉर्म करवाना चाहते हैं। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, जो ये हमारे पास करली ब्रैकेट वाला दिख रहा है आपको इसको सिलेक्ट करना है। ऊपर भी हमारे पास है, इसको हमें सिलेक्ट नहीं करना है, ये किसी और काम में आता है, लेकिन हमें यहाँ पे फिलहाल इसको सिलेक्ट करना है जिसमें हमारे पास व्यू और यूनिट लिखा हुआ है। तो मैंने इसको सिलेक्ट किया और जिसको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे मेरे पास दो करली ब्रेसेस आए। अब मैं इसमें इस बटन के क्लिक पे जो भी चीज करवाना चाहता हूँ मैं इस ब्रैकेट के अंदर दो जो दो हमारे करली ब्रेसेस है इसके अंदर मैं लिख दूंगा। तो मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, इस बटन के क्लिक पे मैं एक टोस्ट मैसेज शो करवाने वाला हूँ। टोस्ट मैसेज मैंने आपको बताया है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं टोस्ट, क्या स्मॉल में लिखेंगे तो आपके पास ऐसा आएगा ऑप्शन, और इसके ऊपर जैसे अपन क्लिक करेंगे तो ये हमारे पास एक टोस्ट का स्निपेट हमारे पास आ चुका है जो कि पहले से लिखा हुआ है। या फिर आप इसको कस्टम भी लिख सकते थे, टोस्ट डॉट मेक टेक्स्ट, और यहाँ पे फिर आपके पास एक ब्रैकेट लिखते हैं उसमें। तो मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, अब यहाँ पे पूछ रहा है यहाँ पे एक्सेप्टिंग एन आर्ग्यूमेंट, तो यहाँ पे हमें एक आर्ग्यूमेंट डालना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे डाल देते हैं बाय डिफॉल्ट दिस, मैंने दिस डाला जो कि हमारा एक कॉन्टेक्स्ट है, और यहाँ पे हम वो डालेंगे जो भी मैसेज हम यहाँ पे दिखाना चाहते हैं। तो ये आपको दिख रहा होगा, मैं जूम कर लेता हूँ थोड़ा सा कोड को, और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि ये एक स्ट्रिंग है और स्ट्रिंग में हम एक मैसेज डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिख देता हूँ हेलो Neat Roots. मैंने ये लिखा हेलो Neat Roots और यहाँ पे मैंने किया टोस्ट डॉट लेंथ और शॉर्ट। तो ये बता बेसिकली यहाँ पे क्या बता रहा है कि आपको कितने टाइम के लिए वो टोस्ट मैसेज शो करवाना है। तो मैं इसको क्लियर करता हूँ यहाँ से। यहाँ पे कुछ और ऑप्शंस होते हैं, जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे शॉर्ट्स है और एक लॉन्ग है। दो टाइप से हम शो करवा सकते हैं, या तो आप छोटा मैसेज शो करवाओ जो आए थोड़ी देर और रुके और चला जाए, या फिर आप लॉन्ग भी शो करवा सकते हैं कि थोड़ा ज़्यादा देर तक वो मैसेज शो होता रहे। फिलहाल मैं एक बार शॉर्ट को यूज़ कर लेता हूँ। और क्या करना है, हमें लास्ट में डॉट शो कर देना है कि इसको मुझे शो करवाना है मैसेज। अब मैं इस एप्लीकेशन को रन करता हूँ और हम देखते हैं इस एप्लीकेशन को। बिल्ड खोल के देख लेता हूँ कि कोई एरर ना आए। तो ये हमारा एप्लीकेशन रन हो चुका है और जैसे ही मैं इस बटन पे क्लिक करूंगा एक हमारे पास मैसेज आएगा जो कि होगा हमारा हेलो Neat Roots. मैंने क्लिक किया यहाँ पे और यहाँ पे आ गया हेलो Neat Roots. और ये देखो जैसे ही एक सेकेंड होता है या दो सेकेंड होते हैं हमारे पास ये गायब हो रहा है। तो हम क्या चाहते हैं इसको थोड़ा सा लॉन्ग टाइम के लिए हम शो करवाएं। मान लो आपके पास बड़ा सारा मैसेज हो तो आप उसको लॉन्ग टाइम के लिए ही शो करवाएंगे। तो मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, शॉर्ट की जगह यहाँ पे मैं क्या कर दूंगा, लॉन्ग कर दूंगा। मैंने लॉन्ग किया और फिर मैं वापस इसको रन करता हूँ। अब आप देखना कि ये जो मैसेज है एक सेकेंड, दो सेकेंड, तीन सेकेंड, चार सेकेंड, मतलब चार सेकेंड के लिए मिनिमम रुका। तो ये हमारे पास लॉन्ग का था और ये हमारे पास अगर इसको आप शॉर्ट टाइम में दिखाना चाहते हैं तो शॉर्ट टाइम में आप दिखा सकते हैं। एक चीज़ मैं आपको दिखा दूं, पहले ये चीज़ यहाँ पे आइकन नहीं आता था, न्यू एंड्रॉयड में अपडेट के वजह से अब यहाँ पे हमारे पास इसका एप्लीकेशन का आइकन भी आता है। अगर आप अपने एप्लीकेशन के आइकन को चेंज करते हैं, बाय डिफॉल्ट हमारे एप्लीकेशन का आइकन कुछ भी नहीं है। मान लो कि आपके पास सेटिंग था, जैसे कि मैं आपको दिखा दूं, अबाउट पे जाने के बाद मैं बिल्ड नंबर पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे देखना आप, ये सेटिंग का आइकन भी दिख रहा है जो कि हमारे एप्लीकेशन का आइकन है। तो ये नए अपडेट में आ चुका है, तो एक ये भी चीज़ अच्छा है। तो मैंने यहाँ पे सेट ऑन क्लिक लिसनर लगा लिया है इस बटन पे। तो ऐसा आप सिर्फ बटन पे ही नहीं, किसी भी व्यू पे, किसी भी व्यू पे जितने भी हमारे पास यहाँ पे व्यू होते हैं उनके क्लिक पे आप इसको लगा सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखा दूं, इमेज व्यू है, मैं एक इमेज व्यू भी ऐड करता हूं यहाँ पे और इसमें बाय डिफॉल्ट मैं डाल लेता हूँ ये वाला आइकन और मैं यहाँ पे करता हूँ ओके। इसको मैं करता हूँ कंस्टेंट और मैं इसको कर लेता हूँ यहाँ से कंस्टेंट, इसको मैं कर लेता हूँ टॉप से कंस्टेंट, इसको मैं कर, ये ऑलरेडी कंस्टेंट है, मैं इसको हल्का सा नीचे करता हूँ और ये व्हाइट है और व्हाइट होने के कारण ये दिखेगा नहीं, तो मैं इसका बैकग्राउंड दे देता हूँ एक, यहाँ पे डाल देते हैं बैकग्राउंड और बैकग्राउंड में हम जाने के बाद एक कस्टम कलर डाल देंगे जो कि हम रेड डाल देते हैं या फिर ये पर्पल डाल देते हैं। ओके, ये शो हो रहा है हमें। अब इसके एक आईडी डालनी होगी हमें, या तो बाय डिफॉल्ट आया होगा इमेज व्यू, तो मैं इसको डाल देता हूँ एंड्रॉइड इमेज व्यू। नाम ऐसे ही रखे जिससे आपको पता चले कि आप क्या चीज़ यूज करने वाले हैं। मैं रिफैक्टर कर दिया इसको। अब मुझे इस इमेज व्यू को यूज में लेना है और एक हमारे पास टेक्स्ट व्यू है, इसका नाम डाल देते हैं मैं हेलो टेक्स्ट व्यू और मैं रिफैक्टर करता हूँ इसको भी। और मैं मेन डॉट के टी पे गया। अब मैं क्या करूँगा, इन बटन पे भी क्लिक लगाना चाहता हूँ। तो अब क्या करूँगा, मैं यहाँ पे लिखूंगा जो भी हमारे बटन के आईडी थी, लेकिन आईडी तो हमने यहाँ पे गेट की ही नहीं है। जब तक हम ये लाइन लिखेंगे नहीं हम उसको यूज़ नहीं कर सकते। तो अब यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, एक और वेरिएबल बनाता हूँ मैं जो कि हमारा होने वाला है इमेज व्यू के नाम से। तो I am जी लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, आप कुछ भी लिख सकते हैं। I M G equal to find view by I D और इसमें मैं क्या करूँगा, हमारा किस टाइप का चीज़ है वो इमेज टाइप का है, तो मैं यहाँ पे डालूंगा कैपिटल इमेज। इमेज व्यू आ गया मेरे पास।
और आप इसमें देख सकते हैं कि क्या क्या चीज़ें आप इमेज व्यू में यूज़ की हुई है। मैंने कंट्रोल दबा के एक ओपन किया था, इमेज व्यू आ चुका है हमारे पास। अब यहाँ पे हम डाल देते हैं आर डॉट आई डी डॉट। अब यहाँ पे हमारे पास आ रहा है कौन सा हमारे पास आईडी है, तो वो है हमारे पास एंड्रॉयड इमेज व्यू। मैंने इसको सिलेक्ट किया। अब मैं क्या कर सकता हूँ, इस वाले इमेज व्यू को यूज़ कर सकता हूँ। ये एरर आ रहा है, ये ऑटोमेटिक हट जाएगा। और मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ I M G dot set on click listener. जैसा कि मैंने आपको बताया कि किसी भी आइटम पे या किसी भी व्यू पे क्लिक लगाने के लिए हमें उसमें लिखना पड़ता है सेट ऑन क्लिक लिसनर, और ये करली ब्रेसेस वाला आपको सिलेक्ट करना है। और इसमें भी हम क्या लिखेंगे, टोस्ट लिखेंगे। अब मैं यहाँ पे कस्टम लिखने वाला हूँ, तो कैपिटल टोस्ट यहाँ पे डॉट मेक टेक्स्ट, और यहाँ पे हम डालेंगे सबसे पहले कॉन्टेक्स्ट, जो कि हम कहाँ करवाना चाहते हैं, यहीं पे करवाना चाहते हैं, तो हम लिखेंगे यहाँ पे दिस, यहाँ पे लगाया मैंने, और यहाँ पे मैं स्ट्रिंग के अंदर पास कर दूंगा I am Android, और इसके बाद मैं यहाँ पे पास कर दूंगा टोस्ट लेंथ। तो मैंने यहाँ पे डाला टोस्ट, और यहाँ पे डालूंगा डॉट लेंथ, मैं क्या चाहूँगा, शॉर्ट चाहूँगा, और मैं क्या कर दूंगा इसको डॉट। अब मैं यहाँ पे डॉट शो नहीं करूँगा फिलहाल, बाद में हम इसको शो करेंगे, और मैं इसको करता हूँ रन। एरर आप ऑटोमेटिक हट चुका है, मैंने कुछ भी नहीं किया, वो बाय डिफॉल्ट ऐसे दिखा रहे हैं। अब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो देखो आप कुछ भी नहीं हो रहा है। मैं क्लिक कर रहा हूँ लेकिन कुछ भी नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि मैंने यहाँ पे डॉट शो यहाँ पे नहीं लगाया है। तो मेक श्योर करें कि आप भी डॉट शो जरूर लगाएं। तो मैंने शो लगा दिया और वर्क ये करने लग जाएगा। मैंने वापस रीरन किया इसको, और ये देखो जैसे मैंने इस पर क्लिक किया यहाँ पे ऑटोमेटिक आ गया I am Android Android. तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, बेसिकली ऐसे आप इसको टोस्ट को यूज़ कर सकते हो। तो आप इसमें क्या क्या सीखा आपने, एक तो अपने एक्टिविटी के आईडीज़ को फाइंड करना सीखा आपने। तो यहाँ पे हमने सक्सेसफुली सीख लिया टोस्ट कैसे शो करते हैं, और यहाँ पे सेट ऑन क्लिक लिसनर कैसे लगाते हैं अगर किसी भी बटन पे, किसी भी टेक्स्ट व्यू पे या फिर किसी भी ऑब्जेक्ट पे हमें यूज़ करना हो। ओके, मैं इसको करता हूँ अब क्लोज। फाइल पे जाने के बाद मैंने इसको किया क्लोज, और क्लोज करने से पहले मैं क्या करूँगा, इसको कर लेता हूँ एक्सपोर्ट, जो कि आपके बाद में काम आएगा। तो आपने ये तो सीख लिया। अब मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ कि मैं यहाँ पे कमेंट को जरूर यूज़ करूँगा, जिससे मुझे याद रहे कि बाद में मैंने क्या किया था। तो कमेंट क्या होता है, बेसिकली कमेंट जो होता है, जो हमारे ये जितने भी लाइन है हमारे पास लिख रखी है हमने, ये क्या होता है कि यहाँ पे रन करता है। और कमेंट ऐसा चीज़ होता है जो कंपाइलर उसको रन करने से इग्नोर करता है, कि मतलब कि वो जो लाइन मैं लिखूंगा वो यहाँ पे बेसिकली चलने वाली नहीं है, और ये जितनी भी लाइन लिखी हुई रहती है वो सब चीज़ें यहाँ पे चलती है। अगर इसमें कोई एरर होता है तो ये हमारे पास एरर शो करता है, लेकिन अगर आप कमेंट में कुछ भी लिखते हैं तो वो हमारे पास कुछ नहीं होता, बेसिकली वो हमारे पास वो चलता ही नहीं है, वो एक्सिक्यूट नहीं होता। तो कमेंट ऐसा चीज़ होता है। तो यहाँ पे मैं कमेंट लिख देता हूँ। कमेंट लिखना एक बहुत अच्छी आदत होती है, इससे बाद में आपका कोड अगर कोई देखता है तो उसको भी पता चलता है इससे क्या होता है कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कोड, और आपको भी पता चलेगा अगर बाद में आप अपने प्रोजेक्ट को खोल के देखते हैं तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ था। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ फॉर फाइंडिंग आईडीज, और यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, एक और कमेंट ऐड कर रहा हूँ। कमेंट ऐड करने के लिए आपको स्लैश स्लैश लगाना पड़ता है, दो फॉरवर्ड स्लैश लगाना पड़ेगा आपको, और यहाँ पे आपको लिखना है जो भी आप कमेंट लिखना चाहते हैं, for setting click on views. Okay, तो मैंने ये लिख दिया है, इसको मैं कर लेता हूँ फाइल पे जाने के बाद एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट टू जिप, और यहाँ पे ऑल प्रोजेक्ट में क्या कर दूंगा मैं इसको एक्सपोर्ट कर दूंगा। और मैं यहाँ से कर लेता हूँ इसको क्लोज, और मैंने यहाँ से इसको कर दिया टर्मिनेट और क्लोज। अब हम क्या सीखने वाले हैं, स्प्लैश स्क्रीन। स्प्लैश स्क्रीन क्या होता है? स्प्लैश स्क्रीन मैं आपको दिखा दूं कि जैसे भी हम कोई, जब भी कोई एप्लीकेशन हम ऑन करते हैं तो आपको स्प्लैश स्क्रीन शो होती है। जैसे कि मैंने ये क्रोम में ओपन किया तो आपको दो सेकंड के लिए दिखा होगा कि क्रोम का एक आइकन आया होगा। मैं वापस ऑन करता हूँ, ये देखो, ये आपको दिखा, तो ये बहुत जल्दी एप्लीकेशन रन हो गया, इसलिए आपको शो नहीं हुआ। मैं जैसा मान के चलो मैं यूट्यूब ओपन करता हूँ तो ये यूट्यूब का आइकन आया है और यही हमारे स्प्लैश स्क्रीन कहलाता है। और स्प्लैश स्क्रीन के बाद ऑटोमेटिक हमारे जो ऐप है वो मेन स्क्रीन पे ऑटोमेटिक आ जाता है। तो अब यहाँ पे हम बनाने वाले हैं एक स्प्लैश स्क्रीन, जिसको हम इंट्रो स्क्रीन भी कहते हैं। इसमें बेसिकली हमारे एप्लीकेशन का इंट्रो होता है। तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ न्यू प्रोजेक्ट पे जाने के बाद एम्प्टी व्यू एक्टिविटी, और यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ स्प्लैश स्क्रीन। ओके, मैंने अपने एप्लीकेशन का नेम डाल दिया है। अब मैं यहाँ पे करता हूँ क्रिएट, इसको मैंने फिनिश किया और बिल्ड हो रहा है ग्रेडल, और ये बिल्ड हो चुका है मेरे पास। तो ये सक्सेसफुल हो गया हमारे पास। अब क्या करेंगे हम, सबसे पहले अपने स्प्लैश स्क्रीन को डिज़ाइन करेंगे। तो डिज़ाइन करने के लिए मैं क्या करता हूँ, डिज़ाइन पे जाते हैं और मैं पहले इसको कर लेता हूँ डिलीट। अब जिस टाइप का हमारा एप्लीकेशन होगा या जो भी हमारे एप्लीकेशन का लोगो होता है, बेसिकली हम वही वहाँ पे शो करवाते हैं। जैसे प्ले स्टोर है तो यहाँ पे प्ले स्टोर का लोगो आया, ओके। जैसे फ़ोन है तो यहाँ पे फ़ोन का लोगो आया। अब क्या है लेटेस्ट तरीका, यहाँ पे दो तरीके हैं स्प्लैश स्क्रीन को यूज़ करने के। एक है हमारे पास स्प्लैश एपीआई और एक है हमारे पास जो पहले से चलता आ रहा है, जो कि हम खुद क्रिएट करते हैं। तो मैं यहाँ पे आपको पहले से जो चलता आ रहा है वो मैं तरीका सिखाने वाला हूँ। स्प्लैश एपीआई का अभी कुछ काम नहीं है ज़्यादा, अब बेसिकली काम क्यों नहीं है, तो स्प्लैश एपीआई जो होता है वो हमारा मिनिमम चलता है एंड्रॉयड 12 पे। सभी के पास एंड्रॉयड 12 नहीं होगा, बहुत से लोग अभी हमारे पास पुराने पुराने एंड्रॉयड ओएस यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि मान लो 11, 10, 9 और कोई कोई तो 8 भी कर रहे हैं। तो अगर हम उसको यूज़ करेंगे तो यहाँ पे डेफिनेटली अगर आपका एमुलेटर या फिर जो आपका डिवाइस है अगर वो एंड्रॉयड 12 पे रन नहीं हो रहा होगा तो ऑब्वियस सी बात है वो आपको दिखने वाला नहीं है। तो ऑब्वियस सी बात है वो आपको दिखने वाला नहीं है। तो मैं यहाँ पे अभी के लिए नॉर्मल स्क्रीन बनाएंगे, स्प्लैश स्क्रीन, जो हमारा पहले का तरीका है, जिससे क्या होगा वो सभी जगह से होगा। तो अब हम सबसे पहले अपने स्प्लैश स्क्रीन को डिज़ाइन करेंगे। अभी कोई एप्लीकेशन तो बना नहीं रहे, तो हम यहाँ पे कुछ और ही लोगो यूज़ करने वाले हैं, जो कि हमारा Neat Roots का लोगो होने वाला है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, यहाँ पे डालता हूँ Neat Roots, और यहाँ पे Neat Roots पे जाने के बाद इमेज पे जाता हूँ मैं। मुझे एक इमेज दिख रहा है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ और मैं पीएनजी चाहता हूँ यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे लिख दूँगा पीएनजी, और यहाँ पे अगर Neat Roots का पीएनजी होगा तो मुझे मिल जाएगा। इसको क्या है यहाँ से सेव, सेव इमेजेस, और ये जेपीजी है, मैं यहीं पे डाउनलोड कर लेता हूँ इसको, और इसका नेम जो है मैं रख लेता हूँ लोगो और करता हूँ सेव, और ओपन कर लेते हैं इसको हम फोल्डर में। तो ये हमारे पास लोगो है, मैं इसको करता हूँ यहाँ से कॉपी, और यहाँ पे जाने के बाद ड्राइवल में जाने के बाद यहाँ पे मैं करता हूँ इसको पेस्ट। तो मैंने यहाँ पे इसको पेस्ट किया तो ये मेरे पास लोगो आ चुका है। अब मैं क्या करूँगा, एक इमेज व्यू लूँगा और इमेज व्यू में मैं अपने लोगो को सिलेक्ट कर लूँगा। तो ये हमारे पास लोगो आ चुका है। बाय डिफ़ॉल्ट ये बहुत बड़ा है, तो मैं इसको क्या करूँगा, वन फिफ्टीन डी पी का विड्थ दे दूंगा और वन फिफ्टी डी पी का हाइट, हाइट दे दूंगा और करते हैं एंटर। तो ये हमारे पास स्क्वायर हो चुका है बिल्कुल। अब इसको हम सेंटर में करने, करेंगे तो सेंटर में करने के लिए इसको लेफ्ट से, टॉप से और बॉटम से इसको कंस्ट्रेंट कर देंगे। तो ये हमारा एप्लीकेशन का लोगो बन चुका है और ये हम ऐसे कुछ दिखाना चाहते हैं। अगर आप कोई टेक्स्ट वगैरह भी डालना चाहते हैं तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। मैं डाल लेता हूँ। यहाँ पे मैं बॉटम में करता हूँ इसको सिलेक्ट, यहाँ पे लेफ्ट से, यहाँ पे राइट से और बॉटम से मैं दे देता हूँ इसको थर्टी टू डी पी का मार्जिन और यहाँ पे लिख देता हूँ Neat Roots और मैंने यहाँ पे लिख दिया Neat Roots. तो आपको ये अच्छा लग रहा होगा। तो अब देखो, अब हमें क्या करना है, इसको बनाना है स्प्लैश स्क्रीन। तो स्प्लैश स्क्रीन बनाने के लिए क्या करते हैं हम, सबसे पहले बनाते हैं एक एक्टिविटी, क्योंकि हमें स्प्लैश स्क्रीन के बाद कुछ शो भी तो करना है। जैसे कि मैं कुछ कोई भी एप्लीकेशन ऑन करता हूँ तो ये लोगो आएगा, इसके बाद हमारा एक स्क्रीन आ रही है, तो हम इस स्क्रीन को भी डिज़ाइन करना पड़ेगा। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, एक नया स्क्रीन बनाऊँगा जिसको मैं रखूँगा न्यू, और यहाँ पे एक्टिविटी में जाने के बाद एम्प्टी व्यू एक्टिविटी सिलेक्ट करूँगा और इसका नेम रख लूँगा मैं मेन स्क्रीन। ठीक है, मैंने किया एंटर, हमारे पास एक मेन स्क्रीन के नाम से आ चुका है। अब क्या करेंगे हम, अपने जाएंगे स्प्लैश स्क्रीन के बैकएंड के कोड पे। तो इसका बैकएंड का कोड क्या है हमारे पास, मेन एक्टिविटी। तो मैं इसके लिए यहाँ से भी जा सकता हूँ, स्प्लिट में जाते हैं, कंट्रोल प्रेस करते हैं और यहाँ पे आपको ये दिख रहा होगा, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आप ऑटोमेटिक इसके बैकएंड के कोड पे पहुँच जाएंगे। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, इसको स्प्लैश स्क्रीन बनाने के लिए हम क्या यहाँ पे लगाते हैं एक इंटेंट। अब इंटेंट क्या होता है, इंटेंट एक रिक्वेस्ट की तरह है जो कि एप्लीकेशन के एक पार्ट को दूसरे पार्ट तक भेजता है। इसका मतलब क्या है कि जैसे मान लो आप, आपका एक फ्रेंड है, आप अपने फ्रेंड को एक मैसेज लिखते हैं कि मैं तुमसे मिलने आ रहा हूँ, तो वो मैसेज जो है वो आपका इंटेंट है, आपके फ्रेंड के पास पहुंच जाएगा तो आपका फ्रेंड के पता चल जाएगा कि आप आने वाले हैं और उसको ये भी पता चल जाएगा कि आप ऑन द वे है, यानी कि रास्ते में है। ऐसे ही जब एप्लीकेशन सेंड करता है रिक्वेस्ट स्प्लैश स्क्रीन के लिए तो उसको पता चल जाता है मेन स्क्रीन को कि स्प्लैश स्क्रीन शो होने वाला है। तो बेसिकली क्या होगा, यहाँ पे हम एक इंटेंट लगाएंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, इंटेंट लगाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, सबसे पहले लिखना पड़ता है स्टार्ट। सबसे पहले हमें लिखना पड़ता है स्टार्ट, स्टार्ट एक्टिविटी, और एक्टिविटी में आपको लगाना रहता है इंटेंट। तो यहाँ पे मैं लगाऊंगा इंटेंट ये वाला। अब मैं यहाँ पे क्या बताऊंगा इसको कि आपको कहाँ पे जाना है, जिसको हम कहते हैं कॉन्टेक्स्ट। तो यहाँ पे हम डालते हैं यहाँ पे दिस, यानी कि यहाँ से, और आपको जाना कहाँ पे, अपने मेन स्क्रीन पे। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा मेन स्क्रीन। तो मेन स्क्रीन मैंने लिखा यहाँ पे और यहाँ पे लगा दूंगा मैं colon colon dot class dot Java. ये आपको लगाना ज़रूरी है। तो मैंने यहाँ पे क्या बताया अपने इंटेंट को कि मैं यहाँ से आ रहा हूँ कहाँ पे, मेन स्क्रीन पे। बेसिकली मैंने यहाँ पे ये बताया। तो अब जैसे मैं इस एप्लीकेशन को चलाऊँगा तो क्या होगा, ऑटोमेटिकली ये इस स्क्रीन पे आके और इस स्क्रीन पे चला जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ, इसको रन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ मैं। तो मैंने ये एप्लीकेशन चलाया और ये एप्लीकेशन चली और हमारे ये मेन स्क्रीन पे आ गया। अब मैं आपको दिखा देता हूँ ये मेन स्क्रीन पे आया है। तो यहाँ पे मैं एक टेक्स्ट ऐड कर लेता हूँ। इस टेक्स्ट में मैं डाल देता हूँ मेन स्क्रीन। मैं इसको पहले कंस्टेंट कर लेता हूँ। मैंने मेन स्क्रीन डाल दिया यहाँ पे, जैसे कि आपको दिख रहा होगा। अब मैं इसको वापस रन करता हूँ और ये देखो मेन स्क्रीन पे आ गया, लेकिन हमारे स्प्लैश स्क्रीन शो नहीं हुआ। शो क्यों नहीं हुआ? क्योंकि जैसे ही मैंने अपने इंटेंट को कॉल किया, तो जैसे मैंने अपने इंटेंट को कॉल किया, ये ऑटोमेटिकली क्या हुआ, डायरेक्ट ही यहाँ पे चला गया। तो अब इसके लिए क्या होता है, स्प्लैश स्क्रीन कुछ टाइम के लिए हमारे पास रुकता है। तो रुकने के लिए हम यहाँ पे क्या यूज़ करते हैं, हैंडलर। और ये अपने हैंडलर का यूज़ किस लिए करते हैं हम, क्योंकि हमें हमारा जो स्प्लैश स्क्रीन है, जो हमारा एप्लीकेशन रन होता है, वो रन किस पे होता है, एक थ्रेड पे होता है। अब थ्रेड क्या होता है, थ्रेड होता है हमारे, जैसे आप मान के चलो कि एक कंपनी है और उस कंपनी में बहुत से लोग काम करते हैं, तो ऐसे हमारा प्रोसेसर होता है, प्रोसेसर में होते हैं बहुत सारे थ्रेड। तो बेसिकली जो हमारा एप्लीकेशन रन करता है और हर जो पर्टिकुलर टास्क है वो एक थ्रेड पे रन होता है। तो थ्रेड पे वो चलता है, तो उसको क्या करना पड़ेगा, हमें थ्रेड को बताना पड़ेगा कि आप कुछ समय के लिए रुक जाओ। तो कुछ समय के लिए रुकेगा तो हमारा स्प्लैश स्क्रीन भी क्या होगा, जो हमारा मेन स्प्लैश स्क्रीन है ये कुछ समय के लिए रुक जाएगा और हमें शो हो जाएगा। और उसको हम बोलेंगे कुछ समय के बाद आप एक काम करो कि मेन स्क्रीन पे चले जाओ। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक लगाएंगे हैंडलर। तो यहाँ पे मैं लगाता हूँ यहाँ पे हैंडलर, और ये हैंडलर आ गया मेरे पास। और हैंडलर के अंदर मैं क्या पास करूंगा, get main looper, looper dot get main looper, और ये मेरे पास आ चुका है डॉट, और यहाँ पे मैं लगा दूंगा पोस्ट डिले। तो पोस्ट डिले का क्या मतलब हो गया यहाँ पे कि हम कितने टाइम के लिए उसको रोकना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैं पोस्ट डिले वाले को सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसके अंदर मैं क्या करूँगा, एक करली ब्रेसेस बनाऊँगा और मैं इसको यहाँ पे ऐड किया और मैं इस वाले जो एक्टिविटी को है अब मैं इसमें डाल दूँगा। हैंडलर क्या करेगा, हमारे थ्रेड को हैंडल करेगा और यहाँ से पोस्ट डिले क्या करेगा, हमारे टाइमिंग देगा कि हम कितने टाइम के लिए उसको रोकना चाहते हैं। तो ये वाला ब्रैकेट जो है लास्ट, यहाँ पे आके आपको टाइम बताना पड़ेगा कि आप कितने टाइम के लिए इसको रोकना चाहते हैं। तो यहाँ पे जो डिले आ रहा है हमारे पास, ये आ रहा है माइल्स में। तो माइल्स में जो डालते हैं हम वो होता है हमारा one second equal to one thousand. तो मैं यहाँ पे टू थाउजेंड सेकेंड के लिए इसको रोकूंगा, यानी कि दो सेकेंड के लिए इसको रोकूंगा अपने थ्रेड को। तो ये थ्रेड को हैंडल कर लेगा। अब अगर मैं एप्लीकेशन रन करता हूँ तो देखना आप कि ये दो सेकंड के लिए रुकेगा और ऑटोमेटिकली अपने मेन स्क्रीन पे चला जाएगा। तो ये क्या हुआ, जो मैंने ये कोड लिखा है यहाँ पे, ये क्या हुआ, दो सेकंड रुकने के बाद ऑटोमेटिकली इसको थ्रेड को हमने होल्ड करवाया दो सेकंड के लिए, और दो सेकंड जैसे हुआ ये वाली जो अंदर जो हमने कोड किया है ये रन कर गया, जो कि हमारे इंटेंट का कोड है। ओके, लेकिन आपको अभी दिख रहा होगा यहाँ पे, मैं वापस एप्लीकेशन को रन करता हूँ और हमारा स्प्लैश स्क्रीन में जैसे मैं इसको रन करूँगा तो ये देखना आप यहाँ पे स्टेटस बार शो हो रहा है, जो कि हमारे पास नहीं होना चाहिए, क्योंकि स्प्लैश स्क्रीन में स्टेटस बार नहीं होता है। मैं जैसे कि आपको दिखा देता हूँ, जैसे मैंने एप्लीकेशन रन किया तो ये देखो ऊपर कुछ भी नहीं था। मैं वापस इसको रन करता हूँ और ये गुड प्रैक्टिस नहीं होती है कि हम यहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन में अपने स्टेटस बार को दिखाएं। तो इसको हैंडल करने के लिए हम क्या करते हैं, और यहाँ पे चलते हैं, हम इसको हाइड करते हैं। तो अब यहाँ पर हम एक वेरिएबल बनाएंगे वेल कंट्रोलर के नाम से, और इसको इक्वल टू कर देंगे हम Windows instant control compact dot type, और इसके अंदर हम लिखेंगे विंडो, और यहाँ पे लगाएंगे हम विंडो डॉट डेकोर, और यहाँ पे हमें यूज़ करना था स्मॉल वाला विंडो डॉट, यहाँ पे लिखेंगे हम डेकोर व्यू, और इसके बाद हम लिखेंगे कंट्रोलर डॉट हाइड, और यहाँ पे हम कर देंगे विंडो इंस्टेंस कॉम्पैक्ट वाला, और डॉट लगाएंगे यहाँ पे टाइप डॉट स्टेटस बार। और ये किया हमने, इससे क्या हो जाएगा, हमारा जो मेन स्क्रीन है, जो स्प्लैश स्क्रीन है, उसका जो स्टेटस बार है वो हाइड हो जाएगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, बिल्ड को देख लेते हैं, सक्सेसफुली हो चुका है। और अब देखो यहाँ पे स्टेटस बार में कुछ भी नहीं आ रहा है, और जब मेन स्क्रीन पे आया तो ऑटोमेटिक स्टेटस बार आ गया है। अगर आपको मेन स्क्रीन से भी स्टेटस बार हटाना है तो आपको बस यही कोड करना है अपने मेन स्क्रीन में, तो भी आपका स्टेटस बार हट जाएगा। ओके, तो स्प्लैश स्क्रीन यहाँ पे हमने कंप्लीट कर लिया है। तो इसको करते हैं हाइड, और इसको करते हैं यहाँ से फाइल में जाने के बाद एक्सपोर्ट करते हैं इसको। एक्सपोर्ट करने के लिए जिप में चलेंगे, और जो हमारा ऑल प्रोजेक्ट नाम से है उसमें जाने के बाद यहाँ पे हम क्या कर देंगे, इसको एक्सपोर्ट कर देंगे। यहाँ से जाने के बाद मैं इसको कर लेता हूँ यहाँ से क्लोज और टर्मिनेट करता हूँ। तो अब जो हम पार्ट्स में मूव कर रहे हैं वो पार्ट है हमारा इंटेंट्स का। तो इंटेंट्स में क्या होता है, इंटेंट्स में बेसिकली मैंने जो आपको पहले बताया स्प्लैश स्क्रीन में कि एक जगह से कहीं पे जाने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, इंटेंट का यूज़ करना पड़ता है। लेकिन इंटेंट में इतना ही नहीं होता है, इंटेंट में क्या होता है, आप डेटा भी डाल के लेके जाते हो कि जैसे कि मान लो मेरे एक स्क्रीन पर कुछ है डेटा, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि मैं यूट्यूब चलाता हूँ और यूट्यूब चलाने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा, इस वाले वीडियो पे मैं क्लिक कर, करूँगा तो क्या होगा कि इसका जो टाइटल है प्लस इसके जो व्यूज़ वगैरह है वो क्या होगा, ऑटोमेटिक यहाँ पे शो हो जाएगा। यहाँ पर हमारे पास बिल्कुल वैसा शो हो गया और इसके व्यू वगैरह भी सब कुछ शो हो रहे हैं। तो ये इंटेंट के थ्रू हुआ है, तो ये हमारे इंटेंट से होता है। तो इंटेंट्स हमारे डेटा को भी लेके जाता है, इससे पता चलता है। और इंटेंट दो टाइप होते हैं, एक तो होता है इम्प्लिसिट और एक होता है एक्सप्लिसिट। एक्सप्लिसिट इंटेंट का क्या काम होता है, एक्सप्लिसिट इंटेंट जो होता है उसको पता रहता है कि हमें कहाँ से कहाँ पे जाना है। तो जो मैंने ये क्लिक किया था ये हमारा क्या था, एक्सप्लिसिट इंटेंट है। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये क्या होगा, शॉर्ट्स पे चल जाएगा। तो इसको पता था कि ये कहाँ पे जाना है इसको, तो ये क्या हो गया, हमारा एक्सप्लिसिट इंटेंट हो गया। और जहाँ पे हमें पता नहीं होता कि हमें क्या करना है तो वो होता है हमारा इम्प्लिसिट इंटेंट। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे क्लिक किया शेयर पे, तो शेयर पे क्लिक करने के बाद ये पूछ रहा है हमें कि कहाँ पे आपको इसको शेयर करना है। तो ये क्या हो गया, हमारा इम्प्लिसिट इंटेंट हो गया। तो इंटेंट सीखने के लिए आपको चार चीज़ें पता होनी चाहिए, जो कि होता है activity, service, services, broadcast receiver और इंटेंट। तो एक्टिविटी के बारे में आपको पता ही है, मैंने पहले बता दिया था एक्टिविटी क्या होता है। और सेकंड हमारे पास क्या है, सर्विसेज। सर्विसेज क्या होती है? सर्विसेज वो होती है जो बैकग्राउंड में रन होती है। जैसे कि एप्लीकेशन चल रहा है तो अब क्या हो रहा है, इसके, इससे रिलेटेड जो सर्विसेज है वो भी बैकग्राउंड में रन कर रही है। तो सर्विसेज क्या होती है? सर्विसेज ये होता है कि जैसे कि मान लो आप कुछ चीज़ें डाउनलोड करते हैं, तो डाउनलोड करते समय हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, नोटिफिकेशन में एक डाउनलोड का पॉपअप शो होता है और वहाँ पे हम अपने एप्लीकेशन को भी यूज़ करते रहते हैं। डाउनलोड भी चल रहा है लेकिन हमारा एप्लीकेशन भी हम यूज़ कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि वो हमारा एप्लीकेशन हम यूज़ नहीं कर सकते जब तक वो डाउनलोड नहीं हुआ है। तो बेसिकली ये क्या होता है कि सर्विस जो होता है हमारा अलग अलग थ्रेड पे चलता है। तो जैसे कि मान लो कि आप डाउनलोड कर रहे हैं तो वो एक अलग थ्रेड पे काम करेगा, और जैसे आप अपलोडिंग कर रहे हो कुछ अपलोड करते समय तो भी आप अलग थ्रेड पे काम करते हो। और थ्रेड आपको जैसे पता ही होगा कि हर एप्ली पर्टिकुलर कोई भी टास्क जो होता है वो थ्रेड पे ही रन होता है। जैसे मैंने ये वीडियो भी चलाया तो इसके लिए भी एक थ्रेड क्रिएट हुआ होगा और उस थ्रेड पे हमारा वीडियो प्ले कर रहा है। ओके, तो सर्विसेज देखने के लिए हम क्या करते हैं, चलते हैं अपने फ़ोन पे और जाने के बाद यहाँ पे हम कर लेते हैं कुछ डाउनलोड। तो डाउनलोड करने के लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जाता हूँ मैं क्रोम पे, और क्रोम पे जाने के बाद मैं यहाँ पे लिखूँगा कुछ और कुछ चीज़ें हम डाउनलोड करेंगे। तो यहाँ पे मैं एक इमेज डाउनलोड कर लेता हूँ। तो जो फर्स्ट इमेज आ रहा है मैं इसको ही ओपन कर लेता हूँ। और ओपन करने के बाद क्या करेंगे, इस पर हम राइट क्लिक करेंगे, मतलब प्रेस करके रखेंगे, और यहाँ पे जाने के बाद हम यहाँ पे सर्च कर लेंगे कोई भी इमेज। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ बेबी, और बेबी डालने के बाद यहाँ पे इमेज पे जाता हूँ मैं, तो यहाँ पे बच्चों की फ़ोटो आ जाएंगी। और जैसे मान लो ये इमेज है, अब देखना मैं इसको क्या करूँगा, डाउनलोड करूँगा। तो अब डाउनलोड करते ही मेरे पास क्या होगा, एक सर्विस ओपन हुई, और सर्विस ओपन होने के बाद यहाँ पे क्या हुआ, ये डाउनलोड हुआ। मैं वापस करके दिखाता हूँ आपको, ये छोटी फाइल है इसलिए छोटा हो रहा है यहाँ पे। और जैसे मैंने यहाँ पे किया था तो डाउनलोड का एक सर्विस ओपन हुआ था और ऑटोमेटिक वो डाउनलोड हो चुका है। तो बेसिकली ये सर्विस होता है। और मान लो कि कोई बड़ी चीज़ आप डाउनलोड करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है उसमें टाइम लगता है, तो टाइम लगेगा तो ऐसा नहीं है कि हम अपने एप्लीकेशन को यूज़ करना छोड़ सकते हैं। वो क्या होता है बेसिकली दूसरे थ्रेड पे रन होता है, तो इसलिए हम अपने एप्लीकेशन को भी यूज़ कर सकते हैं और वो हमारा सर्विस जो बैकग्राउंड में टास्क है उसको भी करता रहता है। नेक्स्ट हमारे पास क्या होता है, ब्रॉडकास्ट रिसीवर। ब्रॉडकास्ट रिसीवर क्या करता है कि ब्रॉडकास्ट रिसीवर जो होता है वो हमेशा नहीं चलता है। अगर मान लो आप कोई अलार्म जैसे चीज़ यूज़ करते हैं, जैसे आपने अलार्म लगा रखा है अपने मोबाइल में, तो क्या होगा वो हमेशा रन नहीं करता रहेगा। जब आपका एक पर्टिकुलर टाइम होगा, जैसे कि मान लो आपने दो बजे का टाइम लगाया है, तो दो बजते ही वो क्या होगा, ब्रॉडकास्ट रिसीवर ऑटोमेटिक वो क्या हो जाएगा, वेक, और उठते ही वो क्या करेगा, अपना काम करना स्टार्ट कर देगा, जो भी उसका काम आपने लगा रखा है। जैसे कि मान लो अपना बैटरी है, ब्रॉडकास्ट रिसीवर लगा रखा है कि जैसे ये बैटरी पंद्रह परसेंट से नीचे आए तो ऑटोमेटिक आपके पास क्या हो, एक डायलॉग शो हो जाए कि आपकी बैटरी लो हो चुकी है, इसको आप चार्ज कर लो। तो ये सब काम किसके होते हैं, हमारे ब्रॉडकास्ट रिसीवर के। और नेक्स्ट लास्ट हमारा होता है इंटेंट। तो हमारे बेसिकली ये जो चार चीज़ मैंने बताई है आपको, ये हमारे एंड्रॉयड के फोर पिलर्स होते हैं। इनके बिना हमारा एप्लीकेशन या एंड्रॉयड एप्लीकेशन नहीं बनता है। पहले हमारे पास होती है एक्टिविटी, सेकंड हमारे पास होती है सर्विसेज, उसके बाद हमारे पास होती है ब्रॉडकास्ट रिसीवर और उसके बाद हमारे पास होती है इंटेंट। तो अभी तो मैंने आपको थ्योरी बताया है, अब हम इसका प्रैक्टिकल भी करके देखेंगे। तो सबसे पहले हमने एक्टिविटीज़ तो देख चुके हैं, सेकंड हमारे पास सर्विसेज है, तो सर्विसेज को भी हम आगे देखेंगे और ब्रॉडकास्ट रिसीवर को भी हम आगे देखेंगे। इससे पहले हम देख लेते हैं इंटेंट्स को। तो इंटेंट्स को देखने के लिए हम सबसे पहले चलते हैं यहाँ पे और बनाते हैं एक प्रोजेक्ट। तो मैंने यहाँ पे क्रिएट किया एम्प्टी व्यू प्रोजेक्ट और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पे डाल दूंगा इंटेंट। तो मैंने इंटेंट्स डाल दिया है, मैं यहाँ पे करता हूँ फिनिश और फिनिश करते ही मेरे पास ये एप्लीकेशन आ चुका है। बिल्ड इसका ग्रेड ग्रेडल इसका बिल्ड हो रहा है, तब तक वेट कर लेते हैं। और अगर आपको ये वीडियो आप, आपको कुछ भी हेल्पफुल लग रही है तो मेक श्योर कि आप अपने वीडियो को लाइक कर दें। अगर आपको इसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है तो आप उसको भी शेयर कर सकते हैं। और अगर आपको इससे भी डीप नॉलेज में सीखना है तो आप हमारे कोर्स को भी यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि हमारा कोर्स हमेशा चलता रहता है। हम इसमें आपको लाइव इंटरेक्शन भी देते हैं, आपके डाउट्स भी हाथों हाथ सॉल्व करते हैं और आप डीप में तो चीज़ें सीखते ही हैं। तो आपको कोर्स ज्वाइन करने के लिए कुछ नहीं करना है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक होगा, आपको वहाँ पे सारी डिटेल्स मिल जाएगी। तो हमारा एप्लीकेशन यहाँ पे बिल्ड हो चुका है, तो मूव करते हैं अपने इंटेंट्स के लिए। तो इंटेंट्स मैंने आपको बताया क्या होता है कि डेटा को पास करने के लिए काम होता है, डेटा को पास करने के लिए यूज़ में करते हैं। और किसी भी पर्टिकुलर एक्टिविटी पे या फिर बटन्स पे क्लिक करने के बाद अगर हम किसी एक्टिविटी को ओपन करवाते हैं तो भी हम इंटेंट्स के थ्रू ही करवाते हैं। तो इंटेंट्स हमारे दो प्रकार के होते हैं, जिस एक को तो हमारा पता रहता है कि कहाँ पे हमें जाना है और एक को पता नहीं रहता है कि हमें क्या करना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखने वाले हैं एक्सप्लिसिट इंटेंट, जिसको पता होगा कि हम कहाँ से कहाँ पे जाने वाले हैं। तो जैसा कि मैंने आपको स्प्लैश स्क्रीन में भी बताया था इंटेंट्स के बारे में, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, यहाँ पे एक मैं बटन क्रिएट करता हूँ, है ना। और बटन क्रिएट करने के बाद मैं इसको कंस्ट्रेंट कर लेता हूँ। कंस्ट्रेंट करने के बाद मैं इस बटन के जो टेक्स्ट है उसको मैं थोड़ा सा टेक्स्ट लिख देता हूँ कि गो टू बटन, या फिर आप कुछ भी कुछ भी लिख लेना। टेक्स्ट लिख दिया इसमें और इस बटन का आईडी दे देते हैं हम बटन गो। और मैंने यहाँ पे रिफैक्टर किया, रिफैक्टर करते ही इसका नेम चेंज हो गया आईडी का। अब क्या करना है, ये हमने बटन बना दिया। अब क्या करूँगा मैं, एक और एक्टिविटी बनाऊंगा, क्योंकि हमें कहीं ना कहीं तो जाना ही पड़ेगा ना, और जाने के लिए हमें कुछ होना भी चाहिए कि हम कहाँ पे जाना चाहते हैं। तो इसके लिए क्या करते हैं, हम एक एक्टिविटी बनाते हैं। मैं लेआउट पे जाने के बाद न्यू पे क्लिक करने के बाद मैं बनाता हूँ यहाँ पे एक एक्टिविटी, और एक्टिविटी बनाने के बाद मैं यहाँ पे एम्प्टी व्यू एक्टिविटी, और यहाँ पे एक्टिविटी मेन एक्टिविटी टू है नेम, तो मैं इसको करता हूँ ओके, और ये हमारे पास मेन एक्टिविटी टू आ चुकी है। अब मैं क्या करूँगा कि मुझे इस वाले एक्टिविटी से कहाँ पे जाना है, सेकंड वाले एक्टिविटी पे। तो मैं इसके मेन इसके बैकएंड के कोड पे चलता हूँ, ये जो कि हमारा है मेन एक्टिविटी। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपने सबसे पहले अपने बटन को फाइंड करेंगे। तो फाइंड करने के लिए क्या करते हैं, हम यहाँ पे एक बनाते हैं वेरिएबल और यहाँ पे लिख देते हैं हम जो भी बटन का नेम है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे बी टी एन गो और इक्वल टू करेंगे इसको हम फाइंड व्यू बाय आईडी। और यहाँ पे हम किस टाइप का बटन है, ज़रूरी नहीं है आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो, नहीं लिखना चाहो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ आर डॉट आई डी डॉट और हमारा बटन गो है। सॉरी, यहाँ पे बताना पड़ेगा हमें कि किस टाइप का ये बटन है, तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ ये क्या है, मतलब किस टाइप का चीज़ है। तो मैं यहाँ पे डालूंगा बटन, तो ये हमारा इसका टाइप है बटन टाइप का। अब क्या करूँगा मैं यहाँ पे जो हमारा गो बटन है, तो बी टी एन गो डॉट यहाँ पे क्या लगाऊंगा मैं, एक सेट ऑन क्लिक लिसनर लगाऊंगा कि मतलब इस बटन पे क्लिक होने के बाद क्या हो। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक इंटेंट लगाएंगे जिससे हम सेकंड एक्टिविटी पे इसके क्लिक पे जाएंगे। तो क्लिक पे जाने के लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, सबसे पहले एक बनाऊंगा वेरिएबल वैल और वहाँ पे डाल दूंगा इंटेंट और इक्वल टू करूँगा मैं इसको इंटेंट के। तो मैंने इंटेंट बना दिया इसको। अब मैं यहाँ पे बेसिकली बताऊँगा इसको आपको कहाँ से कहाँ पे जाना है। तो मैं यहाँ चाहता हूँ दिस, यानी कि यहाँ से आपको कहाँ पे जाना है, मेन एक्टिविटी टू पे। तो मेन यहाँ पे डाल देता हूँ मैं मेन एक्टिविटी टू और यहाँ पे डाल दूंगा मैं colon colon class dot Java. तो ये हमारे पास हो गया। अब क्या करूँगा मैं, बेसिकली स्टार्ट कर दूंगा अपने इंटेंट को। तो मैंने यहाँ पे स्टार्ट किया और यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ जो भी हमने ये वेरिएबल बनाया था। तो मैंने या डायरेक्ट भी आप इसको स्टार्ट कर सकते थे, ये वाला कोड डायरेक्ट इसमें पास कर देते तो भी चल जाता, जैसे कि हमने स्प्लैश स्क्रीन में बनाया था। तो अब यहाँ पे क्या हुआ, जैसे ही मैं इस वाले बटन पे क्लिक करूँगा, बटन डॉट गो पे, जो कि मैंने बटन डॉट गो पे सेट ऑन क्लिक लिसनर लगाया है, तो क्या होगा, एक इंटेंट चलेगा जो कि क्या होगा, हमारे इस वाले एक्टिविटी से मेन एक्टिविटी टू तक जाने का काम करेगा। तो मैं आपको चला के दिखा देता हूँ ये एप्लीकेशन। मैंने रन किया, यहाँ पे बिल्ड को देख लेते हैं कि कोई एरर ना आए, और यहाँ पे एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। और मैं यहाँ पे जैसे इस बटन पे क्लिक करूँगा तो क्या होना चाहिए, हमारा सेकंड एक्टिविटी ओपन हो जाना चाहिए। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और ये हमारे पास सेकंड एक्टिविटी ओपन हो चुकी है, लेकिन यहाँ पे कुछ है नहीं। तो ये हमारा एक चीज़ तो हमारे क्लियर हो गई कि ये बटन काम कर रहा है और ये हमारा एक्सप्लिसिट इंटेंट है जिसको पता है कि उसको कहाँ से कहाँ पे जाना है। तो यहाँ पे मैंने कुछ डेटा नहीं डाला है, इसलिए यहाँ पे कुछ भी डेटा शो नहीं हो रहा है। जैसा कि मैं आपको दिखा दूँ, एक्टिविटी मेन टू में कुछ भी अभी है नहीं, तो इसलिए वो शो नहीं हो रहा है। मैं एक बार यहाँ पे डाल देता हूँ, यहाँ पे मैं डाल देता हूँ एक डेटा और इसको मैं कंस्टेंट कर लेता हूँ। कंस्टेंट करने के लिए इस पर मैं राइट क्लिक करूँगा, कंस्टेंट इसको मैं यहाँ पे कर दूँगा, जहाँ पे भी है वहाँ पे ऑटोमेटिक कंस्टेंट हो गया। अब मैं इसमें डाल दूँगा मेन एक्टिविटी टू, ठीक है, मैंने यहाँ पे डाल दिया मेन एक्टिविटी टू। अब क्या करना है मुझे, अब मैं क्या चाहता हूँ कि ये जो हेलो वर्ल्ड लिखा हुआ है या यहाँ पे जो भी टेक्स्ट हो वो क्या करे, हमारे डेटा को भी लेके जाए।
इस बटन के क्लिक पे क्या हो, यहाँ पे जो डेटा लिखा हुआ है उस डेटा को क्या करें हम यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे शो करवा देंगे। जैसे कि मैंने आपको यूट्यूब में बताया था कि यहाँ पे क्लिक होने के बाद, यहाँ पे क्लिक होने के बाद इस वीडियो के क्लिक होने पे या फिर किसी भी वीडियो पे क्लिक होने के बाद उसका टाइटल प्लस उसका थंबनेल को ये क्या करता है या व्यूज़ वगैरह जो भी है इनको ले जाता है कहाँ पे, अपने नेक्स्ट एक्टिविटी पे। ओके, तो हम ये भी चीज़ यहाँ पे करने वाले हैं। तो मैं एक बार वापस रन करता हूँ एप्लीकेशन को, दिखा देता हूँ आपको। बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे कुछ भी नहीं है। मैंने वापस रन किया इस एप्लीकेशन को और जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ओनली मेन एक्टिविटी टू शो हो रहा है। अब मैं क्या करूँगा, इस वाले जो एक्टिविटी में जो भी डेटा है इसको मैं क्या करूँगा, इस बटन पे क्लिक करते ही इस वाले बटन पे ले जाऊँगा। तो ये यहाँ पे जो एरर आ रहा है ये ऐसे आ रहा है, ये ऑटोमेटिक फिक्स हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पिंक कलर का बटन नहीं है ये। मूव करते हैं अपने इसमें, चलते हैं अपने बैक एंड के कोड पे। अब क्या करने वाला हूँ मैं, इसमें कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें को लेके जाने वाला हूँ। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तो ये तो हमारा हो गया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसी बटन के क्लिक पे हम क्या चाहते हैं कि कोई डेटा हमारे पास जो भी इस एक्टिविटी में है उस डेटा को हम यहाँ पे ले जाए सेकंड एक्टिविटी में। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इंटेंट के साथ जो हमारा इंटेंट वाला जो वेरिएबल है मैं इसके साथ क्या करूँगा, कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें डालूंगा। तो यहाँ पे हमारे पास क्या होता है, एक पुट एक्स्ट्रा नाम से हमारे पास होता है। तो आपको जैसे दिख रहा होगा यहाँ पे, अगर आपको इंटीजर वाला सेलेक्ट करना हो तो, और या फिर string, value, byte, char, long, float, कुछ भी है, आप इनको यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। बाकी आप इसको यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद भी ऑटोमेटिक ये चेंज भी कर सकते हैं। तो ये मैंने यहाँ पे इसको सिलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ कि इसमें एक्टिविटी में कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें डाल सकता हूँ, इस इंटेंट के साथ वो चीज़ें भी वहाँ पे चली जाएगी इस बटन के क्लिक होने पे जिस एक्टिविटी में हम भेजना चाहते हैं। तो मैंने यहाँ पे ये डाला। अब यहाँ पे दो चीज़ होती है। फर्स्ट हमारे पास होता है यहाँ पे नेम, जो कि हम नेम डालते हैं, और उसके बाद हमारे सेकंड हमारे पास होता है जो डेटा हमें यहाँ पे डालना होता है। तो नेम में क्या डाल देता हूँ इसका, और नेम जो भी आप लिखोगे आपका वही वही नेम सेकंड एक्टिविटी में भी आपको डालना पड़ेगा। बेसिकली क्या होगा, वो डेटा जो भी रहेगा वो हमारे इस नेम में स्टोर हो जाएगा फिलहाल के लिए। तो मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ इसका नेम जो कि है, मैं नेम ही लिख देता हूँ, और यहाँ पे जो हम भेजने वाले हैं उसको हम यहाँ पे डालेंगे। तो मैं क्या भेजना चाहता हूँ यहाँ से, वो ये चीज़ पूछ रहा है। तो हमारे बेसिकली ये क्या है, टेक्स्ट है, सॉरी ये हमारे पास टेक्स्ट है। तो ये टेक्स्ट क्या है हमारे पास, इसकी एक आईडी नहीं है। तो हम सबसे पहले इसकी आईडी डालेंगे। तो मैं इसका डाल देता हूँ आईडी, और आईडी डाल देता हूँ मैं, डेटा डाल दिया मैंने, तो आप कुछ भी डाल सकते हो। तो अब यहाँ पे चलते हैं। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, उस वाले आ, सबसे पहले तो क्या करूँगा मैं इस वाले टेक्स्ट व्यू को फाइंड करूँगा। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, फाइंड व्यू बाय आईडी लगाता हूँ और अपने डेटा को हम फाइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो वेल है और जहाँ पे हमारे पास टेक्स्ट व्यू है, टेक्स्ट व्यू इक्वल टू क्या कर देंगे हम इसको, फाइंड व्यू बाय आईडी, और ये मैं यहाँ पे वेल की जगह कैल लगा दिया है, तो वापस लिख देता हूँ वेल, और वेल के बाद यहाँ पे मैं लिखूँगा फाइंड व्यू बाय आईडी। आ गया मेरे पास, ये किस टाइप का है हमारा टेक्स्ट व्यू, तो यहाँ पे लिख देते हैं हम टेक्स्ट व्यू टाइप का। और इसके बाद हमारे पास क्या है इसका आर डॉट आई डी डॉट, और ये हमारा है डेटा टाइप का वेरिएबल, ठीक है। तो ये मैंने सेलेक्ट कर लिया यहाँ पे। ये जो एरर आ रहा है ऑटोमेटिक हट जाएगा। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, तो ये तो मैंने कर दिया। अब यहाँ पे जो हमारा टेक्स्ट व्यू है हम बेसिकली ये लिखने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने लिखा टेक्स्ट व्यू, टेक्स्ट व्यू लिखा। अब जो क्या हुआ, इसका जो डेटा है हमारे पास यहाँ पे आ चुका है। अब हमें इसको भेजना है, तो ये भेज, भेजने के लिए हम इसको किसी ना किसी टाइप का देना पड़ता है। जैसे कि आपको पता होगा यहाँ पे एक टाइप भी देना ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैं क्या चाहता हूँ, ये जो हमारा डेटा है वो किस टाइप का है, स्ट्रिंग टाइप का डेटा है हमारा। तो स्ट्रिंग टाइप का डेटा है, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसको कन्वर्ट कर दूंगा जो भी हमारा डेटा होगा इसमें, तो मैं इसको कर दूंगा टू स्ट्रिंग टाइप में चेंज। तो ये हमारा हो गया टू स्ट्रिंग करते, और ये हमारे पास एरर भी यहाँ पे जा चुका है। तो अब यहाँ पे क्या होगा, जैसे मैं इस बटन पे क्लिक करूंगा, बटन गो पे, यहाँ पे क्या होगा कि जो भी इस वाले टेक्स्ट व्यू में डेटा रहेगा वो क्या होगा, हमारे नेम में जाके स्टोर हो जाएगा, और स्टोर होने के बाद ये इसके साथ ही बटन के क्लिक पे यहाँ तक सेकंड एक्टिविटी तक वो उसको ले आएगा। अब ले तो आया यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे शो कैसे करवाएंगे हम, मैं आपको चला के दिखाता हूँ। अभी अभी यहाँ पे कुछ नहीं होगा। मैंने रन किया, गो बटन पे क्लिक किया, तो एक्टिविटी मेन पे आ गया, लेकिन यहाँ पे कुछ चेंजेस नहीं हुआ। तो यहाँ पे हमें क्या करवाना पड़ता है, उस डेटा को शो करवाना है। तो शो करवाने के लिए क्या करेंगे, या तो हम एक अलग से फील्ड ले सकते हैं जिसमें हम डेटा को शो करवाना चाहते हैं, या फिर क्या कर सकते हैं, हम इसी पे हम शो करवा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, इसी में शो करवा लेता हूँ जो भी हमारा डेटा है, तो या फिर एक अलग से ले लेते हैं। तो हम यहाँ पे अलग से ले लेते हैं। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ एक टेक्स्ट व्यू, बेसिकली वो टेक्स्ट टाइप का, तो हम टेक्स्ट में शो करवाएंगे। तो मैंने इसको कंस्टेंट कर लिया और मैंने क्या कर लिया, इसको कंस्टेंट करने के बाद यहाँ पे मैं लिख देता हूँ योर डेटा, योर डेटा, ठीक है। तो यहाँ पे योर डेटा करने के बाद भी अभी भी यहाँ पे कुछ शो होने, होने वाला नहीं है। मैं आपको वापस रन करके दिखाता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे कुछ शो नहीं हो रहा है, जो यहाँ पे टेक्स्ट है वही हमारे पास यहाँ पे शो हो रहा है। अब क्या करते हैं, इस वाले टेक्स्ट व्यू को हम कुछ आईडी देते हैं। तो यहाँ पे हम आईडी दे देते हैं, इसको योर डेटा के नाम से डाल देते हैं, योर डेटा टेक्स्ट व्यू, ठीक है। मैंने रिफैक्टर किया यहाँ पे, इसको मैं मिनिमाइज़ कर देता हूँ यहाँ से। अब क्या कर देंगे, हमें इस वाले सेकेंड एक्टिविटी में इस डेटा को हमें यहाँ पे सेट करवाना है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले हम इस जो टेक्स्ट व्यू है उसको हम फाइंड करेंगे। तो यहाँ पे मैं बना लेता हूँ एक वेरिएबल टेक्स्ट व्यू, कुछ भी आप नाम डाल सकते हैं, मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ। हमें कॉन्सेप्ट सीखना है कि क्या काम करता है कैसे, और मैं यहाँ पे करवा लेता हूँ फाइंड व्यू बाय आईडी। और ये किस टाइप का हमारा है, टेक्स्ट व्यू टाइप का है। तो टेक्स्ट व्यू मैंने यहाँ पे लिख दिया, यहाँ पे मैंने पास कर दिया आर डॉट आई डी डॉट, और कौन सा था हमारा, your text, your data text view. तो ये था हमारा बेसिकली यहाँ पे। तो ये हमारे पास आ चुका है। मेक श्योर करें कि आप यहाँ पे कैपिटल ही लिखें, स्मॉल लिखेंगे तो वर्क नहीं करेगा। और यहाँ पे भी आपको कैपिटल ही आर लिखना है, ओके। तो अब यहाँ पे ये तो हमने फाइंड करवा लिया। अब क्या करवाना है हमें, बेसिकली इस वाले टेक्स्ट, इसमें जो डेटा आ रहा है हमारे पास, उसको बस हमें यहाँ पे सेट करवाना है। तो सेट करवाने के लिए हम क्या करेंगे, जो भी हमारा टेक्स्ट व्यू है उसमें हम उसको सेट करवा लेंगे। तो यहाँ पे मेरे पास टेक्स्ट व्यू है, टेक्स्ट व्यू के नाम से टेक्स्ट व्यू डॉट, यहाँ पे हम क्या कर देंगे, हम यहाँ पे क्या करवाना चाहते हैं, टेक्स्ट है वो, तो टेक्स्ट पे हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे क्या करवा देंगे, इक्वल टू कर देंगे हम इसको, जिसमें हमारा टेक्स्ट व्यू आ रहा है। तो यहाँ पे क्या है, टेक्स्ट व्यू के नाम से आ रहा है हमारे पास। तो टेक्स्ट व्यू को मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया और, और यहाँ पे हमें इसको रिसीव करवाना था। मैं एक बार यहाँ पे कमेंट डाल देता हूँ, रिसीव डाटा फ्रॉम इंटेंट, ठीक है, मैंने यहाँ पे डाल दिया। अब बेसिकली हम क्या करवाएंगे, यहाँ पे इस वेरिएबल में तो हमारा जो है ये फाइंड कर लिया हमने। एक और वेरिएबल बनाएंगे हम यहाँ पे वैल, जिसमें हमारा डेटा रिसीव होगा। तो यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं रिसीव्ड नाम से मैंने एक वेरिएबल बनाया, इसमें क्या करवाऊंगा मैं उस डेटा को पास लूँगा। तो यहाँ पे हमारे पास किस नाम से था, तो इंटेंट में जो आया है हमारे पास, यहाँ पे मैं क्या करूँगा, गेट करवाएंगे उस डेटा को। तो मैंने यहाँ पे गेट लिखा और गेट यहाँ पे किस टाइप का वो डेटा है वो पूछ रहा है यहाँ पे। तो हमारा किस टाइप का डेटा था, स्ट्रिंग टाइप का था, तो मैंने यहाँ पे स्ट्रिंग एक्स्ट्रा कर लूँ। तो यहाँ पे क्या आएगा, हमारे पास दो वैल्यू डालनी है इसमें, एक नेम और एक स्ट्रिंग। तो उसका नेम हमने क्या डाला था, मेक श्योर कि आप जो भी नेम डालो वही नेम यहाँ पे भी डालना है। तो मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ कि कोई मिस्टेक ना हो, आप भी मेक श्योर कि आपको इसको कॉपी कर ले। और यहाँ पे हमें सिर्फ नेम को पेस्ट करना है। तो नेम को मैं पेस्ट करने के लिए क्या करूँगा, स्ट्रिंग में डाल के हम यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे। तो नेम जो था हमारा स्ट्रिंग टाइप का था, वो हमने यहाँ पे पेस्ट कर लिया है, ठीक है। तो अब क्या हुआ कि जो भी वहाँ से इंटेंट में हमारे पास जो भी वैल्यू आई थी, तो हमने यहाँ पे गेट एक्स्ट्रा करवा के इसको अपने पास ले लिया और इसमें रिसीव में हमने रिसीव्ड में इसको हमने स्टोर करवा लिया। अब मैं क्या करूँगा, टेक्स्ट व्यू में डॉट टेक्स्ट में सेट करवा दूंगा इसको रिसीव्ड वाले को। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रिसीव्ड। तो यहाँ पे हमारे पास हो चुका है, वो जो टेक्स्ट व्यू था वो गलत था। अब मैं जैसे इसको रन करता हूँ तब आप देखना कि क्या होगा। जैसे मैं इस बटन पे क्लिक करूँगा तो जो भी यहाँ पे लिखा हुआ चीज़ है वो यहाँ पे हमारे पास शो हो जाएगा। और यहाँ हमारे पास टेक्स्ट व्यू डॉट ये कुछ ऐप आईडी वगैरह ये चीज़ें आ रही है, तो शायद हमने थोड़ी सी गलती मिस्टेक कर दी होगी, तो उसको देख लेते हैं एक बार क्या हो रहा है। लेकिन यहाँ पे डेटा चेंज हुआ है कुछ, बस वो सेट किस में नहीं हुआ है, सेट नहीं हुआ है। तो सेट क्यों नहीं हुआ है, हमने स्ट्रिंग में ले तो लिया इसको, लेकिन हमने स्टोर, स्टोर करवाते समय हमने इसको ये नहीं बताया कि आपको इसको स्टोर किस में करवाना है। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा डॉट टू स्ट्रिंग, तो मैंने टू स्ट्रिंग कर दिया। तो अब क्या होगा, जो भी यहाँ पे डेटा रिसीव हो रहा है उसको कन्वर्ट किस में कर देगा, स्ट्रिंग में कर देगा। मैंने इसको कन्वर्ट यहाँ पे चलाया और अब देखते हैं, जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो भी अभी ये काम नहीं किया। तो अब देख लेते हैं कि क्या एरर है। और मुझे यहाँ पे पता चल गया कि मतलब क्या दिक्कत है। मैं यहाँ पे जाता हूँ और आप देखो यहाँ पे कि मैंने यहाँ पे तो क्या कर लिया, इसको तो फाइंड कर लिया, लेकिन हमने यहाँ पे डेटा को स्टोर तो करवाया नहीं है, हमने गेट तो किया ही नहीं है यहाँ पे डेटा। तो मैं यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, सबसे पहले यहाँ पे डेटा को गेट करने के लिए क्या करूँगा, यहाँ पे मैं बनाऊँगा एक वेरिएबल वैल, और यहाँ पे मैं लिखूँगा डाटा नाम से एक वेरिएबल बनाया मैंने, और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको टेक्स्ट व्यू, जो भी हमारा ऊपर टेक्स्ट व्यू था डॉट, और यहाँ पे क्या करना, किस टाइप के डेटा है हमारा वो बताना है हमें, टेक्स्ट डॉट, और यहाँ पे किस टाइप, हाँ, किस टाइप का वो डेटा होने वाला है, तो स्ट्रिंग टाइप का डेटा है, तो हम यहाँ पे डाल देंगे टू स्ट्रिंग। ये हो गया हमारे पास। और हमें इस डेटा को क्या करना है, बेसिकली यहाँ पे पुट करना है। मैंने यहाँ पे क्या करवा दिया था, टेक्स्ट व्यू को ही पुट करवा दिया था। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ डाटा, तो हो गया यहाँ पे। अब इसकी ज़रूरत नहीं है हमें टू स्ट्रिंग की, या तो आप यहाँ पे यूज़ कर लो या फिर आप यहाँ पे यूज़ कर लो। तो एक जगह हम यूज़ करना कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसको हटा देता हूँ। अब क्या हो गया, ये हमारा डेटा आ चुका है। ओके, तो अब चलाते हैं इसको, वापस रन करते हैं और देखते हैं क्या होता है।
यहाँ पे मैंने क्लिक किया और क्लिक करते ही यहाँ पे हमारे पास हेलो वर्ल्ड आ चुका है। तो अब यहाँ पे बेसिकली आप अगर इस टू स्ट्रिंग को ना भी लगाएंगे तो भी चलेगा। क्यों? बेसिकली हम वहीं से डायरेक्ट टू स्ट्रिंग ऑटोमेटिक ही उसको भेज रहे हैं। तो मैंने इसको लगाया और चलाते हैं। तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो ये ऑटोमेटिक हेलो वर्ल्ड आ चुका है। अब मैं आपको डेटा भी चेंज करवा के दिखा देता हूँ। यहाँ पे मान लो कि मैं हेलो वर्ल्ड की जगह यहाँ पे लिख देता हूँ मैं Neat Roots, Neat Roots. तो मैंने यहाँ पे लिखा Neat Roots और ये Neat Roots में कन्वर्ट हो चुका है। अब मैं इसको रन करता हूँ वापस और देखते हैं कि यहाँ पे डेटा हमारा दूसरा आता है या नहीं। जैसे मैं इस गो बटन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे Neat Roots भी आ चुका है। ओके, अब जैसे हमने इमेज तो भेज, ओ सॉरी टेक्स्ट तो हमने भेज लिया। अब क्या करना है हमें कि इसमें इमेज भी भेज सकते हैं। मैं चाहता हूँ कि इस पर क्लिक होने के बाद इमेज वहाँ पे सेट हो जाए। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, बेसिकली एक यहाँ पे भी हमारे पास इमेज होना चाहिए और एक इमेज कहाँ पे होना चाहिए, यहाँ पे भी होना चाहिए, जिसमें हम अपने इमेज को सेट करवाएंगे। तो एक बार करवा लेते हैं इसको भी। तो ये काम तो हमारा हो चुका है। अब क्या करने वाले हैं हम, हमारा जो मेन एक्टिविटी टू है जहाँ पे हमारा डेटा शो हो रहा है, उससे हम अपने बैक अपने जाएंगे दूसरे वाले फर्स्ट एक्टिविटी में। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक बटन लगाएंगे जो कि हमारा होने वाला है इमेज व्यू, जिसमें हम इमेज बैक का बटन भी डालने वाले हैं। तो यहाँ पे मैं डाल लेता हूँ, यहाँ पे ऐड कर लेते हैं बैक का बटन। तो वेक्टर इमेज एसेट्स में चलते हैं हम, यहाँ पे इसमें जाने के बाद यहाँ पे करेंगे क्लिक, यहाँ पे डालेंगे हम बैक। तो बैक का एक एरो आ चुका है हमारे पास, इसको हम कर लेते हैं ऐड और ये हमारे पास इसको कर लिया हमने ऐड। तो ये हमारे पास बैक का एरो आ चुका है, मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और ये आ, इमेज में आया नहीं है तो मैं एक बार स्प्लिट में चलता हूँ और ये जो हमारा इमेज व्यू है इसमें मैं क्या करूँगा, जो ये हमारा एवतार है इसकी जगह मैं यहाँ पे क्या डाल दूँगा, एरो। और ये हमारे पास बैक एरो था जो हमने अभी ऐड किया था, उसको मैंने डाल लिया। तो यहाँ पे क्या हो गया हमारे पास कि एक एरो आ चुका है, है ना, क्योंकि हमारे कोई भी एप्लीकेशन में एरो होता है तो ये हमने एरो यहाँ पे ऐड करवा दिया है। मान के चलो मैंने इसको यहाँ पे सेट करवा लिया और मैं इसको थोड़ा सा कर लेता हूँ नीचे और इस एरो के साइज़ को थोड़ा सा मैं कर लेता हूँ इंक्रीज़। तो मैं यहाँ से रैप कंटेंट से मैं इसको दे दूँगा थोड़ा सा फिक्स हाइट, जो कि होने वाला है फिफ्टी डी पी। तो ये थोड़ा सा बड़ा हो गया। इसकी आईडी डाल देते हैं हम, यहाँ पे आईडी डालेंगे हम बैक B T N, back button हो गया ये हमारे पास इसकी आईडी। ओके, अब इसके क्लिक पे हम क्या करवाएंगे कि हमारे वापस से अपने मेन एक्टिविटी पे यहाँ पे ये चला जाएगा। तो कुछ नहीं करना है, यहाँ पे जाएंगे हम सेम और सेम चीज़ जो चीज़ हमने यहाँ पे ये कोड किया है तो ये चीज़ हम अपने मेन एक्टिविटी टू में करवा लेंगे। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, बनाऊँगा एक फाइंड व्यू बाय आईडी और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, बटन, इमेज बटन है हमारा, तो इमेज बटन यहाँ पे सर्च करेंगे, इमेज बटन, और इमेज बटन सर्च करने के बाद इसको कर लेंगे R dot I D dot जो हमारा बटन क्या था बैक बटन, तो मैंने बैक बटन सेलेक्ट किया यहाँ पे और ये एरर आ गया यहाँ पे क्योंकि हमने वेरिएबल नहीं बनाया है। और इक्वल टू कर लेते हैं इसको B T N B A C K back, ठीक है। तो मैंने बना लिया वेरिएबल और इसमें मैंने क्या कर दिया असाइन, और इसको हम कर लेते हैं कहाँ पे, कट करके हम डाल देंगे इसको यहाँ पे। हमने इसको फाइंड कर लिया और अब ये जो एरर आ रहा है वो किस लिए आ रहा है देख लेते हैं। ये वार्निंग है, ऑटोमेटिक गायब हो जाएगा। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लगाऊंगा back button dot set on click listener, ये वाला करली ब्रेसेस वाला, और यहाँ पे क्या कर दूंगा, मुझे क्या करना है, इस पर बैक करवाना है। तो बैक करवाने के लिए मैं दो चीज़ करवा सकता हूँ कि बैक कर दूँ मैं यहाँ पे तो क्या होगा, या तो ये एक्टिविटी फिनिश हो जाए, यानी कि ये एक्टिविटी ख़त्म हो जाएगी। अगर हम वापस बैक करेंगे या वापस बैक करेंगे तो क्या होगा, ये हमारे वापस इस एक्टिविटी पे आया। तो ये क्या हुआ, इसमें हमारी एक्टिविटी ये वाली फिनिश नहीं हुई थी। अगर मैं फिनिश करवा देता इस एक्टिविटी को इस पे जाने के बाद तो क्या होता है, ये डायरेक्ट एप्लीकेशन हमारी बंद हो जाती। तो इसमें क्या करना है हमें कि हमें वापस से बैक जाना है। तो बैक जाना है तो हम बैक जाने के लिए तो नॉर्मल कोड कर लेते हैं, लेकिन बैक जाए तो अब अगर वापस बैक करूँगा तो मुझे वापस उस एक्टिविटी पे नहीं जाना, यानी कि मुझे वापस इस एक्टिविटी पे नहीं जाना है। बैक करूँगा तो मुझे क्या करवाना है, इस एक्टिविटी को फिनिश भी करवाना है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे सबसे पहले तो मैं इंटेंट लगा लूँगा। तो यहाँ पे लगा लेता हूँ स्टार्ट एक्टिविटी, स्टार्ट एक्टिविटी यहाँ पे मैं डाल देता हूँ इंटेंट, और यहाँ पे मैं डाल दूँगा दिस, और यहाँ पे डाल दूँगा मैं जहाँ पे हमें जाना है वहाँ पे main activity colon colon class dot Java. Okay, अब यहाँ पे मेरे पास, मैं आपको दिखाता हूँ, मैं रन करता हूँ इस एप्लीकेशन को और ये एरर जा चुकी है। ये जो एरर शो रहा है ऐसे शो रहा है, और ये यहाँ पे मैंने क्लिक किया और ये कर गया हमारे पास यहाँ पे क्रैश, क्योंकि देख लेते हैं ये हमारी है main activity two back button find view val back button find view by I D image button R dot I D dot back button. Okay, यहाँ तक तो सही है। और इसको जो है इसको हम यहाँ पे ना करके हम करवाते हैं यहाँ पे। तो अब देख लेते हैं हमारे पास एरर क्या है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ अपने लॉग कैट में और यहाँ पे देखते हैं क्या एरर है हमारे पास। तो मैं यहाँ पे आया, मैं इस लॉग कैट में देख लेता हूँ एरर क्या बता रहा है। एरर यहाँ पे बता रहा है कि जो आपका क्रैश यहाँ पे हुआ है application caused by compact image view और कैन नॉट बी कास्ट। ओके, तो इमेज बटन मैंने यहाँ पे क्या किया है कि यहाँ पे मैंने लिया इमेज बटन और ये जो हमने लिया यहाँ पे इमेज व्यू ले लिया है, जबकि हमें यहाँ पे क्या लेना था इमेज बटन। तो यहाँ पे ले लेता हूँ मैं इमेज बटन। तो अब ये सही है, बिल्कुल परफेक्ट है। अब मैं इसको रन करता हूँ और मैं अब चला के देखता हूँ इस एप्लीकेशन को। तो यहाँ पे मैंने किया गो बटन और देखो यहाँ पे आ गया, चल भी गया एप्लीकेशन। और जैसे मैं बैक करूँगा तो ये हमारे पास बैक हो चुका है। लेकिन अब मैं वापस जाता हूँ गो और वापस करता हूँ बैक। अब क्या करूँगा, देखो मैं आपको बैक करके दिखाऊंगा। तो ये क्या हुआ, बैक हुआ, बैक हुआ, बैक हुआ, बैक हुआ। तो बेसिकली क्या हुआ, अब जाके हमारा एप्लीकेशन क्रैश हो, वो क्लोज हुआ। तो बेसिकली यहाँ पे हो क्या रहा है कि जितने बार हम क्लिक कर रहे हैं तो वो एक्टिविटी एक के बाद एक पे जाता जा रहा है। तो मैं क्या चाहूँगा कि जैसे इस वाले एक्टिविटी पे जाए तब तो मैं यहाँ से बैक कर सकूँ, लेकिन जब मैं अगर इस पर क्लिक कर दूँ तो क्या हो, तब अब ये बैक करूँ तो ये वाली एक्टिविटी हमारे पास ना आए, तब हमारा एप्लीकेशन क्या हो जाए, डायरेक्ट क्लोज हो जाए, क्योंकि हमारी मेन एक्टिविटी है। तो मैं क्या करूँगा, जो हमारे जैसे हम इस वाले बटन पे क्लिक करवाएंगे तो इसी बटन के क्लिक के साथ हम इस एक्टिविटी को फिनिश भी करवा देंगे, यानी कि ख़त्म कर देंगे। तो ख़त्म कर देंगे तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, एक्टिविटी टू मेन पे चलते हैं और यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस वाले क्लिक पे करवा रहे हैं इस एक्टिविटी को वापस बैक। तो हम यहाँ पे एक छोटा सा कोड करेंगे, इसको मैं हटा देता हूँ और यहाँ पे छोटा सा कोड करेंगे हम कि फिनिश। हमारे पास एक फिनिश नाम से एक वो होता है फंक्शन जिसको हम कॉल कर देंगे यहाँ पे। तो इस बटन के क्लिक पे क्या होगा, सबसे पहले तो क्या होने वाला है, एक्टिविटी टू पे चल, ओ मेन एक्टिविटी पे चल जाएगा ये। उसके बाद क्या होगा, एक्टिविटी को ये कर देगा फिनिश। तो अब क्या होगा, ये मैं वापस बैक नहीं जा पाऊँगा। तो मैंने रन किया एप्लीकेशन, अब जैसे मैं गो बटन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आ गया मैं। अब बैक पे क्लिक किया तो यहाँ पे आ गया। अगर अब मैं बैक करूँगा तो यहाँ एप्लीकेशन वापस अपने इस वाले एक्टिविटी पे नहीं जाएगा, ये ऑटोमेटिक यहाँ से क्लोज हो जाएगा। क्लोज हो गया, जैसे कि आपको दिख रहा होगा। मैंने गो बटन पे क्लिक किया, बैक किया, गो किया, बैक किया, तो अब यहाँ पे कहाँ पे जाएगा ये, बट डायरेक्ट वापस इसी पे आ रहे हैं, ना कि ये बंद हो रहा है। तो हम यहाँ पे ये वापस इसलिए आ रहा है क्योंकि स्टैक में जो है, स्टैक होता है बेसिकली एक के बाद हमारे पास इसमें लाइन रन होती है, वैसे स्टैक होता है कि एक के बाद एक एक्टिविटी ओपन हो रही है तो वो बैक भी जो जैसे हम कर रहे हैं तो एक के बाद जो जो एक्टिविटी पहले थी वो हमारे पास वापस से शो हो रहा है। तो यहाँ पे हम इसको भी यहाँ पे भी फिनिश करवाएंगे और प्लस इसको हम यहाँ भी फिनिश करवा देंगे। तो अब क्या होगा, फिनिश करवा दिया मैंने, तो अब इसको मैं रन करता हूँ। अब मैंने रन किया तो आप देखना, मैं यहाँ पे गो पे गया और यहाँ पे बैक किया। अब मैं यहाँ से बैक करूँगा तो ऑटोमेटिक एप्लीकेशन क्लोज होगी, ना कि वापस वो पीछे गया। अब मैं गो पे करता हूँ और यहाँ पे आने के बाद मैं यहाँ पे बैक करूँगा तो ऑटोमेटिक एप्लीकेशन क्लोज हो रही है। तो ये आपको देखना पड़ेगा कि आपको कहाँ पे एक्टिविटी क्लोज करवानी है, कहाँ पे नहीं करवानी है। तो ये हमारा हो गया basically intent with data pass के विथ हमने डेटा कैसे पास करना है वो भी आपने सीख लिया है। इमेज के लिए भी आप सेम चीज़ कर सकते हैं। इमेज में बस आपको यू आर आई वगैरह डालनी पड़ती है, तो आप वो एक बार देख लेना, या फिर आपको अगर ये चीज़ें इन डेप्थ में सीखनी है तो आप हमारे कोर्स को तो ज्वाइन कर ही सकते हैं, जिसमें हम आपको एंड टू एंड गाइड करेंगे। ओके, तो ये तो हो गया हमारा। अब इसको, इसमें और भी चीज़ें होती हैं जिसमें हम क्या करने वाले हैं, अब हम मूव करेंगे अपने इम्प्लिसिट इंटेंट की तरफ और उसके बाद देख लेंगे हम एक्सप्लिसिट इंटेंट। तो स्टार्ट करते हैं इसके लिए हम। तो बेसिकली अब हम यहाँ पे ये चीज़ काम में नहीं लेने वाले हैं, अब हम एक और एक्टिविटी बनाएंगे या फिर एक काम करते हैं, एक और एप्लीकेशन बना लेते हैं। मैं इसको सबसे पहले फाइल को कर लेता हूँ क्लोज, एक्सपोर्ट करता हूँ और यहाँ पे करता हूँ एक्सपोर्ट टू जिप और हमारा ऑल प्रोजेक्ट में जाके यहाँ पे एक्सपोर्ट कर देता हूँ। यहाँ पे जाने के बाद इसको मैं कर लूँगा यहाँ से क्लोज। मैंने कर लिया यहाँ पे क्लोज प्रोजेक्ट और टर्मिनेट किया मैंने।
अब यहाँ पे मैं क्रिएट करता हूँ न्यू प्रोजेक्ट, जहाँ पे मैं लिखने वाला हूँ इम्प्लिसिट एंड एक्सप्लिसिट इंटेंट्स। तो यहाँ पे लिख देता हूँ इम्प्लिसिट एंड एक्सप्लिसिट इंटेंट। मैंने यहाँ पे लिख लिया और यहाँ पे करते हैं क्रिएट। तो ये हमारा एक एप्लीकेशन बन चुका है और इसकी बिल्ड खोल के देख लेते हैं और इसका बिल्ड हो चुका है कंप्लीट और ये हमारे पास एप्लीकेशन आ चुकी है और सक्सेसफुली ये काम कर रहा है। मैं इसको कर लेता हूँ थोड़ा सा छोटा, यहाँ पे चलते हैं, बाकी सब कुछ सही है। अब हमें सीखना है इम्प्लिसिट और एक्सप्लिसिट इंटेंट के बारे में। मैंने इम्प्लिसिट एक्सप्लिसिट आपको बता चुका हूँ कि क्या होता है। एक्सप्लिसिट जहाँ पे जिसको पता हो, जो कि हमने अभी पीछे भी क्लियर किया था, लेकिन यहाँ पे हम सीखेंगे ओनली इम्प्लिसिट। मैंने प्रोजेक्ट का नाम गलत डाल दिया मे बी, क्योंकि इम्प्लिसिट तो हम ऑलरेडी देख चुके हैं। तो यहाँ पे सिर्फ हमें इम्प्लिसिट के बारे में सीखना था। तो अब देख लेते हैं हमारा इम्प्लिसिट इंटेंट क्या होता है। तो इम्प्लिसिट इंटेंट के लिए मैं बना लेता हूँ यहाँ पे एक बटन, जो बटन होगा हमारा शेयर का। तो इम्प्लिसिट इंटेंट जैसे मैंने आपको बताया था कि ऐसा इंटेंट होता है जिसमें हमें पता नहीं होता कि हमें कहाँ जाना है बेसिकली। तो इसमें मैं डाल देता हूँ इम्प्लिसिट बटन और इसको करता हूँ रिफैक्टर और मैं यहाँ पे डाल देता हूँ शेयर। ठीक है, मैंने शेयर किया और यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। ठीक है, और मैं यहाँ पे एक और बटन क्रिएट कर लेता हूँ जिससे मैं आपको दो एग्जाम्पल दिखाने वाला हूँ क्या होने वाला है। मैंने इसको यहाँ से कंस्टेंट कर लिया और यहाँ पे बटन में डाल देता हूँ मैं कॉल नाम से और मैं एंटर करता हूँ यहाँ पे और इसका नाम डाल देता हूँ बटन कॉल बटन। ठीक है, मैंने इसका नेम डाल दिया और रिफैक्टर कर दिया। अभी हमारा मेन एक्टिविटी है। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ। अब बेसिकली मुझे क्या करना है, ये हमारा हो गया एक्सप्लिसिट के लिए। अब यहाँ पे मैं डाल लेता हूँ कमेंट इम्प्लिसिट के लिए। ठीक है, स्पेलिंग को इग्नोर करना अगर बाय बाय मिस्टेक अगर मैं रॉन्ग टाइप करता हूँ तो हमें यहाँ पे कंसेप्ट सीखना है। ओके, तो अब मैं क्या डालने वाला हूँ यहाँ पे इम्प्लिसिट के लिए। तो ये हमारे दो बटन है, तो सबसे पहले उन दो बटन को फाइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं कर लेता हूँ फाइंड, एक वैल हमारा है शेयर बटन इक्वल टू मैं कर देता हूँ इसको फाइंड व्यू बाय आईडी। मैंने डबल शिफ्ट यहाँ पे करना है मुझे, फाइंड व्यू बाय आईडी, और ये हमारे किस टाइप का है, बटन टाइप का। तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ बटन और R dot I D I D dot यहाँ पे डाल दूंगा मैं शेयर बटन। शेयर हमारे बटन का नेम क्या था, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ वापस। कॉल बटन है एक हमारा और एक हमारे पास इम्प्लिसिट बटन। ठीक है, तो मैं यहाँ पे डाल दूंगा सबसे पहले शेयर बटन में इम्प्लिसिट बटन, और इसके बाद मैं यहाँ पे जाता हूँ और इसको मैं कर लेता हूँ कंट्रोल डी, और शेयर बटन की जगह यहाँ पे मैं डाल दूंगा कॉल बटन, और यहाँ पे मैं फाइंड व्यू बाय आईडी कर लूँगा इसको कॉल बटन के नाम से। ठीक है, मैंने दोनों बेसिकली ढूंढ लिए व्यू, ये जो वार्निंग है ऑटोमेटिक गायब हो जाएगा। अब मैं दोनों पे क्या लगाऊंगा, सेट ऑन क्लिक लिसनर लगाऊंगा। तो एक हमारे पास है शेयर बटन, तो मैंने शेयर बटन किया dot set on click listener, और इसके अंदर मैं क्या करूँगा, बेसिकली हमें क्या करना है, इंटेंट ही लगाना है। तो मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे मैं लिखूँगा वेल इंटेंट, और मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ अब कि हमें करना क्या है। तो मैं चाहता हूँ यहाँ पे जो ये इम्प्लिसिट इंटेंट है, तो इसमें हमें पहले बताना पड़ता है कि आपका किस टाइप का वो डेटा है। तो यहाँ पे डेटा बताने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ लिखते हैं intent equal to intent और इस इंटेंट में हम पास करेंगे हमें क्या चीज़ शेयर करनी है। तो जैसे दो चीज़ हमारे पास है यहाँ पे, स्ट्रिंग या कुछ भी आप शेयर कर सकते हो। तो सबसे पहले हमारा होने वाला है इंटेंट, अब डॉट, अब यहाँ पे देखो आपके पास आ रहे बहुत सारे options, action chooser, action call, action button, action dial, action share, edit, view, insert, तो बहुत सारे ऑप्शन के पास ऑप्शन आ रहे हैं। ये देखो आपके पास कितनी सारी, कितनी बड़ी सारी लिस्ट है। तो आप इन सबको यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं कि किन से क्या होता है। मैं यहाँ पे बेसिकली दो आपको करके दिखा देता हूँ, बाकी आप ऑटोमेटिक अपने आप से देखना। तो अगर इस बटन पे क्लिक करने पे आंसर करवाना चाहते हो तो आप ये करेंगे। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, शेयर बटन पे बेसिकली मैं क्या करवाता हूँ, एक व्यू करवाता हूँ। तो यहाँ पे होता है एक व्यू नाम से, तो यहाँ पे डालता हूँ एक्शन और यहाँ पे डाल दूंगा मैं अंडरस्कोर व्यू। तो ये व्यू का क्या काम होगा कि ये बेसिकली हमें डेटा दिखाएगा कि क्या आप डेटा शेयर कर रहे हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे देखना आपको, मैं यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे अपने एप्लीकेशन में गए और यूट्यूब पे जाने के बाद देखो मैं जैसे यहाँ पे शेयर करता हूँ तो यहाँ पे हमें टाइटल भी दिखाएगा कि हाँ हाँ क्या शेयर करना चाहते हैं। कि मतलब यहाँ पे मैं कॉपी करूँगा तो इसके साथ डेटा भी इसका आया कि हाँ इसके जो लिंक डाल रखा है इन्होंने, तो ये यहाँ पे हमारे पास शेयर हो गया। जैसे मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, मैसेज पे चलते हैं और मैसेज पे ना जाके, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा कि अब यहाँ पे मैं बताऊँगा इंटेंट डॉट डाटा, मैंने यहाँ पे किया सिलेक्ट डाटा इक्वल टू यहाँ पे करते हैं यू आर आई और कैपिटल यू आर आई डालना, यू आर आई, और यहाँ पे डाल देंगे डॉट पार्स, ये डाल देंगे। अब हम इसमें बताना है कि हम किस टाइप का हमारा डेटा है। तो मैं यहाँ पे बेसिकली अपने करवाने वाला हूँ एक वेबसाइट को ओपन इस बटन के क्लिक पे, तो मैं यहाँ पे डाल दूंगा जो भी हमारा यू आर एल होगा। तो मैं यहाँ पे करवा लेता हूँ W W W dot Google dot com. तो जैसे इस बटन पे क्लिक होगा वो क्या होगा, गूगल की वेबसाइट ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगी। और मैं यहाँ पे करवा दूंगा स्टार्ट एक्टिविटी और यहाँ पे कर देंगे इंटेंट को पास, ठीक है। अब सेकेंड हमारे पास बटन क्या है, कॉल बटन। जैसे कॉल बटन है तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ dot set on click listener लगाता हूँ यहाँ पे। और यहाँ पे क्या करेंगे हम सेम वापस वेरिएबल बनाएंगे, एक वेल इंटेंट के नाम से बना लेते हैं। और सेम वेरिएबल क्यों बना पा रहा हूँ, क्योंकि इसका जो स्कोप है, स्कोप मतलब कि ये ये वाला जो वेरिएबल कहाँ तक यूज़ कर सकते हैं, बेसिकली हम इसके अंदर ही यूज़ कर सकते हैं। तो मैं ये दूसरे ब्लॉक में बना रहा हूँ तो यहाँ पे मैं सेम वेरिएबल यूज़ कर सकता हूँ, लेकिन अगर मैं ऊपर बनाता तो सेम वेरिएबल मैं नहीं डाल सकता था, सेम नेम। ओके, तो इंटेंट इक्वल टू यहाँ पे करेंगे इंटेंट, और इंटेंट में हम बताएंगे इसको अब क्या चीज़ चाहिए हमें। तो यहाँ पे होगा कि इंटेंट चलते हैं और यहाँ पे मैं डालने वाला हूँ डॉट। अब यहाँ पे मैं क्या करना चाहता हूँ, कॉल वाला ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। तो इंटेंट कॉल मैंने सर्च किया यहाँ पे और एक्शन कॉल आ रहा है आपको, तो मैंने यहाँ पे एक्शन कॉल को सिलेक्ट किया। अब बेसिकली मुझे क्या करना है, यहाँ पे इंटेंट में जो डेटा होगा हमें वो पास करना है, इंटेंट डॉट, और यहाँ पे मुझे एक्शन कॉल ना करके हमें यहाँ पे क्या करना था, एक्शन डायल करना था। बेसिकली क्या करूँगा मैं, यहाँ पे जो भी फ़ोन नंबर हमारा होगा तो उसमें क्या होगा कि जो भी हमारा नंबर होगा वो ऑटोमेटिक हमारे डायलर पे आ जाएगा। तो आपको समझ में आएगा कि मैं अभी क्या करवाने वाला हूँ। तो देख लेते हैं यहाँ पे, यहाँ पे मैंने किया एक्शन डायल और यहाँ पे मैंने किया यू आर आई, और मैं यहाँ पे ही इसको पेस्ट कर दूंगा, मतलब पेस्ट नहीं कर दूंगा, मैं यहीं पे कर देता हूँ यू आर आई पास डायरेक्ट। तो मैंने किया यू आर आई और डॉट पार्स, और यहाँ पे मैं जो भी अपना फ़ोन नंबर है वो डाल दूंगा। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ one two three four five six seven eight nine, जो भी हमारा फ़ोन नंबर है इस पर काम कर जाएगा। और यहाँ पे मैं क्या कर दूँगा, स्टार्ट एक्टिविटी, और यहाँ पे पास कर दूंगा मैं अपने इंटेंट को, ठीक है। अब इसको हम रन करते हैं और देखते हैं यहाँ पे क्या चीज़ें वर्क करने वाली है हमारी। तो मैंने इसको रन किया और हमारा एप्लीकेशन रन हो चुका है। अब ये देखो, जैसे मैं यहाँ पे शेयर वाले बटन पे या फिर इसको मैं चेंज कर सकता था, ओपन वाला बटन भी लगा सकता था। यहाँ पे जैसे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे हमारे पास क्या होना चाहिए था, हमारा एक एप्लीकेशन खुलना चाहिए था जिसमें हमारा वेबसाइट ऑन होता, लेकिन नहीं हुआ, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी हम सेकंड बटन को चेक कर लेते हैं। जैसे मैं कॉल पे क्लिक करूँगा तो भी एप्लीकेशन हमारी कर गई क्रैश। तो देखते हैं यहाँ पे क्या दिक्कत है। तो बेसिकली जो यहाँ पे एरर था, यहाँ पे डायरेक्ट डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट कॉम नहीं लिखना रहता है, हमें यहाँ पे पूरा H T T P S paste करना रहता है, जो भी हमारे वेबसाइट का लिंक है पूरा पेस्ट करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ एच टी टी पी एस और यहाँ पे लगाया मैंने कॉलन और ये लगाया मैंने फॉरवर्ड स्लैश, ओके। अब ये हमारे पास ओपन हो जाएगा डबल फॉरवर्ड स्लैश। और यहाँ पे भी हमें क्या लगाना रहता है, हमें अगर टे-, टेलीफोन डायलर ओपन करवाना है तो यहाँ पे हम डालेंगे इस स्ट्रिंग से पहले टेल और यहाँ पे डाल देंगे हम कॉलन, ओके। और अब चला के देखते हैं कि ये एरर हमारे पास फिर से आता है या नहीं। तो मैंने ये चलाया और शेयर पे क्लिक किया मैंने, तो ये हमारा वेबसाइट खुल गया और जो भी हमने वेबसाइट डाला था वो हमारे पास वेबसाइट ओपन हो चुका है, ओके। तो ये हमारा गूगल वेबसाइट खुल गया। मैं बैक करता हूँ और यहाँ पे मैं कॉल करता हूँ, जैसे बटन पे क्लिक करूँगा तो ये क्या हो गया हमारे पास, ये डायरेक्ट ओपन हो गया काय में, डायलर में। अगर यहाँ पे डिफरेंट टाइप के अगर मेरे पास डायलर रहता तो ये बेसिकली हमें पूछता। अब यहाँ पे इसने क्यों नहीं पूछा, क्योंकि मैंने जैसा आपको बताया कि इम्प्लिसिट इंटेंट है, लेकिन इसने पूछा नहीं कि हमें कहाँ पे जाना है, ऑटोमेटिक इसने टेलीफोन ओपन करवा दिया। तो यहाँ पे क्यों करवाया, क्योंकि यहाँ पे बेसिकली हमारे पास एक ही ऐसी चीज़ है जो टेलीफोन को सपोर्ट करता है, ओके। और या फिर हमारे पास एक ही ऐसा ब्राउजर है जो हमारे मतलब, अ, ब्राउजर को सपोर्ट करता है, लिंक को सपोर्ट करता है। तो अब क्या करेंगे, तो ये इम्प्लिसिट का एग्जाम्पल तो हुआ नहीं, तो लेकिन ये इम्प्लिसिट का ही एग्जाम्पल है, बट लेकिन यहाँ पे हमारे पास डबल डायलर नहीं था इसलिए हमारे पास ऐसा नहीं हुआ। इन दैट केस अगर मैं यहाँ पे डबल डायलर डाउनलोड कर लेता हूँ तो हमारे पास ये चीज़ पूछने वाला है। तो मैं एक बार डाउ-, डायलर एक डाउनलोड कर लेता हूँ, फिर देखते हैं कि ये क्या होता है। मैंने यहाँ पे एप्लीकेशन डाउनलोड, डाउनलोड कर लिया है। अब बेसिकली हमें करना क्या है, जाना है अपने सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाने के बाद जो भी हमारे डिफॉल्ट एप्लीकेशन है उनको हमें चेंज कर लेना है। तो जैसे कि मान लो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट एप्लीकेशन मेरा है, ब्राउजर में मेरे पास क्रोम है, तो मैं यहाँ पे क्रोम से कर लेता हूँ, मैं इसको ब्रेव पे सेट, और जो हमारा डायलर है, जो हमारा फोन डायलर है, मैं इसको कर लेता हूँ ईजी डायलर पे सेट, ओके। अब चलते हैं हम अपने एप्लीकेशन पे। अब देखना ये कहाँ पे शो होगा ऑटोमेटिक। जैसे मैं शेयर पे क्लिक करूंगा तो ये हमारे ब्रेव में खुलेगा, ब्रेव में ओपन हुआ, और जैसे ही मैं कॉल वाले पे बटन पे क्लिक करूंगा तो ये हमारा ईजी डायलर पे ओपन होगा, ना कि हमारे किस में ओपन हुआ, वो जो डिफॉल्ट डायलर था उसमें ओपन हुआ। तो ये तो हो गया हमारे इम्प्लिसिट का ही एग्जाम्पल, ठीक है। लेकिन ऐसा क्या हो हमारे पास कि जिससे हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन आए, पूछे कि हम किस में एप्लीकेशन में ओपन करना चाहते हैं। तो उसके लिए हमारे पास क्या करते हैं, चलते हैं अपने एंड्रॉइड स्टूडियो पे, और तो सेम हमारे पास यहाँ पे एक चीज़ करेंगे, हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे एक वेरिएबल वेल, और यहाँ पे लिख देंगे हम चूजर नाम से एक वेरिएबल बना दिया हमने यहाँ पे, और इसमें पास कर देंगे हम इंटेंट, और इंटेंट में हम लगा देंगे dot create create chooser और यहाँ पे हम डाल देंगे जो भी हमारा वेरिएबल है, तो इंटेंट, और यहाँ पे लिख देंगे हम मैसेज जो भी हम लिखना चाहते हैं। तो मैं बाय डिफ़ॉल्ट इसको खाली रख देता हूँ और यहाँ पे मैं क्या करवा दूंगा, स्टार्ट चूजर करवा दूंगा यहाँ पे, ठीक है। अब इसको रन करते हैं और चेक कर लेते हैं कि ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। जैसे मैंने कॉल पे क्लिक किया तो मेरे पास ये आ गया कि हमें पूछ रहा है कि आ, कहाँ पे आप इसको ओपन करना चाहते हैं। और यहाँ पे हमारे पास सारे एप्लीकेशन नहीं आए हैं। बेसिकली हमारे पास कौन सा एप्लीकेशन आए हैं जो इस टाइप के डेटा को, जो ये हमारा डेटा है इस टाइप के डेटा को जो भी यहाँ पे सपोर्ट करता है। ये हमारा एंड्रॉयड डिसाइड करता है कि आपका कौन सा एप्लीकेशन यहाँ पे शो करवाने वाले हो। तो ये हमारे पास इम्प्लिसिट इंटेंट भी ख़त्म हो चुका है। तो अब इसको करते हैं यहाँ से एंड, फाइल को करते हैं हम एक्सपोर्ट, तो एक्सपोर्ट करते हैं यहाँ पे, और जिप में करने के बाद यहाँ ऑल प्रोजेक्ट में जाने के बाद हम यहाँ पे कर देंगे इसको एक्सपोर्ट, ओके करते हैं। और इसके बाद मैं कर लेता हूँ इसको क्लोज प्रोजेक्ट और यहाँ पे मैं कर देता हूँ टर्मिनेट। तो अब हम मूव कर रहे हैं थोड़े से और एडवांस कॉन्सेप्ट की तरफ, जिधर हम एक एक लेआउट को, एक एक चीज़ों को हम नहीं बनाएंगे। बेसिकली हम बनाएंगे यहाँ पे सिंपल एक डेटा डाल देंगे, वहाँ पे से मल्टीपल लिस्ट या फिर मल्टीपल चीज़ें ऑटोमेटिक क्रिएट हो जाएगी। तो मैं आपको दिखा देता हूँ मेरे मैं कहने का मतलब क्या है। जैसे कि मान लो मेरे पास एक कॉन्टैक्ट लिस्ट है, तो ऑब्वियस सी बात है कि मैंने यहाँ पे एक एक व्यू नहीं बनाया होगा कि यहाँ पे इमेज शो हो और यहाँ पे उसका नेम शो हो, ऐसे मैंने नहीं किया होगा। ऑब्वियस सी बात है ये सब एक जैसे हैं। तो हम इसके लिए क्या करते हैं, यहाँ पे दो तरीके होते हैं इसको बनाने के लिए। एक होता है हमारे पास लिस्ट व्यू और एक होता है हमारे पास रिसाइकलर व्यू। तो सबसे पहले हम सीख लेंगे लिस्ट व्यू कि लिस्ट कैसे काम करता है। तो अगर आपको लिस्ट व्यू यूज़ करना है तो वो क्यों करेंगे हम सबसे पहले ये जान लेते हैं। तो मान लो आपके पास मल्टीपल डेटा है और जो कि सब में एक जैसा शो हो रहा है, जैसे कि यहाँ पे सब में इमेजेस तो सब में चेंज हो रहे हैं, प्लस यहाँ पे क्या हो रहा है इनका ये भी चेंज हो रहा है। मैं दिखा देता हूँ, जैसे यहाँ बी पे जाऊँगा मैं तो यहाँ पे ऑटोमेटिक बी आ गया। ऐसा नहीं हुआ है कि मैंने इसको खुद से क्रिएट किया है। तो इसमें क्या हो रहा है, बेसिकली हमने एक इमेज व्यू यूज़ किया है और एक हमने टेक्स्ट व्यू यूज़ किया है। जैसे जैसे नंबर बढ़ते जा रहे हैं हमारे पास, वैसे वैसे इनके जो इमेज यूज़ हुआ है वो और जो नेम है उसका वो हम यहाँ पे शो करवा रहे हैं। तो इसको, तो ये जो चीज़ें होती हैं ये हम लिस्ट के थ्रू या फिर रिसाइकलर व्यू के थ्रू हम ये चीज़ करते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे हम क्या बनाने वाले हैं, एक कॉन्टैक्ट एप्लीकेशन बनाने वाले हैं जिसमें हमारा कॉन्टैक्ट शो होगा। ओके, तो क्रिएट कर लेते हैं यहाँ पे एक एप्लीकेशन न्यू। यहाँ पे हम डालेंगे कॉन्टैक्ट, Contact App और यहाँ पे मैं कर लेता हूँ इसको क्रिएट। मैंने फिनिश किया, इसका बिल्ड देख लेते हैं हम, सक्सेसफुली क्रिएट हो जाए फिर हम आगे मूव करेंगे। तो सक्सेसफुली हमारे यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड हो चुका है। इसको मैं माइनस कर लेता हूँ, मिनिमाइज कर लेता हूँ और यहाँ पे चलते हैं अपने लिस्ट पे। इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक क्रिएट करेंगे अपने लिस्ट व्यू को। तो यहाँ पे मैं चलता हूँ और यहाँ पे आपको लिस्ट व्यू भी दिख रहा होगा। मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ, यहाँ पे लिस्ट, मैंने यहाँ पे लिस्ट सर्च किया तो यहाँ हमारे पास लिस्ट व्यू के नाम से एक एलिमेंट आ रहा है। इससे पहले मैं क्या करता हूँ, इसको मैं यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ और बेसिकली यहाँ पे क्या करने वाला हूँ मैं, इस वाले लिस्ट व्यू को मैं ऐड करने वाला हूँ। तो यहाँ पे आपके पास बहुत सारे आइटम दिख चुके हैं। तो मैं क्या करूँगा, इसको कंस्टेंट कर दूंगा लेफ्ट से, राइट से और टॉप से। तो मैंने इसको कंस्टेंट कर लिया। अब कंस्टेंट करने के बाद अब मुझे क्या चाहिए, इसमें जो आइटम दिखाने हैं वो हमें बनाना है सबसे पहले। तो वो किस टाइप का दिखेगा वो हम बनाएंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक अलग से आइटम बनाएंगे जो कि हमारा बार बार यूज़ होने वाला है। तो हम यहाँ पे जाएंगे लेआउट पे, लेआउट लेआउट पे जाने के बाद न्यू और लेआउट रिसोर्स फाइल पे हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे जो भी अपने लेआउट रिसोर्स का फाइल होगा उसका नेम डालेंगे। तो हम यहाँ पे डालेंगे अपना कॉन्टैक्ट आइटम। मैंने यहाँ पे डाल लिया कॉन्टैक्ट आइटम। यहाँ मैं एंटर करता हूँ और ये मेरे पास एक और रिसोर्स फाइल आ चुकी है। अब बेसिकली मुझे सिर्फ एक लेआउट बनाना है और वही हमारे यहाँ पे शो हो जाएगा। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे बनाना है। तो सबसे पहले मैं एक कार्ड लूँगा और कार्ड को मैं डिज़ाइन कर लूँगा। तो लेआउट में जाने के बाद यहाँ पे सर्च करता हूँ कार्ड और सबसे पहले मैं ले लेता हूँ कार्ड व्यू। मैंने कार्ड व्यू ऐड किया। कार्ड व्यू को क्या करूँगा मैं, यहाँ से कंस्टेंट कर लूँगा इसको, एक तो बॉटम से, एक टॉप से और एक लेफ्ट से और एक राइट से। ओके, और इसकी जो हाइट विड्थ है मैं इसको जीरो मैच कंस्टेंट कर दूंगा और मैं इसको भी जीरो मैच कंस्टेंट कर दूंगा। तो ये टोटल में आ चुका है। अब इसके अंदर मैं क्या करने वाला हूँ, जो हमारे कंस्टेंट लेआउट है बेसिकली मैं इसको क्या करने वाला हूँ, रैप कंटेंट करने वाला हूँ। रैप कंटेंट कर दूंगा तो जितना इसके अंदर कार्ड के अंदर हमारे पास आइटम आएगा वही इतना शो होगा हमारे पास। अब मैं क्या करने वाला हूँ कि कंस्ट्रेंट लेआउट के अंदर मैं पैडिंग देने वाला हूँ। तो यहाँ से मैं डालता हूँ पैडिंग और पैडिंग मैं डाल दूंगा यहाँ पे दोनों साइड, चारों साइड से चाहिए हमें, तो मैं सिंगल वाला सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ ट्वेंटी डी पी का पैडिंग। तो ये बेसिकली ट्वेंटी डी पी का इसने पैडिंग ले लिया, टॉप से भी, बॉटम से भी और राइट से भी। आ, लेकिन हमें ऐसे नहीं करना था कि साइड से तो चलो ठीक है, लेकिन हमें लेफ्ट और टॉप से हमें क्या है, इसका हाफ पैडिंग देना था। बिकॉज अगर ट्वेंटी ट्वेंटी है तो यहाँ पे फोर्टी हो जाएगा। तो मैं क्या कर लेता हूँ कि इसको यहाँ से तो मैं ट्वेंटी रहने देता हूँ, ट्वेंटी मैं करता हूँ यहाँ से हटा देता हूँ और लेफ्ट से दे देंगे ट्वेंटी, राइट से दे देंगे हम इसको एंड से, या फिर राइट से दे देंगे हम इसको ट्वेंटी, बॉटम से दे देंगे इसको हम टेन डी पी और टॉप से दे देंगे इसको हम टेन डी पी। तो अब क्या होगा, ट्वेंटी ट्वेंटी का हर जगह से ऑटोमेटिक ही ये आ जाएगा, या फिर अगर हम कहीं के ज़्यादा या कम लगता है तो हम उसको बाद में कर लेंगे। अब क्या चाहिए हमें यहाँ पे, एक हमें शो करवाना इमेज जो कि कार्ड व्यू के अंदर आएगा। तो मैंने इमेज डाल दिया इसके अंदर। अब इमेज डालने के बाद मैं इसको क्या करूँगा, इसकी कोई एक फिक्स हाइट और वेट दे दूंगा। तो मैं यहाँ से विड्थ और हाइट जो देने वाला हूँ वो मैं देने वाला हूँ यहाँ पे थर्टी डी पी। तो मैं यहाँ पे थर्टी डी पी डाल लिया और इसको भी मैं थर्टी डी पी डाल लेता हूँ। तो मैंने थर्टी डी पी दिया तो यहाँ पे इतना सा आया। तो मैं इतना सा नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ कि ये थोड़ा सा और बड़ा है हमारे पास। तो मैं इसको क्या कर लूँगा, यहाँ से फोर्टी फोर्टी कर लूँगा। तो यहाँ से मैं कर लेता हूँ फोर्टी डी पी और यहाँ से भी मैं इसको कर लेता हूँ फोर्टी डी पी। अब सही है, मेरे हिसाब से सही है। अब क्या करना है हमें, इसके बाद एक चाहिए टेक्स्ट व्यू जिसमें हमारा नेम शो होगा। तो यहाँ पे मैं, मैंने इसको ऐड कर लिया और इसमें मैं क्या डालने वाला हूँ, टेक्स्ट व्यू में नेम शो होगा। लेकिन कार्ड व्यू के अंदर मैंने ये डायरेक्ट डाला है तो ऐसे ये काम नहीं करेगा। तो कार्ड व्यू के अंदर हम एक लेंगे कंस्टेंट लेआउट या फिर कोई सा भी आप लेआउट लेना चाहो ले लो। मैं यहाँ पे लीनियर लेआउट ले लेता हूँ क्योंकि लीनियर लेआउट जो हॉरिजॉन्टल वाला है वो ले लेता हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पे ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। और इन दोनों को पकड़ के मैं इसके अंदर लीनियर लेआउट के अंदर पेस्ट कर दूंगा। तो बेसिकली यहाँ पे ये आ चुका है और यहाँ पे ये जो मैच पेरेंट है मैच पेरेंट ही रहेगा। ओरिएंटेशन इसकी हॉरिजॉन्टल है तो हॉरिजॉन्टल हो गया और ये इमेज इसके अंदर आ चुका है तो 40 के यहाँ पे शो हो जाएगा बाय डिफ़ॉल्ट ही। और ये मुझे इसके अंदर डालना था तो ये इसके अंदर नहीं आया है, तो मैं इसको स्प्लिट में चलता हूँ। तो अब चलते हैं यहाँ पे डिज़ाइन पे और सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं, जो इमेज का साइज है और जो हमारा टेक्स्ट व्यू है इसके अंदर हमारा टेक्स्ट जो शो हो रहा है वो यहाँ पे शो नहीं हो रहा है बाय डिफ़ॉल्ट। तो एक बार देख लेते हैं क्या दिक्कत है। मैं एक बार आर दबाता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ और यहाँ से नहीं हुआ। मैं इसको इनवैलिड केसेस और आ, वो करता हूँ। यहाँ से क्या होता है, अगर कभी कभार आपके केसेस वगैरह फंस जाते हैं तो यहाँ से ये चीज़ सही हो जाती है। तो मैं इसको करता हूँ क्लियर और एग्जिट और देखते हैं इसके बाद रन होने के बाद। तो ये वापस से हमारे एप्लीकेशन को क्रिएट करेगा। अगर कोई दिक्कत होगा तो ऑटोमेटिक ही उनको क्लीन कर देगा। जैसे कि आपको दिख रहा होगा सब कुछ मतलब ये रिक्रिएट कर रहा है। तो अगर आपके पास थोड़ा सा टाइम लेता है तो आप थोड़ा सा होल्ड कर लीजिएगा। और हमारा सब कुछ कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा है। तो बेसिकली मैं देखता हूँ क्या दिक्कत है। जो हमारा कार्ड व्यू है ये इससे कंस्टेंट है, जीरो मैच कंस्टेंट मैंने कर दिया है। तो ये जो मेरा सबसे पहले कंस्टेंट लेआउट है ये रैप कंटेंट कर रखा है मैंने। इसको मैं एक काम करता हूँ, फिलहाल के लिए मैं मैच पेरेंट कर देता हूँ। तो ये हमारे पास ये चीज़ हो चुकी है। अब क्या है, टेक्स्ट व्यू को मुझे थोड़ा सा इधर से मार्जिन देना है तो मैं इसको मार्जिन दे देता हूँ। तो मैं इसको मार्जिन दे देता हूँ। तो यहाँ पे मैं जाता हूँ, सर्च करता हूँ मार्जिन और मार्जिन दूंगा मैं इसको लेफ्ट से। तो लेफ्ट से मैं इसको मार्जिन दूंगा ट्वेंटी डी पी का। तो ये ट्वेंटी डी पी इससे स्लाइड हो चुका है। इसके नीचे मुझे एक और टेक्स्ट व्यू नहीं चाहिए, मुझे ये बेसिकली सेंटर में चाहिए और सेंटर में इसका नेम से हो जाएगा और यहाँ पे हमारे पास इमेज से हो जाएगा। तो मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, जो हमारे लीनियर लेआउट है इसको मैं क्या कर लेता हूँ, रैप कंटेंट कर लेता हूँ। तो यहाँ से मैंने रैप कंटेंट किया तो ये इतने में आ चुका है। अब इसके बाद जो हमारे कार्ड व्यू है मैं इसको भी क्या करूँगा, रैप कंटेंट कर लूँगा। तो ये हमारे पास इतने पे शो हो चुका है। अब मैं इसको भी क्या कर लेता हूँ, इसको भी मैं रैप कंटेंट कर लेता हूँ। तो ये बिल्कुल परफेक्ट है, जैसा हम चाहते थे वैसा हमारे पास शो हो जाएगा। लेकिन अब देखना, एक जो मेरे पास कार्ड है मैं इस पर क्या है थोड़ा सा डालने वाला हूँ रेडियस। तो कार्ड को क्या कर सकते हैं हम, कॉर्नर भी दे सकते हैं। तो यहाँ पे मैं चलता हूँ और लिखता हूँ, यहाँ पे कार्ड को सिलेक्ट करके यहाँ पे लिखता हूँ मैं कॉर्नर, और यहाँ पे देखो कार्ड कॉर्नर रेडियस आ गया। तो मैं यहाँ पे डालूंगा टेन डी पी। तो टेन डी पी डालते हैं यहाँ पे क्या होगा, थोड़ा सा आपको दिखा होगा कि थोड़ा सा यहाँ पे ले चुका है रेडियस, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है कि नीचे का ये हमारे पास शो नहीं हो रहा है। तो ये शो इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि जो हमने ये वाला लास्ट वाला है, जो हमारे कार्ड है, इस पर हमने कोई मार्जिन नहीं दिया है। तो बेसिकली जो हमने मार्जिन दिया था वो चीज़ हट चुकी है अभी बाय डिफ़ॉल्ट। तो मैं क्या करूँगा कि यहाँ पे मार्जिन दे देता हूँ, तो थोड़ा सा मार्जिन दे दूँगा मार्जिन, और मार्जिन पे जाने के बाद टॉप से टॉप से फाइव डी पी और बॉटम से मैं इसको क्या कर दूँगा, फाइव डी पी का मार्जिन दे दूँगा। तो मैंने दे दिया फाइव डी पी का। अब यहाँ पे आपको बिल्कुल परफेक्ट वो शेप शो हो रहा है। अब क्या करना है मुझे, जो इसमें मैंने पैडिंग दिया था एक्चुअली मैं उसको हटा लेता हूँ, क्योंकि अब यहाँ पे मुझे पैडिंग की ज़रूरत नहीं है टॉप और उससे, क्योंकि मैंने यहाँ पे दे, दे दिया है। तो मैं यहाँ से टॉप से और बॉटम से रिमूव कर दिया मैंने इसका पैडिंग, ठीक है। तो ये बिल्कुल परफेक्ट है और सब कुछ हमें परफेक्टली शो हो रहा है। अब मैं क्या करूँगा, इसको जो कंस्ट्रेंट लेआउट है इसके अंदर से मैं मार्जिन भी हटा ही देता हूँ। तो ये भी मैंने हटा दिया और ये भी मैंने हटा दिया। अब क्या कर लेते हैं, मैं इसको ही मार्जिन दे देता हूँ। तो मार्जिन दिया मैंने अपने कार्ड को और यहाँ पे मार्जिन दे देता हूँ मैं यहाँ से टेन टेन डी पी का, लेफ्ट से टेन और राइट से टेन डी पी। तो ये हमारे पास आइटम तैयार हो चुका है। हमारा कैसा आइटम दिखेगा अब बेसिकली ये जो है ये हमारे पास सेंटर में दिखना चाहिए। तो लीनियर लेआउट में जो एक प्रॉपर्टी होती है वो मैं डाल देता हूँ यहाँ पे ग्रेविटी। ग्रेविटी जाने के बाद यहाँ पे लेआउट ग्रेविटी है मेरे पास, उसमें मैं क्या डालूंगा, सेंटर हॉरिजॉन्टली कर दूंगा। तो यहाँ पे क्या होगा, हॉरिजॉन्टली वर्टिकल कर दूंगा मैं, तो क्या होगा हमारे पास जितने भी इसके अंदर आइटम रहेंगे वो ऑटोमेटिकली सेंटर में आ जाएंगे। सॉरी, और लेआउट ग्रेविटी पे नहीं करना था मुझे, ग्रेविटी पे करना था, और यहाँ पे कर दूंगा मैं सेंटर वर्टिकली। तो यहाँ पे सेंटर वर्टिकली हमारे पास ये हो चुका है। ओके ठीक है, तो ये हमारा तैयार है। अब क्या करना है, हमें अपने इस लिस्ट को यहाँ पे शो करवाना है। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे सर्च करता हूँ लिस्ट, और यहाँ पे मुझे नहीं मिल रहा है। मैं यहाँ पे चलता हूँ स्प्लिट में, और ये जो हमारा लिस्ट व्यू है तो यहाँ पे मैं डालूंगा आइटम, लिस्ट आइटम मिल गया मुझे। लिस्ट आइटम मिलते और मैं जैसा हम जो भी हमने बनाया है इसके लिए आइटम वो यहाँ पे हम सेट करवा देंगे। तो जो कि नाम क्या है हमारे पास, कॉन्टैक्ट आइटम। तो मैंने सेट करवाया तो ये कुछ इस टाइप का हमारे पास दिखने वाला है। और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ आइटम काउंट, कुछ इस टाइप का हमारे पास दिखने वाला है। तो ये हम देख सकते हैं कि ये कैसा हमारे पास दिखेगा। आप इसको नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा, लेकिन बस हम देखना चाहते थे कि ये कैसा दिखने वाला है, तो हमने यहाँ पे लगा लिया है। अब क्या करना है, हमें अपने बैकएंड के कोड पे चलना है। तो इसके बैकएंड के कोड पे चलते हैं और सबसे पहले हम फाइंड कर लेते हैं अपने व्यूज़ को। तो ये जो हमारे व्यूज़ है इनको हम फाइंड करेंगे। तो इनकी आईडी दे देते हैं हम। सबसे पहले हमारे पास इमेज व्यू है जिसका आईडी क्या है हमारे पास, इमेज व्यू। और यहाँ पे हमारे पास क्या है, टेक्स्ट व्यू। तो टेक्स्ट व्यू की जगह हम यहाँ पे डाल देंगे कॉन्टैक्ट नेम। कॉन्टैक्ट नेम मैंने डाल दिया और रिफैक्टर कर दिया, और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ कॉन्टैक्ट इमेज, और मैं यहाँ पे मैंने डाल दिया कॉन्टैक्ट इमेज और मैंने इसको रिफैक्टर कर दिया। ओके, अब हमें यहाँ जाना है बैकएंड पे। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ और जूम करने के बाद सबसे पहले मैं कॉन्टैक्ट लिस्ट व्यू है इसको मैं फाइंड कर लूँगा। लेकिन इसको हमें सेट करवाने के लिए क्या करना पड़ता है, यहाँ पे बनाना पड़ता है एक एडेप्टर। तो एडेप्टर क्या करेगा, जो भी हमारा ये कॉन्टैक्ट आइटम है इसको फाइंड करेगा और जो भी हमारा ये व्यू है बेसिकली क्या करेगा उसको इसमें सेट कर देगा। एडेप्टर क्या होता है, आप जैसे जानते हो कि आपके पास चार्जर होता है, तो चार्जर को हम क्या कहते हैं, एडेप्टर कहते हैं। तो सेम वैसा ही ये भी हमारा एडेप्टर काम करेगा। तो चलते हैं यहाँ पे, आपको कोड करके दिखाऊंगा तो ज़्यादा समझ में आएगा कि क्या होता है एडेप्टर का मतलब। और एक हमारे पास होता है मॉडल, जिसमें हमारे क्या होते हैं, जितने भी ये वेरिएबल्स होते हैं इनके हमारे पास नेम सेट करवाते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पे बना लेता हूँ सबसे पहले एक एडेप्टर। तो एडेप्टर बनाने के लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक क्रिएट करूँगा रिसोर्स फाइल। आप डायरेक्ट भी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन अच्छी प्रैक्टिस ये होती है कि आप एक पहले फोल्डर क्रिएट करें या फिर पैकेज क्रिएट करके आप उसमें उसको बनाएं। तो ये हमारा होने वाला है एडेप्टर। तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ एडेप्टर। तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे मारता हूँ मैं एंटर। तो यहाँ मैं हमारे पास एक फोल्डर बन गया एडेप्टर के नाम से। एक और पैकेज क्रिएट करने वाला हूँ यहाँ पे मॉडल क्लास, मैंने यहाँ पे डाला मॉडल। तो अब क्या करेंगे हम यहाँ पे, यहाँ पे सबसे पहले एक बनाएंगे वेरिएबल जिसमें हमारे लिस्ट शो होगा। तो वेरिएबल बना लेते हैं यहाँ पे एक वैल, और ये हम वेरिएबल बनाएंगे एरे, एरे टाइप का। क्यों एरे टाइप का क्यों बनाएंगे, क्योंकि हमारे पास जितने भी डेटा है वो हम एक साथ शो करवाना चाहते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक बनाएंगे हम वेरिएबल कॉन्टैक्ट और यहाँ पे लिख देंगे हम लिस्ट। वेरिएबल बनाया मैंने कॉन्टैक्ट लिस्ट के नाम से और इसमें मैंने डाल दिया लिस्ट ऑफ, लिस्ट ऑफ, और यहाँ पे मैं पेस्ट, यहाँ पे मैं बना लूँगा अपने जितने भी वेरिएबल्स होंगे वो। तो मैं यहाँ पे क्या चाहता हूँ, और उससे पहले हम यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं एक डाटा क्लास जिसमें हमें पता चलेगा हमारे कौन-कौन से डेटा होने वाले हैं, किस टाइप का हमारे यहाँ पे डेटा होने वाला है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ डाटा क्लास और यहाँ पे मैं लिख लूँगा कॉन्टैक्ट और यहाँ पे लिख दूंगा मैं मॉडल। बेसिकली हम ये यहाँ पे सेपरेट फोल्डर बना के भी क्रिएट कर सकते थे, मैं यहाँ पे फिलहाल डायरेक्ट ही इसी में कर रहा हूँ। हम वो चीज़ सीखेंगे अपने रिसाइकलर व्यू में। तो वेल और यहाँ पे बनाएंगे हमारा सबसे पहले क्या होने वाला है, एक इमेज होने वाला है। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ इमेज, यानी कुछ भी डाल सकते हो आप वेरिएबल का नेम। और इमेज का टाइप क्या होगा हमारे यहाँ पे, इमेज बेसिकली तो जो होता है वो हमारा होता है इंट टाइप का। तो मैंने यहाँ पे इंट को डाल दिया है। यहाँ पे सेकंड हमारे पास होने वाला है यूजर का नेम। तो यहाँ वेल बनाया मैंने और यहाँ पे डालूंगा मैं नेम, और नेम हमारे किस टाइप का होगा, स्ट्रिंग टाइप का होगा। तो ये स्ट्रिंग इनपुट लेगा यहाँ पे। तो ये हमारा डाटा क्लास बन चुका है। अब क्या करना है हमें, यहाँ पे बेसिकली ये दो चीज़ लेगा यहाँ पे। तो ये जो लेगा नेम और वेरिएबल, वो हम यहाँ पे पास करवाएंगे। तो वो क्या होने वाला है हमारे पास, कॉन्टैक्ट मॉडल, जो कि हमने ये बनाया है। अब यहाँ पे क्या करेंगे हम, फर्स्ट में हमारे पास क्या शो होने वाला है वो हम बताएंगे इमेज का इंटीजर आईडी, और यहाँ पे बताएंगे नेम एज ए स्ट्रिंग में देंगे। तो इमेज हमारे पास यहाँ पे है नहीं, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, कुछ इमेजेस यहाँ पे डाल ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे चलते हैं हम यहाँ पे गूगल पे, और यहाँ पे जाने के बाद हम यहाँ पे सर्च करते हैं फ्लैट आइकन। और यहाँ पे जाने के बाद फ्लैट आइकन पे जाने के बाद आप कुछ एवतार यूज़ कर डाउनलोड कर लेंगे हम। मैंने एवतार डाला यहाँ पे, और एवतार डालने के बाद मैंने यहाँ पे सर्च किया। तो ये कुछ इमेजेस हैं, मैं इनको डाउनलोड कर रहा हूँ एज ए पीएनजी। तो मैंने इसको डाउनलोड कर लिया और मैं यहाँ से मिनिमम टेन कर लेता हूँ मैं डाउनलोड। और यहाँ पे मैंने दस के दस डाउनलोड कर चुका हूँ। मैं इनको क्या करूँगा, नेम चेंज करके डायरेक्ट वहाँ पे पेस्ट कर दूँगा। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ इमेज वन, और इन सभी को मैं सिलेक्ट कर लूँगा और एक साथ मैं इनके सभी के नेम चेंज करने वाला हूँ। एफ टू दबाया मैंने इमेज वन और यहाँ पे मैंने पेस्ट किया। तो ये ऑटोमेटिक सबके नेम चेंज हो चुके हैं। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे कॉपी किया मैंने इनको और सभी को ले चलते हैं अपने एंड्रॉइड स्टूडियो में, और ड्रॉएबल में जाने के बाद इसको कर देते हैं यहाँ पे हम पेस्ट, और हमने पेस्ट कर दिया। और यहाँ पे आएगी एरर क्योंकि यहाँ पे जो नेम है वो हम ऐसे नहीं लिख सकते थे। तो मैं यहाँ पे सबके नेम भी चेंज कर लेता हूँ। तो यहाँ पे डालते हैं एफ सिक्स, और ये जो लास्ट का है ये हम हटा लेंगे ओनली, सभी के हटा लेता हूँ मैं। सभी के मैंने यहाँ पे नेम चेंज कर लिया है। अब क्या करने वाला हूँ मैं, यहाँ पे सबसे पहले अपने इमेज को पे डालने वाला हूँ। तो इमेज कैसे डालते हैं हम यहाँ पे आर डॉट ड्रॉएबल डॉट, और यहाँ पे जो भी हमारे इमेज है हम उसको यहाँ पे डाल लेंगे। इमेज वन डाल लिया मैंने, और यहाँ पे मैं लगाऊंगा कॉमा, और यहाँ पे हम उसका नेम डालेंगे। तो नेम क्या होने वाला है उसका, नेम होने वाला है स्ट्रिंग में। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे नेम डाल लूँगा।
जैसे कि नाम मान लो मैं सबसे पहले डाल लेता हूँ अमित। अब इसको हम क्या कर लेते हैं, टेन टाइम हम कॉपी कर लेते हैं। मैंने टेन टाइम इसको मैंने क्या कर लिया, कॉपी कर लिया और सभी के आगे जाके मैं क्या करने वाला हूँ, एक कॉमा लगाऊंगा जिससे सभी सही हो जाएंगे ऑटोमेटिक। मैंने कॉमा लगाया और ऑटोमेटिक सारी चीज़ें सही हो चुकी है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, टू, और सभी के मैं यहाँ पे नेम चेंज कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पे क्या किया, सभी के इमेजेस से सेट कर लिए मैंने और सभी के मैंने यहाँ पे नेम चेंज कर लिए, ठीक है। तो अब क्या करते हैं हम यहाँ पे अपने एप्लीकेशन में क्या करेंगे, पहले इस नेम को शो करवा के देख लेते हैं जो कि हमारा लिस्ट होने वाला है। तो पहले लिस्ट को शो करवाते हैं हम। तो लिस्ट को शो करवाने के लिए क्या करेंगे, हम एक वेरिएबल बनाएंगे वेल कॉन्टैक्ट नेम के नाम से। कॉन्टैक्ट नेम के नाम से हमने एक वेरिएबल बनाया, इक्वल टू किया इसको और यहाँ डालेंगे हम कॉन्टैक्ट लिस्ट और इसको मैप कर देंगे हम मैप, और इसमें हम पास कर देंगे इट डॉट नेम। हम नेम को शो करवाना चाहते हैं तो हमने नेम यहाँ पे करवा दिया। अब यहाँ पे क्या करेंगे हम, एक बनाएंगे और वेरिएबल जिसमें हम क्या करेंगे, लिस्ट व्यू को एक्सटेंड करेंगे। तो एक्सटेंड करेंगे हम यहाँ से list view equal to find view by I D और यहाँ पे क्या कर देंगे हम R dot I D dot जो भी हमारे लिस्ट व्यू का नाम था वो हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। तो ये हमारा था नाम इसका। अब इसके बाद क्या करेंगे हम यहाँ पे इसको दिखा देंगे अपने वेल एक एडेप्टर, एडेप्टर को मैंने सेलेक्ट किया, इक्वल टू क्या किया इसको एरे एडेप्टर कर लेंगे इसको, क्योंकि ये हमारा जो डेटा शो होगा एज अ एरे के फॉर्म में यहाँ पे शो होने वाला है। एरे आपको क्या होता है पता होगा अगर आपने Kotlin पढ़ा होगा तो। और यहाँ पे करते हैं दिस, और दिस करने के बाद हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे कि हमारा किस टाइप का लिस्ट शो होने वाला है। तो फिलहाल हम कस्टम जो हमने बनाया था इसको यूज़ नहीं करेंगे, और कस्टम यूज़ ना करने के लिए अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो बाय डिफ़ॉल्ट इनबिल्ट जो आते हैं हम उनको यूज़ करने वाले हैं। तो इनबिल्ट जो सैम्पल आते हैं उसके लिए हम क्या करते हैं, Android dot R dot layout dot, और यहाँ पे जो आपको लिस्ट दिख रहे होंगे तो ये बेसिकली सैंपल लिस्ट है जो इनबिल्ट आते हैं, तो आप इसमें से कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ लिस्ट, लिस्ट आइटम वन वाला, आप इसको देख सकते हैं कैसा दिखने वाला है। तो ये बेसिकली कुछ नहीं होगा, इसमें एक सिर्फ एक टेक्स्ट होगा, वो टेक्स्ट यहाँ पे हमें शो हो जाएगा। ओके, मैंने ये किया और इसके बाद यहाँ पे मैंने डाल दिया कॉन्टैक्ट नेम, जो कि हमारा क्या है, जो कि हमने मैप करवाया था यहाँ से, वो यहाँ पे हमारे पास शो हो जाएगा। ओके, और क्या कर देंगे हम इसमें लास्ट में आने के बाद मैं एंटर करता हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे हम डालेंगे इसको क्या कर देंगे, बस शो करवाना है। तो लिस्ट व्यू डॉट एडेप्टर और यहाँ पे कर देंगे इक्वल टू हम एडेप्टर के। तो अब मैं इसको रन करता हूँ और आपको चला के दिखाता हूँ ये कैसा दिखने वाला है। तो ये हमारा एप्लीकेशन रन हो चुका है और ये हमारे पास इसके नेम सारे शो हो रहे हैं, ठीक है, जो जो हमारे पास यहाँ पे नेम थे। अगर मैं इसको बढ़ा देता हूँ, जैसे कंट्रोल डी कंट्रोल डी करता हूँ और मैं वापस चलाता हूँ, तो यहाँ पे आप देखना कि और लिस्ट बढ़ जाएंगे, बढ़ गए, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसमें इमेज भी सेट करवाना है और क्या करना है कि इनके क्लिक पे क्या करना है, इसको नेक्स्ट एक्टिविटी पे भी लेके जाना है और वहाँ पे इसके और डेटा हमारे पास शो करवाना है हमें। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक बनाएंगे एडेप्टर, कस्टम एडेप्टर बनाएंगे हम यहाँ पे और उसको हम सेट करवाएंगे अपने। तो मैं इसको एक बार फॉर्मेट कर लिया और एक काम करते हैं कि इन सबको हम करते हैं यहाँ से कमेंट, हम वापस से क्रिएट करेंगे बेसिकली। तो मैं यहाँ पे इसको कर लेता हूँ सबको कमेंट। मैंने यहाँ पे कमेंट कर लिया और यहाँ पे मैं एंटर दबा देता हूँ जिससे कि आपके बाद में भी ये काम आ जाएंगे। और मैं यहाँ पे दो करली ब्रेसेस लगा देता हूँ, ठीक है। और इसको मैं कर लेता हूँ फॉर्मेट। अब बेसिकली नीचे का कोड अब भाई हमारे काम का है नहीं, तो मैं इसको एंटर दबा के मैंने नीचे कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे बनाते हैं हम कस्टम एडेप्टर, जिससे क्या होने वाला है, और एक हम बना लेंगे एक्टिविटी जो हमारे पास उस आइटम के क्लिक पे हमारे पास डेटा शो होगा। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं एक मॉडल क्लास। तो यहाँ पे चलते हैं, क्रिएट किया हमने यहाँ पे न्यू, और क्लास पे क्लिक करने के बाद आपको दिख जाएगा यहाँ पे डाटा क्लास, इसको सिलेक्ट करना। डेटा क्लास को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप डाल लेना जो भी है। तो हम यहाँ पे डाल देते हैं यूज़र डेटा और यहाँ पे मैंने किया एंटर। तो हमारे पास यूज़र डेटा के नाम से एक डेटा क्लास बन चुका है। अब इसमें हम बेसिकली वेरिएबल बनाएंगे वेयर, जो कि हमारे लिस्ट में शो होने वाला है। तो लिस्ट में हमारे पास दो वेरिएबल है, एक है हमारे पास कॉन्टैक्ट इमेज और एक है हमारे पास कॉन्टैक्ट। और यहाँ पे डाल देता हूँ मैं इमेज कॉन्टैक्ट प्रोफाइल डाल देता हूँ मैं यहाँ पे। प्रोफाइल डाला मैंने, इसको एक्सटेंड किया एज अ इंटीजर, इंट मैंने सेलेक्ट किया यहाँ पे। और इसके बाद मैं एक और वेरिएबल बनाऊंगा वेयर, और यहाँ पे मैं डालूंगा कॉन्टैक्ट नेम और इसको एक्सटेंड करूंगा एज अ स्ट्रिंग। मैंने स्ट्रिंग कर लिया यहाँ पे। बेसिकली दो वेरिएबल हमारे पास आ चुके हैं। अब यहाँ पे हम क्रिएट करेंगे एक एडेप्टर जो कि हमारे पास होने वाला है क्लास। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ कॉन्टैक्ट एडेप्टर और यहाँ पे मैं करता हूँ इसको क्रिएट। तो ये हमारे पास कॉन्टैक्ट एडेप्टर आ चुका है। नाउ अब मुझे क्या करना है, सबसे पहले मुझे एक्सटेंड करना है इसमें अपनी वैल्यू को, जो भी चीज़ हम लेना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे इसमें डाल लेता हूँ, एक तो हमारे पास होगा कॉन्टेक्स्ट प्राइवेट, यहाँ पे डालता हूँ मैं वेल, और यहाँ पे हमारे पास हो गया कॉन्टेक्स्ट, और एज ए इसको हम डिफाइन करेंगे कॉन्टेक्स्ट। और यहाँ पे मैं सेकंड क्रिएट करूँगा अपना एक एरे लिस्ट जो कि होने वाला है हमारा प्राइवेट वेल और एरे लिस्ट, और इसको मैं एज अ एरे लिस्ट लेने वाला हूँ। और इसमें मैं क्या डाल दूंगा, अपने जो यूज़र डेटा बनाया था हमने अभी वो डाल देता हूँ मैं यहाँ पे। तो ये वो है हमारे पास यूज़र डेटा। तो यहाँ पे हमारे पास ये आया नहीं, और यहाँ पे मैंने ये वाला ब्रैकेट डाला है, मुझे ये नहीं डालना था, यहाँ पे मुझे ये वाला ब्रैकेट डालना था, और यहाँ पे डालूंगा मैं यूज़र डेटा जो कि हमने अभी यहाँ पे बनाया था, ठीक है। और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ ए वाई, तो एरे लिस्ट की स्पेलिंग भी यहाँ पे सही हो चुकी है। अब मैं इसको एक्सटेंड करूँगा और यहाँ पे मैं डाल दूँगा एरे एडेप्टर, और एरे एडेप्टर के बाद मैं यहाँ पे डाल दूंगा इसमें सेम चीज़ अपना यूज़र डेटा, और इसमें मैं क्या कर दूंगा इन्वोकेशन कर दूंगा इसका, और इसमें मैं डाल दूंगा कॉन्टेक्स्ट, और यहाँ पे सेकंड में डाल दूंगा अपना आर डॉट लेआउट डॉट जो हमने कॉन्टैक्ट आइटम बनाया था वो। तो मैं यहाँ पे कॉन्टैक्ट आइटम को मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। अब मुझे क्या करना है, और यहाँ पे हम इस ब्रैकेट के अंदर हम एक मेथड को ओवरराइड करने वाले हैं जो कि हमारे पास है गेट व्यू, और मैंने इसको ओवरराइड कर लिया अपने गेट व्यू मेथड को। और अब यहाँ पे आने के बाद मैं इसको करता हूँ कंट्रोल एंटर, और यहाँ पे हम अपने सबसे पहले एक बनाएंगे वेरिएबल जो कि हमारे वाला होने वाला है इन्फ्लेटर, जो कि हमारे व्यू को इन्फ्लेट करेगा। हम इसको एक्सटेंड करूँगा लेआउट इन्फ्लेटर और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको लेआउट इन्फ्लेटर, और यहाँ पे डॉट फ्रॉम, और यहाँ पे मैं पास कर दूंगा अपना कॉन्टेक्स्ट, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे एक और बनाऊंगा वेरिएबल एज अ व्यू के नाम से, और मैं इसको एक्सटेंड करूँगा इसमें व्यू के, और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको inflate dot layout inflate dot inflater, sorry यहाँ पे मुझे इन्फ्लेट करना है, इन्फ्लेट, और यहाँ पे मैं अपने आर डॉट लेआउट डॉट और यहाँ पे मैं अपने कॉन्टैक्ट आइटम को इन्फ्लेट कर लूँगा। अब इससे क्या होगा, हम अपने इसके जो आईडी है उनको हम गेट कर पाएंगे। अब मैंने क्या किया, तो यहाँ पे वेरिएबल लिखा है एक वेल, और अपने आईडी को हम फाइंड कर लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे सबसे पहले हमारे पास होने वाला है एक इमेज, यानी कि यूज़र प्रोफाइल, जो कि हमारा यूज़र प्रोफाइल होगा, और इसमें हम कर देंगे find view by okay image, और इसको एक्सटेंड करेंगे ऐसे हम इमेज व्यू एक्सटेंड किया हमने एम इमेज व्यू से, और इसमें हम डाल देंगे फाइंड व्यू बाय आईडी, और इक्वल टू करेंगे हम इसको view dot find view by ID, और यहाँ पे हम अपने आईडी को फाइंड कर लेंगे, जो कि हमारा है कौन सा आईडी है, आर डॉट आई डी डॉट, और हमारा सबसे पहले क्या है कॉन्टैक्ट इमेज, और से हम इस सेम इसको हम कर लेते हैं कंट्रोल डी कॉपी, इमेज की जगह यहाँ पे हम डाल देंगे नेम, और एज इसको हम कर लेंगे हम टेक्स्ट व्यू। तो यहाँ पे हमने कर लिया इसको टेक्स्ट व्यू, और यहाँ पे हम क्या कर देंगे कॉन्टैक्ट नेम की जगह कॉन्टैक्ट, सॉरी कॉन्टैक्ट इमेज की जगह हम यहाँ पे कर देंगे कॉन्टैक्ट नेम। और यहाँ पे हमारे पास एक एरर आ रहा है जो कि हमारे पास है नल का, तो यहाँ पे हम डाल देते हैं कॉलन नल, तो अब ये सही हो जाएगा। अब क्या करेंगे, ये जो हमारा एरे लिस्ट है इसके डेटा को हम अपने सेट करवाएंगे इस किस में, या फिर इसके हम पोजीशन को गेट करेंगे। तो यहाँ पे मैं क्या कर लेता हूँ, सबसे पहले हमारे पास है इमेज, तो इमेज को मैंने सेलेक्ट किया, डॉट यहाँ पे सेट इमेज रिसोर्स आया, और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, जो भी हमारे एरे लिस्ट की पोजीशन होगी उसको मैं गेट करने वाला हूँ। तो यहाँ पे लिखूँगा मैं एरे, एरे लिस्ट, और यहाँ पे मैं स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर डाल दूँगा पोजीशन, और यहाँ पे मैं डाल दूँगा डॉट इमेज, और यहाँ पे लगाऊंगा मैं डॉट कॉन्टैक्ट प्रोफाइल। ओके, इसको मैं कर लेता हूँ कंट्रोल डी, और यहाँ पे मैं प्रोफाइल की जगह यहाँ पे कर दूंगा मैं नेम। ओके, मैं इसको कर लेता हूँ यहाँ से क्लियर। सेकंड हमारे पास होने वाला है नेम, नेम डॉट टेक्स्ट, और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको एरे लिस्ट, और इसमें भी स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर हम पास कर देंगे इसके पोजीशन को। तो यहाँ पे इसका जो भी पोजीशन होगा वो आ जाएगा, और यहाँ पे डॉट मैं यहाँ पे डाल दूंगा कॉन्टैक्ट नेम। ओके, और इसको रिटर्न करवा देंगे हम ऐसा व्यू। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ व्यू, तो ये हमारे पास हो गया रिटर्न यहाँ पे व्यू। अब ये हमारा काम हो चुका है एडेप्टर का। अब यहाँ पे हम चलते हैं मेन एक्टिविटी में, और यहाँ पे हम, और उससे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, एक करनी पड़ेगी हमें यहाँ पे क्रिएट एक्टिविटी जिसमें हम अपना डेटा शो करवाना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे न्यू पे जाता हूँ, न्यू पे क्रिएट करता हूँ और एक्टिविटी पे क्रिएट करने के बाद एम्प्टी व्यू एक्टिविटी पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं क्या लिखने वाला हूँ, डिटेल कॉन्टैक्ट। और यहाँ पे मैंने डिटेल कॉन्टैक्ट के नाम से एक एक्टिविटी बनाया और स्पेलिंग मिस्टेक आप मत करना, मैं यहाँ पे कर दिया है। तो अब क्या करना है हमें, इस वाले एक्टिविटी को हमें डिज़ाइन करना है। तो डिज़ाइन करने के लिए हम यहाँ पे चलते हैं और सबसे पहले हमारे पास क्या शो होने वाला है, उस कॉन्टैक्ट का इमेज शो होगा हमें हमारे पास। बाय डिफ़ॉल्ट हम एक भी इमेज सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे मैंने इसको कर लिया कंस्टेंट और कंस्टेंट करने के बाद मैं इसको हाइट दे देता हूँ। यहाँ से मैं दे देता हूँ वन फिफ्टी डी पी और इसको भी मैं वन फिफ्टी डी पी दे दिया मैंने। इसको थोड़ा सा नीचे कर लेते हैं। इसके नीचे हमारे पास शो होने वाला है इसका नेम, जो भी उसका नेम होगा तो मैं यहाँ पे नेम शो करवा लेता हूँ। मैंने इसको कंस्टेंट कर दिया। थोड़ा सा नीचे लेने के बाद मैं यहाँ पे डाल दूँगा इसकी नेम। अभी तो यहाँ पे डमी डेटा डाल रहा हूँ मैं, वहाँ पे ऑटोमेटिक शो हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ यूज़र प्रोफाइल इमेज, मैंने आईडी डाल दी इसकी और यहाँ पे मैं डाल दूँगा यूज़र नेम। और एक और हमारे पास होगा जहाँ पे उसका कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे हम शो करवाएंगे। तो यहाँ पे आ गया ये और यहाँ पे ये आ गया हमारे पास। अब यहाँ पे हम इसको सेट करवाने वाले हैं कॉन्टैक्ट को। तो यहाँ पे हम डाल देंगे कॉन्टैक्ट नंबर और यहाँ पे मैंने इसको कर लिया रिफैक्टर और यहाँ पे मैंने कर लिया इसको सेव। ओके, डिज़ाइन आप अच्छे से बनाना, मैं यहाँ पे सिखा रहा हूँ तो मैं रफ डिज़ाइन बना रहा हूँ। इसके बाद हमें क्या करना है, अपने मेन एक्टिविटी में कुछ डेटा हमें तैयार करना है जो कि डेटा हमारे मेन एक्टिविटी से हमारे कॉन्टैक्ट आइटम पे जाएंगे। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, सबसे पहले हमारे पास होने वाला है एक इमेज। तो एक बनाता हूँ मैं well you contact contact image image contact profile image और ये हमारा किस टाइप का होगा, इंट एरे टाइप का, क्योंकि जो इमेज होता है हमारा इंट टाइप का होता है। और यहाँ पे हम डाल देंगे आर डॉट ड्रॉएबल डॉट, यहाँ पे हमारे इमेज को हम सिलेक्ट कर लेंगे। फर्स्ट इमेज हमारे पास ये है, ऐसे करके हम सारे इमेज को यहाँ पे सिलेक्ट करने वाले हैं। तो कंट्रोल डी कर देता हूँ मैं यहाँ पे और यहाँ पे बस मैं इसके नेम को चेंज कर देता हूँ। यहाँ पे हमारे पास सेकंड है, यहाँ पे हमारे पास थर्ड है, यहाँ पे हमारे पास फोर्थ है और यहाँ हमें हमने दसों इमेज को हमने यहाँ पे गेट कर लिया। इसके बाद हमें क्या करना है, एक और वेरिएबल बनाएंगे जो कि हमारा होने वाला है नेम के नाम से, कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट नेम के नाम से, और इसमें हमारे पास होने वाला है एरे ऑफ, और ये एरे ऑफ होने वाला है हमारे पास, इसमें हमारे पास कॉन्टैक्ट नेम हम सेव करवाएंगे जो कि हमारे पास ये नेम थे। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं स्ट्रिंग डालता हूँ और यहाँ पे मैं नेम को डाल लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने दस नाम क्रिएट कर चुका हूँ। मैं कंट्रोल ऑल्ट एल करता हूँ, जिससे क्या होगा, फॉर्मेट हो जाएगा हमारा कोड। अब इसके बाद एक और हमें वेरिएबल क्रिएट करना है जिसमें हमारे कॉन्टैक्ट नंबर्स होंगे। स्पेलिंग को भी सही कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं इसको क्या कर लेता हूँ, कंट्रोल डी करता हूँ और कंट्रोल डी करने के बाद मैं इसको न्यू लाइन पे ले जाता हूँ और यहाँ पे कॉन्टैक्ट नेम की जगह यहाँ पे नंबर लिख देता हूँ मैं। और नंबर में हम क्या शो करवाने वाले हैं, नंबर। तो यहाँ पे नंबर डाल दूँगा मैं, कुछ भी रैंडम नंबर डाल रहा हूँ मैं। और।
तो यहाँ पे हमने नंबर को भी अपने क्रिएट कर लिया है। अब क्या करना है हमें, अब हम एक वेरिएबल क्रिएट कर लेते हैं टॉप पे, जिसमें हमारे एडेप्टर को हम यहाँ पे फाइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा प्राइवेट लेट इनिट वार, और यहाँ पे मैं लिखूँगा यूज़र अरे लिस्ट, और एज अ मैं यहाँ पे एरे लिस्ट इसको लेने वाला हूँ, और इसमें हमारा क्या होने वाला है, हमारा जो यूज़र डेटा था वो यूज़र डेटा, ठीक है। तो अब इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ नीचे जाएंगे और नीचे जाने के बाद हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, यहाँ पे एक सबसे पहले अपने जो यूज़र एरे लिस्ट है इसको हम यहाँ पे इनिशलाइज कर लेंगे। तो user array list equal to क्या कर लेंगे हम, एरे लिस्ट, एरे लिस्ट हमने यहाँ पे डाला। अब हम क्या करने वाले हैं, एक बनाएंगे हम यहाँ पे एक कंडीशन लगाएंगे सबसे पहले, जिससे क्या होगा कि जितने भी हमारे कॉन्टैक्ट नेम और इमेज और जो नंबर है उनको हम सेट करवाएंगे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे फोर, और फोर में हम क्या करेंगे, एक वेरिएबल बनाएंगे जो कि होगा हमारा पोजीशन के नाम से, और इन कर देंगे हम इसको नेम डॉट, और हमें नेम कौन सा डालना था, कॉन्टैक्ट नेम। तो यहाँ पर डाल देता हूँ मैं कॉन्टैक्ट नेम, आप कुछ भी डाल सकते हो, ऐसा कोई पर्टिकुलर नहीं है, आप कॉन्टैक्ट इमेज भी डाल सकते हो और भी कुछ भी डाल सकते हो। डॉट, और यहाँ पे क्या कर दूँगा डॉट, और इंडेक्स यहाँ से इनके मैं ले लूँगा जिस नंबर पे ये है, और यहाँ पे मैंने ये ले लिया। और अब क्या करना है, एक हमने यहाँ पे लूप क्रिएट कर लिया, जिससे क्या होगा, जितने भी हमारे पास कॉन्टैक्ट नेम होंगे उसी हिसाब से हमारे पास ये बार बार आइटम चलते रहेंगे। अब क्या करेंगे, एक वेरिएबल बनाएंगे जिसमें हम अपने वेल, और इसमें हम क्या कर लेंगे, अपने यूज़र के डेटा को, वो सॉरी कॉन्टैक्ट लिस्ट को स्टोर करवा लेंगे। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कॉन्टैक्ट और इक्वल टू यहाँ पे करता हूँ मैं यूज़र डेटा, और यहाँ पे सबसे पहले हमारे पास आने वाला है कॉन्टैक्ट प्रोफाइल, और यहाँ पे मैं डालूँगा पोजीशन, और यहाँ पे एक और सेकंड हमारे पास होने वाला है कॉन्टैक्ट नेम। तो कॉन्टैक्ट नेम मैंने किया और यहाँ पे मैं डाल दूँगा इसको पोजीशन। और यहाँ पे हमने ये नम गलत नेम ले लिया है। सबसे पहले हमें लेना था कॉन्टैक्ट प्रोफाइल इमेज, मैं इसको यहाँ से कॉपी करता हूँ और यहाँ पे करता हूँ मैं इसको पेस्ट, और इसको भी मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ। और इसके बाद हमारे पास होने वाला है सेकंड कॉन्टैक्ट नेम, तो मैंने कॉन्टैक्ट नेम पे किया। और उसके बाद हमारे पास होने वाला है कॉन्टैक्ट नंबर, तो मैं कॉन्टैक्ट नंबर को कॉपी किया और यहाँ पे आने के बाद इसको मैंने पेस्ट किया और इसमें डाल देता हूँ मैं पोजीशन। और ये इसलिए नहीं आ रहा है पोजीशन लिखा हुआ क्योंकि ये जो ब्रैकेट के अंदर होना चाहिए था हमारा, तो ये नहीं था, इसलिए नहीं आ रहा था हमारे पास। ये हमारे पास आ चुका है। अब यहाँ पे देख लेते हैं, पोजीशन आ गया हमारे पास और इसमें भी हमारे पास पोजीशन आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास तीनों हमने क्रिएट कर लिए और यहाँ पे हमारे पास एक और ब्रैकेट होना चाहिए, जिसको हम क्रिएट कर लेते हैं। ओके, कंट्रोल ऑल्ट एल कर लेता हूँ मैं इसको फॉर्मेट करने के लिए। और अब यहाँ पे हमारे पास एक एरर आ रहा है, ऐसे बोल रहा है कि मैं हमारे को यहाँ पे कि आपने वहाँ पे अपने जो मॉडल क्लास है वहाँ पे आपने क्रिएट नहीं किया, तो मैं ऑल्ट एंटर करता हूँ, ऐड पैरामीटर करता हूँ यहाँ पे और रिफैक्टर कर देता हूँ, तो ऑटोमेटिक यहाँ पे ऐड हो जाएगा। जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि एस नेम से एक यहाँ पे हमारे पास स्ट्रिंग क्रिएट हो चुका है। और यहाँ पे मैं इसको क्या कर लेता हूँ, स्ट्रिंग के बजाय यहाँ पे मैं कर लूँगा कॉन्टैक्ट नंबर। मैंने यहाँ पे लिख दिया कॉन्टैक्ट नंबर और ये हमारे पास स्ट्रिंग है। और अपने एडेप्टर में भी जाके यहाँ पे इसको फाइंड कर लेंगे और यहाँ पे जाने के बाद इसमें हम डालेंगे यूज़र, और उससे पहले मैं इसको कर लेता हूँ क्लोज। अब यहाँ पे मैं डाल दूँगा user array list dot add और यहाँ पे मैं डाल दूँगा अपने यूज़र डेटा को, ठीक है। और ये इसको मैं क्लियर कर देता हूँ, ये बाय डिफ़ॉल्ट गलती से आ गया, सॉरी। यहाँ पे मुझे यहाँ पे लिखना था कॉन्टैक्ट और यहाँ पे मैंने कॉन्टैक्ट को ऐड कर लिया है। ओके, अब क्या करना है, हमें यहाँ पे अपने एडेप्टर को सेट करवाना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, फाइंड व्यू बाई, यहाँ पे बनाएंगे एक variable val find equal to करेंगे हम इसको list view, list view equal to find view by I D और यहाँ पे कर देंगे आर, सॉरी ये हमारे किस टाइप का होने वाला है, लिस्ट टाइप का। तो यहाँ पे मैं करने वाला हूँ लिस्ट व्यू और यहाँ पे हम डालेंगे अपने आर डॉट आई डी डॉट अपना लिस्ट व्यू। ओके, हमने इसको फाइंड कर लिया। अब यहाँ पे क्या करूँगा मैं, लिस्ट व्यू डॉट एडेप्टर और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको जो भी हमने अपने एडेप्टर बनाया है। तो यहाँ पे मेरे पास क्या है, कॉन्टैक्ट एडेप्टर, और यहाँ पे मैं पास करने वाला हूँ दिस, और यहाँ पे किस एक्टिविटी में हम इसको शो करवाना चाहते हैं, तो ये हमारे किस में है, सॉरी अब यहाँ पे हम लिखना चाहते हैं हम क्या यहाँ पे शो करवाना चाहते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास क्या होगा, यूज़र एरे लिस्ट। हमने यहाँ पे यूज़र एरे लिस्ट लिख दिया। अब इसको करते हैं हम एक बार रन और देखते हैं हमारा ये काम कर रहा है या नहीं। तो हमने इसको रन किया और ये हमारे पास एप्लीकेशन आया और बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे कुछ भी नहीं आ रहा है क्योंकि हम देख लेंगे कि क्या दिक्कत है। और यहाँ पे चलते हैं हम अपने एडेप्टर पे और यहाँ पे एक चीज़ और हमारे पास सेट होने के लिए उसको भी हम एक बार ऐड कर लेते हैं वेल, और यहाँ पे हम लिखेंगे नंबर और एक्सटेंड करेंगे जो इसको टेक्स्ट व्यू से और इक्वल टू कर देंगे इसको view dot find view by I D और यहाँ पे लिखेंगे आर डॉट आई डी डॉट और यहाँ पे हम क्या कर लेंगे कॉन्टैक्ट नंबर, इसको हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे हम क्या करवा देंगे इसको सेट करवा देंगे। तो यहाँ पे नंबर डॉट टेक्स्ट और यहाँ पे इक्वल टू कर देंगे एरे लिस्ट और यहाँ पे हम कर देंगे पोजीशन और यहाँ पे कर देंगे हम इसको dot contact number. Okay, control alt L करता हूँ मैं, यहाँ से फॉर्मेट कर देता हूँ मैं इसको और ये हमारे पास बाय डिफ़ॉल्ट ऐसे आ रहा है तो इसको हम अभी कुछ नहीं करेंगे। और ये जो है हमारा, इसको हम थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं बनाता हूँ एक व्यू नाम से वेरिएबल वेल सॉरी जो, और इसको मैं क्या कर लूँगा इक्वल टू मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, इसको मैं चेंज करके ये जो है हमारा लेआउट इन्फ्लेटर मैं इसको यहाँ से हटा लेता हूँ और यहाँ पे लिखूँगा मैं कन्वर्ट व्यू और यहाँ पे मैंने लगाऊंगा इसको और एक्सटेंड करूँगा लेआउट इन्फ्लेटर और इससे पहले मैं लगा लेता हूँ यहाँ पे नल सेफ्टी और यहाँ पे लगाता हूँ मैं लेआउट इन्फ्लेटर डॉट फ्रॉम और यहाँ पे मैं डाल दूँगा कॉन्टेक्स्ट और यहाँ पे लिखूँगा डॉट इन्फ्लेट और यहाँ पे मैं डालूँगा आर डॉट लेआउट डॉट और ये हमारे पास कौन सा है? कॉन्टैक्ट आइटम और यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ? पेरेंट और यहाँ पे मैं क्या कर दूँगा? फॉल्स। बेसिकली कुछ भी नहीं किया मैंने, यहाँ पे अपने बस जो लेआउट था हमारा कॉन्टैक्ट उसको फाइंड किया है और उसको व्यू में कन्वर्ट कर दिया हमने। ठीक है, यहाँ पे ये ठीक है। अब ये भी हमारे पास एरर जा चुका है। अब मेन एक्टिविटी में चलते हैं। अब मेन एक्टिविटी में चलते हैं और पूरा कोड हम कर लेते हैं एक बार, फिर देखेंगे कि क्या एरर है, क्योंकि हमें इसको सेट करवाना है वैसे भी किसी और एक्टिविटी में, तो हम उसको सेट करवा लेंगे। तो सेट करवाने से पहले हम क्या करेंगे, एक सेट ऑन क्लिक लिसनर लगाएंगे अपने जो भी हमारे लिस्ट आइटम है इस पर। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे जो हमारा लिस्ट व्यू है, लिस्ट व्यू, यहाँ पे list view dot is clickable और इक्वल टू कर देंगे हम इसको ट्रू। अगर हमारा ये ट्रू नहीं होगा तो ठीक। तो अब क्या हो गया, यहाँ पे हमारा जो लिस्ट व्यू है वो हमारा क्लिकेबल बन चुका है। और अब हम इस पर सेट ऑन क्लिक लिसनर लगाएंगे, तो यहाँ पे list view dot set on click listener और यहाँ पे हम, और सेट ऑन क्लिक लिसनर नहीं, हम, हमें यहाँ पे लगाना है set item on click listener, क्योंकि हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट आइटम होने वाले हैं यहाँ पे। तो set on item click listener और यहाँ पे लिखेंगे हम पेरेंट और यहाँ पे लिखेंगे व्यू। ये बाय डिफ़ॉल्ट ऑटोमेटिक भी आता है, तो एक बार देख लेते हैं आइटम क्लिक लिसनर और ये आ गया हमारे पास पेरेंट व्यू। और यहाँ पे हम क्या कर देंगे, एज ए लैम्डा पास कर देंगे इसको वेल नेम इक्वल टू कर देंगे हम इसको नेम नहीं वेल, और इमेज प्रोफाइल इक्वल टू कर देंगे हम इसको कॉन्टैक्ट, और कॉन्टैक्ट क्या नाम है हमारा इसका, कॉन्टैक्ट प्रोफाइल इमेज। तो यहाँ पे हम यही डालने वाले हैं कॉन्टैक्ट प्रोफाइल इमेज, और यहाँ पे हम डाल देंगे पोजीशन को, तो यहाँ पे इसका पोजीशन हो जाएगा हमारे पास। एक और बनाएंगे वेरिएबल वेल, जिसमें हमारे पास होने वाले नेम, तो नेम डाल देते हैं इक्वल टू कॉन्टैक्ट नेम, और यहाँ पे भी इसका होने वाला है पोजीशन, जो भी इसकी पोजीशन रहेगी। और एक बार हमारे पास होने वाला है वेल, और इसमें हमारे पास होने वाला है फ़ोन नंबर, तो यहाँ पे डाल देता हूँ मैं नंबर इक्वल टू कर दूंगा इसको कॉन्टैक्ट नंबर, और यहाँ पे भी इसका हम पोजीशन को गेट कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हम क्रिएट करेंगे एक वेल इंटेंट, जैसे कि मैंने आपको बताया था पहले भी इंटेंट के लिए, तो यहाँ पे इंटेंट मैंने क्रिएट किया और जैसे इस पे बटन पे क्लिक होगा तो क्या होगा, हमारे पास ये जितने भी डेटा है इनको वहाँ पे से गेट करके अपने उस एक्टिविटी पे ले जाएगा। और यहाँ पे हम क्या पास करने वाले हैं, कहाँ पे हम अपने डेटा को शो करवाना चाहते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, दिस यहाँ से, और हमारा जो डिटेल एक्टिविटी है, डिटेल कॉन्टैक्ट है, इसमें हम क्या कर देंगे, इसको कर देंगे शो क्लास डॉट जावा, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा डालेंगे इसके साथ। तो यहाँ पे हम डालते हैं पुट, यहाँ पे मैं डालने वाला हूँ पोजीशन डॉट पुट एक्स्ट्रा, जितनी भी इसकी पोजीशन रहेगी उसके हिसाब से पुट एक्स्ट्रा, और यहाँ पे मैं डाल लूँगा इसके अंदर जो हमारे इसके नेम है की में, यहाँ पे हम डालेंगे अपना आईडी, तो यहाँ पे डालेंगे हम प्रोफाइल इमेज, और यहाँ पे हम डाल देंगे image, contact profile image. Okay, और यहाँ पे हमें पोजीशन ना डाल के हमें यहाँ डालना था इंटेंट, ठीक है। और यहाँ पे इसको मैं कर लेता हूँ वापस एक और इंटेंट डॉट पुट एक्स्ट्रा, और यहाँ पे मैं क्या डालने वाला हूँ, सेकंड हमारे पास होने वाला है कॉन्टैक्ट नेम, तो यहाँ पे मैं डाल दूंगा नेम, और नेम में मैं डालने वाला हूँ contact, contact name. Okay, next हमारे पास क्या है, इंटेंट डॉट पुट एक्स्ट्रा, और यहाँ पे मैं क्या डालने वाला हूँ, नंबर। मैं यहाँ पे डाल देता हूँ नंबर, और यहाँ पे मैं डालूंगा नंबर, और यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लूँगा कॉन्टैक्ट नंबर। ओके, तीन चीज़ें मैंने क्या कर दिया, यहाँ पे सेट कर दिया, और यहाँ पे क्या कर दूंगा स्टार्ट एक्टिविटी, और यहाँ पास कर दूंगा मैं अपने इंटेंट को। ओके, अब हम चलते हैं अपने जिस एक्टिविटी में हमें ये चाहिए, तो हम डिटेल एक्टिविटी में चाहिए, तो यहाँ पे चलते हैं। यहाँ पे सबसे पहले फाइंड कर ले अपने, फाइंड कर लेते हैं अपने व्यूज़ को। तो यहाँ पे मैं बनाता हूँ वेल, सबसे पहले हमारे पास होने वाला है यूज़र प्रोफाइल, और इक्वल टू मैं इसको कर दूंगा फाइंड व्यू बाय आईडी, और ये हमारा होने वाला है इमेज टाइप का इमेज व्यू। और यहाँ पे हमारे पास क्या होने वाला है, R dot, R dot I D dot, और यहाँ पे मेरे पास सबसे पहले क्या होने वाला है, कॉन्टैक्ट इमेज। तो ये हमारे पास हो गया। एक और बनाएंगे हम वेरिएबल वेल यूज़र नेम और इक्वल टू इसको कर देंगे हम फाइंड व्यू बाय आईडी, और ये हमारा किस टाइप का होने वाला है, टेक्स्ट व्यू टाइप का। तो मैंने इसको टेक्स्ट व्यू सेलेक्ट किया और यहाँ पे मैं डाल दूंगा आर डॉट आई डी डॉट, और यहाँ पे हमारे पास कौन सा होना है, कॉन्टैक्ट नेम, और यहाँ पे एक और बनाऊंगा वेल, और यहाँ पे होगा यूज़र या फिर यूज़र कॉन्टैक्ट नेम, और इक्वल टू यहाँ पे मैं कर दूंगा फाइंड व्यू बाय आईडी, और यहाँ पे आर डॉट आई डी डॉट, यहाँ पे हमारे पास होने वाला है, सॉरी यहाँ पे मुझे करना था टेक्स्ट व्यू, और यहाँ पे मुझे करना था आर डॉट आई डी डॉट, और यहाँ पे हमारे पास होने वाला है कॉन्टैक्ट नंबर। ओके, और ये हमारे पास जो हमने ये बनाया था यही चीज़ें हैं ये, लेकिन हमें इस पे नहीं जाना था, हमें क्या करना था, इसको सेट कहाँ पे करवाना था, अपने मेन एक्टिविटी में, यहाँ पे। तो इस वाले एक्टिविटी का नाम क्या है, डिटेल कॉन्टैक्ट। तो मैं इसको यहाँ से कॉपी करता हूँ और यहाँ पे जाता हूँ मेन पे, और यहाँ पे मैं इसको करता हूँ पेस्ट। तो ये तो सही है यहाँ से, और मैं यहाँ पे चला और यहाँ पे जो आईडी आएगी वो, वो आएगी हमारे पास जो यहाँ पे हमने डाल रखा है। तो डिटेल एक्टिविटी में चलते हैं और इनका नाम देख लेते हैं। यहाँ पे यूज़र प्रोफाइल इमेज सबसे पहले हमारे पास, इसको मैं कॉपी करता हूँ यहाँ से और यहाँ पे मैं करता हूँ पेस्ट। अब ये बिल्कुल सही है। अब यहाँ पे मैं देख लेता हूँ और क्या नेम है इसका, और हम सही से नेम डाल लेंगे। इसके बाद हमारे पास यूज़र नेम, तो मैं इसको कॉपी किया और यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर लेता हूँ। बेसिकली इसका नहीं था इसलिए यहाँ पे एरर आ रहा है। और लास्ट हमारे पास बचा है कॉन्टैक्ट नंबर। कॉन्टैक्ट नंबर को मैंने कॉपी किया और यहाँ पे आने के बाद कॉन्टैक्ट नंबर पे यहाँ पे मैंने पेस्ट किया। तो अब बेसिकली ये बिल्कुल सही है। अब यहाँ पे बस हमें क्या करवाना है, इनको सेट करवाना है। तो अब सेट करवाने के लिए क्या करेंगे हम, यहाँ पे यूज़र और डॉट टेक्स्ट इक्वल टू कर देंगे हम अपने, ये हमारा यूज़र कॉन्टैक्ट नेम है, तो जो कि हमने यहाँ पे नेम डाला था। तो यहाँ पे हमारे पास यूज़र कॉन्टैक्ट नेम के लिए क्या है, नेम। तो अब क्या करना है हमें, यहाँ पे सबसे पहले जो भी हमारे यहाँ से हम पुट कर रहे हैं उसको हम यहाँ पे गेट कर लेंगे। तो सबसे पहले बुलाऊंगा मैं एक वेरिएबल और यहाँ पे मैं डालूंगा यूज़र प्रोफाइल और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको इंटेंट, जो कि हमारा इंटेंट था उसमें से आएगा क्या यहाँ पे डॉट गेट एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा, और यहाँ पे मैं क्या लेने वाला हूँ गेट इंट एक्स्ट्रा, क्योंकि हमारे इमेज जो होता है वो इस टाइप का होता है, इंट टाइप का। और यहाँ पे मैं डालूंगा आर डॉट और यहाँ पे मैं ड्रॉएबल डॉट और यहाँ से मैं एक इमेज सेलेक्ट कर लेता हूँ फिलहाल के लिए। और इसमें मुझे डालना था एक स्ट्रिंग जो कि होने वाला है हमारे पास। यहाँ पे हम डालेंगे contact image, okay contact image, और, और हम यहाँ पे गेट कर लेंगे val user name equal to intent और यहाँ पे करेंगे इसको dot get extra get string extra और यहाँ पे हम पास कर लेंगे अपने नेम। तो नेम हमारे इसका होने वाला है नेम, और यहाँ पे हम क्या करेंगे इसको, और यहाँ पे इसको मैं कर लेता हूँ कंट्रोल डी, और यूज़र नेम की जगह यहाँ पे हो जाएगा यूज़र नंबर, और यहाँ पे मैं ले लूँगा यहाँ पे नंबर। ओके, अब यहाँ पे मुझे क्या करवाना है, बस इसको जो भी हमारे से वहाँ से डेटा है उसको हमें यहाँ पे सेट करवाना है। तो सेट करवाने के लिए हम क्या करेंगे, जो भी हमारे फाइंड व्यू बाय आईडी किए थे हमने, इसमें हमें इसको बस सेट करवाना है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमारे पास है यूज़र प्रोफाइल। तो ये जो हमारे पास यूज़र प्रोफाइल है इसमें क्या कर देंगे डॉट सेट इमेज रिसोर्स, और यहाँ पे हम डाल देंगे अपने कॉन्टैक्ट इमेज, और ये यहाँ पे हमारे पास आ नहीं रहा है, एक बार इसको कर लेते हैं कॉपी, सॉरी यहाँ पे हमें डालना है यूज़र वाला, तो ये डाल देंगे हम यहाँ पे U S R E user profile, और यहाँ पे सेम हम और ले लेंगे हम यहाँ पे। सबसे पहले हमारा है यूज़र नेम, यूज़र नेम और यूज़र नेम हमारे पास कैपिटल वाला नेम है। मेक श्योर आप नाम, नाम का कन्वेंशन अच्छे से डालना जिससे कि आपको दिक्कत ना हो। डॉट टेक्स्ट और इक्वल टू कर देंगे हम इसको यूज़र नेम के। लास्ट हमारे पास क्या बच गया, यूज़र कॉन्टैक्ट नेम, और यहाँ पे कर दूंगा dot text equal to user number. तो ये हमारे पास यूज़र नंबर है, ये हमने यहाँ पे सेट करवा दिया है और मैंने फॉर्मेट कर लिया इस कोड को। अब मैं इसको रन करता हूँ और अब देखते हैं अगर अब, अब अगर कोई एरर आता है तो हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे। तो ये मैंने इसको रन किया और अभी भी लिस्ट हमारे पास शो नहीं हो रहा है। तो लिस्ट शो नहीं हो रहा है क्यों, हम देख लेते हैं एक बार क्या इशू क्या है। और एक चीज़ यहाँ पे देखते हैं, मेन एक्टिविटी में देखना, ये हमने यहाँ पे जो नेम लिया है ये हमें यहाँ पे ये नाम ना लेके हमें यहाँ पे ये लिखना था, तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। और सेकंड में हमारे पास होगा ओनली नेम, और इसके बाद हमारे पास होने वाला है नंबर। नाउ अब हम इसको चला के देखते हैं कि अभी भी आता है या नहीं आता है। तो ये किया हमने और अभी भी हमारे पास लिस्ट शो नहीं हो रही है। तो देखते हैं और क्या इशू है इसमें। इसको मैं कर लेता हूँ हाइड और मुझे वो एरर देख लेते हैं कि क्या है, कि शायद हमारे एडेप्टर में कोई दिक्कत है। और यहाँ पे देखते हैं कॉन्टेक्स्ट, ओके, और कॉन्टेक्स्ट यहाँ पे हमने कॉन्टेक्स्ट डाल रखा है, जबकि हमारे पास यहाँ पे होगा एक्टिविटी, और यहाँ पे एरे लिस्ट और देख लेते हैं, ओके, और यहाँ पे पास भी करना भूल गए हम एरे लिस्ट, और यहाँ पे एरे लिस्ट डाल दिया हमने, और तो कोई दिक्कत नहीं है। एक बार अब रन करके देखते हैं, और अभी भी हमारा एप्लीकेशन क्रैश किया है। तो अब लास्ट चीज़ क्या बच रहा है वो देख लेते हैं हम यहाँ पे।
और लॉग को, लॉग कैट को देख लेते हैं हम यहाँ पे क्या एरर आ रहा है। तो लॉग कैट पे चलते हैं और जब वहाँ पे हमारा एप्लीकेशन क्रैश किया है उसको हम देख लेते हैं। तो हमारा एप्लीकेशन क्रैश कर रहा है अपने एडेप्टर में और लाइन नंबर बीस पे। अच्छा, बेसिकली हमें इसकी ज़रूरत ही नहीं थी तो हम इसको भी हटा देते हैं और इसको भी हटा देते हैं। बेसिकली हमारे पास यहाँ पे एडेप्टर में तो दो ही चीज़ शो होगी, उसके बाद हम वहाँ पे तीन चीज़ लेके जाएंगे। तो यहाँ पे मैं अब रन करता हूँ और देख लेते हैं। तो ये हमारे पास सब कुछ शो हो चुका है। तो नेम भी हमारे पास आ रहा है और जैसे हम इस आइटम पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास एक एक्टिविटी ओपन होगी जिसमें हमारा नेम शो हो रहा है, प्लस उसका जो नंबर है वो भी शो हो रहा है, प्लस उसका इमेज भी हमारे पास शो हो रहा है। जैसे मैं इस पर सूरज पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे ये बस एक चीज़ की दिक्कत है, यहाँ पे जो इमेज है वो हमारे पास सब में सेम चीज़ शो हो रहा है जो पहले का है। तो यानी कि हमने इमेज जो सेट करवाया है वो गलत करवाया है, तो उसको अभी फिक्स कर लेंगे। बाकी नेम और फ़ोन नंबर तो हमारे पास सही से शो हो रहे हैं। तो देख लेते हैं इसको कि हमने कहाँ पे मिस्टेक किया है। तो ऑब्वियस सी बात है, हमने मेन एक्टिविटी पे जो हमारा पुट एक्स्ट्रा है इसमें हमने कोई दिक्कत किया होगा। तो यहाँ पे पुट एक्स्ट्रा में हमारे पास प्रोफाइल इमेज है, तो प्रोफाइल इमेज को मैं कॉपी करता हूँ यहाँ से और यहाँ पे मैं जो प्रोफाइल में है इसकी पोजीशन को मैंने गेट कर रखा है। तो अब यहाँ पे देखते हैं डिटेल्ड एक्टिविटी में, और यहाँ पे मैंने डाल रखा है कॉन्टैक्ट इमेज। यहाँ पे मैंने इसको पोस्ट किया, पेस्ट किया और मैं यहाँ पे अब इसको रन करके देखता हूँ। तो अब चेक करते हैं, जैसे अमित है तो अमित पे हमारे पास अमित वाला इमेज आ गया, आ, बादल पे हमारे पास बादल वाला इमेज आ गया। तो सब कुछ हमारे पास फिक्स है। तो यहाँ पे हमने सक्सेसफुली एक कॉन्टैक्ट एप्लीकेशन भी बना चुके हैं और भी आप इसको मॉडिफाई कर सकते हो तो आप कर लेना। मैं यहाँ पे इसको करता हूँ सेव। सबसे पहले फाइल में जाने के बाद यहाँ पे मैं करूँगा एक्सपोर्ट, और एक्सपोर्ट पे क्लिक करने के बाद जिप पे जाऊँगा और ऑल प्रोजेक्ट में मैं इसको जाके सेव कर दूँगा। ऑल प्रोजेक्ट में गया और यहाँ पे मैंने इसको सेव कर दिया। ओके, अब इसको हम कर लेते हैं यहाँ से क्लोज़, और मैंने इसको कर दिया टर्मिनेट और क्लोज़। ओके, हमने ये तो देख लिया लिस्ट कैसे होता है, और अब हम मूव कर रहे हैं अपने रिसाइकलर व्यू की तरफ। तो यहाँ पे मैं न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैं जाता हूँ और यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ रिसाइकलर व्यू। ठीक है, मैंने यहाँ पे रिसाइकलर व्यू डाल दिया। अब इसके बाद मैंने इसको क्रिएट किया, इसका बिल्ड रेडी हो रहा है, तब तक मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ और बिल्ड को देख लेते हैं। वैसे कोई एरर तो आने वाली नहीं है, बाय डिफॉल्ट जो एप्लीकेशन है वो है, फिर भी आप खोल के देख लेना कि कोई एरर ना आए। और भी बहुत सी चीज़ें होती है, अगर आपको इन चीज़ों को डेप्थ में सीखना है तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और टेंशन मत लीजिएगा कि आप कहीं सोचे कि ये वीडियो तो पुरानी है या फिर जिस टाइम आप देख रहे हो हो सकता है ये वीडियो पुरानी हो चुकी हो, लेकिन हम हमारा जो बैच है हमेशा चालू रहता है, तो आप एक बार हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारे टेलीग्राम का यूज़र आईडी भी वहाँ पे मेंशन है, तो आप वहाँ हमें मैसेज कर सकते हैं, हम आपको बता देंगे। ओके, तो मूव करते हैं अपने रिसाइकलर व्यू के लिए। तो रिसाइकलर व्यू क्या होता है? बेसिकली रिसाइकलर व्यू हमारे लिस्ट व्यू के जैसा ही होता है हमारे पास, लेकिन रिसाइकलर व्यू का क्या काम है कि जैसा कि आपको नाम से पता चल रहा होगा कि इसमें आइटम्स जो होते हैं वो रिसाइकल होते हैं। बेसिकली क्या होता है, अगर लिस्ट व्यू को हम यूज़ करेंगे तो जितने भी लिस्ट रहते हैं वो ऑटोमेटिकली हमारे पास एक साथ शो हो जाते हैं।
और रिसाइकलर व्यू में क्या होता है कि मान लो हमारे पास हज़ार कॉन्टैक्ट है, तो ये जो कॉन्टैक्ट लिस्ट है ये तो मैंने आपको बताया लिस्ट व्यू से, लेकिन ये लिस्ट व्यू से नहीं है बना हुआ, ये बना हुआ है हमारा रिसाइकलर व्यू से। इसमें क्या होता है बेसिकली जो आइटम्स है हमारे पास, जैसे कि मान लो ये नीचे के दो आइटम है, ये क्या हुआ ऑटोमेटिक अभी क्रिएट हुए हैं। आपको ऐसा लग रहा होगा ये पहले से क्रिएटेड है, लेकिन ये हाथ तो हाथ हम जैसे जैसे इसको स्क्रॉल करते जा रहे हैं वैसे वैसे ये क्रिएटेड होते जा रहे हैं। और जैसे हम इसको नीचे करते हैं तो ऊपर के आइटम जो थे वो ऑटोमेटिक डिलीट हो जाते हैं। दो, दो आइटम ऊपर रहते हैं और दो आइटम यहाँ पे बेसिकली नीचे शो होता है। अब क्या होता है यहाँ पे, जैसे मैं ऊपर करूँगा तो नीचे से दो आइटम रिमूव हो जाएंगे और ऑटोमेटिक दो आइटम यहाँ पे ऐड हो जाएंगे। तो ऐसे करके यहाँ पे ऐड होता है हमारे पास। तो अब यहाँ पे क्या करना है हमें कि रिसाइकलर व्यू यूज तो हमने देख लिया और हमें अब यूज करना है रिसाइकलर व्यू को। तो रिसाइकलर व्यू में क्या होता है, जब हमें लार्ज अमाउंट डेटा को अगर शो करवाना होता है अपने एप्लीकेशन में, इससे क्या होता है हमारे एप्लीकेशन का स्पीड भी अच्छी रहती है, प्लस हमारे एप्लीकेशन को अच्छा भी माना जाता है। अगर लिस्ट व्यू मैं क्रिएट करता हूँ तो उसमें एक साथ क्रिएट होने के कारण उसमें बहुत सी हैंग होने की प्रॉब्लम भी आ सकती है, क्योंकि जो भी डेटा होता है हमारे रैम में जाता है और रैम भर जाएगा अगर ज़्यादा डेटा होगा तो। हम इसमें क्या कर सकते हैं कि हर एक आइटम के लिए अलग-अलग व्यू भी क्रिएट कर सकते हैं, इसमें एनिमेशन भी लगा सकते हैं, क्लिक भी कर सकते हैं इसमें, और यहाँ पे हम इसको और तरीके से कंट्रोल भी कर सकते हैं। बेसिकली जो लिस्ट में काम होते हैं वो सारे तो कर ही सकते हैं हम यहाँ पे, लेकिन इसमें और भी एडवांटेज होती है। तो इसके कंपोनेंट क्या क्या होते हैं हमारे रिसाइकलर व्यू के लिए। सबसे पहले हमारे पास होता है एक रिसाइकलर व्यू, जो कि हम अपने मेन एक्टिविटी में लगाते हैं, जो कि आपको ये दिख रहा होगा रिसाइकलर व्यू। तो सबसे पहले मैं इसको ऐड कर लेता हूँ और मैंने इसको किया रिमूव, और यहाँ पे मैंने किया रिसाइकलर व्यू को ऐड, और मैंने इसको किया कंस्टेंट टॉप से, बॉटम से और लेफ्ट से और राइट से, ठीक है। तो मैंने इसको कंस्टेंट कर लिया और इसको जीरो मैच कंस्टेंट कर देता हूँ, इसको भी जीरो मैच कंस्टेंट कर देता हूँ, जिससे जितना भी रहे उतना आइटम ये ऑटोमेटिक, जितना भी स्पेस रहे ऑटोमेटिक इतना स्पेस ले ले। और इसमें क्या होता है, एक लेआउट मैनेजर होता है। लेआउट मैनेजर का काम क्या होता है बेसिकली, जैसे कि हमारे, मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पे हमारे पास लिस्ट में हमारे पास डे-, डेटा शो हो रहा है, लेकिन लेआउट मैनेजर क्या करता है, इसको लिस्ट में भी शो करवा सकता है और इसको ग्रिड में भी शो करवा सकता है। तो बेसिकली ग्रिड का मतलब क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे मान के चलो मेरे पास गैलरी है, तो गैलरी के लिए मैं चलता हूँ यहाँ पे फोटोज़ वाले एप्लीकेशन में, और यहाँ पे हमारे पास अभी बाय डिफ़ॉल्ट फोटो नहीं दिखा रहा है, लेकिन अब ऑटोमेटिक यहाँ पे फोटो आ जाएगा। एक बार मैं इसको क्लोज करता हूँ और यहाँ पे जाने के बाद मैं वापस ओपन करता हूँ अपने फोटो को, और यहाँ पे नोट नाउ करता हूँ मैं, और यहाँ पे मैं लाइब्रेरी में जाने के बाद यहाँ पे हमारे पास फोटो शो हो रहे हैं। तो जैसे ये दिख रहा है आपको ग्रिड में शो हुआ है और लिस्ट में आपको डायरेक्ट यहाँ पे लिस्ट में शो हो जाता है। तो ये क्या काम कर, ये किसका काम होता है हमारे लेआउट मैनेजर का। फिर इसके बाद हमारे पास क्या होता है, जैसे हमारे पास लिस्ट व्यू में हमने देखा एडेप्टर होता है, उसमें भी एक एडेप्टर होता है और एक हमारे पास होता है व्यू होल्डर, जो कि हमारे व्यू को होल्ड करता है, मतलब कौन सा, और वो चीज़ हमारे लिस्ट में भी होती है, ठीक है। तो ये चार चीज़ होते हैं इसमें, रिसाइकलर व्यू, लेआउट मैनेजर और एडेप्टर और व्यू होल्डर, ठीक है। तो हम अब इसको कोड करके देख लेते हैं कि कैसे क्या करने वाले हैं हम। हम इसको लिस्ट में भी शो करवाएंगे प्लस ग्रिड में भी शो करवाएंगे। एक चीज़ और होती है यहाँ पे स्टैगर्ड लेआउट। इसमें क्या होता है कि यहाँ पे जो व्यू दिख रहा है हमारे पास, यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के व्यू हमारे पास शो होंगे। मान लो कोई छोटा है कोई बड़ा है, तो ऐसे होता है हमारे पास स्टैगर्ड रिसाइकलर व्यू, ओके।
तो अब चलते हैं हम अपने इसको सेटअप कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे बना लिया ये। अब इसके लिए मुझे क्या चाहिए, एक आइटम चाहिए, जैसे कि हमने लिस्ट व्यू में बनाया था। तो यहाँ पे मैं लेआउट पे जाता हूँ, न्यू पे जाता हूँ। न्यू पे क्लिक करने के बाद लेआउट रिसोर्स फाइल बनाऊंगा और जैसा हम क्रिएट करना चाहते हैं वैसा हम बना लेंगे। तो इसका हम नाम डाल देंगे रिसाइकलर आइटम, ठीक है। आप कुछ भी नाम डाल सकते हैं जिस टाइप का आपका डेटा हो उस टाइप का। तो ये मैंने यहाँ पे डाल दिया। अब यहाँ पे भी हम सेम चीज़ वो कोड करने वाले हैं, तो मैं वो कोड नहीं करना चाहता हूँ। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, वो प्रोजेक्ट को ओपन करता हूँ और वहाँ से हम कॉपी कर लेंगे अपने कोड को। तो मैंने कॉपी कर लिया है और यहाँ पे जाने के बाद मैं इसको कर दूंगा यहाँ पे पेस्ट, और यहाँ से कुछ चीज़ें हैं उनको मैं रिमूव कर देता हूँ। मैंने इसको किया रिमूव और यहाँ पे इसको करना है मुझे कंस्टेंट। तो मैं यहाँ से डिज़ाइन पे चलता हूँ और डिज़ाइन पे जाने के बाद इसको मैं कर लूँगा यहाँ से कंस्टेंट, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इसको किया कार्ड लेआउट को पकड़ा और इसको मैंने किया कंस्टेंट इधर से, और मैंने इसको किया कंस्टेंट इधर से, इसको मैंने किया टॉप से, और इसको मैंने किया यहाँ से बॉटम से, और इस वाले को मैं क्या कर लूँगा, रैप कंटेंट कर लूँगा, ठीक है। तो ये हमारे पास शो हो रहा है। यहाँ पे हमारे पास एक इमेज है, उसके बाद हमारे पास एक टेक्स्ट व्यू है जिसमें हमने नेम आईडी डाल रखा है। इसके बाद हमारे पास एक फ़ोन नंबर है। तो ये हमारे पास सही है। अब इसके अंदर हमें वापस से हमें इमेज की जरूरत पड़ने वाली है, तो हम इमेज को भी क्या कर लेंगे, कॉपी करके पेस्ट कर लेंगे, ठीक है। तो मैं कॉपी कर लेता हूँ उसको और मैं यहाँ पे आके इसको कर देता हूँ पेस्ट। तो यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ सारे ड्राइवर को। तो यहाँ हमारे पास आ चुके हैं वही टेन के टेन इमेज, ओके। अब मैं क्या करता हूँ, इसमें मैं एक बाय डिफॉल्ट इमेज सेट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं डालता हूँ बैकग्राउंड सॉरी एस आर सी, और एस आर सी में यहाँ पे शायद पहले से कुछ डला हुआ है तो मैं एक बार चेक कर लूँगा। इसको हम कॉम इमेज व्यू में कन्वर्ट कर लेते हैं, इमेज व्यू, और इसमें हम डाल देंगे एस आर सी और यहाँ पे हम डाल देंगे इमेज वन, ठीक है। तो ये हमारा बेसिकली इमेज वन है। अब क्या करने वाले हैं, हम इसको अपने रिसाइकलर व्यू में शो करवाने वाले हैं। यहाँ पे सर्च करता हूँ मैं लिस्ट आइटम, और यहाँ पे मुझे करना था सेलेक्ट, और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ लिस्ट, और लिस्ट आइटम में मैं शो करवा दूंगा अपने जो अभी हमने बनाया रिसाइकलर व्यू को। तो रिसाइकलर आइटम ये कुछ इस टाइप से हमारे पास शो होने वाला है। तो अब चलते हैं अपने यहाँ पे रिसाइकलर व्यू में। तो ये हमारा इतना काम तो हो चुका है। अब क्या करने वाले हैं, ये जो है हमारा, इसको हमारे कहते हैं सैंपल लेआउट, ओके। तो अब हम बनाएंगे यहाँ पे एक एडेप्टर। अब हम परफेक्ट वे में बनाएंगे। तो यहाँ पे हम एक क्रिएट करते हैं पैकेज, और पैकेज का नाम डालेंगे हम एडेप्टर, और एडेप्टर के नाम से हमने बनाया। और इसके अंदर हम क्या करने वाले हैं, क्रिएट एक न्यू Kotlin क्लास फाइल, जिसका नाम क्या होने वाला है, माई एडेप्टर, और ये हमारे पास बिल्कुल सही है, ठीक है। अब क्या करना है, हमें इसको एक्सटेंड करना है। तो अपने रिसाइकलर व्यू को हम एक्सटेंड करेंगे। उससे पहले हम एक वेरिएबल बनाएंगे, जो भी हमारे जितने भी वेरिएबल हम काम में लेने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, सेम एक और बनाएंगे मॉडल क्लास। तो यहाँ पे मैं क्रिएट करता हूँ और यहाँ पे मैं डाल लूंगा पैकेज नेम और मॉडल क्लास ना, नाम रखूंगा मैं इसका मॉडल। और मॉडल में जाने के बाद ये शायद मैंने फिर से नेम गलत डाल दिया, इसका मॉडल होता है वो, तो नेम पे हम ध्यान नहीं देंगे, एक बार हम यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं Kotlin क्लास फाइल। और यहाँ पे डाटा क्लास मैं यहाँ पे क्रिएट करने वाला हूँ और जिसका नेम मैं डालूंगा यूजर नेम से मैंने इसका डेटा क्लास क्रिएट किया। अब इसमें क्या करने वाला हूँ मैं, जितने भी वेरिएबल हमारे पास काम में आएंगे उनको मैं यहाँ पे सेट करवा दूंगा। तो बेसिकली हमारे पास क्या क्या चीज काम में आने वाली है, सेम एक इमेज, एक प्रोफाइल नेम और उसका फोन नंबर, ठीक है। तो यहाँ पे हम करते हैं सबसे पहले वेल यूजर, और ये हमारा होने वाला है स्ट्रिंग टाइप का, और यूजर यहाँ पे होने वाला है हमारा नेम, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास होने वाला है वेल, और ये हमारे पास होने वाला है यूजर इमेज, यानी कि या फिर यूज़र प्रोफाइल, ये हमारे पास होने वाला है स्ट्रिंग टाइप का। और लास्ट हमारे पास बचा यूज़र, ओ सॉरी मैंने माई मिस्टेक, यहाँ पे इंट ही रहता हमारा, और यहाँ पे हमारे पास क्रिएट करेंगे हम एक और वेरिएबल जो कि होगा हमारा यूज़र कॉन्टैक्ट, ठीक है, कॉन्टैक्ट, और ये हमारे पास होने वाला है स्ट्रिंग टाइप का। अब इसको क्या करेंगे हम, ये तो हमारा बन गया यूज़र नाम से हमने मॉडल क्लास बना लिया। अब क्या करेंगे, माई एडेप्टर में हम एक वेरिएबल बनाएंगे प्राइवेट वैल, और इसमें हम डाल देंगे यूज़र डाटा, यूज़र डेटा के नाम से हमने एक वेरिएबल बनाया और इसको हम एक्सटेंड कर देंगे किससे, अपने लिस्ट, और इसमें हम पेस्ट कर देंगे अपने यूज़र मॉडल को। तो यहाँ पे यूज़र जो था हमारा वो हमने डाल दिया है। ओके, अब इसको एक्सटेंड करेंगे। उस टाइम हमने लिस्ट से एक्सटेंड किया था और अब इसको हम एक्सटेंड करेंगे किससे, रिसाइकलर व्यू, क्योंकि ये हमारा जो एडेप्टर होने वाला है किसके लिए, रिसाइकलर व्यू के होने वाला है। तो एक्सटेंड करते हैं हम इसको रिसाइकलर व्यू, और यहाँ पे करेंगे dot view holder, sorry dot adapter, और यहाँ पे मैं करने वाला हूँ इसके अंदर लिस्ट एडेप्टर और डॉट यहाँ पे करेंगे लिस्ट। अब हम यहाँ पे बनाएंगे एक मतलब व्यू होल्डर की कौन क्या किस टाइप का हमारा व्यू होल्डर होने वाला है। तो यहाँ पे हम डालते हैं लिस्ट व्यू होल्डर, आप जिस टाइप का बनाना चाहो बना सकते हैं। अब मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, इसको मैं करने वाला हूँ इन्वोकेशन, ठीक है, ये हमने इन्वोकेशन कर लिया। तो यहाँ हमारे पास दो ब्रैकेट आ चुकी है। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसके जो मेंबर्स है उनको मैं क्रिएट कर लूँगा। तो यहाँ पे मैंने क्रिएट किया और यहाँ पे हमारे पास तीन मेंबर है, ये हमारे पास तीनों क्रिएट हो चुके हैं। ओके, तो इनको हम जानेंगे अभी ये क्या है। मैं इसको फिलहाल के लिए इधर कर लेता हूँ और ये हमारे पास तीन चीज़ें क्रिएट हुई है। और अब यहाँ पे एक क्लास भी बना लेंगे हम जो कि हमारे पास होने वाला है। और यहाँ पे हम एक क्रिएट करेंगे क्लास, क्लास, और इसमें हम क्या कर देंगे लिस्ट, जो हमारे ये जो लिस्ट व्यू होल्डर नाम है इसके, इसका हम एक क्लास बना लेंगे list view holder dot class, और यहाँ पे हम डालेंगे आइटम व्यू और आइटम एनिमेटर डाल दिया मैंने गलती से, आइटम व्यू डालना था मुझे, और यहाँ पे हमारे पास व्यू को सिलेक्ट करना था, ठीक है। अब इसको हम एक्सटेंड करेंगे किससे, रिसाइकलर व्यू से, और डॉट यहाँ पे करेंगे व्यू होल्डर, व्यू होल्डर, और यहाँ पे हम पास कर देंगे आइटम व्यू। तो ये हमारे पास हो चुका है। अब इसका हम ये बना लेते हैं। अब यहाँ पे बिल्कुल परफेक्ट है ये, और ये हमने कैपिटल ले लिया, यहाँ पे हमें स्मॉल लेना था, आइटम व्यू। ओके, तो इसमें क्या करेंगे हम अपने लिस्ट को होल्ड करेंगे और बाकी जो चीज़ें हैं हमारे पास वो हमारा तो है ही। और ये दो चीज़ जो इम्पोर्ट हुई है इसको हम रिमूव कर लेते हैं यहाँ से। और यहाँ पे हमें डालना था जो हमारे एडेप्टर का नेम है, तो यहाँ पे मैंने गलत नाम डाल दिया माई एडेप्टर, और ओके। और यहाँ पे भी हम चेंज कर लेते हैं, जहाँ जहाँ पे ये लिस्ट एडेप्टर है इसको मैं डाल देता हूँ माई एडेप्टर। मैंने इसको किया कॉपी और यहाँ पे कर देता हूँ पेस्ट, और यहाँ पे भी मैं कर देता हूँ इसको पेस्ट, सॉरी यहाँ पे पेस्ट ना करके मुझे ये जो जहाँ जहाँ लिस्ट एडेप्टर है इसकी जगह मुझे यहाँ पे माई एडेप्टर और यहाँ पे भी मुझे इसको माई एडेप्टर करना था, ठीक है। तो मेक श्योर कि आपको यहाँ पे सबसे पहले जो नाम डालना है वो डालना है आपके एडेप्टर का। उसके बाद हम एक क्रिएट करते हैं लिस्ट व्यू होल्डर, जिसमें हमारे हम व्यू को हम अपने जो भी हमारे लेआउट होता है इसको हम यहाँ पे होल्ड करते हैं। उसके बाद हमारे पास एक आता है ऑन क्रिएट व्यू होल्डर, जिसमें हम अपने व्यूज़ को होल्ड करते हैं। तो मैं आपको करके दिखाऊंगा तो उससे आपको समझ में आएगा। तो नेक्स्ट मूव करते हैं हम अपने ऑन क्रिएट व्यू होल्डर पे। तो यहाँ पे हम क्या करवाने वाले हैं, सबसे पहले यहाँ पे करेंगे हम रिटर्न और इक्वल टू करेंगे हम इसको my adapter dot sorry my adapter और यहाँ पे करेंगे हम layout inflater dot from parent dot context और यहाँ पे हम कर देंगे डॉट इन्फ्लेट और यहाँ पे हम डाल देंगे आर डॉट लेआउट डॉट जो भी हमारे रिसाइकलर व्यू का आइटम है उसको हम यहाँ पे इन्फ्लेट कर लेंगे। यहाँ पे मैं इसको कंट्रोल ऑल्ट एंटर करता हूँ और यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास रिसाइकलर व्यू आइटम। ओके, यहाँ पे मैं कर दूंगा डॉट पेरेंट और यहाँ पे मैं कर दूंगा फॉल्स। ठीक है, तो ये हमने क्या कर लिया, अपने व्यू को कर लिया होल्ड। ठीक है, और यहाँ पे जो एरर है वो मैं देख लेता हूँ क्या आ रहा है। और यहाँ पे हमें डालना था लिस्ट व्यू होल्डर और ये जो था इसको मुझे करना था कट करके यहाँ पे पेस्ट। बेसिकली ये मुझे यहाँ पे लिखना था। ठीक है, तो ये एरर हमारे पास हट चुका है। तो यहाँ पे हमने क्या कर लिया, अपने व्यू होल्डर है उसको हमने यहाँ पे होल्ड कर लिया, जो कि हमारे रिसाइकलर व्यू आइटम है उसको हमने यहाँ पे होल्ड कर लिया है। अब सेकंड का काम क्या है हमारे पास, ऑन बाइंड व्यू होल्डर। अब क्या करेंगे हम, जितने भी इसके आइटम्स है इनको हम यहाँ पे बाइंड करने का काम करेंगे, यानी कि इसके जो आईडीज़ है यहाँ पे हम इनको गेट करेंगे और बाइंड कर लेंगे। तो ठीक है, यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे जाने के बाद हमारे जितने भी आइटम हैं उनको हम बाइंड करने वाले हैं। तो यहाँ पे हम लिखते हैं, सबसे पहले हमें दो चीज़ की ज़रूरत होती है, एक होल्डर की और एक पोजीशन की। तो यहाँ पे हम डालेंगे सबसे पहले होल्डर डॉट और यहाँ पे लिखेंगे हम बाइंड और यहाँ पे हम क्या कर देंगे यूजर डाटा और इसकी हम क्या कर लेंगे पोजीशन को गेट कर लेंगे। तो जो कि हमारा पोजीशन क्या है, पोजीशन है ये इंटीजर में। अब मैं क्या करूँगा, इसको राइट क्लिक करता हूँ और यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ मैं इसका मेंबर, और मैं यहाँ पे क्रिएट किया और यूजर मैंने क्रिएट कर लिया। अब ये क्या कर लेता हूँ मैं, इस क्लास को कट कर लेता हूँ यहाँ से और मैं नीचे डाल लेता हूँ इसको, यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ। और लास्ट हमारे पास बचा इसके बाद तीसरे के बाद यहाँ पे आइटम काउंट। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, जो भी हमारे डेटा लिस्ट है, जो भी हमारे यूजर का डेटा होगा उतना हमें रिसाइकलर व्यू में डेटा दिखाना है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा कि यूज़र डॉट, तो मैं यहाँ पे इसको कर लूँगा यहाँ से इंटीजर में, तो यहाँ पे मैं डालूंगा user equal to user data dot size. इससे क्या होगा, जितने भी हमारे पास यूज़र के डेटा होगा उतना ही हमारे पास लिस्ट शो होने वाला है। ठीक है, अब लास्ट काम हमारे पास क्या बना है, बचा है, जो बाइंड व्यू होल्डर है इसमें हम अपने डेटा को शो करवा लेंगे। मतलब कि जितने भी हमारे रिसाइकलर व्यू में आइटम है उनको हम फाइंड करके उसमें हम यहाँ पे सेट करवा देंगे। तो सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एक क्रिएट करूँगा वेरिएबल जो हमारे पास सबसे पहले होने वाला है प्रोफाइल इमेज नाम से, इमेज, और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको item view equal to item view dot find view by ID, और यहाँ पे हमारे किस टाइप का है वो इमेज है हमारे पास, इमेज व्यू टाइप का। तो यहाँ पे मैं डाल दूंगा इमेज व्यू और आर डॉट आई डी डॉट, और यहाँ पे मैं फाइंड कर लूँगा अपने सबसे पहले प्रोफाइल को, जो कि हमारे पास ये वाला प्रोफाइल है। ओके, अब यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एडेप्टर में वापस चलता हूँ और यहाँ पे मैं एक और बनाऊंगा वेरिएबल जिसमें हमारे पास होने वाला है नेम, और नेम को मैं कर दूंगा equal to item view dot, और यहाँ पे फाइंड व्यू बाय आईडी, और ये हमारे पास होने वाला है टेक्स्ट व्यू टाइप का। तो टेक्स्ट व्यू टाइप का हमने किया सिलेक्ट और यहाँ पे डाल देते हैं आर डॉट आई डी डॉट और यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा नेम। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, एक वेरिएबल, और इसमें हम क्या डालने वाले हैं, नेम, सॉरी नेम की जगह कॉन्टैक्ट, और इक्वल टू करेंगे हम इसको आइटम व्यू और डॉट, यहाँ पे हम क्या करेंगे फाइंड व्यू बाय आईडी, और ये हमारे पास होने वाला है टेक्स्ट व्यू टाइप का ये भी, तो टेक्स्ट व्यू, और यहाँ पे हम कर देंगे आर डॉट आई डी डॉट और यहाँ पे हम लिख देंगे डॉट, यहाँ पे फ़ोन नंबर। यहाँ पे स्पेलिंग सही कर लेता हूँ मैं। तो ये तीन चीज़ हमने यहाँ पे फाइंड कर ली है। अब मैं क्या करूँगा, बेसिकली यहाँ पे मैं इसको सेट करवा लूँगा। तो सेट करवाने के लिए सेम वही चीज़, जो भी हमारे पास प्रोफाइल इमेज है डॉट सेट इमेज रिसोर्स, और यहाँ पे इमेज रिसोर्स में डाल दूंगा मैं user dot user profile, okay. और यहाँ पे मैं करूँगा सेम चीज़ नेम के लिए, तो name equal to name dot text, और यहाँ पे इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको यूज़र डॉट यूज़र नेम के, ठीक है। यहाँ पे करूँगा नेम, सॉरी नेम नहीं, अब यहाँ पे मुझे करना है कॉन्टैक्ट, और कॉन्टैक्ट में क्या करूँगा, टेक्स्ट को सेट करूँगा मैं यहाँ पे डॉट इक्वल टू, और यहाँ पे मैं डाल दूंगा कॉन्टैक्ट, ठीक है। और ये कॉन्टैक्ट और वहाँ भी कॉन्टैक्ट जो है हमारे पास सेम है, तो मैं इसको चेंज कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ और यहाँ पे यूज़र कॉन्टैक्ट के नाम से हमारे पास, तो मैं यहाँ पे भी डालूंगा यूज़र कॉन्टैक्ट ही, तो कैपिटल यू एस है, एक बार चेक कर लेते हैं वापस से। और यहाँ पे मेरे पास यूज़र कॉन्टैक्ट, तो मैंने इसको कॉपी किया और मैं यहाँ पे इसको पेस्ट करने वाला हूँ। तो यूज़र कॉन्टैक्ट, और ये हमारे पास आ नहीं रहा है, बेसिकली इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि यहाँ पे हमें पहले लिखना था user dot user contact, okay. तो ये हमारे पास ये आ चुका है, तो हमने सब कुछ कर लिया। एक बार इसको हटा देते हैं हम, यहाँ पे सब कुछ फिक्स है। अब क्या करना है हमें, इसको बस शो करवाना है। तो शो करवाने के लिए मेन डॉट एक्टिविटी में जाएंगे। तो अब क्या कर लेते हैं, यहाँ पे हम बनाएंगे एक वेरिएबल वेल रिसाइकलर व्यू के नाम से, रिसाइकलर व्यू इक्वल टू करेंगे हम इसको फाइंड व्यू बाय आईडी, और ये हमारे पास होने वाला है रिसाइकलर व्यू टाइप का, ओके। और यहाँ पे डालेंगे हम आर डॉट आई डी डॉट, और हमने रिसाइकलर व्यू का नाम दिया नहीं है, तो यहाँ पे चलते हैं, इसके नेम डाल देते हैं, यानी कि आईडी डाल देते हैं, और यहाँ पे डाल देंगे हम रिसाइकलर, रिसाइकलर व्यू मैंने डाल दिया यहाँ पे। और यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे अब फाइंड कर लेते हैं रिसाइकलर व्यू आ गया हमारे पास। और ये इस यहाँ पे आ रहा है हमारे पास टाइप मिसमैच का कुछ आ रहा है यहाँ पे, does not contain a declaration, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, ऑल्ट एंटर करते हैं, सॉरी। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, ये रिसाइकलर व्यू है और यहाँ पे हमारे पास क्या है, ये वाला रिसाइकलर व्यू है हमारे पास, विजिट वाला, ठीक है। या तो हम इसको चेंज कर लेते हैं रिसाइकलर व्यू में, या फिर हम यहाँ पे इसको कर लेते हैं। तो हम यहाँ पे कर लेते हैं रिसाइकलर व्यू, और इसको मैं कर लेता हूँ यहाँ से कॉपी पहले, और कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे चलता हूँ, सॉरी यहाँ पे, और यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूंगा इसको, तो ये ऑटोमेटिक फिक्स हो जाएगा। और ये अभी हमारे पास अभी भी फिक्स नहीं हुआ, तो ये ऑटोमेटिक शायद फिक्स हो जाएगा। तो हम देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हम क्रिएट करते हैं एक वेरिएबल, और यहाँ पे हम डालने वाले हैं, हमने बताया था आपको एक इसमें होता है लेआउट मैनेजर, तो यहाँ पे हम लेआउट मैनेजर के नाम से एक वेरिएबल बनाते हैं और इक्वल टू कर देंगे हम इसको किस टाइप का हमारा लेआउट दिखने वाला है। तो फिलहाल हम पहले लिस्ट शो करवाएंगे, तो यहाँ पे हम करेंगे लीनियर लेआउट मैनेजर और यहाँ पे हम क्या कर देंगे, इसके अंदर हम पास कर देंगे दिस, ठीक है। तो ये हमारे पास हो चुका है और ये जो एरर आ रहा था ये भी हमारे पास गायब हो चुका है। एक बार इसको हटा के देखते हैं, ऐसे ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि, और ये भी हमारे पास आया नहीं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे भी वो ग्रे टेक्स्ट था तो इसका मतलब उसको हम हटा सकते थे, ठीक है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, रिसाइकलर व्यू को dot layout manager equal to कर देंगे हम इसको लेआउट मैनेजर के, ठीक है। तो ये हमारे पास हो चुका है। ये तो हमारे पास हमने रिसाइकलर व्यू को गेट कर लिया। अब क्या करना है, हमें यहाँ पे एक डेटा चाहिए, जो जिस डेटा को हम यहाँ पे शो करवाना चाहते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक बनाते हैं वेरिएबल और यहाँ पे डालते हैं हम user list, user data list, user data list हमने डाल दिया यहाँ पे, और इक्वल टू कर देंगे हम इसको डमी डेटा के नाम से, ठीक है। तो यहाँ पे डमी डेटा के नाम से एक मैंने फंक्शन बनाया और यहाँ पे इसको मैं कर लेता हूँ क्रिएट, यहाँ पे नहीं, इसको मैं करता हूँ यहाँ पे क्रिएट और यहाँ पे मैं क्रिएट कर लेता हूँ। तो यहाँ हमारे पास डमी डेटा के नाम से एक फंक्शन आ चुका है जिसमें हम अपने डमी डेटा को डालेंगे। तो सबसे पहले ये क्या करेगा, इसको हम एक्सटेंड करेंगे सबसे पहले कि किस टाइप का डेटा होने वाला है। तो एक्सटेंड करने, एक्सटेंड कर लेते हैं इसको हम लिस्ट से। तो ये हमारे पास लिस्ट है और इसके अंदर हमारे पास होने वाला है यूज़र डाटा, यूज़र, और इसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे एक बनाएंगे वेरिएबल वेल यूज़र लिस्ट के नाम से, यूज़र लिस्ट के नाम से, और इक्वल टू कर देंगे हम इसको म्यूटेबल लिस्ट। और म्यूटेबल लिस्ट आपको पता होगा कि क्या होता है क्योंकि आपने ये चीज़ पढ़ा होगा उसमें Kotlin में। और यहाँ पे हम डाल देंगे अपने यूज़र को, जो कि हमारा कैपिटल यूज़र। और यहाँ पे जो हमारा एक क्लास है, इसको हमें क्लास ना बना के यहाँ पे बनाना था हम इसको फंक्शन, तो प्राइवेट फन, और अब हमारे पास ये काम कर जाएगा। यहाँ पे यूज़र लिस्ट डॉट ऐड और इसके अंदर हम डाल देंगे अपने यूज़र को, यूज़र के अंदर, और इसके अंदर हम अपने पेस्ट करने वाले हैं जो भी हमारा डेटा है, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास होने वाला है यूज़र नेम, जो कि हमारे पास अमित। उसके बाद हमारे पास होने वाला है यूज़र की प्रोफाइल, तो यूज़र की प्रोफाइल क्या होगी हमारे पास, R dot drawable dot image one. इसके बाद हमारे पास होने वाला है यूज़र का कॉन्टैक्ट, जो कि होगा हमारा स्ट्रिंग टाइप का। तो यहाँ पे मैं कॉन्टैक्ट डाल देता हूँ कुछ भी, और इसके बाद मैं क्या कर लूँगा, इसको कंट्रोल डी कर लूँगा, ठीक है। तो ये टेन टाइम मैंने कर लिया। ये जो है हमारा प्राइवेट फंक्शन, इसको मैं कट कर लेता हूँ और कट करने के बाद यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर लेता हूँ। तो अब ये बिल्कुल परफेक्ट है। और यहाँ पे हम रिटर्न कर देंगे रिटर्न यूजर लिस्ट, ठीक है। अब हमें क्या करना है, एक तो नेम और ये सब चीज़ें चेंज करनी है। तो मैं यहाँ पे डाल लेता हूँ टू, यहाँ डाल लेता हूँ मैं थ्री, यहाँ डाल लेता हूँ मैं फोर, यहाँ डाल लेता हूँ मैं फाइव, यहाँ डाल लेता हूँ मैं सिक्स, यहाँ डाल लेता हूँ मैं सेवन। तो ऐसे करके हम जल्दी जल्दी इनको चेंज कर लेते हैं। तो ये हमने चेंज कर लिया है पूरे डेटा को अपने। मैं कंट्रोल ऑल्ट एल करके फॉर्मेट कर लेता हूँ इसको। नेक्स्ट अब हमें क्या करना है, बस इस जो डेटा है इसको हमें अपने रिसाइकलर व्यू में शो करवाना है। तो शो करवाने के लिए हम क्या करेंगे, एक बनाएंगे वेरिएबल एडेप्टर और इक्वल टू करेंगे इसको हम माई एडेप्टर के, और इसमें हमारा जो डेटा होगा वो होगा हमारे पास यूजर लिस्ट, यानी कि यूजर डाटा लिस्ट, और इसमें हम डाल देंगे recycler view dot adapter equal to कर देंगे हम इसको एडेप्टर के, ठीक है। तो अब क्या होगा, मैं इस एप्लीकेशन को रन करता हूँ। मैंने इस एप्लीकेशन को रन किया और ये हमारे पास सारे लिस्ट आ चुके हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारे पास ऐसे काम कर गया है, इसको रिसाइकलर व्यू कहते हैं, आपको पता चल गया होगा। और इसके लिए हमें ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ा, एक एडेप्टर बनाने बनाए हमने, एडेप्टर के बाद हमने एक मॉडल क्लास बनाया, मॉडल क्लास के बाद उससे पहले हमने एक बनाया था सैम्पल लेआउट, जैसे कि हमारा लेआउट हर दिखने वाला है, और उसके बाद हमने डायरेक्टली यहाँ पे इसको सेट करवा लिया। तो इतना सा काम हमें करना था और हमारा रिसाइकलर व्यू कंप्लीट है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि ग्रिड वाला हमारे पास कैसे शो होने वाला है। जो लेआउट मैनेजर है तो उसको हम लीनियर लेआउट मैनेजर है, इसको हम चेंज कर देंगे और यहाँ से लिख देंगे हम ग्रिड, ग्रिड लेआउट मैनेजर, इसको हमने चेंज कर दिया। अब यहाँ पे दो चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है ग्रिड लेआउट मैनेजर के लिए। एक होता है हमारे पास कितने कॉलम में हमारे पास, यानी कितने कॉलम में हमारे पास दिखेगा। तो यहाँ पे मैं बाय डिफ़ॉल्ट डाल देता हूँ यहाँ पे टू, तो मैंने टू डाल दिया, तो यहाँ पे स्पैन जो काउंट है यहाँ हमारे पास टू हो जाएगा। तो मैं इसको वापस रन करता हूँ और चेक करते हैं, और ये हमारे पास डेटा शो हो गया, वो भी ग्रिड के फॉर्म में। अगर मैं यहाँ पे तीन डाल देता तो बेसिकली यहाँ पे तीन यहाँ पे हमारे पास डेटा शो हो जाता। मैं तीन डाल के आपको दिखाता हूँ और ये आप देखो कि तीन डालते हैं हमारे पास तीन तीन के फॉर्मेट में हमारे पास डेटा शो हो रहा है। तो बेसिकली ये है, एक हमारे पास स्टैगर्ड लेआउट होता है और भी बहुत कुछ होते हैं, उनको अगर आपको देखना है इस वीडियो में पूरा पूरा हमारे पास पॉसिबल नहीं है कि हम आपको पूरा समझा सकें। तो अगर आपको इन डेप्थ में और भी चीज़ें पढ़नी है तो इसके लिए आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जो जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उसको रीड करके आराम से आप कोर्स में एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हमने करवा लिया। अब मूव करते हैं, सेट ऑन क्लिक लिसनर लगाते हैं आइटम पे कि इस आइटम पे क्लिक करने के बाद हमारे पास एक आइटम ओपन होगा और उसके बाद क्या होगा, वो एक न्यू व्यू एक्टिविटी में खुलेगा और वहाँ पे हमारे ये डेटा भी शो करेंगे। तो यहाँ पे क्या करना है हमें, बाय डिफ़ॉल्ट मैं इसको कंट्रोल डी करता हूँ और मैं लीनियर लेआउट बना लूँगा इसको वापस, और ग्रिड की जगह मैं इसको वापस कन्वर्ट कर दूंगा लीनियर लेआउट मैनेजर में, और जो ये हमारा कॉलम काउंट है इसको मैं यहाँ से रिमूव कर दूंगा। इतना सा काम किया मैंने, और यहाँ पे मैं कमेंट भी डाल देता हूँ फॉर ग्रिड लेआउट, ओके। तो अब हम क्या कर लेते हैं, इस पे सेट ऑन क्लिक लिसनर लगा देते हैं। अब सेट ऑन क्लिक लिसनर लगाने के लिए तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अपने एडेप्टर में जाने, जाना है। एडेप्टर में जाने के बाद जो हमारा व्यू होल्डर है, इसमें हमें यहाँ पे जितने भी हमारे पास व्यू होल्ड हो रहे हैं उन पे हम क्या कर, करना चाहते हैं, क्लिक लिसनर लगाना चाहते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, होल्डर लिखूंगा डॉट, यहाँ पे लिखूंगा आइटम व्यू डॉट, यहाँ पे लिखूंगा मैं सेट ऑन क्लिक लिसनर, और यहाँ पे जो जो चीज़ हम उसके साथ एक्स्ट्रा भेजना चाहते हैं वो चीज़ हम यहाँ पे लिख देंगे। तो यहाँ पे हम क्या क्या डालने वाले हैं, यहाँ पे एक वेरिएबल बनाएंगे वेल इंटेंट इक्वल टू करेंगे हम इसको इंटेंट के, और डालेंगे दिस, और कहाँ पे हम अपने लेके जाना चाहते हैं ये हम पे हम मेंशन करेंगे। तो हमारे पास होने वाला है एक एक्टिविटी जो कि हम क्रिएट कर लेते हैं यहाँ पे। तो न्यू पे जाते हैं, एक्टिविटी पे जाते हैं, और यहाँ पे हम करते हैं सिलेक्ट एम्प्टी व्यू एक्टिविटी, और इसका नेम डाल देते हैं कॉन्टैक्ट एक्टिविटी, ओके। और हमने क्रिएट कर लिया यहाँ पे। अब पहले इसको मैं यहाँ पे कर लेता हूँ। अब यहाँ पे डाल देता हूँ मैं contact activity colon colon class dot Java, ठीक है।
अब यहाँ पे हम ले लेंगे इंटेंट में इंटेंट डॉट पुट एक्स्ट्रा, और उससे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक पास करेंगे और यहाँ पे दिस ना डाल के हम यहाँ पे डालेंगे कॉन्टेक्स्ट। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ कॉन्टेक्स्ट और ऑल्ट एंटर करते हैं इसको, यहाँ पे आएगा एरर। ऑल्ट एंटर किया मैंने और कॉन्टेक्स्ट को यहाँ पे किया और डॉट, और इसको हम चेंज कर लेते हैं यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट में, और कॉन्टेक्स्ट से पहले हम यहाँ पे एक क्रिएट करेंगे वेरिएबल, यहाँ पे प्राइवेट वैल, और यहाँ लिखेंगे हम कॉन्टेक्स्ट और इक्वल टू कर देंगे हम इसको कॉन्टेक्स्ट, और यहाँ पे हम कर देंगे ये, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाएगा ये कॉन्टेक्स्ट और यहाँ पे हम क्या करेंगे डॉट पुट एक्स्ट्रा, और यहाँ पे हम डाल देंगे अपने जो भी चीज़ें हम यहाँ पे एक्स्ट्रा डालना चाहते हैं। तो यहाँ सबसे पहले हमारे पास होने वाला है नेम, तो नेम डाल देते हैं। इसके बाद हमारे पास क्या होगा, comma user data dot sorry position, और इसको ले लेंगे हम यूज़र नेम में से। अब सेम हमारे पास एक और है इंटेंट डॉट पुट एक्स्ट्रा, यहाँ पे हम नेम डालेंगे जो कि हमारे पास होने वाला है प्रोफाइल, और कॉमा लगा के हम यहाँ पे डालेंगे user data dot sorry position dot user profile. एक और है हमारे पास इंटेंट डॉट पुट एक्स्ट्रा, और यहाँ पे हम डाल देंगे अपने कॉन्टैक्ट को, और यहाँ पे हम डाल देंगे यूज़र डेटा पोजीशन और डॉट यहाँ पे हम डाल देंगे यूज़र कॉन्टैक्ट। ओके, ये तीनों चीज़ हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर दी और कॉन्टेक्स्ट में पास कर देंगे हम कॉन्टेक्स्ट डॉट स्टार्ट एक्टिविटी, और ये हमें करना पड़ता है क्योंकि ये हमें कॉन्टेक्स्ट ही इसको लेके जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, सब कुछ रेडी है। अब बेसिकली हमें कुछ नहीं करना है, अपने जिस भी एक्टिविटी में हम उसको दिखाना चाहते हैं हम वहाँ पे इसको सेट करवा लेंगे, लेकिन उससे पहले हम इसको डिज़ाइन कर लेते हैं। तो बेसिकली हमें एक चाहिए इमेज व्यू और एक हमें चाहिए टेक्स्ट व्यू, और टेक्स्ट व्यू में हमें चाहिए, पहले मैं इसको 150 डीपी के नाम से और 150 डीपी इसकी हाइट कर लेता हूँ, और यहाँ पे और लेफ्ट से और इसको टॉप से कंस्टेंट कर लेता हूँ, थोड़ा सा नीचे आ जाएगा ये। इसके बाद हमारे पास एक टेक्स्ट व्यू है, इसको मैं कंस्टेंट करूँगा इसके बॉटम के, और इसको लेफ्ट से और इसको राइट से। अब टॉप से मैं इसको दे देता हूँ थर्टी टू डी पी का मार्जिन। इसके बाद एक और टेक्स्ट व्यू आएगा हमारे पास, और यहाँ पे हमारे पास एक और टेक्स्ट व्यू है, इसमें हमारे इसका कॉन्टैक्ट शो होने वाला है। तो ये हमने करवा लिया। अब क्या करना है, इसका नाम डालेंगे, यहाँ पे हमारा शो होने वाला है कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट नंबर के नाम से मैंने इसको डाला, यहाँ पे डाल दूंगा मैं यूज़र नेम और यहाँ पे यूज़र प्रोफाइल, और इसको मैं करता हूँ रिफैक्टर। ओके, ये डन है हमारे पास। अब चलते हैं इसके बैकएंड के कोड पे। कॉन्टैक्ट एक्टिविटी में सबसे पहले हम तीनों व्यू को फाइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे बनाते हैं एक variable val user name equal to find view by ID, और यहाँ पे हम डाल देंगे टेक्स्ट व्यू, और इसमें हम डाल देंगे R dot I D dot name, और यहाँ पे हमारे पास होने वाला है यूज़र, यूज़र नेम जो कि हमने यहाँ पे लिखा था, और अभी भी एरर आ रहा है, यानी कि हम देख लेते हैं यहाँ पे क्या नेम है। हमने यहाँ पे डाला है यूज़र नेम, तो ये सही है बिल्कुल, तो ये भी सही है हमारे पास। अब इसके बाद ये लिख लेते हैं हम वेल यूज़र कॉन्टैक्ट नंबर और इक्वल टू करते हैं इसको हम फाइंड व्यू बाय आईडी, और ये भी हमारे पास होने वाला है टेक्स्ट व्यू, और ये हमारे पास होने वाला है R dot I D dot user या फिर कॉन्टैक्ट नंबर। ओके, एक और हमारे पास होने वाला है वेरिएबल यूजर प्रोफाइल और इक्वल टू कर देंगे हम इसको फाइंड व्यू बाय आईडी। ये हमारे पास होने वाला है इमेज व्यू और ये हमारे पास होने वाला है इसका आर डॉट आई डी डॉट, यहाँ पे हमारे पास क्या है प्रोफाइल। ओके, तीनों चीज़ हमने सेट करवा दिया है। इसको मैं क्लिक करके देखता हूँ तो ये यहाँ पे जा रहा है, इसको यहाँ पे नहीं जाना चाहिए था, इसको हमारे डिटेल एक्टिविटी में शो होना चाहिए था। तो मैं क्या करता हूँ कि इनकी जो आईडी है थोड़ी थोड़ी सी डिफरेंट कर लेता हूँ मैं, जिससे क्या होगा कि हमें कंफ्यूजन भी नहीं होगी और कोई दिक्कत भी नहीं होने वाला। ओके, अब चलते हैं हम अपने कॉन्टैक्ट एक्टिविटी पे और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ एस और एस, ठीक है। और यहाँ पे भी जाने के बाद मैं इसके कोड में चलता हूँ, यहाँ पे सॉरी डिजाइन में चलते हैं और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ एस और रिफैक्टर कर देते हैं इसको, और यहाँ पे भी कर देता हूँ मैं एस और यहाँ पे भी मैं कर देता हूँ इसको एस, ठीक है। तो अब जाके चेक करते हैं तो ये हमारे पास ये सही हो गया, कॉन्टैक्ट नंबर रह गया। तो वापस हम डाल के देखते हैं यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर, और ये जो हमारा कॉन्टैक्ट प्रोफाइल है कॉन्टैक्ट नंबर्स ये चेंज नहीं हुआ बेसिकली। तो यहाँ पे मैं एस डाला, रिफैक्टर किया, ओके किया मैंने, और इसके बाद हमारे पास नेम्स और इसके बाद प्रोफाइल्स। तो ये कॉन्टैक्ट नंबर्स और प्रोफाइल्स, तो ये बिल्कुल सही है, लेकिन अभी भी इसकी एरर नहीं जा रही है और मेन एक्टिविटी में हमारे पास एरर आ रहा है यूज़र डाटा लिस्ट में। तो इसको अभी हम सही कर लेंगे, लेकिन पहले हम इसको देख लेते हैं। और यहाँ पे हम यूज़र प्रोफाइल्स, ठीक है। अब ये यहाँ पे जा रहा है हमारे पास, और ये भी हमारे पास यहीं आ रहा है, और ये भी हमारे पास यहीं आ रहा है। ओके, तो ये तीन चीज़ सेट हो गई है। अब इसको हम सेट करवा लेंगे। तो सेट करवाने के लिए भी मैंने आपको पहले बताया था, और ये अब ऑटोमेटिक अपने आप फिक्स हो चुका है। अब बस हमें कुछ नहीं करवाना है, हमें इसको सेट करवाना है। तो सबसे पहले क्या कर लेंगे, जो भी यहाँ से हमने सेंड किया था इसको हम यहाँ पे गेट कर लेंगे। तो गेट कर लेते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पे बनाते हैं एक और वेरिएबल वेल नेम नाम से, इक्वल टू करेंगे हम इसको इंटेंट इंटरफेस नहीं sorry equal to intent dot get string extra, और यहाँ पे हम डाल देंगे अपने उसका नेम, जो कि क्या था, नेम ही था। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, वेरिएबल वेल। अब इसके बाद हमारे पास यूजर कॉन्टैक्ट और इक्वल टू करेंगे हम इसको intent dot get string extra, और यहाँ पे हम डाल देंगे नंबर। एक बार चेक कर लेते हैं कि हमने यहाँ पे क्या डाला था। तो यहाँ पे है पुट एक्स्ट्रा में हमने डाल रखा है नेम, उसके बाद कॉन्टैक्ट, तो यहाँ पे मैं ले लेता हूँ कॉन्टैक्ट। और नेक्स्ट हमारे पास है वेल यूजर प्रोफाइल और इक्वल टू करते हैं हम इसको intent dot get int extra, और यहाँ पे हम डाल देंगे प्रोफाइल। तो यहाँ से हम कॉपी करते हैं और यहाँ पे हम जाके इसको करते हैं पेस्ट, ठीक है। और ये यूज़र प्रोफाइल एक जैसे सेम नेम हो गए, तो सेम नेम हम यूज़ नहीं कर सकते, तो यहाँ पे ओनली हम यूज़ करने वाले हैं प्रोफाइल, ओके। और यहाँ पे हम डाल देंगे आर डॉट ड्रॉएबल डॉट, और यहाँ पे हम एक इमेज यहाँ पे सेट करवा देते हैं बाय डिफॉल्ट, ठीक है। अब क्या करना है हमें, यहाँ पे बनाना है एक वेरिएबल वेल। अब हमारे को डायरेक्ट यहाँ पे यूजर नेम में डॉट यहाँ पे क्या करना है, सेट टेक्स्ट करना है हमें इक्वल टू यहाँ पे कर देंगे हम नेम के। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, यूजर कॉन्टैक्ट नंबर, इसको क्या कर देंगे डॉट टेक्स्ट करेंगे हम और इक्वल टू कर देंगे हम इसको यूज़र कॉन्टैक्ट के। ओके, नेक्स्ट हमारे पास क्या है, यूज़र प्रोफाइल, तो इसको डॉट करेंगे और यहाँ पे सेट इमेज रिसोर्स और यहाँ पे हम डाल देंगे प्रोफाइल और यहाँ पे कैपिटल पी, तो कैपिटल प्रोफाइल हम डाल दिए। अब यहाँ पे हमारे पास सब कुछ सेट हो चुका है। ओके, अब लास्ट एरर हमारे पास यहाँ पे आ रहा है, तो यहाँ पे हमें कुछ नहीं करना है, यहाँ पे हमें लगाना है डॉट कॉन्टेक्स्ट, कॉन्टेक्स्ट, और यहाँ से मैं इसको हटा देता हूँ और यहाँ से भी मैं इसको हटा देता हूँ और मैं इसको इम्पोर्ट कर लेता हूँ। और मैंने इम्पोर्ट कर लिया और अभी भी यहाँ पे एरर आ रहा है, तो इसको देख लेते हैं क्या एरर है। यहाँ पे हमें चाहिए कॉन्टेक्स्ट चाहिए और मिल कौन सा रहा है हमारे पास, तो हमने इंपोर्ट गलत कर लिया बेसिकली। तो यहाँ पे मैं वापस इंपोर्ट करता हूँ और यहाँ पे मैं ये वाला इंपोर्ट करता हूँ, तो ये इससे भी नहीं होने वाला। तो मैं इसको यहाँ से एक तो इसको मैं हटा लेता हूँ यहाँ से इंपोर्ट को, और ये जो दोनों हैं इन दोनों को भी मैं हटा लेता हूँ और यहाँ पे मैं राइट क्लिक करता हूँ, एंटर करता हूँ, क्रिएट और रिफैक्टर कर दूंगा मैं इसको, तो ये हमारे पास हो जाएगा। बेसिकली हमें यहाँ पे एक वेरिएबल क्रिएट करना था। तो अब मैं इसको रन करता हूँ और चेक करते हैं हमारे एप्लीकेशन कैसा चल रहा है। तो मैंने रन किया और ये हमारा एप्लीकेशन कर गया क्रैश। अब लॉग कैट में देखते हैं कि क्या इशू आ रहा है हमारे पास। मैं इसको थोड़ा छोटा कर लेता हूँ और जहाँ पे हमारा एप्लीकेशन क्रैश हुआ है वो देख लेते हैं। तो और ये हमारे पास इसलिए एरर आ रहा है, एरर आ रहा है क्योंकि हमने यहाँ पे ऐसे यूज़ नहीं करना था इसको। और ये जो एरर आ रहा है हमारे पास, इसमें हमें लिखना है यहाँ पे दिस, और दिस लगाते ही हमारे पास ये एरर हो जाएगा फिक्स। और इसको करते हैं हम रन और अब चला के देखते हैं अपने एप्लीकेशन को, और ये हमारे पास डेटा हो चुका है। सो अब मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो हमारे पास नेम भी आ गया प्लस उसका नंबर भी आ गया, और यहाँ पे सब कुछ हमारे पास जैसा है वैसा परफेक्टली वर्क कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने रिसाइकलर व्यू को भी देख लिया। सेम ग्रिड में बनाना हो तो आपको ग्रिड में कन्वर्ट कर लेना है इसको। बाकी अब मैं इसको करता हूँ यहाँ से क्लोज, और इससे पहले मैं करता हूँ इसको एक्सपोर्ट, और एक्सपोर्ट करने के बाद ऑल प्रोजेक्ट में जाने के बाद मैं इसको करता हूँ क्रिएट, और यहाँ पे मैं कर देता हूँ इसको क्लोज। नाउ तो अब हम मूव करते हैं अपने डेटाबेस की तरफ। तो डेटाबेस बेसिकली क्या होता है, जहाँ पे हम अपनी चीज़ों को स्टोर करते हैं तो उसको कहते हैं डेटाबेस। मैं इजी लैंग्वेज में आपको समझाता हूँ। जैसे कि मान लो आपके पास कोई इमेज है, कोई टेक्स्ट है, कोई वीडियो है, या कुछ भी एक्स वाई जेड आपके पास कुछ भी चीज़ है, तो आप उसको कहीं ना कहीं तो रखोगे। तो रखने के लिए हम जो एंड्रॉयड में यूज़ करते हैं वो होता है डेटाबेस। तो यहाँ पे डेटाबेस जो होता है एंड्रॉयड में वो बहुत मल्टीपल मल्टीपल टाइप के हैं, जैसे कि S Q L lite, room database, Firebase database और भी मल्टीपल्स हैं जिनको हम यूज़ कर सकते हैं अपने एंड्रॉयड एप्लीकेशन में अपने डेटा को स्टोर करने के लिए। तो बेसिकली जो एस क्यू एल डेटाबेस जो है वो अब पुराना हो चुका है। जो एस क्यू एल डेटाबेस था उसमें हमें डेटा स्टोर करवाने के लिए बहुत लंबा लंबा कोड करना पड़ता था, तो उसको आप बेसिकली अब ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं। तो अब क्या यूज़ करते हैं, अब यूज़ करते हैं हमारा रूम डेटाबेस। तो रूम डेटाबेस क्या है, बेसिकली रूम डेटाबेस एक एक डेटाबेस है जो क्या करता है, एसक्यूएल के ही ऊपर काम करता है और एसक्यूएल के कोड को छोटा करके वो यूज़ करता है, जिससे कि हमें कम कोड करना पड़े और हमारा काम वैसा का वैसा हो जाए। तो अगर आप रूम डेटाबेस सीखना हो तो आप कहाँ जाना है, Neat Roots के चैनल पे जाना। आप जाना यूट्यूब पे, Neat Roots सर्च करने के बाद आप जाना हमारे चैनल पे और वहाँ पे जाने के बाद आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा, जहाँ पे आपको मिलने वाला है हमारा Android development का कोर्स, जिसमें आपको सब कुछ मिलने वाला है, जो कि हमारा ये कोर्स है। तो इसमें हम और भी चीज़ें, बहुत सी चीज़ें डेप्थ में सीख सकते हैं। मैंने यहाँ पे बहुत कुछ कम बताया आपको, लेकिन एंड्रॉयड में बहुत सी चीज़ें होती है जो आप सीख सकते हैं। तो आप नीचे जाओगे तो आपको मिलेगा यहाँ पे एक रूम डेटाबेस के नाम से वीडियोज़। तो यहाँ पे आपके पास आओगे तो समथिंग 100 वीडियो के पास आप आओगे तो आपको मिल जाएगा यहाँ पे रूम डेटाबेस का वीडियो, ठीक है। 110 वीडियो के पास आपको आते हैं यहाँ पे मिल जाएगा रूम डेटाबेस से वीडियो। तो आप इनको देख के आप रूम डेटा के बारे में आइडिया ले सकते हैं। इसमें आपको और भी वीडियोस मिल जाएंगे एसक्यूएल लाइट की, और आप फायरबेस का भी वीडियो मिल जाएगा। तो मैं आपको यहाँ पे सिखाने वाला हूँ फायरबेस। अब फायरबेस क्या होता है बेसिकली और रूम डेटाबेस क्या है। रूम डेटाबेस बेसिकली क्या है कि हम जो भी चीज़ स्टोर करवाना चाहते हैं अपने एप्लीकेशन में ही, यानी कि हम नहीं चाहते कि वो एप्लीकेशन का डेटा किसी और के पास जाए, तो हम उसके लिए क्या यूज़ करते हैं, अपना रूम डेटाबेस यूज़ करते हैं या एसक्यूएल डेटाबेस यूज़ करते हैं, जो कि क्या रहता है हमारे मोबाइल के अंदर ही सेव रहता है। लेकिन इससे क्या होता है, हमारे एप्लीकेशन की साइज भी बढ़ जाती है। तो हम ये यहाँ पे यूज़ नहीं करेंगे, बाकी आपको ये भी यूज़ करना चाहिए। यूज़र ज़्यादा प्रेफरेंस यही करता है कि हमारा डेटा शेयर ना करे। तो हम यहाँ पे करने वाले हैं फायरबेस डेटाबेस। तो फायरबेस क्या है? फायरबेस एक ऑनलाइन सर्विस है जो कि हमारे डेटा को क्लाउड पे स्टोर करता है, और क्लाउड से मतलब क्या है, अपने कहीं पे और हमारा डेटा सेव होगा और हम उस डेटा को क्या कर सकेंगे, यहाँ पे यूज़ कर सकेंगे। तो बेसिकली हम यहाँ पे फायरबेस का यूज़ करेंगे, जिससे आपको ये भी पता चल जाएगा कि क्लाउड पे डेटा को कैसे सेव करते हैं। तो हम यहाँ पे एक एप्लीकेशन बनाएंगे पूरा, जो होने वाला है अपने पूरे फायरबेस पे। तो इसमें हम बनाने वाले एक नोट एप्लीकेशन। तो इस एप्लीकेशन में हम अपने, तो सबसे पहले हम अपने एप्लीकेशन का नेम लिख लेते हैं। यहाँ पे यहाँ पे लिखते हैं Note App और फायरबेस लिख देंगे इसको। फायरबेस में बहुत कुछ होता है, मैं आपको अंदर ही अंदर बताता रहूँगा, जैसे हम काम करते रहेंगे वैसे वैसे मैं आपको चीज़ें सिखाता रहूँगा। तो अब बेसिकली हम एक नोट एप्लीकेशन बनाएंगे जिसमें क्या होने वाला है, हम नोट ऐड करके रख सकते हैं और वो नोट हमारे कहाँ पे सेव होगा, सेव होगा हमारे फायरबेस पे। तो हमारे ग्रेडल बिल्ड हो रहा है, तो देख लेते हैं इसको सक्सेसफुल होते हैं, और ये सक्सेसफुल हो चुका है हमारे पास। तो हमारे एप्लीकेशन का नाम क्या होने वाला है, तो अब मैं अब यहाँ पे एक अलग से एक्टिविटी यूज़ करने वाला हूँ। हमने एम्प्टी व्यू एक्टिविटी तो यूज़ किया ही है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक basic activity, basic view activity मैं यूज़ करूँगा, जिससे आपको ये भी पता चल जाएगा कि ये जो अलग अलग चीज़ें हैं ये कैसे होती हैं। तो बेसिक मैं यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ, अपने एप्लीकेशन का नाम डालता हूँ मैं यहाँ पे, जो कि है हमारा Note App Firebase, और यहाँ पे मैं करता हूँ इसको फिनिश। तो जैसा कि आपको दिख रहा होगा इसका बिल्ड, ग्रेडल बिल्ड हो रहा है, तो हम वेट कर लेते थोड़ा सा।
तो हमारा प्रोजेक्ट सक्सेसफुली बिल्ड हो चुका है। अब मैं यहाँ पे आपको कुछ चीज़ें हैं वो दिखा देता हूँ और जो चीज़ें काम की नहीं है मैं उनको यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। ओके, बेसिकली काम की तो सभी चीज़ होती है, लेकिन हम कुछ चीज़ें हटाएंगे इसमें से जो फ़िलहाल हमारे काम नहीं आएंगी। तो सबसे पहले हमारे पास लाइन दिख रहा है एक, ये ऐप कॉन्फ़िगरेशन बार का, तो इसको हम रहने देते हैं, जिससे क्या होता है हमारा एक बार आता है एप्लीकेशन में, वो रहेगा। सेकंड हमारे पास है एक्टिविटी बाइंडिंग वाला। तो ये क्या होता है, अब बाइंडिंग क्या होता है मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। बाइंडिंग क्या होता है, जैसे हम हर बार अपने क्या कर रहे थे, आईडी को फाइंड करने के लिए जितने भी हमारे लेआउट में आईडीज थी उनको फाइंड करने के लिए हम क्या क्या कर रहे थे, बार बार एक वेरिएबल बनाते थे और उसमें क्या कर रहे थे हम, वेरिएबल बनाया मैंने बटन नाम से एक, और उसको हम क्या करते थे, इक्वल टू करते थे find view by ID, view by ID करते थे। और मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ इसको, और फिर यहाँ पे हम बताते थे ये क्या है बटन, और इसके बाद हम उसकी आईडी को फाइंड करते थे। तो इससे क्या होता है, हमारा कोड बार बार बढ़ रहा था, हमें हर बटन के लिए जितने भी व्यू है उन सभी के लिए हमें अलग से फाइंड व्यू बाय आईडी करना पड़ता है। तो बाइंडिंग का काम क्या होता है बेसिकली, अगर आप बाइंडिंग यूज़ करेंगे तो आपको कुछ भी यूज़ नहीं करना पड़ेगा, आप डायरेक्ट बाइंडिंग लिखिए और डायरेक्ट उसके बाद उस जो भी व्यू का नाम है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे आपके पास शो हो जाएगा। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ मेन एक्टिविटी में, मैं मेन एक्टिविटी के कोड पे चलता हूँ, लेआउट पे, और जैसे कि ये बटन है हमारे पास नेक्स्ट बटन, तो सॉरी बेसिकली ये बटन तो है नहीं, ये हमारे पास एक बटन है जिसपे नाम क्या है, फैब है आईडी। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ और जैसे मैं लिखूंगा बाइंडिंग डॉट, और यहाँ पे आपके पास आ जाएगा जितने भी उसके उस एक्टिविटी में आईडीज है। ओके, तो बेसिकली बाइंडिंग का काम ये होता है कि हम अपने एक्टिविटी को जितने भी आईडी है उन सबको एक साथ बाइंड कर ले। तो ये कैसे करते हैं हम इसको यूज़ और अपने एप्लीकेशन में कैसे यूज़ करेंगे, तो बेसिकली ये हमारे पास बाय डिफॉल्ट ये नहीं आता है, और तो इसके यूज़ करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ता है, बिल्ड में जाते हैं, ग्रेडल में जाते हैं, मॉड्यूल वाले में, और यहाँ पे एंड्रॉयड के टैग के अंदर, ये एंड्रॉयड का टैग है हमारा जो कि यहाँ से यहाँ लेके यहाँ तक है, इसके अंदर आप कहीं भी जाके बिल्ड फीचर जो है हमारा, बिल्ड फीचर लिखना है आपको, आप यहाँ पे लिखेंगे तो ऑटोमेटिक आ जाएगा बिल्ड फीचर, और यहाँ पे आप करली ब्रेसेस लगाना है और इसमें लिखना है आपको व्यू बाइंडिंग और इक्वल टू कर देना है आपको इसको ट्रू। अब हम पहली बात तो मैंने आपको बताया कि हम लेटेस्ट चीज़ सीख रहे हैं, तो अगर आप यहाँ पे अब इक्वल टू नहीं लगाओगे तो यहाँ पे एरर आएगा। पहले आप बिना इक्वल टू के भी आप लिखते देते तो चल जाता था। ओके, और इसको करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सिंक करना है। तो ये बेसिकली पहले से ही हो रखा है, तो मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ क्योंकि ये हमारे पास ऑलरेडी हो रखा है। आपको कहीं भी कर सकते हैं इसमें, लेकिन मेक श्योर कि वो किसी और ब्लॉक में ना हो। तो एक चीज़ ये हो गई हमारी व्यू बाइंडिंग। तो अब चलते हैं अपने मेन कोड पे। ये एक नया कंट्रोलर है, कंट्रोलर है जो कि हमारे एक्टिविटी को रिप्लेस करने का काम करता है। तो हम इसको यहाँ से फिलहाल के लिए हटा लेंगे, ये हम अभी हमारे पास इसका कोई काम नहीं है अपने इसमें। मैंने इसको यहाँ से हटाया और ये ऑन क्रिएट ऑप्शन ये सब है हमारे पास, इन चीज़ों को भी हम यहाँ से रिमूव कर लेते हैं। तो बेसिकली हमारे नॉर्मल एक्टिविटी बन गया जैसे हमारे स्टार्टिंग में आता है, और बस हमने यहाँ पे एक व्यू बाइंडिंग इनेबल किया है। मैं इसको भी हटा ही देता हूँ, जब जरूरत पड़ेगा तो मैं इसको भी यूज में ले लूंगा। तो अब यहाँ पे कुछ भी चीज़ नहीं है। अब बाइंडिंग इनेबल के करने के बाद आपको क्या करना पड़ता है, यहाँ पे लिखना पड़ेगा प्राइवेट लेटेंट वेयर और बाइंडिंग लिखेंगे और एक्सटेंड कर देंगे इसको हम इससे एक्टिविटी मेन बाइंडिंग से, यानी कि आपकी जो भी एक्टिविटी है उससे आप इसको बाइंड कर देंगे। तो बेसिकली आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, एक चीज़ याद रखना, आपको यहाँ पे कैपिटल जो भी मतलब आपका एक्टिविटी का नेम है वो आपको उल्टा लिखना पड़ेगा। जैसे मेन एक्टिविटी है तो आपको यहाँ पे लिखना पड़ता है एक्टिविटी मेन बाइंडिंग, और इसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना पड़ता है, एक बाइंडिंग लिखेंगे आप जो कि हमने यहाँ पे वेरिएबल बनाया है, और इसके बाद क्या करेंगे, इसको इनिशलाइज कर देंगे किससे, activity main binding dot inflate, और यहाँ पे लिख देंगे हम लेआउट इन्फ्लेटर। फिर क्या करेंगे हम यहाँ पे, इसको मैं यहाँ से, इसमें सेट कंटेंट व्यू में आप यहाँ पे कुछ नहीं लिखना, यहाँ पे पहले से कुछ और होगा तो इसको आपको हटा के और यहाँ पे लिख देना है बाइंडिंग डॉट रूट। ओके, तो आपका इस इतने से तीन लाइन के कोड से आपकी बाइंडिंग इनिशलाइज हो जाएगी। ओके, तो अब मूव करते हैं अपने फ्रेगमेंट पे। ये हमारे पास फर्स्ट फ्रेगमेंट है, इसमें भी कुछ कुछ चीज़ें अननेसेसरी होगी जिनको भी हम क्या कर लेंगे, रिमूव कर लेंगे हम जब हमें इनकी ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे आपको देख लो फ्रेगमेंट में कैसे बाइंडिंग करते हैं। तो यहाँ पे फ्रेगमेंट में बाइंडिंग करने का तरीका ये है। ओके, यहाँ पे हमने बाइंड किया, यहाँ पे फिर हमने किया binding dot fragment dot inflater container inflater, और यहाँ पे हमने कर दिया रिटर्न में बाइंडिंग डॉट रूट। ओके, तो अब चलते हैं अपने क्रोम पे और यहाँ पे हम सर्च कर लेंगे फायरबेस। फायरबेस मैंने यहाँ पे सर्च किया और फायरबेस में आपके पास सबसे पहले मिल जाएगा फायरबेस का अकाउंट। तो यहाँ पे आपको जाना है, यहाँ पे जाने के बाद आपको क्या करना है, बेसिकली आपको साइन इन करना है सबसे पहले। तो मैं साइन इन कर लेता हूँ यहाँ पे, और साइन इन करने के बाद हम मिलते हैं। तो यहाँ पे मैंने लॉगिन कर लिया है। अब मुझे क्या करना है, गेट स्टार्ट पे क्लिक करना है, और गेट स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ मिल जाएगा ऐसा कुछ। तो यहाँ पे कुछ नहीं मिलने वाला, आपको यहाँ पे करना है सबसे पहले क्रिएट ए प्रोजेक्ट, और उस प्रोजेक्ट का आपको नेम डालना है। तो मैं नेम डाल देता हूँ Note App, और इसके बाद एक्सेप्ट पे क्लिक करने के बाद आई कन्फर्म पे क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट करना है। फिर यहाँ से इनेबल ही रहने देना है इसको, नेक्स्ट करना है आपको, फिर आपको एक्सेप्ट करना है, यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट ही रहने देना है, और उसके बाद आपको क्रिएट करना है। तो आपकी ये प्रोजेक्ट जो है क्रिएट हो रहा है। तो वेट कर लेते हैं इसको क्रिएट होने का। तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसको कंटिन्यू करते हैं, और कंटिन्यू करने के बाद आपको यहाँ पे ऐसा कुछ ले जाएगा। ओके, तो अब हम एप्लीकेशन यहाँ पे किसके लिए बता बना रहे हैं वो हमें यहाँ पे बेसिकली हमें बताना है। तो हम यहाँ पे बना रहे हैं एंड्रॉयड के लिए, तो एंड्रॉयड पे क्लिक करना है आपको। फिर यहाँ पे आपको यहाँ पे एंड्रॉयड का पैकेज नेम डालना है और ऐप का निक नेम डालना है, ठीक है। और यहाँ पे एक, एक एल्गोरिदम होता है वो आपको डालना है। बाय डिफ़ॉल्ट हम इसको अभी ऐसे ही छोड़ देंगे। तो पैकेज नेम आपको कहाँ से मिलेगा, तो पैकेज नेम के लिए आपको जाना है अपने एप्लीकेशन पे, और आपको जैसा कि याद होगा जब हमने जब हम एप्लीकेशन क्रिएट करते हैं तो भी आपको पैकेज नेम मिलता है। तो पैकेज नेम के लिए आपको बिल्ड डॉट ग्रेडल पे जाना है, और ये जो आपका है नेम स्पेस, यही आपका होता है पैकेज नेम। तो मैं इसको कर लेता हूँ यहाँ से कॉपी, और कॉपी करने के बाद मैं इसको करता हूँ वहाँ पे जाने के बाद पेस्ट। तो मैं यहाँ पे आ गया, और मैं यहाँ पे आने के बाद इसको करता हूँ यहाँ पे पेस्ट। तो मैंने इसको पेस्ट किया और अपने एप्लीकेशन का नेम डाल देंगे। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ Note App, आप कुछ भी डाल देना, यहाँ पे आप कुछ भी डाल सकते हैं Note App. और यहाँ पे हम करते हैं रजिस्टर्ड ऐप। अब वेट करते हैं थोड़ा सा। अब यहाँ पे हमारे पास आ गई एक गूगल सर्विस की जेसन फाइल। तो आपको इसको कुछ नहीं करना है, इसको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आपके पास ये डाउनलोड हो जाएगी। तो मैं इसको डाउनलोड पे ही सेव कर लेता हूँ और इसके बाद मैं करता हूँ नेक्स्ट पे क्लिक। अब हमें कुछ डिपेंडेंसी और ये सब चीज़ें होती हैं, इनको हमारे हमारे एंड्रॉयड एप्लीकेशन में डालनी है। तो मैं क्या करूँगा, थोड़ा सा नीचे आते हैं और जो जो डिपेंडेंसी हमारे को ज़रूरत है हम वो इन चीज़ों को डाल लेंगे। तो बेसिकली हमें क्या क्या डालना है यहाँ से, तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा सबसे पहले हमारे पास है प्रोजेक्ट लेवल ग्रेडल फाइल जो कि रूट लेवल वाला है। तो इन चीज़ों को हमें कॉपी करनी है। यहाँ पे मैं इनको कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से और प्लगइन्स में बेसिकली मुझे जाके तो अपने एप्लीकेशन पे चलते हैं और ये जो हमारा प्रोजेक्ट लेवल है तो हम यहाँ पे जाने के बाद इस प्लगइन में इसको हम यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। ठीक है, नेक्स्ट अब हमें क्या करना है, इस पे आना है हमें और वापस आते हैं हम इस पर। अब सेकंड जो डिपेंडेंसी हमें ऐड करनी है वो ऐड करनी है हमें ये डिपेंडेंसीज। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, ये जो है हमारा मॉड्यूल लेवल का है, तो इसके लिए हम यहाँ से इसको कॉपी करेंगे। हम इसको मैंने कॉपी किया और अपने एप्लीकेशन में जाने के बाद मैं यहाँ पे इसको खोल लूँगा इस वाले ग्रेडल फाइल को, और यहाँ पे आने के बाद मैं इसको कर दूँगा पेस्ट। ओके, जो सर्विस वाली है। नेक्स्ट अब हमें क्या करना है, यहाँ पे जाने के बाद डिपेंडेंसी है एक जो हमें इसको कॉपी करनी है। जो ये फायरबेस वाली हमारे पास बॉम्ब वाली डिपेंडेंसी है, इसको हम यहाँ से कॉपी करेंगे और कॉपी करने के बाद इसको यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे लास्ट में आपको इम्प्लीमेंटेशन मिल जाएगा, यहाँ पे आपको इसको पेस्ट करना है। नेक्स्ट अब हमें क्या करना है, इसको बेसिकली करना है जो ये वाली डिपेंडेंसी है हमारे पास के टी एस वाली, के टी एक्स वाली, इसको भी हमें यहाँ पे कॉपी करना है और यहाँ पे जाने के बाद इसको भी हमें यहाँ पे पेस्ट करना है। ठीक है, अब यहाँ पे क्या लिखना है आपको, इसको बेसिकली सिंक करना है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसको सिंक कर लेता हूँ और बिल्ड को खोल के देख लेते हैं कि कोई एरर ना आए। अगर कोई एरर आती है तो हम इसको फिक्स करेंगे। तो ये हमारा बिल्ड सक्सेसफुल हो चुका है, यानी कि कोई भी एरर नहीं आया है। अब मैं इसको हाइड कर लेता हूँ और चलते हैं अपने यहाँ पे और इसको कर लेते हैं हम यहाँ पे नेक्स्ट और यहाँ पे करेंगे हम कंटिन्यू टू कंसोल। अब यहाँ पे हमारे पास एप्लीकेशन आ चुका है हमारा Note App और यहाँ पे हमारे पास बहुत सी चीज़ें आ चुकी हैं, जैसे कि बिल्ड है, ऑथेंटिकेशन। अब हम इस एप्लीकेशन में सब कुछ यूज़ कर सकते हैं, इससे रिलेटेड चीज़ें जो फायरबेस में हमें मिलती हैं। तो यहाँ पे क्या क्या ऑप्शन है मैं आप इन चीज़ों के बारे में बता देता हूँ। तो फायरबेस में हम क्या कर सकते हैं, ऑथेंटिकेशन कर सकते हैं। तो मैंने ऑथेंटिकेशन में क्या होता है बेसिकली जो आप साइन इन वगैरह करवाते हैं तो आप इनके डॉक्यूमेंटेशन पे भी जाके देख सकते हैं कि Google sign in, Facebook sign in, Twitter sign in, GitHub sign in और ईमेल, ईमेल वाला और फ़ोन वाला ऑथेंटिकेशन जो होता है जब हम एप्लीकेशन में लॉगिन करते हैं तो वो चीज़ भी हम यहाँ से करवा सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं हम यहाँ पे ऐप चेक पे। तो यहाँ पे हमारे एप्लीकेशन को चेक भी कर सकते हैं कि हमारा एप्लीकेशन बेसिकली वर्क कैसा कर रहा है। ठीक है, और भी हमारे पास इसमें ऑप्शन है जैसे कि फायर स्टोर डाटाबेस। तो इसमें क्या होता है, हम अपने डेटा को स्टोर करने के काम करते हैं। ठीक है, और यहाँ पे हमारे पास रियल टाइम डेटाबेस भी है जिसको हम अभी यूज़ में लेंगे। तो रियल टाइम डेटाबेस में क्या होता है कि रियल टाइम डेटा हमारे पास आता है। जैसे कि मैंने यहाँ पे अपने एप्लीकेशन में कुछ लिखा और ऑटोमेटिकली वो सर्वर पे चला गया। अगर हमें कुछ सर्वर पे पड़ा हुआ है तो ऑटोमेटिक हम उसको डायरेक्ट ले सकते हैं। बेसिकली हमारे रियल टाइम डेटाबेस होता है। नेक्स्ट हम चलते हैं स्टोरेज पे, एक्सटेंशन पे। इसमें एक्सटेंशन वगैरह भी कुछ होता है तो वो चीज़ें भी हम देखेंगे। और इस, और हमारे पास यहाँ पे होती है स्टोरेज, जिसमें हम अपने चीज़ों को स्टोर करके रखते हैं, जैसे इमेजेस वगैरह होती है, इसी में हम स्टोरेज स्टोर करके रखते हैं। वीडियोस वगैरह है वो भी हम इसी में स्टोर करके रखते हैं। आप अगर होस्टिंग करना चाहते हैं किसी एप्लीकेशन वगैरह को तो तो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। मशीन लर्निंग भी आप यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। बहुत सी चीज़ें होती हैं यहाँ पे। और आपके पास रिलीज़ का मॉनिटर भी देख सकते हैं कि आपका एप्लीकेशन कैसा चल रहा है, आपका एप्लीकेशन कहाँ कहाँ पे क्रैश हुआ है, आपका एप्लीकेशन की परफॉर्मेंस कैसी है, टेस्ट भी कर सकते हैं आप यहाँ पे। एनालिटिक में आप बेसिकली अपने आप एप्लीकेशन के एनालिटिक देख सकते हैं कि कितने, कैसा आपका एप्लीकेशन कहाँ कहाँ पे चल रहा है, और आप अपने एप्लीकेशन के डीबग भी देख सकते हैं कि क्या क्या देखिए, ऑडियंस कहाँ कहाँ के हैं, कन्वर्सेशन क्या क्या चल रही है, आपके इवेंट कैसे हो रहे हैं, कि मतलब कौन सा एप्लीकेशन पे ज़्यादा कहाँ कहाँ पे क्लिक हो रहा है। तो आप बहुत सी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली ये सब कुछ हमारे को मिल जाती है अपने फायरबेस में। अब यहाँ पे और चीज़ें हमारे पास मैसेजिंग का ऑप्शन है, जो कि हम नोटिफिकेशन भेजते हैं अपने एप्लीकेशन में, वो मैसेजिंग के थ्रू भेजते हैं, है ना। और एड मॉब का ऑप्शन है यहाँ पे, तो इसमें क्या होता है, आप ऐड लगा सकते हैं इसको, और ऐड लगाने के बाद अपने एप्लीकेशन में अर्निंग भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो बेसिकली हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, हम यहाँ पे रियल टाइम डेटाबेस को यूज़ करने वाले हैं। तो अब अब क्या करेंगे, हम यहाँ पे रियल टाइम डेटाबेस पे क्लिक करेंगे और मैं इनको क्लोज कर लेता हूँ, और ये हमारे पास ऐसा कुछ आ चुका है। तो हम यहाँ पे कुछ नहीं करना है, इस पे क्रिएट डेटाबेस पे क्लिक करना है। नेक्स्ट उसके बाद हमारे पास एक ऑप्शन आएगा, तो इसको हमें नेक्स्ट कर देना है डायरेक्ट। अब यहाँ पे हमारे पास स्टार्ट लॉग पे आ रहा है, तो इसको हम कर देंगे इनेबल, और हमारे पास एक खुल जाएगी एक अलग से रियल टाइम डेटाबेस का एक पेज। तो ये हमारा डेटाबेस का पेज खुल चुका है। तो बाय डिफॉल्ट ये ऐसा है हमारे पास। अब इसको हमें जाना है रूल पे, और रूल पे जाने के बाद हमें क्या करना है, जो ये हमारा फॉल्स है इसको भी हमें ट्रू करना है और इसको भी हमें ट्रू करना है। तो इस चीज़ को आपको जानने की अभी ज़रूरत नहीं है, अभी आप ऐसे ही देख लीजिए इसको। और मैं इसको कर देता हूँ यहाँ पे ट्रू, और नीचे भी मैं कर देता हूँ इसको ट्रू। मैंने एंटर किया और ये जो आ रहा है मैं इसको डिसमिस कर देता हूँ। और यहाँ पे हम चलते हैं अपने डेटा पे। तो डेटा पे मैं जाता हूँ तो कंटिन्यू करता हूँ, नहीं मैं यहाँ पे करूँगा पब्लिश पे क्लिक, और पब्लिश पे क्लिक करने के बाद मैं इसको करूँगा डिसमिस, और डिसमिस करने के बाद मैं यहाँ पे चलता हूँ और यहाँ पे हमारे पास एक डेटाबेस आ जाएगा जो कि हमें मिल चुका है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम क्रिएट करते हैं एक, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे लिखना है आपका डाटा। हमने डाटा लिख दिया और यहाँ पे हमारे पास एक नल ऑब्जेक्ट आ चुका है। अब इस पर हम क्रिएट करेंगे और यहाँ पे हमारे पास की वैल्यू डालनी है जो कि हमारे पास है वन, और वैल्यू में आपको सिलेक्ट करना है, ये एबीसी वाला है स्ट्रिंग, वो हम सिलेक्ट कर लेंगे। और इसके बाद आपको यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप लिख देंगे सबसे पहले टाइटल, जो कि हमारे नोट का टाइटल होने वाला है, और वैल्यू में आ जाएगा हमारे पास, हम बाय डिफॉल्ट यहाँ पे डमी डेटा डाल रहे हैं तो टाइटल में लिख देता हूँ मैं फर्स्ट नोट, और इसके बाद हम एक और ऐड करते हैं और मैं इसको वापस क्लिक करता हूँ और यहाँ पे जाने के बाद एक और मैं ऐड करूँगा और यहाँ पे मैं लिख दूंगा वापस से इसका की वैल्यू नेम, जो कि हमारे पास होने वाला है डिस्क्रिप्शन, और वैल्यू में मैं डाल दूंगा कुछ भी डेटा डाल देता हूँ मैं यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे कुछ भी डेटा डाल दिया, ओके। और यहाँ से हम इसको कर देंगे ऐड। तो ये बेसिकली हमारे पास ऐड हो चुका है और मैं इसको चाहता हूँ कि ये, अब क्या करना है हमें, फायरबेस रियल टाइम डेटाबेस का हमें डिपेंडेंसी डालनी है। तो यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ Firebase data, sorry Firebase real time data बेस, और मैंने सर्च किया यहाँ पे, आपको डॉक्यूमेंटेशन मिल जाएगा फर्स्ट वाला, आपको इस पे जाना है और यहाँ पे जाने के बाद आपको एंड्रॉयड को सिलेक्ट करना है। यहाँ पे और भी सारे ऑप्शन है, हमें लेकिन एंड्रॉयड में यूज़ कर रहे हैं तो एंड्रॉयड पे जाएंगे और गेटिंग स्टार्ट पे हम क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है, आपको एक ये डिपेंडेंसी दिख रही है, ये तो हमने पहले से डाल रखी है, और आपको यहाँ से इसको भी कॉपी करना है और जाना है अपने एंड्रॉयड स्टूडियो में, और यहाँ पे आने के बाद इसको करना है यहाँ पे पेस्ट और करना है आपको इसको यहाँ से सिंक। अब क्या करना है हमें, जो हमने डाउनलोड किया था यहाँ पे जेसन की फ़ाइल, हमें वहाँ पे चलना है। तो हम चलते हैं यहाँ पे और डाउनलोड पे जाते हैं और जेसन की फ़ाइल जो है हमारी, तो देख लेते हैं वो कहाँ पे डाउनलोड हुआ है। तो मैं इसको करता हूँ यहाँ पे और इसको करता हूँ फाइल इन ओपन, और ये हमारे पास यहाँ पे है। मैं इसको करता हूँ यहाँ से कॉपी, और कॉपी करने के बाद मैं चलूँगा अपने एंड्रॉयड स्टूडियो पे, और एंड्रॉयड स्टूडियो में जाने के बाद मैं इसको कन्वर्ट करूँगा अपने प्रोजेक्ट लेवल पे और एक्सपेंड करूँगा इसको, और ऐप में जाने के बाद मैं इसको कर दूंगा यहाँ पे पेस्ट, और यहाँ पे मैं कर दूंगा ओके। तो ये हमारे पास जेसन की अपने पास फाइल आ चुकी है। अब मैं इसको वापस कन्वर्ट कर लेता हूँ अपने एंड्रॉयड में। अब मैं क्या करूँगा, इनको मैं क्लो-, क्लोज़ कर देता हूँ, मुझे इन चीज़ों की अभी ज़रूरत नहीं है। और अपने चलते हैं सबसे पहले, आ, मेन एक्टिविटी पे, और यहाँ पे अपने फायरबेस को इनिशलाइज कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास बनाएंगे एक वेरिएबल प्राइवेट वैल, और यहाँ पे हम लिखेंगे, यहाँ पे लिखते हैं हम वेर, और यहाँ पे हम लिखेंगे फायर बेस डाटा बेस। तो यहाँ पे हमने लिख दिया फायरबेस डेटाबेस, और इसको एक्सटेंड कर लेंगे हम फायर बेस और डाटाबेस से हम इसको एक्सटेंड कर लेंगे, और इसको कर लेंगे हम यहाँ पे नॉट नल इक्वल टू, यहाँ पे कर देंगे हम इसको नल। ठीक है, तो एक बार इसको स्पेलिंग हम सही कर लेते हैं, बस फायरबेस। सेकंड हमारे पास एक और वेरिएबल बनाएंगे हम प्राइवेट वेर, और इसमें क्या करेंगे हम डाटाबेस का रेफरेंस लेंगे। तो यहाँ पे लिख देंगे हम डेटाबेस, और यहाँ पे लिख देंगे हम रेफरेंस, और इसको एक्सटेंड करेंगे हम अपने डेटाबेस, और यहाँ पे लिख देंगे हम रेफरेंस। ओके, और इसको भी हम कर देंगे not null equal to null. और यहाँ पे मैं फॉर्मेट करता हूँ इसको, और यहाँ पे डेटा, यहाँ पे मैंने डेट लिख दिया है, database R E F E. Okay, यहाँ तक ही सही है। अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे आने के बाद यहाँ लिखूँगा Firebase database equal to Firebase database instance, get instance वाले पे मैं क्लिक करूँगा, और इसके बाद नीचे आने के बाद डेटाबेस रेफरेंस पे इक्वल टू करूँगा मैं इसको Firebase database is not null equal to dot get reference, और यहाँ पे हम डाल देंगे अपने पाथ, डाल देंगे हम डाटा। ओके, और यहाँ पे हम लिख देंगे गेट डाटा, और यहाँ पे हम लगाएंगे, और यहाँ पे हम क्रिएट कर लेंगे इसका एक फंक्शन। तो मैंने यहाँ पे क्रिएट किया एक फंक्शन, और यहाँ पे मैं लिखने वाला हूँ डेटाबेस रेफरेंस Dot add value event listener. ये एक लिसनर होता है जो हमारे वैल्यू को ऐड करने का काम करता है। और यहाँ लिखेंगे हम ऑब्जेक्ट और एक्सटेंड करेंगे इसको वैल्यू इवेंट लिसनर से, और यहाँ पे हम लगाएंगे करली ब्रेसेस, और इसके अंदर हम क्या कर लेंगे, इसके वैल्यूज़ को कर लेंगे इम्प्लीमेंट मेंबर। ठीक है, तो ये हमारे पास आ गया ऑन डाटा चेंज और ऑन डाटा कैंसल्ड पे, दो चीज़ हमारे पास आ चुकी है। अब यहाँ पे हम करवा लेंगे अपने ऑन कैंसल्ड में अपने लॉग करवा लेंगे कि हमारा डेटा आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे हम अपने लॉग को लॉग करवा लेते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, लॉग डी लिखता हूँ मैं यहाँ पे, और ऑन चेंज में मैं क्या डाल दूँगा, अपने जो ये हमारा स्नैपशॉट है वहाँ पे हमारा डेटा आने वाला है, तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ डॉलर और यहाँ पे डाल दूँगा मैं स्नैपशॉट। ओके, और यहाँ पे मैं टैग में डालने वाला हूँ डाटा, मैंने डाल दिया। अब मैं सेम चीज़ को कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ ऑन कैंसिल में, अगर हमारे पास डेटा नहीं आता है तो हमारे पास क्या शो हो, तो यहाँ पे मैं डालूँगा और यहाँ पे मैं इसको चेंज कर लेता हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सॉरी, और ऑन डाटा चेंज और on data change on data cancel लिखना है मुझे यहाँ पे, ऑन डेटा कैंसिल। अगर हमारे पास कैंसिल हो तो यहाँ पे क्या शो हो, यहाँ पे हमारे पास जो एरर है वो हमारे पास शो हो जाए। तो यहाँ पे मैं डालने वाला हूँ dollar error dot to exception. ठीक है, जो भी एक्सेप्शन रहेगा हमारे पास वो यहाँ पे शो कर देगा। अब मैं इसको रन कर लेता हूँ अपने एप्लीकेशन को और देखते हैं कि हमारा जो फायरबेस का जो डेटा है वो यहाँ पे शो हो रहा है या नहीं। तो वेट कर लेते हैं हमारे एप्लीकेशन का रन होने का। तो यहाँ हमारे पास एप्लीकेशन रन हो चुका है। बेसिकली यहाँ पे अभी कुछ भी शो नहीं होगा। हम यहाँ पे इसको देखने वाले लॉग में, और लॉग में हमने जो टैग डाला है वो टैग डालते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं हम डेटा, जो भी हमने टैग डाला था। अब यहाँ पे चेक कर लेते हैं कि वो डेटा हमारे पास आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो मैं इसको बड़ा कर लेता हूँ थोड़ा सा, और ये हमारा एप्लीकेशन है, और यहाँ पे करते हैं हम इसको सर्च और इसको रीरन करते हैं हम यहाँ पे, और जाते हैं अपने लॉग पे और चेक कर लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ हमारे पास आ रहा है ऑन डाटा चेंज में डिस्क्रिप्शन में डिस्क्रिप्शन आ गया, और यहाँ पे हमारे पास वैल्यू में हमारे पास वैल्यू आ चुकी है। ओके, और टाइटल में हमारे पास टाइटल आ चुका है। ओके, तो अब क्या करते हैं हम इसको करते हैं हाइड। अब एक बनाएंगे हम यहाँ पे डेटा क्लास। तो यहाँ पे चलते हैं हम न्यू पे चलते हैं, Kotlin पे जाने के बाद यहाँ पे क्लास जो है इसके हम डेटा क्लास बनाने वाले, इसको हम डेटा क्लास को हम सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे हम लिख देते हैं अपना नोट। ठीक है, नोट मैंने यहाँ पे क्रिएट किया और क्रिएट किया मैंने यहाँ पे। और इसके बाद यहाँ पे मैं बनाने वाला हूँ वेरिएबल, जो कि दो हमारे वेरिएबल हमारे पास काम आएंगे। एक वेर जो कि हमारे पास होने वाला है एक आईडी स्ट्रिंग टाइप की, तो मैंने यहाँ पे स्ट्रिंग को सिलेक्ट कर लिया। और यहाँ पे एक और बनाएंगे हम वेरिएबल जो कि हमारा होने वाला है टाइटल, और ये हमारे पास होने वाला है स्ट्रिंग टाइप का, और इसको हम कर देंगे not null equal to null. ठीक है, और यहाँ पे भी हम सेम चीज़ करने वाले हैं इक्वल टू नल। और ये हमारे पास मिस्टेक हो गई, यहाँ पे हमने डॉट लगा दिया जिसकी हमें ज़रूरत नहीं थी। और यहाँ पे लिखने हमने वेर टाइटल, और टाइटल एक्सटेंड हमने कर दिया स्ट्रिंग में, और यहाँ पे मैंने कॉमा दिया। और सेम हमारे पास एक और हम बनाएंगे जिसमें हमारा डिस्क्रिप्शन होगा।
तो यहाँ पे मैं लगाता हूँ कॉमा, यहाँ लिखाता हूँ वेर, यहाँ पे होगा डिस्क्रिप्शन और यहाँ पे मैं करूँगा not null equal to null. तो यहाँ पे मैंने बना लिया है और ये हमारा इसका टाइप हमने आ, बताना भूल गए, जो कि हमारा होगा स्ट्रिंग टाइप का। ओके, तो ये हमने तीन चीज़ बना लिया है यहाँ पे। अब चलते हैं अपने मेन डॉट के टी फाइल पे और यहाँ पे हम क्रिएट कर लेंगे एक और वेरिएबल जो कि होने वाला है हमारा प्राइवेट वैल, और यहाँ पे लिखेंगे हम लिस्ट, और यहाँ पे लिस्ट में हम डाल देंगे इसको इक्वल टू कर देंगे इसको म्यूटेबल लिस्ट ऑफ, और यहाँ पे हम पास कर देंगे अपना नोट जो भी हमारे पास नोट में आएगा। और यहाँ पे क्या करना है हमें, अब नीचे जाना है और यहाँ पे जाने के बाद हम यहाँ पे लगाएंगे एक लूप जो कि हमारा फॉर लूप, और यहाँ पे लिखेंगे हम, और यहाँ पे हम लिखेंगे डी एस इन यानी कि डेटा स्नैपशॉट, ठीक है। और यहाँ पे हम क्रिएट करेंगे स्नैपशॉट डॉट चिल्ड्रन। यहाँ पे हम कंडीशन लगा दिए ये एक जिससे, और यहाँ पे हम करेंगे वेल और आईडी इक्वल टू करेंगे हम इसको डी एस डॉट की, और इसको हमें बनाना था करली ब्रेसेस में, यहाँ पे मैंने बनाया और यहाँ पे लिखना था ये चीज़ हमें, तो मैं इसको कर लेता हूँ यहाँ से कट और यहाँ पे मैं करता हूँ पेस्ट, ठीक है। और यहाँ पे आने के बाद अब एक बनाएंगे हम वेरिएबल वेल जिसमें हमारा होने वाला है टाइटल, तो यहाँ पे लिखूँगा मैं टाइटल और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको डी एस डॉट चाइल्ड, ठीक है। तो ऐसे क्या होगा, हमारे पास मल्टीपल चाइल्ड चाइल्ड बन जाएंगे और इसका जो पाथ होगा अब वो यहाँ पे हम डाल देंगे जो कि होने वाला है हमारे पास जो पाथ हमारा वहाँ पे था, तो यहाँ पे था हमारे पास टाइटल और इसमें हम कर देंगे यहाँ पे dot value dot to string. Same एक और हम क्रिएट करेंगे वेल और यहाँ पे हम डाल देंगे description equal to D S dot child और यहाँ पे हम डाल देंगे डिस्क्रिप्शन, ठीक है। और इसको भी हम कर देंगे dot value dot to string. यहाँ पे मैंने कर दिया। तो ये हमने तीन वेरिएबल बनाया वहाँ पे बेसिकली। उसमें क्या होगा कि बार बार चीज़ें मल्टीपल टाइम क्रिएट होती रहेगी। ये इसको डी एस को हमने डॉट की बनाया जिससे कि जो आईडी है हमारे पास यूनिकली क्रिएट होता होता रहे और बाकी यहाँ पे तो ये दोनों चीज़ें रिपीट भी हो सकती है क्योंकि किसी भी चीज़ का आईडी सेम नहीं हो सकता। अब क्या करेंगे हम यहाँ पे एक बनाएंगे वेरिएबल और यहाँ पे लिखेंगे नोट इक्वल टू करेंगे हम इसको नोट के और यहाँ पे हम डाल देंगे आईडी और आईडी में हम डालने वाले हैं इक्वल टू आईडी, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गया। सेकंड हमारे पास क्या होने वाला है, टाइटल इक्वल टू कर देंगे हम इसको टाइटल के। इसके बाद हमारे पास क्या होने वाला है, डिस्क्रिप्शन। तो यहाँ पे भी हम कर देंगे डिस्क्रिप्शन इक्वल टू डिस्क्रिप्शन। तो ये हमारे पास ये क्रिएट हो चुका है। अब यहाँ पे क्या कर देंगे हम लिस्ट डॉट ऐड और यहाँ पे हम कर देंगे नोट। तो यहाँ पे जितने भी नोट होंगे हमारे पास नोट में आ जाएंगे। और अब जो ये लॉग है इसको हम यहाँ से करते हैं कट और इसके बाद हम इसको करते हैं यहाँ पे पेस्ट और यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, इसको हम कर देते हैं यहाँ से क्लियर और यहाँ लिखेंगे हम साइज कॉलन और यहाँ पे हम एट द रेट डॉलर लगा के और यहाँ पे लिस्ट डालेंगे लिस्ट डॉट साइज। ओके, और अब इसको कर लेते हैं हम एक बार फिर से रन। हमने रन किया और वापस अपने लॉग में देख लेंगे कि क्या आ रहा है। यहाँ पे हमारे पास इसकी साइज़ आ गई जितनी हमारे पास उसकी साइज़ थी। तो यहाँ तक हमारा कंप्लीट है। अब इसको हम कर लेते हैं हाइड और चलते हैं अपने एक्टिविटी मेन पे। तो मेन एक्टिविटी हमारा ये है जो कि अब इसको हम कर लेते हैं यहाँ से डिज़ाइन और चलते हैं स्प्लिट में। और इन चीज़ों की हमारे को ज़रूरत नहीं है तो इनको कर लेते हैं यहाँ से रिमूव। मैंने यहाँ से इनको कर लिया रिमूव। अब यहाँ पे हमें दो फील्ड चाहिए जिसमें हम क्या करवाएंगे, अपने नोट्स को ऐड करवाएंगे। तो उसके लिए हमें क्या चाहिए, एडिटेबल टेक्स्ट चाहिए। तो यहाँ पे हम डिज़ाइन पे चलते हैं और टेक्स्ट में जाने के बाद यहाँ पे प्लेन टेक्स्ट है, मैं इनको ऐड कर लेता हूँ। तो मैंने एक इसको भी ऐड कर लिया, एक इसको भी मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया। और ये है हमारे पास कोऑर्डिनेटर लेआउट। मैं इसको चेंज कर लेता हूँ या फिर इसके अंदर मैं एक लगा लेता हूँ लीनियर लेआउट। ठीक है, तो मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ लीनियर लेआउट। तो ये मैंने ऐड किया लीनियर लेआउट और लेआउट लीनियर लेआउट के अंदर मैंने इसको कर दिया ऐड। ओके, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने इसको मैच पेरेंट कर रखा है और, और एक बटन हम डालेंगे यहाँ पे, जिस बटन में हमारे पास क्या होने वाला है, ऐड नोट। तो ये हमारे पास तीन चीज़ आ चुकी है। अब मैं इनको क्या कर लेता हूँ, रैप कंटेंट की जगह कर देता हूँ मैच पेरेंट और इसको भी मैं कर देता हूँ यहाँ से मैच पेरेंट। तो बेसिकली हमारे पास दो फील्ड है। अब यहाँ पे टेक्स्ट जो है इनको हम रिमूव कर लेते हैं। तो ये हमारा टेक्स्ट किसी काम का नहीं है, इसका भी हमारे पास टेक्स्ट जो है ये भी किसी काम का नहीं है। और बेसिकली हम यहाँ पे एक डालेंगे कस्टम शेप या फिर इसको हम कर देंगे ट्रांसपेरेंट और इसमें डाल देंगे हम हिंट। तो इन दोनों का मुझे बैकग्राउंड को चेंज करना है, तो बैकग्राउंड डालता हूँ मैं और यहाँ पे इसको कर दूंगा मैं ट्रांसपेरेंट। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ट्रांसपेरेंट और यहाँ पे मैंने ट्रांसपेरेंट कर दिया दोनों के। और यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, जाने वाला हूँ यहाँ पे और यहाँ पे जाने के बाद मैं यहाँ पे लिखूंगा हिंट और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ हिंट में, यहाँ पे डाल देता हूँ मैं टाइटल, ऐड, ऐड टाइटल मैंने डाला और थोड़ा सा स्पेस दे देता हूँ मैं और इसको करता हूँ एंटर। फर्स्ट वाले में हमारे पास टाइटल होने वाला है और सेकंड वाले में हमारे पास होने वाला है डिस्क्रिप्शन। तो मैंने डिस्क्रिप्शन डाल दिया यहाँ पे और इस बटन में हमारे पास क्या होने वाला है, हिंट। हिंट तो यहाँ पे होने वाला नहीं है तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ basically save note. Save note डाल दिया मैंने। अब इस बटन का आईडी डाल देते हैं, तो बटन यहाँ पे लिख देते हैं सेव और मैंने किया इसको रिफैक्टर। और यहाँ पे हमारे पास जो होने टाइटल होने वाला है इसमें हमारे पास आने वाला है एडिट टेक्स्ट टाइटल और यहाँ पे सेकंड वाले पे हमारे पास होने वाला है एडिट टेक्स्ट डिस्क्रिप्शन। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ डिस्क्रिप्शन। मैंने रिफैक्टर किया इसको। अब दोनों को सिलेक्ट कर लेते हैं और थोड़ा थोड़ा सा इनको फिक्स हाइट दे देते हैं। तो ये हाइट दे, हाइट दे देता हूँ मैं यहाँ पे इनको और हाइट दे दूंगा मैं यहाँ से फिफ्टी डी पी। तो ये थोड़े थोड़े से बड़े हो गए और ये हमारे पास सेव बटन है। नाउ अब मुझे क्या करना है, तो अब चलते हैं हम अपने मेन एक्टिविटी पे और मेन एक्टिविटी पे जाने के बाद और इसका अब हम कोई काम नहीं है तो इसको मैं कर लेता हूँ यहाँ से रिमूव। और रिमूव करने के बाद मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ पे मैं लिखता हूँ बाइंडिंग डॉट हमारा जो सेव बटन था इस पर लगाएंगे हम सेट ऑन क्लिक लिसनर। तो यहाँ पे लगा लेता हूँ मैं सेट ऑन क्लिक लिसनर और इसमें मैं डाल दूंगा इसमें सेव डेटा नाम से एक बना लूँगा इसमें एक फंक्शन। तो यहाँ पे मैंने फंक्शन बनाया और यहाँ पे मैं क्रिएट कर लेता हूँ इसको। यहाँ पे कैपिटल डी लगते हैं और इसको मैं करता हूँ क्रिएट।
क्रिएट फंक्शन मैंने किया और इस सेव डेटा वाले फंक्शन में मैं क्या करूँगा, एक बनाऊँगा वेरिएबल। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा एक वेल और यहाँ पे लिखने वाला हूँ मैं टाइटल, और टाइटल में मैं डालने वाला हूँ इक्वल टू बाइंडिंग डॉट जो हमारा एडिट टेक्स्ट टाइटल है इस पे, और सेकंड हमारे पास क्या होने वाला है वेल, और यहाँ पे होने वाला है हमारे पास डिस्क्रिप्शन, और इसको करूँगा मैं इक्वल टू बाइंडिंग डॉट, और यहाँ पे मैं क्या डालने वाला हूँ एडिट टेक्स्ट डिस्क्रिप्शन, और यहाँ पे एक होगा हमारे पास वेल नोट नाम से, तो यहाँ पे मैं क्रिएट करूँगा नोट और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको नोट के, और यहाँ पे मैं करूँगा डॉट चाइल्ड, सॉरी यहाँ पे नोट के बाद मैं यहाँ पे करता हूँ ब्रैकेट, और यहाँ पे लिखने वाला हूँ मैं टाइटल इक्वल टू टाइटल, और यहाँ पे लिखने वाला हूँ मैं डिस्क्रिप्शन इक्वल टू डिस्क्रिप्शन, और यहाँ पे मेरे पास होने वाला है ये दो चीज़, और, और इन दोनों को हम कर देंगे डॉट टू स्ट्रिंग, ठीक है। तो ये हमारे पास एरर जो था वो हट चुका है। अब यहाँ पे हम लिखने वाला हूँ डेटाबेस रेफरेंस, और यहाँ पे हम करेंगे डॉट चाइल्ड, और यहाँ पे मैं करने वाला हूँ गेट रैंडम स्ट्रिंग नाम से एक फंक्शन बनाया मैंने यहाँ पे, तो मैं इसको क्रिएट कर लेता हूँ, और ये हमारे पास एक फंक्शन बन गया। और यहाँ पे मैं क्या डाल देता हूँ, तो ये फंक्शन बेसिकली क्या करेगा, हमारे पास रैंडमली, रैंडमली इसको जनरेट करके देगा। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, एक वेरिएबल बनाता हूँ वेल, और इससे पहले मैं यहाँ पे और यहाँ पे बनाता हूँ मैं अलाउड कैरेक्टर्स, और यहाँ पे मैं कर दूँगा इसको लेंथ और इक्वल टू कर दूँगा मैं इसको जो हमारे पास यहाँ पे होंगे। तो यहाँ पे ए बी सी डी चल सकता है, तो मैं यहाँ पे ए बी सी डी डाल दिया मैंने इसमें, यहाँ पे डाल दिया मैंने ए डॉट डॉट डॉट, और यहाँ से हमारे पास चल सकता है ये जेड तक, तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ जेड। सेकंड हमारे पास क्या होने वाला है, प्लस करते हैं, प्लस, और एक और ब्रैकेट बनाएंगे, इसमें भी लिखेंगे हम स्मॉल ए टू जेड, एक और बनाएंगे हम यहाँ पे प्लस, और ये प्लस आएगा हमारा बाहर, और यहाँ पे हम लगाएंगे एक ब्रैकेट, और इसमें लगाएंगे हम वन टू नाइन, ठीक है। और यहाँ पे लिखेंगे हम एक रिटर्न, और यहाँ पे रिटर्न क्या करेगा ये, इसके लेंथ को रिटर्न करने वाला है, तो यहाँ पे वन डॉट डॉट लेंथ, लेंथ हमने यहाँ पे रिटर्न किया, और यहाँ पे हम ये लगाना भूल चुके थे यहाँ पे, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ नाइन, तो अब आ जाएगा ये। और ये यहाँ पे हमें लिखना है यहाँ पे लेंथ, और यहाँ पे हम लिख देंगे इंट, ठीक है। तो अब यहाँ पे कोई एरर नहीं है हमारे पास, और, और मैं यहाँ पे इसको सही कर लेता हूँ। यहाँ पे लिखना है मुझे ए, और यहाँ पे मुझे लिखना है ज़ीरो, और इसके बाद यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे करूँगा डॉट मैप, और मैप करने वाला हूँ मैं इसमें अलाउ, और यहाँ पे मैं लिखूँगा अलाउ कैरेक्टर जो हमने बनाया था, और डॉट यहाँ पे कर दूँगा मैं रैंडम। रैंडम एक फंक्शन होता है जो ऑटोमेटिकली रैंडम क्रिएट करता है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ डॉट, यहाँ पे कर दूँगा मैं जॉइन टू स्ट्रिंग और यहाँ पे मैं ब्लैंक पास कर देता हूँ, ठीक है। और मैं इसको कर लेता हूँ फॉर्मेट, कंट्रोल ऑल्ट एल करता हूँ और यहाँ पे मैं डालने वाला हूँ एक लेंथ, तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ टू और इसके बाद मैं लगाता हूँ यहाँ पे नल सेफ्टी और डॉट करता हूँ मैं सेव, सॉरी यहाँ पे करना है मुझे सेट वैल्यू और यहाँ पे मैं डाल दूँगा नोट और यहाँ पे मैंने डाल दिया नोट, ठीक है। अब क्या करते हैं हम इसको, इसको करते हैं एक बार रन और देख लेते हैं यहाँ पे हमारे फायरबेस में डेटा आ रहा है या नहीं। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ और ये हमने एप्लीकेशन को रन किया और यहाँ पे मैंने डाला हाई और यहाँ पे मैं डालता हूँ हाई और यहाँ पे मैं करता हूँ सेव नोट। तो मैंने सेव नोट किया और मैं यहाँ पे आके इसको करता हूँ रिफ्रेश, तो यहाँ पे हमारे पास डेटा आ जाना चाहिए और हमारे पास डेटा अब तक आया नहीं है, ठीक है। तो एक बार चेक कर लेते हैं क्या इशू है। मैं एक बार वापस इसको रन करता हूँ। मैंने इसको किया रन और ये हमारा एप्लीकेशन रन हो चुका है और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ हेलो और डिस्क्रिप्शन में डालता हूँ मैं हाई और कुछ भी रैंडम वर्ड और मैंने किया यहाँ पे सेव और सेव करने के बाद मैं चलता हूँ यहाँ पे और यहाँ पे हमारे पास अभी भी ये नहीं आया है। तो मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ। बेसिकली वो हमें, हम यहाँ पे जाके चेक कर रहे थे, यहाँ पे नहीं आने वाला था वो डेटा, यहाँ पे हमारे पास अलग से आता। तो मैं यहाँ पे आता हूँ डेटा पे और डेटा पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैं इसको करता हूँ कोलैप्स। चलते हैं अपने एंड्रॉयड ऐप पे और यहाँ पे मैं डालता हूँ, जैसे कि मैंने डाला हाई और सेकंड वाले में मैं डाल देता हूँ हेलो और मैं यहाँ पे करता हूँ सेव नोट। तो आपके पास यहाँ पे एक आईडी आई जिसके अंदर हमारे पास हेलो और हाई ऑटोमेटिक आ चुका है। डिस्क्रिप्शन में हमारा हेलो आया है और टाइटल में हमारे पास हाई आया है, जो कि हमने यहाँ पे डाला था, टाइटल में हमारे पास आ चुका है। तो यह फर्स्ट स्टेप हमारे पास कंप्लीट हो चुका है। अब क्या करेंगे हम इसको, तो अब चलते हैं एंड्रॉयड स्टूडियो पे और कर लेते हैं आगे का काम। नाउ अब हमें क्या करना है, एक रिसाइकलर व्यू लगाना है हमारे एक्टिविटी में जिसमें हमारे अपने डेटा को हम शो करवाने वाले हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले कर लेते हैं क्रिएट। अपने मेन एक्टिविटी पे चलते हैं, एक्टिविटी मेन पे, और यहाँ पे हम अपने रिसाइकलर व्यू को ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं ऐड कर लेता हूँ रिसाइकलर व्यू और रिसाइकलर व्यू को मैंने ऐड किया और ऐड करने के बाद ये जो है हमारे रिसाइकलर व्यू यहाँ पे सेट हो चुका है। मैं टॉप से इसको थोड़ा सा मार्जिन दे दूंगा, या अभी ज़रूरत नहीं है तो हम इसको बाद में दे देंगे। बस इसको आईडी दे देते हैं हम एक, यहाँ पे डाल देते हैं रिसाइकलर व्यू नोट, यहाँ पे मैंने डाल दिया ये। अब इसके बाद हमें क्या करना है, इसके लिए एक आइटम बनाना है। तो आइटम बनाने के लिए हम यहाँ पे चलते हैं न्यू पे, लेआउट रिसोर्स फाइल पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम डाल देंगे इसको नेम, जो कि हमारा होगा नोट आइटम। और मैंने यहाँ पे क्रिएट इसको और हम यहाँ पे दिखाएंगे हमारा नोट का आइटम जो होगा वो किस टाइप का होगा। तो यहाँ पे हमारे पास दो टेक्स्ट व्यू होंगे जिसमें हमारे नोट शो करेंगे। फर्स्ट हमारे पास होने वाला है एक टेक्स्ट व्यू, इसको मैं यहाँ पे अलाइन करता हूँ और यहाँ पे भी मैं इसको कंस्ट्रेंट करता हूँ और मैं इसको टॉप से भी कंस्ट्रेंट कर लेता हूँ। और इसका जो हाइट वेट है मैं इसको जीरो मैच कंस्ट्रेंट कर देता हूँ और हाइट है इसको मैं रैप कंटेंट ही रहने दूंगा। एक और मैं टेक्स्ट व्यू को ऐड करता हूँ यहाँ पे और यहाँ पे, और इसके बाद मैं इसको यहाँ पे ऐड कर देता हूँ और इसको भी मैं कर दूंगा जीरो मैच कंस्ट्रेंट। और इसके बाद मैं इसको दे दूंगा मार्जिन थोड़ा सा टॉप से, मार्जिन, और यहाँ पे लेआउट मार्जिन के बाद जाने के बाद मैं इसको टॉप से दे दूंगा टेन डीपी का मार्जिन। तो ये टेन डीपी इससे हट के आ चुका है। और जो हमारा कंस्ट्रेंट लेआउट है इसको मैं यहाँ से कर दूंगा रैप कंटेंट। तो ये हमारे पास रैप कंटेंट ऐसा आ चुका है। फर्स्ट में हमारे पास होने वाला है टाइटल, तो यहाँ मैं डाल देता हूँ title, title view, title text view, और यहाँ पे मैं करता हूँ इसको एंटर। और यहाँ पे हमारे पास होने वाला है डिस्क्रिप्शन टेक्स्ट व्यू। तो मैं यहाँ पे इसको करता हूँ रिफैक्टर। तो ये हमारा बेसिकली लेआउट है जो हमारे यहाँ पे शो होगा। आप क्या कर लेते हैं, इसके लिए बना लेते हैं एक एडेप्टर। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, रिसाइकलर व्यू के लिए हम बनाएंगे एडेप्टर। यहाँ पे मैंने क्लिक किया, क्लास पे जाने के बाद यहाँ पे लिखेंगे हम नोट एडेप्टर, और यहाँ पे मैंने कर लिया इसको क्रिएट। यहाँ पे मैं इसको एक्सटेंड करूँगा किससे, रिसाइकलर व्यू से। मैंने किया रिसाइकलर व्यू और यहाँ पे मैंने लगाया डॉट व्यू होल्डर, और यहाँ पे मैं डाल दूंगा स्पेस, और यहाँ पे मैं डालूंगा नोट एडेप्टर डॉट, और हम यहाँ पे व्यू होल्डर बना लेंगे जिस टाइप का हम अपना व्यू होल्डर बनाना चाहते हैं। तो यहाँ पे हम डालेंगे नोट व्यू होल्डर। मैंने यहाँ पे ये क्रिएट किया और यहाँ पे मैंने इन्वोकेशन किया, और यहाँ पे मैं राइट क्लिक करके इसका एक क्लास क्रिएट कर लेता हूँ, और इसके बाद मैं इसके जो मेंबर्स हैं उनको मैं इम्प्लीमेंट कर लूँगा। और यहाँ पे मुझे व्यू होल्डर ना करके यहाँ पे मुझे करना था एडेप्टर डॉट व्यू होल्डर, और यहाँ पे कर लेते हैं हम इसके इम्प्लीमेंट मेंबर्स को। तो यहाँ पे मैंने किया और यहाँ पे मैं करता हूँ ओके, और इसको मैं कर लेता हूँ यहाँ से कट करके नीचे, और यहाँ पे इसके अंदर मैं क्रिएट करूँगा एक वेरिएबल प्राइवेट वैल और प्राइवेट वेर ऑन, और यहाँ पे लिख दूंगा मैं नोट लिस्ट और इक्वल टू कर दूंगा इसको मैं म्यूटेबल लिस्ट ऑफ, और यहाँ पे मैं पास कर दूंगा नोट, और यहाँ पे गेट आइटम काउंट में मैं लिख दूंगा return note list dot size. अब आते हैं हम अपने ऑन क्रिएट व्यू होल्डर पे, और, और इक्वल टू यहाँ पे हम कर लेते हैं रिटर्न नोट व्यू होल्डर, और इसके अंदर हम करेंगे लेआउट इन्फ्लेटर डॉट फ्रॉम, और इसमें डाल देंगे हम पेरेंट डॉट कॉन्टेक्स्ट, और यहाँ पे हम करेंगे डॉट इन्फ्लेट, और यहाँ पे डालेंगे हम आर डॉट लेआउट डॉट हमारा नोट आइटम जो कि हमने बनाया था, और यहाँ पे डालेंगे हम पेरेंट, और यहाँ पे कर देंगे हम इसको फॉल्स। तो ये चीज़ हमारा हो चुका है, और यहाँ पे हमारे पास अभी भी एरर आ रहा है। तो अब कर लेते हैं अपने क्लास को एक्सटेंड कर लेते हैं अपने रिसाइकलर व्यू से। तो यहाँ पे मैं करने वाला हूँ आइटम व्यू, और इसको एक्सटेंड कर दूंगा एज अ मैं व्यू, एक्सटेंड किया मैंने इसको एज अ व्यू, और यहाँ पे हमें व्यू पास होगा। अब इसको मैं एक्सटेंड कर दूंगा यहाँ से रिसाइकलर व्यू डॉट, यहाँ पे करूँगा मैं व्यू होल्डर, और यहाँ पे मैं कर दूंगा आइटम व्यू। अभी हमारे पास एरर जा चुका है, ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, अपने व्यू को ऑन व्यू होल्डर पे अपने आइटम को अपना होल्ड करेंगे। तो यहाँ पे मैं क्या लिखने वाला हूँ, होल्डर डॉट, और यहाँ पे लिखूंगा मैं सेट नोट डेटा, और इसके अंदर मैं पास कर दूंगा अपना नोट, ठीक है। और यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ एक वेरिएबल जो कि हमारा होने वाला है वैल, और यहाँ पे बनाता हूँ मैं नोट, और इक्वल टू कर दूंगा इसको मैं नोट लिस्ट डॉट, सॉरी यहाँ पे कर दूंगा मैं इसकी पोजीशन, ठीक है। और यहाँ पे मैं इस वेरिएबल को डाल देता हूँ नोट, और इसमें इसको इसका फंक्शन मैं कर लेता हूँ यहाँ पे क्रिएट। तो यहाँ पे मैंने किया और यहाँ पे लिख देता हूँ मैं डेटा और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ नोट और ओके करते हैं इसको। और यहाँ पे अब क्या करने वाला हूँ मैं, बेसिकली यहाँ पे सेट करवाऊंगा अपने व्यूज़ को। तो उससे पहले हम क्या कर लेते हैं, अपने व्यूज़ को फाइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पे फाइंड करते हैं अपने व्यू को, जो कि हमारा है प्राइवेट वेयर, और यहाँ पे मेरा सबसे पहले होने वाला है टाइटल टेक्स्ट व्यू और इक्वल टू करूँगा मैं इसको फाइंड व्यू बाय आईडी, और ये हमारा होगा टेक्स्ट टाइप का, ये हमारा होगा टेक्स्ट व्यू टाइप का, और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको item view dot find view by ID R dot I D dot, और यहाँ पे मैं क्या कर दूंगा टाइटल टेक्स्ट व्यू, और यहाँ पे बनाऊंगा प्राइवेट वेयर, और यहाँ पे मैं लिखूंगा डिस्क्रिप्शन और टेक्स्ट व्यू, और यहाँ पे भी मैं क्या करूंगा इसको एज अ टेक्स्ट व्यू और इक्वल टू कर दूंगा मैं इसको item view dot find view by I D R dot I D dot, और यहाँ पे हमारे पास डिस्क्रिप्शन टेक्स्ट व्यू है, ठीक है। हमने ये दोनों को फाइंड कर लिया। अब क्या कर, करवाएंगे हम इसमें इसको जो भी डेटा आ रहा है उनको हम सेट करवा देंगे। तो सबसे पहले पास हमारे पास टाइटल व्यू डॉट, यहाँ पे करेंगे इसको टेक्स्ट, और यहाँ पे कर देंगे इसको इक्वल टू डेटा डॉट, और यहाँ पे टाइटल को हम सेट कर देंगे। और यहाँ पे हमारे पास डिस्क्रिप्शन, और यहाँ पे करेंगे इसको डॉट टेक्स्ट और इक्वल टू करके इसको कर देंगे हम डेटा डॉट, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन कर देंगे। तो ये काम हमारा हो चुका है। अब क्या करना है, हमें एक फंक्शन बनाना है जिसमें क्या होगा, हम नोटिफाई करेंगे कि डेटा चेंज हुआ है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे नोटिफाई आइटम चेंज, और यहाँ पे हम कर देंगे, और इसको हमें यहाँ पे नहीं करना था, यहाँ पे बनाना था बेसिकली एक फंक्शन। तो मैं इसको करता हूँ डिलीट, और यहाँ पे मैं क्रिएट करता हूँ एक फंक्शन फन, यहाँ पे सेट डेटा के नाम से, और इसमें मैं पास करने वाला हूँ एक होगा हमारा लिस्ट, और ये होगा हमारा म्यूटेबल लिस्ट, और इसमें हम पास कर देंगे अपने नोट को, और इसको हम कर लेंगे क्रिएट एज अ फंक्शन, ठीक है। और इसमें हम क्या करेंगे, नोट लिस्ट है इक्वल टू लिस्ट, और यहाँ पे हम कर देंगे नोटिफाई आइटम चेंज, और यहाँ पे हमें आइटम चेंज ना करके डेटा चेंज करना था, नोटिफाई डेटा सेट चेंज, ठीक है। तो जो भी हमारे पास यहाँ से रिटर्न होके आएगा वो क्या होगा, हमारे पास इस वाले फंक्शन में आ जाएगा और उसको हम क्या करवा देंगे, सेट कर लेंगे। अब मैं इसको फॉर्मेट कर लेता हूँ कंट्रोल ऑल एल करके, तो हमारा कोड फॉर्मेट हो चुका है। और ये जो था इसको हम रिमूव कर देते हैं, ये हमारे काम का नहीं था। अब चलते हैं हम अपने मेन एक्टिविटी पे, और ये जो हमारा है यहाँ पे लिस्ट बन रहा है, इसको हम क्या कर देंगे, यहाँ पे सबसे पहले क्लियर कर देंगे, लिस्ट डॉट यहाँ पे कर देंगे क्लियर, और कंट्रोल ऑल्ट एल कर लेते हैं। नेक्स्ट अब हमें क्या करना है, हमारे रिसाइकलर व्यू को हमें लगाना है। तो रिसाइकलर व्यू को लगाने के लिए हम चलेंगे यहाँ पे, और आप कहीं भी लगा सकते हैं, मैं यहाँ पे कर लेता हूँ रिसाइकलर व्यू को इम्प्लीमेंट। तो यहाँ लिखते हैं हम रिसाइकलर, यहाँ लिखते हैं हम रिसाइकलर व्यू, और मैंने कर लिया क्रिएट और इसके नाम पे एक फंक्शन मैं कर लूँगा क्रिएट। तो क्रिएट फंक्शन किया मैंने और इससे पहले हम एक वेरिएबल को फाइंड कर लेते हैं जो कि हमारे यहाँ पे काम आएगा। तो यहाँ पे लगाया मैंने प्राइवेट वेर और यहाँ पे लिखूँगा मैं एडेप्टर और इसको एक्सटेंड करूँगा एज अ नोट एडेप्टर। जो हमने एडेप्टर बनाया था बेसिकली हमने उसको यहाँ पे फाइंड किया है और यहाँ पे लगा लेंगे इक्वल टू नल और इक्वल टू की जगह हमें यहाँ अलग करना था इसको एक्सटेंड, ठीक है। अब ये सही है। और अब यहाँ पे चलते हैं अपने फंक्शन पे और इसमें यहाँ पे हम कर लेंगे अपने बाइंड कर लेंगे डॉट रिसाइकलर व्यू जो है हमारा रिसाइकलर नोट व्यू और यहाँ पे dot linear layout manager equal to करेंगे हम इसको लीनियर लेआउट मैनेजर क्योंकि हमारे पास लीनियर टाइप का शो होने वाला है। और यहाँ पे हम कॉन्टेक्स्ट में पास कर देंगे दिस और यहाँ पे लिखेंगे हम binding dot recycler view note dot adapter equal to कर देंगे हम इसको नोट एडेप्टर के और यहाँ पे हम कर देते हैं इसको इन्वोकेशन। और लास्ट में आने के बाद यहाँ पे यहाँ पे हम क्रिएट कर देंगे अपने एडेप्टर और इसको नल सेफ्टी लगा के डॉट सेट डेटा के नाम से और यहाँ पे हम अपने पास कर देंगे लिस्ट को, ठीक है। और यहाँ पे हम और यहाँ पे हम लिखना है एडेप्टर डॉट और यहाँ पे हम क्रिएट कर लेते हैं एडेप्टर इक्वल टू कर देंगे हम इसको नोट एडेप्टर और यहाँ पे हम पास कर देंगे इसको एज अ एडेप्टर, ठीक है। अब इसको चला के देखते हैं हमारा एप्लीकेशन। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, जितने भी हमारे लिस्ट है वो यहाँ पे शो हो जाने चाहिए। तो मैंने रन किया और यहाँ पे हमारे पास जितने भी नोट्स थे हमारे पास यहाँ शो हो रहे हैं। अगर मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ न्यू नोट, जैसे कि आज का काम, और डिस्क्रिप्शन में मैं डालता हूँ हाई और इसको मैं करता हूँ सेव, तो यहाँ पे आ गया आपके पास सेव। लेकिन यहाँ जो डेटा है हमारे पास अलग टाइप में शो हो रहा है क्योंकि हमने इसको कन्वर्ट नहीं किया है। तो मैं एक बार चेंज चेक कर लेता हूँ वापस से। तो इसको फिक्स करने के लिए हमें एक तो क्या करते हैं, यहाँ पे इसको फिक्स करने के लिए हम जाएंगे सबसे पहले अपना फंक्शन पे, सेव डेटा पे, और यहाँ पे जो है हमारा title dot binding dot edit text dot to string यहाँ पे लगाएंगे डॉट टेक्स्ट, और यहाँ पे भी हम लगा देंगे डॉट टेक्स्ट, और यहाँ पे नहीं लगाना था हमें, यहाँ पे लगाना था डॉट टेक्स्ट, क्योंकि जो हमारे पास आ रहा है वो कन्वर्ट नहीं हो रहा है बेसिकली। तो ये तो हमारा हो गया। और इसके बाद एडेप्टर को चेक कर लेते हैं एक बार कि यहाँ पे कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पे चलते हैं हम, अब इसको रन करके देखते हैं एक बार, अब चलता है या नहीं। तो अब हमने इसको रन किया और यहाँ पे हमने डाला टाइटल और यहाँ पे डाला एड्रेस और ये हमारे पास आ चुका है, ठीक है। लेकिन एक बार और चेक कर लेते हैं एक अच्छा सा टाइटल डाल के। तो यहाँ पे डाल देता हूँ मैं, मेरा नेम डाल देता हूँ और यहाँ पे डाल देता हूँ सर नेम, और यहाँ पे आप इसको ऐड करके देखते हैं तो यहाँ हमारे पास ये आ चुका है। लेकिन क्या हो रहा है, ये बार बार यहाँ पे ही अपडेट होते जा रहे हैं। जैसे कि मैं आपको दिखा दूँ, और भी अगर मैं कुछ नेक्स्ट डाटा डालता हूँ तो ये ऑटोमेटिक यहीं पे अपडेट हो रहा है। तो ये इसलिए हो रहा है क्योंकि हमारी जो आईडी है सेम हो रही है इसलिए। तो मैं क्या करूँगा, इसके लिए मैं चलूँगा अपने मेन डॉट के टी पे और जो यहाँ पे एक लेंथ है इसकी, इसको मैं बढ़ा देता हूँ, यहाँ पे कर देता हूँ टेन, ठीक है। अब जो रैंडम जनरेट होगा आईडी वो टेन तक हो सकता है, तो ये बहुत सारी पॉसिबिलिटी बन जाएगी। और अब मैं यहाँ पे ऐड करूँगा कुछ डिफरेंट टेक्स्ट, तो यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा, न्यू आ गया। और मैं एक कुछ और क्रिएट करता हूँ तो ये हमारे पास न्यू में आना चाहिए था, तो ये नए पे नहीं आ रहा है, तो एक बार देख लेते हैं इसको। और एक बार क्या करते हैं, हम यहाँ पे जाके और लिस्ट के बाद डॉट लगाते हैं और यहाँ पे करते हैं इसको क्लियर, सॉरी डॉट, और यहाँ कर देंगे हम इसको क्लियर। और यहाँ पे क्या करेंगे, नोट लिस्ट को करेंगे हम डॉट ऐड ऑल, और यहाँ पे क्या कर देंगे हम लिस्ट को ऐड कर देंगे, ठीक है। और इसको हम यहाँ से कर देंगे रिमूव और यहाँ पे लगा देंगे डॉट, ठीक है। अब जाके करके देखते हैं इसको चला के, तो ये सही काम कर रहा है या नहीं। तो यहाँ पे मैंने ऐड किया कुछ भी डेटा और ये हमारे पास यहीं पे रिप्लेस हो रहा है बार बार। तो बेसिकली इसका मतलब क्या हो रहा है कि जो हमारी आईडी है ना, वो ही बार बार हमारे पास एक ही आईडी आते जा रही है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको फिक्स करेंगे। तो मेन एक्टिविटी पे चलते हैं और ये जो हमारा फंक्शन है इसमें ही कोई एरर है तो इसको देख लेते हैं एक बार। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, जो ये हमने क्रिएट किया है अलग से गेट फंक्शन, इसको मैं करता हूँ यहाँ से डिलीट और इसको भी मैं यहाँ से करता हूँ डिलीट। अब कुछ नहीं करना है अपने को, यहाँ पे लगाना है एक वेरिएबल और यहाँ पे हम क्या करेंगे, न्यू नोट नाम से हम एक और रेफरेंस के नाम से एक वेरिएबल बनाया मैंने इसको, और यहाँ पे करेंगे डेटाबेस रेफरेंस और यहाँ पे हम करेंगे इसको नल सेफ्टी डॉट पुश और यहाँ पे हम कर देंगे न्यू नोट रेफरेंस और यहाँ पे मैं क्या कर दूंगा इसको सेट डॉट सेट वैल्यू और यहाँ पे मैं कर दूंगा नोट, ठीक है। अब इससे सही हो जाएगा हमारा। मैं इसको रन करता हूँ वापस से और मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि ये हमारे पास डेटा है, अब मैं डालता हूँ यहाँ पे और एक बार सबसे पहले इन सभी को कर लेते हैं यहाँ से क्लियर। तो क्लियर करने के लिए कुछ नहीं करना है, यहाँ पे जाना है आपको, डिलीट करते हैं और सभी को एक एक करके हम डिलीट कर लेते हैं। तो मैं बैक करता हूँ और यहाँ से मैं टॉप से डिलीट करना स्टार्ट करता हूँ और मैंने यहाँ पे सभी डेटा को यहाँ पे कर दिया क्लियर, ठीक है। यहाँ पे नल है बाय डिफ़ॉल्ट। अब मैं क्या करता हूँ, अपने एप्लीकेशन पे चलते हैं और यहाँ पे जितना भी डेटा ऑटोमेटिक गायब हो जाना चाहिए और मैं इसको बैक करता हूँ यहाँ से और मैं यहाँ पे डाटा पे चलता हूँ, इसको रिफ्रेश करता हूँ एक बार।
और अब जाते हैं अपने एंड्रॉयड पे और यहाँ पे मैं डालता हूँ हेलो और यहाँ पे डालता हूँ मैं हाई और यहाँ पे मैं करता हूँ इसको क्रिएट और यहाँ पे हमारे पास पहला डेटा आ चुका है और वापस मैं क्रिएट करता हूँ तो ये हमारे पास अलग अलग डेटा आते जा रहे हैं, ठीक है। और मैं चेंज करता हूँ यहाँ पे कुछ और यहाँ पे भी मैं कुछ चेंज करता हूँ, बैक करता हूँ मैं आपको दिखाने के लिए और यहाँ पे मैंने किया तो ये हमारे पास डेटा आ, तो ये हमारे पास डेटा आ चुका है। तो अब इसमें और भी फंक्शनैलिटी लगा सकते हैं। यहाँ पे बेसिकली हमने सिर्फ क्रिएट किया है अपने डेटा को फायरबेस के थ्रू और ये हमारा लाइव एप्लीकेशन है। अब हमें क्या करना है, इसमें हम इसको डिलीट भी करवा सकते हैं, प्लस इसमें अपडेट भी करवा सकते हैं और भी बहुत कुछ कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ें हम डेप्थ में सीख सकते हैं, लेकिन बेसिकली काम जो था फायरबेस का इतना हो कर सकते हैं। इसमें और भी चीज़ें हम ऐड कर सकते हैं कि जैसे कि हम इसमें इमेज भी लगा दें, यहाँ पे एक और फील्ड लगा इमेज का और इमेज भी हम यहाँ पे स्टोर करवा लें। इमेज कैसे स्टोर होगी ये सब हम अपने चैनल पे जाके देख सकते हैं। यहाँ पे बेसिकली फायरबेस के बारे में बहुत अच्छे से आपको सिखाया गया है। तो यहाँ पे जैसे यहाँ पे आपको दिख रहा है मैसेजिंग का और यहाँ पे फायरबेस की जो पूरी वीडियो आप देख लेंगे तो आपको ऑलमोस्ट सब चीज़ें समझ में आ जाएगी। तो अब करना क्या है हमें, तो करते हैं हम इस एप्लीकेशन को क्लोज। तो यहाँ से मैं करता हूँ इस एप्लीकेशन को फाइल को export, export as a zip और जिप में जाने के बाद मैं यहाँ पे इसको कर दूंगा ऑल प्रोजेक्ट पे ओके। और यहाँ पे हमारा एक्सपोर्ट हो चुका है। तो हमें फायरबेस के बारे में भी आइडिया हो चुका है अब क्या होता है। तो एंड्रॉयड में इतनी ही चीज़ें नहीं हैं, बहुत सी चीज़ें हैं। तो अब एक चीज़ और देख लेते हैं हम इसमें कि हमारे जो आइकन्स है उसको हम कैसे चेंज करते हैं। तो जैसे कि आपको पता होगा कि इसका एप्लीकेशन का कोई आइकन नहीं है और जो भी हमारे एप्लीकेशन होते हैं उनके सबके एक आइकन होते हैं जिससे हम उस उस एप्लीकेशन को डिफ्रेंशिएट कर पाते हैं। तो यहाँ पे क्या करना है हमें, हमें यहाँ पे जाना है ड्रॉएबल पे और यहाँ पे हम आपको क्लिक करना है न्यू और यहाँ पे आपको करना है इमेज एसेट्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है हमें आइकन। बेसिकली यहाँ पे सारे आइकन हमारे पास दिख जाएंगे जिस टाइप का आइकन होगा। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ और सिलेक्ट करने के बाद मैं जाता हूँ अपने डाउनलोड पे। तो यहाँ पे मैं चल जाता हूँ डाउनलोड पे, यूज़र पे जाने के बाद मैं जाऊँगा यहाँ पे डाउनलोड पे और यहाँ पे मुझे सारे आइकन्स अपने मिल जाएंगे, तो जो कि मैं कोई सा भी यूज़ कर लेता हूँ। तो फिलहाल के लिए मैं ये लोगो यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि ये लोगो आइकन आ चुका है। अब मैं इसको हल्का सा थोड़ा छोटा कर लूँगा, आपको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं जो पता चल जाएगा कि सारे एप्लीकेशन में ये कैसा दिखने वाला है। तो मैं इसको इतना कर लेता हूँ जिससे ये काफ़ी है। और यहाँ पे मैं करने के बाद इसको करूँगा नेक्स्ट और यहाँ पे कर दूँगा मैं इसको फिनिश। तो यहाँ पे हमारे पास ये आ चुका है और जैसे हम इसको एप्लीकेशन को रीरन करेंगे तो ये हमारे पास हमारा जो आइकन है इसका आइकन भी चेंज हो जाएगा और ये हमारे पास आ भी जाएगा। तो ये यहाँ पे मैंने किया और ये हमारे पास इसका आइकन भी चेंज हो चुका है। तो और ये हमारे एप्लीकेशन का नेम भी आ चुका है। ठीक है, फिर इसको करते हैं हम इस एक्सपोर्ट। तो फाइल में जाते हैं, इसको कर लेंगे एक्सपोर्ट और एक्सपोर्ट में जाने के बाद ऑल प्रोजेक्ट पे जाके हम इसको कर देंगे ओके। तो ये जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे इनके डाउनलोड लिंक। प्लस अब हम मूव करते हैं अपने कि हमने इतने एप्लीकेशन बना तो लिए, लेकिन इसको अपलोड कैसे करेंगे। तो अपलोड करने के लिए हमारे, हमने एक वीडियो बना रखा है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो यहाँ पे आपको लिखना है Neat Roots पब्लिश ऐप, अब इतना सर्च करना है आपको और आपको सबसे पहले हमारी वीडियो मिल जाएगी ये वाली जो कि है, जिसपे 3.77 के है। तो आप इसको यहाँ पे पूरी चीज़ों को देख लेना, तो आपका समझ में आ जाएगा कि कैसे अपलोड करना है इस पूरे एप्लीकेशन को। बहुत सी चीज़ें होती है इसमें, तो आप इसको देख के यहाँ से सीख सकते हैं। और अगर आपको एप्लीकेशन और अच्छे से बनाना है तो आप हमारे इस वाले प्लेलिस्ट को भी रेफर कर सकते हैं, जहाँ पे हमने लगभग लगभग सब कुछ हमने एंड्रॉयड से रिलेटेड कवर किया है। ऑब्वियस सी बात है, हम इतने से वीडियो में इतना चीज़ क्लियर नहीं कर सकते थे, तो यहाँ पे आपको बहुत सी चीज़ मिल जाएगी, जैसे मोशन टोस्ट, कस्टम नेविगेशन वाला और नेविगेशन कैसे लगाते हैं हमारे एप्लीकेशन में, हम नीचे जो बॉटम बार होता है, टॉप नोटिफिकेशन कैसे सेंड करते हैं, एनिमेशन कैसे लगाना है हमारे एप्लीकेशन में, और कैसे हमारे वेबसाइट को अपने फ़ोन में कैसे चलाएं। तो बहुत सी चीज़ें होती है जिनको आप देख सकते हैं हमारे इस वाले प्लेलिस्ट में। तो मेक श्योर कि आप इस प्लेलिस्ट को भी ज़रूर रेफर करें। तो अब लास्ट चीज़ हमारे पास बचता है कि अपने एप्लीकेशन को हम शेयर कैसे करेंगे। जैसे हमारे अपने कोई एप्लीकेशन बनाया तो उसको हम ए पी के फाइल जो होती है उसको कैसे हम शेयर करेंगे। तो ए पी के फाइल शेयर करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे जाना है और बिल्ड पे जाने के बाद यहाँ पे आपको मिल जाएगा बिल्ड ए पी के। तो बिल्ड ए पी के पे आप क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक आपका एप्लीकेशन क्रिएट हो जाएगा और यहाँ पे उसका एप्लीकेशन क्रिएट हो जाएगा और यहाँ पे उसको हम लोकेट कर लेंगे। ये बन चुका है हमारा एप्लीकेशन, लोकेट किया हमने। तो इसके अंदर आपको डीबगिंग के अंदर जाके आपको ये मिल जाएगी ए पी के फाइल। आप इसको डायरेक्ट शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड के साथ, वो भी अपने एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके यूज़ कर सकता है। तो अगर आपने यहाँ तक पूरा वीडियो देख लिया है तो मेक श्योर कि आप एक इस वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे अपने फ्रेंड्स के साथ और अच्छे अच्छे एप्लीकेशन बनाएं। और अगर आपको हमारा कोर्स ज्वाइन करना है तो मैं आपको दिखा देता हूँ आपको हमें हमारा कोर्स ज्वाइन कैसे करना है। तो कोर्स ज्वाइन करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, किसी भी वीडियो को आप चला लेना या फिर हमारी जो लेटेस्ट वीडियो रहेगी उस पर आप जाना। तो आपको सबसे पहले जाना है हमारे चैनल पे, तो हम चैनल को सर्च कर लेते हैं यहाँ पे Neat Roots, और यहाँ पे सर्च करने के बाद जो लेटेस्ट वीडियो आपकी रहेगी, क्योंकि हम क्योंकि हमारे पास हम हमेशा नए नए बैचेस लॉन्च करते रहते हैं। तो लेटेस्ट वीडियो पे गए हम और लेटेस्ट वीडियो के जाने के बाद आपको डिस्क्रिप्शन को खोलना है और डिस्क्रिप्शन खोलने के बाद आप एनरोलमेंट फॉर्म नाम से एक लिंक मिल जाएगा। बेसिकली आप इसको ओपन करना है, अगर आपको ना मिले तो आप नीचे तक देख लेना, आपको सब कुछ मिल जाएगा, प्लस इसकी डिटेल्स भी मिल जाएगी। लेकिन आप इसमें और भी क्या-क्या चीज़ सीखने वाले हैं वो भी आपको यहाँ बता रखा है कि क्या-क्या चीज़ें हैं यहाँ पे हमारे पास, ठीक है। जैसे कि हम कौन-कौन सी इस एप्लीकेशन बनाएंगे इस कोर्स में, तो हम यहाँ पे बनाएंगे food ordering app, video player, weather application, time table, notes, building calculator और टिकटॉक, ऐसे बहुत सारे एप्लीकेशन। तो ये तो हम प्रोजेक्ट बनाएंगे, प्लस हम बनाते बनाते भी बहुत सी चीज़ें सीखने वाले हैं, ठीक है। इसमें हम आपको सजेस्ट भी करते रहते हैं और कभी आप फंसने की दिक्कत होती है तो वो भी हम आपको सॉल्व करवाते हैं हाथों हाथ वो चीज़ें। तो आपको यहाँ पे आना है, अपने ईमेल फिल करना है, नेम डालना है और जेंडर डालना है आपका कौन सा, आपको प्रोग्रामिंग आती है तो डालना है, अगर नहीं आता है तो आप बिल्कुल इसको जीरो नॉलेज पे कर सकते हैं। आपका व्हाट्सएप नंबर डालना है, टेलीग्राम यूज़र नेम डालना है और आपको ये चीज़ कहाँ से पता चली बेसिकली आपको ये डालना है और आप कौन सी कंट्री से वो डालना है। फिर नेक्स्ट पे आपको नेक्स्ट पे आप क्लिक करेंगे, जैसे कि मैंने यहाँ पे डाल लिया और यहाँ पे मैं डाल लेता हूँ अपना नेम और यहाँ पे मैं डाल लेता हूँ मेल और यहाँ पे मैं डाल लेता हूँ इसको जीरो नॉलेज और इसके बाद मैं डाल लेता हूँ फ़ोन नंबर। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया फ़ोन नंबर और यहाँ पे डाल देता हूँ मैं यूज़र नेम और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ यूट्यूब और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ इंडिया और नेक्स्ट किया मैंने तो आपको मिल जाएगा यहाँ पे फीस। तो आपको फी यहाँ से पे कर देनी है और आपको इसके स्क्रीनशॉट हमें हमारे टेलीग्राम यूज़र नेम पे हमें शेयर कर देना है और या फिर हम आप हमें व्हाट्सएप पे भी मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। और इसको सबमिट करने के बाद आपके पास कॉन्ग्रेचुलेसन का एक मैसेज आ जाएगा और मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और ऐड फाइल में मैं फ़िलहाल के लिए यहाँ पे कुछ भी लगा देता हूँ। तो ब्राउज़ करते हैं हम यहाँ से और मैं यहाँ पे डाल देता हूँ डाउनलोड से एक आइकन को सिलेक्ट कर लेता हूँ। बेसिकली आपको ऐसा नहीं करना है, आपको ओरिजिनल जो फाइल है वही लगानी है, वरना आपका एडमिशन नहीं हो पाएगा या फिर आप एनरोल नहीं कर पाएंगे इस कोर्स में और आपको बस यहाँ पे थैंक यू का मैसेज मिल जाएगा। ओके, मैं यहाँ से करता हूँ इसको कट और अब मैं आपको दिखा देता हूँ इसका Course Content कि आप क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे चलते हैं हम नीचे और आपको मिल जाएगा लास्ट में Course Content. तो आप इसको ओपन कर लेना है और आप यहाँ पे देख लेंगे कि क्या-क्या आपको इस पूरे कोर्स में करवाया जाएगा। बेसिकली अभी हमारा बैच सिक्स स्टार्ट होने वाला है, तो आप उसमें भी एनरोल कर सकते हो। तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा Kotlin भी हम सिखाएंगे, यहाँ पे ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग भी सिखाएंगे, आपको इंट्रोडक्शन भी सिखाएंगे कि मोबाइल एप्लीकेशन क्या होता है, इंस्टॉलेशन क्रिएट हम सबसे पहले एप्लीकेशन सीखेंगे, यहाँ पे हम एक्टिविटी को डेप्थ में सीखेंगे, कंस्ट्रेंट लेआउट, रिस्पॉन्सिव लेआउट कैसे बनाते हैं हम वो भी सीखेंगे, एक्टिविटी की लाइफ साइकिल क्या होती है, इंटेंट क्या होता है, ब्रॉडकास्ट रिसीवर क्या होता है। मैंने भी आपको यहाँ पे पढ़ा है लेकिन हमने ब्रॉडकास्ट रिसीवर को यहाँ पे यूज़ नहीं किया है, तो वो भी चीज़ हम यहाँ पे यूज़ करके देखेंगे। एडवांस यूआई क्या होती है, जैसे कि आपको मैंने बताया था, तो जैसे फ्रेगमेंट पे भी काम करना सीखेंगे हम इसमें, और ग्रिड स्पिनर क्या होता है ये भी चीज़ सीखेंगे, रिसाइकलर व्यू तो हमने यहाँ पे सीख ही लिया, और भी चीज़ें होती है बहुत सी चीज़ें, तो वो भी चीज़ें हम सीखेंगे। एनिमेशन कैसे लगाना है हमें, अपने रिसाइकलर व्यू में एनिमेशन कैसे ऐड करेंगे, नेविगेशन ड्रॉर क्या होता है और कोरूटीन क्या होती है ये भी चीज़ सीखेंगे हम। यहाँ पे डेटाबेस जो है रूम और फायरबेस, फायरबेस यहाँ पे आपको मैंने बेसिक इंट्रोडक्शन दिया है, आप हम डेप्थ में भी उन चीज़ों को सीख सकते हैं। मैप्स में हम कैसे काम करते हैं वो भी बताएंगे आपको, एपीआई कॉलिंग कैसे होती है, एपीआई आपको खुद का एपीआई कैसे बनाना होता है वो भी हम बताएंगे, एमवीवीएम आर्किटेक्चर होता है ये भी हम सिखाएंगे, मेन्यूज होते हैं एंड्रॉइड में, कॉन्टेक्स्ट मेन्यू होती है, ये भी चीज़ें हम आपको सिखाएंगे। और यहाँ पे मीडिया के डाटा स्टोरेज, परमिशंस, मास्टर, ये बहुत सी चीज़ें आपको यहाँ पे लेटेस्ट कंटेंट में क्या मिलने वाला है, आपको जेट पैक कंपोज भी मिलने वाला है। तो इतना सारा कुछ आपको मिलने वाला है सिर्फ और सिर्फ जो भी उस टाइम का करंट प्राइस चल रहा होगा। हमारा कोर्स का जो फीस है वो सबसे मिनिमम रहती है। आप कहीं पे भी जाओगे तो आपको वहाँ पे सेवेंटी के, एटी के या वन लाख से भी ऊपर आपको मांगा जाता है। हमारा जो कोर्स होगा वो मिनिमम प्राइस पे होता है, जो कि मैंने आपको दिखाया था यहाँ पे कि कितना कम प्राइस था हमारा, यहाँ पे दिखाता हूँ मैं आपको। तो आप जैसे यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो ये देखो हमारे कितना कम फीस है। या तो आप पर मंथ इतने दे सकते हो या फिर चार हज़ार चार सौ रुपये में आप इसको परचेज कर सकते हो कोर्स को। तो बहुत सी चीज़ें हैं जो कि आपको कोर्स ज्वाइन करने के बाद पता चलेगी। और ऐसा नहीं है कि हम इस कोर्स में आपको प्री रिकॉर्डेड वीडियो देते हैं, हम इसमें आपको लाइव पढ़ाते हैं। तो आपके जो भी क्वेश्चन होते हैं वो उसी वक्त आपके सॉल्व हो जाते हैं। इससे हम अटकते नहीं हैं और हम डिमोटिवेट नहीं होते किसी भी एप्लीकेशन को बनाते टाइम। तो ये सबसे इस कोर्स की खासियत बात है कि हमारे पास बहुत सारे इंस्ट्रक्टर हैं, तो हम उन, उनको डायरेक्ट मैसेज करते हैं और डायरेक्ट हमें उनका सॉल्यूशन मिल जाता है।
Thank you for watching. If you found this video helpful, please give it a like and subscribe to Neat Roots for Android related content.